अगर किसी एक तिथी की सबसे अधिक प्रतीक्षा इस समय देश में हो रही है तो वो तिथी है 22 जनवरी और अगर कोई एक आयोजन है जिसकी ओर पूरी दुनिया देख रही है और इतना बड़ा आयोजन कभी हुआ ही नहीं तो वो भी होना है 22 जनवरी को ही नमस्कार मैं हू और हमारे साथ राम मंदिर में 22 जनवरी की तारीख जब प्राण प्रतिष्ठा होगी उस पर चर्चा करने के लिए उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित तिनात जी यहां पर जुड़ रहे हैं बहुत स्वागत है सर आपका आज तक पर बिरहा के सो परवत पि हमाइने रखता है देखे अयोध्या जिसे कुछ लोगों ने अपने ब्यक्तिकद द्वेस और संकिंडता का सिकार बनाने का प्रियास किया था जिस उपेक्सा का दंस को जहल लई थे आज उससे मुक्त हो करके हमारे बेदों ने अयोध्या को जिस सब्त पुरियों में से प्रथम पुरी के रोप में सम्मानित किया आज उसी आभा के साथ पनरस्थापित हो रही है 22 जनवरी को राम लला की प्रांट प्रतिष्ठा का ये समारो मेरा मानना है प्रभूर तो सरोब्यापी हैं सर्वत्र हैं परम्पिता प्रमेश्वर हैं लेकिन यह भारत और विश्वमानोता की लोक आस्ता और जन विश्वास की पुनर प्रतिष्ठा का भी ये आयूजन है भ्यक्तिगत रूप से भी और इस जन आस्ता इस लोक आस्ता और जन विश्वास की प्रतिष्ठा की लोक तंतर का एक सामन्ने ना गरिक होने के नाते हम सब का ये मानना है कि यह कार्य होना चाहिए था पहले होना चाहिए था लोगोंने राम की ताकत को नहीं स्विकारा वही गलती की जो सास्त्रों में गलती करने वाले भुगत चुके हैं और आज राम नाम से जिस भारत की कलपना नहीं किजा सकती है बगवान राम की उस महत्वा को श्विकार करने के बाद नियाए और सत्त्य की विजए अयुद्या के लिए हुआ है और उस नियाए और सत्त्य की पुनस्थापना का कारिकरम 22 जनवरी के कारेकर्म के माध्यम से हमें वहां देखने को मिलेगा जनास्ता का सम्मान किसी भी लोकतांत्रिक सरकार का कारे होना चाहिए और जन बिश्वास पर खरा उतरना अगर जनास्ता लोक आस्ता का आप सम्मान नहीं कर सकते हैं तो जन्विश्वास पर आप ख़रा नहीं अतर सकते एक दोसरे की पूरक हैं और प्रधान मंतरी मोदी जी के नेत्रितों में आज उनके मार्दर्शन में उनके नेत्रितों में उस लोक आस्था और संपूर वो राम मंदिर का मॉडल भी लगाया है अलों कि बहुत अब लोग प्रिया हो रहा है लोग इसे योध्या नगरी से ही ले जा रहे हैं लेकिन ये बताइए कि अगर शिखर नहीं बन रहा है और उससे पहले प्राण पुतिष्ठा हो रही है तो क्या ये पूर नहीं है क्या गर्बगरे का बनना पूर्ण नहीं माना जाता है मंदिर को देखे राम लला का प्रकटी करण हम जिस विग्रह को वहां स्थापित कर रहे हैं अनुष्ठान उस विग्रह का होता है और ऐसा नहीं कि ये पहली बार हो रहा है अयोध्या में जो कुछ भी कारिक्रम हो रहे हैं इस सनातन धर्म के सास्त्रोक्त पद्दती के अनुसारी हो रहे हैं और सास्त्र परंप्राओं से भी चलते हैं तुसरा लोग हित में जन हित में परंप्राओं बनाई भी जाती हैं उन सास्त्रोक्त पद्दतियों का पालन करते हुए इन सभी चीजों को जो पोरों में भी हुए हैं और आगे भी होंगे उसी के अनुरूपे कारिक्रम भी और युद्ध्या का सिराम जन्भों में तीरचित न्यास के द्वारा प्रारंब किया गया है विपक्षका तो कहना है कि अब चुनाव करीब है इसलिए आप लोग जल्दबाजी में कर रहे हैं अभी मंदिर का निर्मार पूरा नहीं हुआ है लेकिन दो तीन महीने बाद चुनाव है और ऐसे में शशी थरूर को मैं कोट करना चाहूंगी कॉंग्रस के नेता वो यह कह करके हम गुजरात मॉडल देश में लाएंगे विकास का फिर वो 19 में आये पुल्वामा की वज़े से अब वो राम मंदिर में प्राड़ प्रतिष्ठा करके बनना चाहते हैं हिंदय हृदू हिंदू हिंदय समराथ और उससे वो चुनाव जीतना चाहते है तो इसलिए आप कि कॉंग्रेश ने 1989 में अपने चुनाव परचार अभ्यान का सुभारंब अयोध्या से किया था और क्या ये सच नहीं है कि कॉंग्रेश एक तरफ हिंदों को बेकूब बनाती थी और दूसरी तरफ मुस्लिम बोर्ट बैंक से भी मोह नहीं छोड़ पा रही थे बोर्ट बैंक की राजनिती इसमें विपक्स नहीं किया है कॉंग्रेश जैसे दलो ने किया है बारतिय जनता पार्टी ने इसमें राजनिती नहीं कि हमने तो बार-बार कहा ना कि जो देश की आस्ता थी उस देश की आस्ता का हम लोगों ने सम्मान किया हम उसके पक्सदर थे आज भी है और जो भी लोग आस्ता का सम्मान करेगा वो जन विश्वास पर खरा उतरेगा तो कह रहें कि बीजेपी संग का इवेंट हो गया है सर पांच लोग अंदर रहेंगे गर्गरे में अपने निकाला है काउंडाउन लोगसभाई एलेक्शन का देखकर देखें हिंदू परंपरा में सनातन धर्म की परंपरा में मकर संक्रांती के बाद सूर्य नारेंड के उत्रेंड में आने के उपरांत सूब मोहरत आते हैं कारिकरमों के और उसी को मान करके सास्ट्रोक तो पद्दती से यह कारिकरम किया गया कॉंग्रेस को इसमें तो औसर मिला था न लेकिन याद करिए जब सोमनाद के मंदिर की पनरस्थापना का कारिकरम हुआ कॉंग्रेस ने तो सायुजन का विरोध किया उस समय के प्रधान मंत्री उसकारिकरम में स्वयम तो नहीं गये लेकिन तत्कालिन राष्टपती को भी उन्होंने जाने से रोकने का प्रियास किया था आप नहरू जी की बात कर रहे है और राजिंदर प्रसाद जी की मैं कह रहा हूं डॉक्टर राजिंदर प्रसाद जी उसकारिकरम में गये प्ररदान मंत्री नहरू जी ने प्रियास तो किया था था सोयम तो नहीं गये लेकिन उनको भी रोकने का प्रियास किया कॉंगरेस ने लंबे समय तक देश में सासन किया आखिर देश की सुतंतरता कैसी है मान बिंदों की पनरस्थापना का कारिकरम और फिर इसमें तो नयाय और सत्य की बात है हमें एक अस्थान के लिए प्रमान देने पड़े जिसमें भारत की आस्था कहती थी कि यही राम जनम भूमी है लेकिन प्रवराम ने चुकि हमें मर्यादा का पार्ट पढ़ाया था इसलिए हमने मर्यादी ताचन करते भी वे सारे प्रमान प्रस्तुत करते रहे हम लोग लड़े लोवर कोट में लड़े हाई कोट में लड़े सुप्रेम कोट में लड़े और अंदता सुप्रेम कोर्ट में पांच जजेश की एक पूर्ण पीठ ने अयोध्या की मामले को लेकर के एक सरोमसम्मत फैसला दिया तो नियाय और सत्य की अस्थापना का भी अवियान है और इसी अवियान के करम में आज अयोध्या का कारिकरम हो रहा है। lavender शंकराचारी अगर कहते हैं कि हम वहाँ जाकर क्या करेंगे ताली बजाएंगे तो इसके पीछे की सोच क्या है। पॉंग्रिस कहती है कि आप लोग अपमान कर रहे हैं। कोई भी पुरराम से बड़ा नहीं है। हम सब राम पर आस्रित हैं। नहीं हम इस बात को ध्यान में रखना होगा। और राम से बढ़कर कोई नही हैं। हम सब की ब्युस inception राम के वेगर नहीं चल सकती। लेकिन राम तब भी तराम थे जब ये परंपराई नहीं थी उनके विरोध के पीछे आपको क्या वज़ा समझ में आते हैं लेकिए हर बेक्ति को अपनी बात बोलने का दिकार है लेकिन हम तो आज भी अंडोध करेंगे बिनम्र अंडोध करेंगे सभी पूजय संतों से जिनको तीर्थ छेत ने आमंतर्ण किया है या जो इस समय नहीं आपा रहे हैं वे कभी पधा रहे हैं हम सुनी सुनाई बातों पे विस्वास न करें देखें पहले की अयोध्या आज की अयोध्या हम देखें कैसे अयोध्या आज अपनी पुरातन वैवाओ के लिए पुनरस्ता पित हुई है ऐसा नहीं की लोगों का उसर न मिलाओ 75 साल तो सभी लोगों को मिले थे 7-6 साल मिले थे 50 साल मिले थे क्यों कि नहीं लोगों ने किया। लोग तो आयोध्या का नाम लेने से डरते थे। ने ये भी मैं आपसे समझना चाहती हूँ क्योंकि हम अंदोलन से जुड़े अलग अलग लोगों से बात करते रहे। आप अपने तरीके से अलग से जुड़े एक तो आपका अपना जो आपके गुरुजी का भी जुड़ाओ रहा आपका जुड़ाओ रहा लेकिन आयोध्या नगरी के तरफ कोई राजनेता जाने की हिम्मत नहीं करता था सब दूर रहते थे कि पर पता नहीं क्या दिक्कत हो जाए कोट का आदेश आया नहीं था लेकिन योगी आदित्यनाथ ने वहाँ पर दिपोच्छव का आयोजन शुरू कर दिया था ये जानते हुए कि ये सवाल पूछा जा सकता है कि मंदिर कब बनेगा हमें प्रभू पे विश्वास था अठोड विश्वास था कि अगर राम सेतों का निर्माण हो सकता है तो राम मंदिर का निर्माण भी होगा और इसलिए उसके पहले प्रभू के आगमन के पहले दिपोच्छव तो होने ही चाहिए आखिर दिपावली का आयुजन तिसलिए होता है और सरकार आई ये मेरा सौभाग्य है क्यादणी प्रधान मंद्री जी की पेंड़ना से हम लोगों ने दिपोच्छव के आयुजन के साथ-साथ तो वहाँ की वनियादी सुग्धाओं में सुधार करना प्रारंब कर दिया था चाहिवार रामजी की पेड़ी हो गुपतार घाड से लेकर के रामजी की पेड़ी नए घाड तक के निर्मान के कारिकरम हो वहाँ की स्वच्चता का कारिक्रम हो वहाँ की फसाड की बिवस्था हो यहांने सभी कारिक्रमों को हमने इस किया और आज यही आयुद्ध्या है ना सिंगल लेन की सड़के थी आज आयुद्ध्या के अंदर फोर लेन की सड़क कल्पना थी ना आज से दस साल पहले कोई इसकी खल्पना ही नहीं करता था लड़के लटकते वे जूलते वे तारों के गुच्छे थे अभिवस्ता थी गंदगी थी पिसली सरकारों ने तो बिजली के लिए वहां के लोगों को तरसाया तीन घंटे चार घंटे गंदगी मेट के धेर में वहां के लोगों को रहने के लिए मजबूर किया कोई सुधाई वहां के लिए नहीं थी घाटों में गंदगी कमबार रहता था आज अंदर की फोर लेन की कनेक्टिविटी है बाहर हर वोर से आप लखनों से जाएं गोरकपुर से आएं वारानसी से आएं प्रियागराज से आएं फोर लेन की कनेक्टिविटी से वो भी जुड़ चुका है और यहीं नहीं अयोद्या मीटर गेज से जुड़ा वा था चोटी लाइन रेल की जाती थी बाद में ब्रॉड गेज बनी अब रेलवे की डवल लाइन से जुड़ चुका है इंटरनेशनल एरपोर्ड बन गया है और अयोद्या में सर्यू जी में उस लोग गोली चलाते थे आज सर्यू जी में कुरुफ चलना है कोई कल ना कर सकता था आज ये भी हो रहा है और इतना सब कुछ होने के बाब जूद एक चीज आप अन्वह किये होंगे देखे आप लोग तो पबलिक के बीच में जाते हैं सीधे आप लोगों का कनेक्ट है इतने लोग खटाएं गए होंगे उनका पुनर्वास्वा होगा अक्सर होता है चोड़ी चोड़ी बातों को लेके लोगों में अन्रेस्ट होता है 있을िधिया में अतना इंफ्रा स्ट्रॉक्शर का कारे हुआ लेकिन कहीं कोई Aunressed नहीं है हर वेक्टी में संतुस्ती है क्योंकि हर वेक्टी अयोद्धिया के लिए और प्रवुराम के लिए ही जीता है और सब के मन में है कि ये काम जो काम पहले होना चाहिए था और काम आज हो आज हुआ है तो स्वाभाई कुरुप से आम जन्मानस की जो आज की जो मानसिक्ता में परिवर्थन आया है अयोध्या के यहाँ इसले संभव हो पाया क्योंकि डबल इंजन के सरकार की नीती भी साब थी और नियत भी साब थी अब तो दिन बहुत करीब आ रहा है दो सवाल पूछ रहे हैं उसका जवाब दे दीजेगा यह किसका इडिया था कि राजनितिक महमानों को हमें बुलाना चाहिए आपसे चर्चा तो ही होगी आप मुख्यमंत्रिय किसका इडिया था कि उनको बुलाना चाहिए और दूसरा र पॉलिटिकल इवेंट है दोनों प्रश्णों पर आपका जाए उनको पॉलिटिकल इवेंट बनाने से किस ने रोका था आकर कॉंग्रेस ने उनिस सो सेंटालिस से ले करके और एक लंबे समय तक सासन किया राहुल जी स्वयम भी 2004 से ले करके 2014 तक इस देश की सत्ता के सिर्मौर के रूप में बैक डोर से कमान्टो संचालित करते ही थे किसी से छुपा हुआ है क्या हाँ वालग विस्या है कि उन्होंने कुछ इवेंट संसत में किये कि संसत की आउमाना करते हुए बिल्की परतियों को वहाँ फाड़ने का काम जरूर किया था क्या ये इवेंट ही था ये कॉंग्रेस का इवेंट है वे संविधान का अपमान करते हैं संविधानिक संसताओं का अपमान करते हैं भारत की लोकास्ता का अपमान करते हैं भारत की जन्बिश्वास पर कुठारा घात करते हैं मैंने पहले भी कहा प्रभुराम का रामलला की रुप में अपनी जन्भुई में पुनर प्रतिष्ठा का कारिक्रम होना प्राण प्रतिष्ठा का इसमारो भारत के लिए और सनातन धर्माबलंबियों के लिए तो गौरब कभी सेही देश और दुनिया के अंदर जितने भी दबी, कुछली, सब्विता और संस्कृति के अनुयाई होंगे उन सब के लिए भी आसा की एक नई करण है राजनितिक महमानों वाला सवाल का जवाब आपने नहीं दिया आपने उनको तलवार की नोक पर चड़ा दिया कि आए तब भी उनको एक तरह से ये मानना पड़ेगा कि राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा बीजेपी कर रहे हम उसमें शामिल हो रहे है और अगर वो इंकार कर दें तो आप कहेंगे कि देखो ये तो आए ही नहीं नोंने दूरी बनाए तो आए ये हम लोग इस बात को मानते हैं कि राम सब के हैं दिश्टिकों लोगों के अलग-अलग हो सकते हैं जाकी रही भावना जैसी प्रभु मूरत देखी तिन तैसी है राम हमारी आस्ता के प्रतीक हैं तो हम उनको परमपिता परमेश्वर के रुप में मानते हैं हमने उनके महत्तों को समझा जाना है इसलिए जीवन भी समर्पित कर दिया राम के महत्तों को वे लोग नहीं समझ पाए क्योंकि उनको सत्ता प्यारी है और सत्ता की एतर सोच भी और इसलिए हर उस अब्यक्ति को उस कारिकरम में आमंतर्ण होना चाहिए और यह से राम जन्भू में तीर्थ छेतर का आयोजन है उन्होंने अपना निमंतर्ण दे करके अपने कर्तब्यों का निर्वान किया है और ठीक है, पुरा देस आना चाहता है, दुनिया आना चाहती है, हर राम भक्ता आना चाहता है, इस पूरे कारिकरम के साथ जुड़े वे आनदोलन से जुड़े वे एक लंबी सरंकला है, वे भी आना चाहते हैं, लेकिन अलग-अलग समय में लोग आएंगे, हम लोग लोग कि प्रान प्रतिष्टा समारों के बाद सभी लोगों को आउसर मिले आउद्या में राम जन्भूमी का दर्सन करने के लिए और वहां की विवस्ता से राम जन्भूमी तिर्चेतर नियास देख रहा है हाँ उतरप्रदेश में कोई आएगा अच्छी नियत से आएगा प्रभू के दर्सन करने की नियत से आएगा उनके दर्सन करने में और वहां तक पहुचाने में हम लोग एक सहभागी हो पाएंगे उनको कहीं भी कोई समस्या ना आने पाए ये जमैदारी हम लोग अपने लेकर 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 काया आये यहिए कि यह एक राजनीतिक आयोजन है आप ने कहा वो भी कर सकते थे अपने खंडन नहीं किया यह मैंने का न कि उनका दृष्टिकूंड राजनीतिक सत्ता पर है हमारा दृष्टिकूंड लोक आस्ता को सम्मान देने का है और जन विश्वास का सम्मान करने का है तो हम लोग उस अभिहान के साथ इस रूप में जुड़े हैं माने उच्चतम नैले के आदेस पर से राम जन्भू में तीरत छेतर न्यास का गठन हुआ है अंदर के सारी विवस्ता यह ट्रस्ट ही करेगा और ट्रस्ट आमंतर्ण करने के लिए स्वतनतर है ट्रस्ट ने जिन्हें आमंतित किया है वे सब हमारे अथिती होंगे क्योंकि हमारे राज्य में आएंगे क्योंकि राम के प्रतिस एक हमारी आस्ता दूसरा उत्तर प्रदेश के अंदर किसी भी रूप में अगर उत्तर प्रदेश को आगे बढ़ने के लिए कोई रास्ता कहीं से निकलता है तो हमें उस औसर से बंचित नहीं रहना चाहिए और योद्या का इवेंट हमारे लिए इस रोप में उत्रप्देश को एक बार फिर से देश के अंदर और दुनिया के अंदर प्रस्तुत करने का भी उसर है बहुत सारे सवाल अब इर्दगेत हो रहे हैं आपने शंकराचार थाकरे गुटके उन्होंने भी उठाए वो कह रहे हैं कि जहां पर स्थान था जो गुंबत के नीचे जगह थी जहां पर है वहां पर गर्भग्रे नहीं बन रहा है आप लोग गर्भग्रे दूर बना रहे हैं मंदिर के ऐसा क्यों हो रहा है उसा प्रशन उठा रहे अगर आप जानकारी दे सके तो तो दर्शन करने के लिए आये थे कि संजय राओत भी आये थे रोधा जी भी आये थे और उस समय आकर कि उन्होंने वहां पर तमाम गोशणाएं भी की थी कि उस समय अपने अमुले सुजहाव देव होते हैं कि देखे अंगूर खटे हैं अब तो कोई भी बोल सकता है मैंने का ना अभी व्यक्ति की सुतंतरता सबको है और व्यक्ति को इसके बारे में बोलने में कोई कटना ही नहीं है हमारी पूरी लडाई वही थी राम लला हम आएंगे मंदिर वहीं बनाएंगे और मंदिर वहीं पे बन रहा है पर फिर वही है न सर कोट का फैसला है मैंने का न फैसला तो कोट का है वो कह रहे हैं कि बीजेपी क्रेडिट ले रही है यह पूरा कोट के फैसले को पहली भी करवाये जा सकता था पेंडिंग क्यों डाला गया था क्यों नहीं आप पहली भी कर रहे थे मतलब किसी और पार्टी की सरकार होती तो जरूरी नहीं है कि निर्णे में बाधां नहीं डाला जाता था ही, देरी का कारण नैले नहीं सरकारें थी, पार्टियां थी, वे चाती नहीं थी किसका निर्णे हो इसका फायदा मिलेगा 24 में फायदे और नुकसान का नहीं पर मिलेगा जो देश की आस्ता का सम्मान करेगा वह जन विश्वास पर खरा उतरेगा अच्छा एक हो गया आंदूलन से जुड़े हुए लोग जिनको श्रे दिया जाता है दूसरा क्या आप भारतिय जनता पार्टी आप ये कह रहे हैं कि पार्टी को भी श्रे है देखे राम जन भूमी का अंदूलन एक ऐसा अंदूलन है 1528 से ले करके 2019 तक जब तक मन्य उच्छतम नियाले ने फैसला नहीं दे दिया तब तक इस आंदूलन के लिए निजनतर एबरेज 6 से 7 वर्स के अंतराल में एक बड़ा आंदूलन होता था एबरेज अगर आप देखेंगे 6 तर बार बड़े आंदूलन होई हैं बड़े संघर्स होई हैं 1528 से ले करके इन लगभग 590 वर्स के अंदर 490 वर्स के अंदर इतने बड़े आंदूलन औभियान चलते रहे ये चीजें दिखाती हैं कि एक लंबे समय तीन लाग से धिक राम भक्त सईद वे इसमें संत भी थे राजे रजवारे भी थे सामाने भक्त भी थे महलाएं भी थी पुरुस भी थे जो राम जनम भूमी के लिए अपने आपको उन्होंने बलदान कर दिया दुनिया के अंदर इस प्रकार कौधान देखने को नहीं मिलेगा जो अयुद्धा की दिस से हम सब को देखने को मिला हाँ आंदूलन कभी विपरित परस्तितियां थी कई सम परस्तितियां थी लेकिन निर्णे और निर्णे के बीच में फंसा वा था 1885 के प्रिटिस कालखंड में नियाले के अदिस को आप पढ़ें न कोट्स विकार कर रहा है केस्तान हिंदों का है प्रिटिस कावर्मेंट है लेकिन एक लंबा समय हो गया है अब इसमें कोई निर्णे हम देंगे तो उसको फिर छोड़ते हैं लेकिन इसके बाद जो चीज़ें आगे आई और लोगों को भी तो मौका मिला था क्यों नहीं उन्होंने अपने समय में इसको किया उनको भी आगे आना चाहिए था आज दोसार उपन करने से नहीं काम चलने वाला है आज जब देश एक अच्छी दिसा में जा रहा है सारे लोग उस दिसा में एक सकारत्मक भाव के साथ आगे बढ़ रहे हैं मुझे नहीं लगता है किसमें किसी भी प्रकार की कोई कंट्रोवर्सी पैदा करने का कोई उसर होना चाहिए योगी जी अब आपकी भूमिका पर आते हैं ऐसा लोग मानते हैं कि आप बीजेपी के पूरे क्यारेक्टर को पूरा सूट करते हैं वो इसलिए क्योंकि आपका रहने का धंग भगवा रंग जो आप धारन करके रखते हैं चारों तरफ से आपका बुल्डोजर चलाना आपका उत्तर प्रदेश क्या देश भर को राममय करना जिससे आपको लगता है इस लहर से फिर हिंदू वोटर भी प्रभावित होकर नहीं जाएगा दो हजार चौबिस तक तो आप एक तरह से बीजेपी की पूरे क्यारेक्टर को पूरा सूट करते हैं और उस कड़ी में अगर हम राममंदिर को देखें तो आपने भी पूरी ताकट जोग दिये इसी के जरीए आप बीजेपी को जितरा लाब चौबीस के लिए दिलाना सकते हैं वो आप दिलाने की कोशश कर रहे हैं क्या मैं सही नहीं हूँ देखें मैं तो इस पूरे अभिहान का एक सिपाई हूँ और सिपाई की रूप में हम लोग राजनीती में आये हैं मुल्यों और आदर्सों के साथ राजनीती हमारा पेसा नहीं है उन मुल्यों और सिद्धानतों के साथ आए हैं और उन्हीं मुल्यों और सिद्धानतों के साथ कारे कर रहे हैं कारे करते रहेंगे पर आप में कैसा क्या है जो बाकी मुख्यमंत्रियों में नहीं आपको हर जगा प्रचार के लिए ले जा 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 रहा है आप को प्रचारक बन केने, कुछ तो ऐसा है इस भगवा रूप में. सभी मुख्यमन्तरी एक दोसे राज्य में परचार के लिए जाते हैं और हरेक के सयोग के लिए एक दोसे के राज्यों में जाते हैं हमारी राज्य में चुना होते हैं, हमारी राज्य में भी अन्य राज्यों के मान्य मुख्य मंत्री गणाते हैं, केंद्रिय ननेता गणाते हैं, ऐसे ही अन्य राज्यों में होता है, तो हम लोगों को उसर मिलता हम लोग पी जाते हैं, तो ऐसा नहीं है, सभी लोग एक दोस्य अगर उसे हम देखें ऐसा लगता है कि योगी आदितनाथ 22 जन्वरी के लिए या फिर एक साल के लिए दो साल के लिए नहीं सोच रहे हैं आपने जिस तरह के प्रोजेक्ट की शुरुवात की है ये क्या पचास वर्ष का प्रोजेक्ट है बतलब आप अयोध्या नगरी को पचास वर्ष आगे कैसा देख रहे हैं लेकि अयोध्या को अभी भी हम लोगों ने अयोध्या को वास्तों में के वले एक छोटे से नगर की रूप में जाना है इमानदारी से अगर इस पर लोग सोध करें तो यह विश्वकी सांसकर्तिक राजधानी है विश्वकी हाँ मनुष्या पहला मनुष्या और मनुष्या की परंपरा की सुरुवात यहीं से सुरुवात भी यहीं से सुरू भी होती है अयोध्या उसकी प्रतम भूमी है अधार भूमी है मनों से मानो और फिर वहीं से परंपरा आगे बढ़ी है मनों के किते पुत्र थे उसके अनसार अगर आप देखेंगे तो अलग-अलग द्वीप उन्हीं के उस पर माने गए हैं आप भारत के प्राचीन इत्यास को ठाके देखें तो आप कोई सारी चीजें जनकारी में आ जाएंगे अयोध्या प्रभुराम कि पावन जन भूमी है यह तो हम सब जान रहे हैं उत्तर भारत को सबसे उर्वरा भूमी बनाने का स्रे हम मा गंगा को देते हैं और गंगा को इस उत्तर भारत में लाने वाले कौन थे भागिरत वे भी अयोध्या में थे महराज दलीब भी वहीं पैदा हुए थे महराज अज भी वहीं पैदा हुए थे मान धाता भी वहीं पैदा हुए थे एक लंबी परंपरा है जैन परंपरा के तिर्थंकरों को आप देखेंगे यह परंपरा भी वहीं से निकलती भी दिखाई देती है जड़ भरत हो या फिर उसके बाद की परमप्राएं इस सब वहीं से निकलती है और अयोध्या के इस महित्यों को कमतर आखने का प्रियास जो विश्व के इत्यास की भूमी है जिसे सम्मान बहुत पहले मिलना चाहिए था आज प्रधान मंतरी मोदी जी के करण वह सम्मान अयोध्या को प्राप्त हो रहा है और हम लोगों को इस बात को मनना चाहिए कि हमें अयोध्या के इस महित्यों के मात्यम से भारत की यानि एक ग्लोबल ब्रांडिंग का एक उसर मिला है हम लोगों को लेके आए देखे हम लोग उसके महित्यों को अभी भी वो बहुत कर रहे हैं अंडरस्टिमेट कर रहे हैं 2017 में हम लोग ने आयोध्या में दिपोत्सों के आयोजन को किया था 2018 में अधने प्रधान मंतरी जी की पिर्णा से यह हुआ कि भी अयोध्या के साथ उन देशों को जोड़ो जिन देशों से भारत की सांस्कृतिक समंदर रहे हैं या हैं आज भी हैं जो अपने सुत्र को जोड़ते हैं तो साउथ कोरिया की फस्ट लेड़ी हमारे आयोजन का चीप गेस्ट बनी थी उनका पराएक डेली के सन आया था यहां पे और उन्होंने इस बात को कहा कि अयोध्या की राजकुमारी कि हम वो अनसज हैं साउथ कोरिया में थी और अयोध्या की राजकुमारी कैसे वहां गई जल मार्ग से हमारी सरकार ने अयोध्या के दिश से जल मार्ग को हम प्रारंब कर सकें इसके लिए इन लैंड वाटर वे अथोर्टी का गठन भी कर दिया है हम लोग लेके जा रहे हैं हल्दिया तक जोडने के लिए फिर वहां से आगे बढ़ने के लिए और अयोड्या की राज कुमारी रतना जल मार्ग से साूध कोरिया पोची थी आज की वहां की जो परंपरा है अपनी दादी मा की रूप में संबोधित करके संबान देती है और उनहीं की स्मर्टी में किम हो जो पार्क है अयुद्या का वो हम लोगों ने वहाँ पे स्तापित किया है ऐसे ही थाइलेंड में आप देखें राजा राम है वहाँ के परमपर अपने आपको राम से जोड़ती है वहाँ के जो निशनल हाइवेज है राम के नाम पर है राजा ने अपना जो पैलिस था ग्रैंड पैलिस उसको उन्होंने रामपर को दान किया थाइ रामपर के सबी चित्रों को उस पे उकेर करके उन्हें राम को सम्मान दिया ये थाइलेंड का है थाइलेंड की जो पुरानी रासधानी थी जो बात में मैंनमार के साथ युद्ध के दोरान छतिगरस्त हो गई थे वह अजुद्ध्या थी आज भी उन्होंने सम्मान दिया यह अपनी परंपरा को कहां से लोग जोड रहे हैं राम के साथ आप इंडोनेस से रामिल्ला को भी आमंतित किया है इस दोरान आयुद्ध्या में अब उनके पात्रों से बात करिये न वे सभी राम को अपना दर्स मानते हैं समस्या यह है कि जो है जो अधकच्छडा ग्यान होता है बेक्तियों को भरमित कर देता है और जिन लोगों ने भारत को भारत के बारे में कभी जानने का इमानदारी से प्रियास नहीं किया वह लोग भारतियता पर भारत की परमपरा पर भारत की महपुरसों पर भारत की अरहदे देवों पर प्रस्न खड़ा करते हैं इनको वास्तों में समझना चाहिए अयुद्या क्यों अयुद्या नहीं है अयुद् कि राम लला हम आएंगे मंदिर वहीं बनाएंगे आप लोगों का नारा था संग परिवार का एक और नारा है काशी मतुरा भी बाकी है उस पर आपके क्या विचार है दीखिए जो बिसे नियाले में है तो नियाले को उस पर काम करने देना चाहिए हमने राम लला के लिए पांसो वर्सों तक संघर्स किया और मर्यादित तरीके से उसमें नियाय और सत्त्य की विजए प्राप्त की है यहां के मामले भी अब इस सब जूडिस हैं नियाले में आपने प्रमान-प्रस्थूत करेंगे समय आने पे सारी तत्य सामने आएँगे दोद का दोद पानी का पानी सब के सामने आएगे यानी लड़ाई लड़ी जाएगी पर अदालती कानून कानून अआenksels परकरिया के पर उन्हारें रची की बात है प्रभो को अपनी लिला को स्वेम करेंगे अच्छा चुनावी पॉलिटिक्स पाने से पहले अगर एक विपक्षियों को अगर एक संदेश आपको देना हो राम मंदर से जुड़ी एक और चीज मैं आपसे जानना चाहती हूं यह यजमान और मुख्य यजमान की बात क्या है यह जट्या मत दीर बहुंतर द groot दीर सिर्फ जन भो में तीर्फ च्छेटर ने यहां यहजमान बनाए हैं अण प्रधानें का उन जीत भी उच्छी लगता कारिक्रम के बारे में कुछ जानकारी आप दे पाएंगे बारे बजे शुरू हो रहा है बारे बीस में प्राण प्रतिष्ठा का काम होगा अगर थोड़ा बहुत जानकारी जो दर्शक उस दिन इंतजार करेंगे टीवी के सामने आपने चुट्टी की घोशना करी दिये दिये देपावली के पहले भी इस प्रकार का कारिक्रम करते हैं या आईजे आउचनों में करते हैं या दिया पहले कि तुल्णा में सुचवारत प्रिशन के बाद काफी सचता आई है लेकिन फिर भी लोगों में एक जाग रुकता के लिए आज से सूला जनवरी से लेकर के 22 में बारा बजय के बाद प्रदधानमंत्री जी का और अन्यमहन वहाँ का मुख्या मंदर में परिवेशच सोगा, पोजा पहले से चलना होगी। जो बज़े तक अंदर का कारीकन संपन्हो करके एक बज़े वहां पे संबोधन की दिश्य जो मंच बना होगा से मंच पर आकर क्यों प्र इक का रिक्रम आयके है चलेगा आप भी बोलेंगे पिय Song करेंगे सब्सक्रेम होने के बाड़र चेतर जो वो अंदर जाकर के दर्शन करते वे निकलते जाएंगे, उनका प्रस्तान होगा, यह सभी कारिक्रम वहाँ पर होंगे, यह कारिक्रम फिर अनवरत आगे बिवस्था की दिस्थे, क्योंकि हर राम भक्त युद्याना चाहता है, तो उनके लिए भी फिर बिवस्था वहाँ पर इसके बाद से हम लोग वही अन्रोद कर रहे हैं कि अस्थाने अस्तर पर जो बिवस्था बनाई जा रही है, हर राज्य में, हर जन्पद में, वे अगर उसकी बिवस्था के तत आएंगे तो किसी को भी कष्ट नहीं होगा, अपने तरीके से पैदल न निकले, क्योंकि उत् स्थान स्थाने अस्तर पर बनाई जा रही है, वहाँ पर न्याज से जुड़े वे लोगों के द्वारा या अन्य संगठनों के द्वारा एक बिवस्था बनाई जा रही है, वहाँ से अपना कारिकरम भेज करके जब उनको वहाँ से कहा जा रहा तब ही वे लोग आएं, रे क्योंकि क्योल आयोद्धियाव आना भर नहीं है जिस उडेसे से आ रहा है कि रामदला का दर्शन कर सके उस उडेसे की पूरती भी होनी चाहिए तो इसके लिए वहाँ पर दर्शन के लिए प्रयापत ब्युस्ता की जा रही है वेरिकेटिंग दे जा रहे हैं अन्मे कारिकरम हो रहे हैं तो कितना भी कोई करेगा तब भी दर्शन करने में एक बेक्ति को एक दिन में एक देव विक्रह का दर्शन करने में बहुत मेहनत करेंगे डेड़ लाग दो लाग तक लोग दर्शन कर पाएंगे जबकि आने के चुप लोग बहुत होंगे तो प्रयास धीरे धीरे के पहले हजारों में लोग आते थे पचास हजार, साथ हजार तक लोग आते थे, दर्शन करके, असनान करके चले जाते थे, डिपत्सों के बाद कारिकरम में संख्या बढ़ती गई आयुद्या में, सुबिधा भी मिलती गई, लोगों को लगा कि नहीं, अब तो ठीक होगा, इस वर से राम नौमी के उसर पर 35 लाक लोग आये थे, इतनी बड़ी संख्या का युद्या में आगमन, इस बात को दिखाता है, कि लोग हर सरधालों, हर राम भक्त युद्या आना चाहता है, और उसके लिए उस प्रकार की सुविधा और बिवस्ता हम लोग देंगे, एक और सवाल मन में आया, आपने कहा कि प्रधान मंतरी लगभग 12 बजे के आसपास वहां पहुँच रहे हैं, तो क्या हमाने जो मुख्य गर्ब ग्रे हैं, उसमें पहले से ही मूर्ती राम लला की 5 साल वाली भी, जो अरूर योगी राज बना रहे हैं, और छोटी वाली भी कारिकरम का एक आयोजन होगा, उस एक घंटे के आयोजन के अंदर उस सारे कुछ संपन हो जाएंगे. हम कैसे किसी राजवनितिक दल के बारे में बात कर सकते हैं, किस स्कते हम बोल सकते हैं, अपको फाईदा होगा, बीजेपी को फाईदा होगा है। यह भारतिय जनता पार्टी की रणनीती ही अपने आप तैक कर देगे हम लोग तो तब भी लड़े थे जब 17 में ये लोग अलग लड़े थे 14 में भी अलग अलग लड़े थे 14 में दो नौ योकों की जोड़ी लड़ी थी 17 में भी फिर ये लोग लड़ने का प्रियास किये थे BJP से 19 में इन लोगों ने प्रदेश में एक महागड़बंदन भी बनाया था तो भारतिय जनता पार्टी प्रधान मंतरी मोधी जी के नित्रतों में तब भी लड़ी थी और अच्छे बहुमत के साथ भारतिय जनता पार्टी आगे बढ़ी जीती थी लेकिन हर पार्टी को अपना एजेंडा सेट करने और अपने रणिती को बनाने का पुरा दिका रहे बीते दिन मायवती जी ने प्रेस कॉंफरेंस करके कहा कि वो अलग लड़ेंगी और मायवती ने गिरगिट कह दी अखिलेश यादव को अब आज अखिलेश यादव आए उन्हों का कि हम तो सप्टा देख रहे थे कि मायवती जी को पी-म बनाएंगे लेकिन वो किसी के दबाव में मेरे खिलाब बोल रही है और माना जा रहा है वो दवाव आप ही का है हमारा कौन चले मैं धन्यवाद का अखिलेश जी को इस बात के लिए धन्यवाद देता हूँ कि कमसे का उन्होंने मेरा दवाव माना तो है आपका अफर वाला मान रहे है वो लेकिन अखिलेश जी गेस्टा होस कांड को समभतों भूल गए होंगे अखिर मायवती जी के साथ तो उन्होंने ही किया था न किसी से छुपा हुआ है क्या और बार बार तो कभी कॉंग्रेस के साथ जाते हैं कभी बेस्पी के साथ जाते हैं कभी किसी और के साथ जाते हैं तो यह तो बार-बार अपने आप वही चेंज करते हैं, वही बदलते रहते हैं अपना, तो मायवती जी ने जो बोला है, क्या बोला है, मैंने पुरा बयान पढ़ा नहीं, कुछ सुना नहीं, लेकिन मुझे लगता है कि उनको जो अच्छा लगता होगा, उनकी पालिटी के हि अगर बीजेप मोधी जी के नितृतों में उत्तरपदेश के अंदर बहतरीन प्रतरसन करेगे, कि नी सीट एसल में से? हम तो 80 में से 80 लाने के पक्सदर है कि 80 में से 60 BJP के पक्सदर है योगी जी जब समाजबादी पार्टी और बहुजन समाजबाटी एक साथ आये थे तो उन्होंने कई समीकरण बिगाड़े भी थे ये बात अलग थी कि कारिकरताओं के दिलों के मिले हम तब भी 84 सीट, 80 में से 64 सीट जीते थे 80 में से 64 सीट हम लोग तब भी जीते थे पर सही सही बताइए कि 80 सीटों वाला उत्तर प्रदेश जिसके लिए सबसे ज़्यादा मेहनत सारे दल करते हैं वहाँ पर अगर वाकई BSP, SP, Congress वगयरा सब मिल जाते एक साथ तो ये 50 की लड़ाई हो जाती प्रतिशत की देखे, गठवंदन 19 में इन्होंने गठवंदन किया था परणाम क्या हुआ परणाम क्या था उस समय नोंने दुस्परचार की सारी सीमाओं को लांग दिया था Congress ने और जनता के सामने सब दूद का दूद पानी का पानी हुआ अज ऐसा तो नहीं है कि Congress जो है इन सभी चीजों से जो है देश की जनता इसको देख नहीं रही है आज तो उननीस से भी हैं कभी कही आगे निकल चुके हैं आज दस वर्स का परधान मंतरी मोदी जी के नेत्रतों में आज हर बेक्तिस विकार करता है कि आज बैस्विक मंच पर भारत की परतिष्टा बढ़ी है आज हर बेक्तिस बात को मानता है देश के अंदर अच्छा यानि वर्ल्ड क्लास जो है इंफरस्ट्रक्चर भारत के अंदर बना है पिछले दस वर्स के अंदर हर बेक्तिस बात को मानता है कि देश सुरक्सित हुआ है और देश मोदी जी के नित्रतों में सुरक्सित है और हर बेक्तिस बात को मानता है कि बिना भेद भाव के वेलफेर स्कीम कालाब हर गरीब को, हर गाउं को, हर किसान, हर नौजवान और हर महला तक पहुचाने का कारे हुआ है किसने रोका था कॉंग्रेस को या अन्ने दलों को इस परकार की वेलफेर स्कीम को चलाने से कल आपने देखा होगा कि नीती आयोग की जो रिपोर्ट आई है, गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले लोगों की जीवन अस्तर में पिसले दस वर्स में किता अंतर आया है 24 करोड से अधिक लोग गरीबी रेखा से मुक्तु हुए हैं भारत के अज़र बहुत बहुत धन्यवाद का, बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ आज तक पर जुणने के लिए और तमाम सवालों के जवाब यह हम कह सकते हैं कि 22 जन्वरी से पहले यह सबसे बड़ा इंटिव्यू आप आज तक पर देख रहे थे अभी के लिए इतना ही देश और दुनिया की बाकी ख़वरों के लिए देखते रहेंगे आज तक कि अज़ना उमकश्यप और हमारे साथ राम मंदल में 22 जन्वरी की तारीख जब प्राण प्रतिष्ठा होगी इस पर चल्चा करने के लिए उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित तेनाग जी यहां पर जुड़ रहे हैं बहुत स्वागत है सर आपका आज तक बिरहा के सब परवत पिगले तब रगराई तुम घर आए बेला तो आ गई है आपके जीवन के लिए प्रभु राम की प्राण प्रतिष्ठा राम मंदिर का बन्ना क्या माहिने रखता है और आपकी सरकार के लिए क्या माहिने रखता है केंद्र सरकार के लिए मोधी सरकार क के लिए क्या माइने रखता है देखिए अयोध्या जिसे कुछ लोगों ने अपने ब्यक्तिकद द्वेस और संकिंड ता का सिकार बनाने का प्रियास किया था जिस उपेक्सा का दंस को जहल लई थे आज उससे मुक्त हो करके हमारे बेदों ने अयोध्या को जिस सब्त पुरियों में से प्रथम पुरी के रोप में सम्मानित किया आज उसी आभा के साथ पनरस्थापित हो रही है 22 जनवरी को राम लला की प्राण प्रतिष्ठा का ये समारो मेरा मानना है प्रभूर तो सरोब्यापी हैं सर्वत्र हैं परंपिता प्रमेश्वर हैं लेकिन यह भारत और विश्वमानोता की लोक आस्ता और जन विश्वास की पुनर प्रतिष्ठा का भी ये आयूजन है ब्यक्तिकत रूप से भी और इस जन आस्ता इस लोक आस्ता और जन विश्वास की प्रतिष्ठा का एक सामने नागरिक होने के नाते हम सब का ये मनना है कि यह कारिया होना चाहिए था पहले होना चाहिए था लोगों ने राम की ताकत को नहीं स्वीकारा वही गลती की जो सास्तरों में गलती करने वाले भुगज चुके हैं और आज राम नाम से जिस भारत की कल्पना नहीं किज़ सकती है वगवान राम की उस महत्ता को स्वीकार करने के बाद नियाय और सत्य की विजए अयोध्याके लिए हुआ है और उस नियाय और सत्य की परुप्रस्थापना का कारिकरम 22 जनभरी के कारिकरम के माद्यम से हमें वहां देखने को मिलेगा जनास्ता का सम्मान किसी भी जृत्थ तांतरिक सरकार का कारे होना चाहिए और जन विश्वास पर खरा उतरना अगर जन आस्ता लोक आस्ता का आप सम्मान नहीं कर सकते हैं तो जन विश्वास पर आप खरा नहीं उतर सकते एक दोसरे के पुरक हैं और प्रधान मंत्री मोदी जी के नित्रतों में आज उनके मार्क दर्शन में उनके नेत्रितों में उस लोक आस्ता और जन्विश्वास की पुनर प्रतिष्ठा हो रही है। करता है मंदिर को देखे रामलला का प्रकटी करण हम जिस विग्रह को वहां स्थापित कर रहे हैं अनुष्ठान उस विग्रह का होता है। और ऐसा नहीं कि ये पहली बार हो रहा है। अयोध्या में जो कुछ भी कारिक्रम हो रहे हैं इस सनातन धर्म के सास्त्रोक्त पद्दती के अमसारी हो रहे हैं। और सास्त्र परंप्राओं से भी चलते हैं। तुसरा लोग हित में जन हित में परंप्राओं बनाई भी जाती हैं। उन सास्त्रोक्त पद्दतियों का पालन करते वे इन सभी चीजों को जो पोरों में भी हुए हैं और आगे भी होंगे उसी के अनुरूपे कारेक्रम भी अध्या का सिराम जन्भों में तीरचित न्यास के दौरा प्रारंब किया गया है विपक्ष का तो कहना है कि अब चुनाव करीब है इसलिए आप लोग जल्दबाजी में कर रहे हैं अभी मंदिर का निर्मार पूरा नहीं हुआ है लेकिन दो तीन महीने बाद चुनाव है और ऐसे में शशी थरूर को मैं कोट करना चाहूंगी कॉंग्रस के नेता वो ये कहते हिंदय हृदू हिंदू हृदय समराथ और उससे वो चुनाव जीतना चाहते हैं तो इसलिए आप लोग करा आप मुझे रताई ये कॉंग्रेस को किसने इस कारेक्रम्प में आने से मना किया था कैस नहीं कि कॉंग्रेस ने 1989 में अपने चुनाव परचार अभ्यान का सुभारंब अयोध्या से किया था और क्या ये सच नहीं है कि कॉंग्रेस एक तरफ हिंदों को बेकूप बनाती थी और दूसरी तरफ मुस्लिम वोड़ बैंक से भी मोह नहीं छोड़ पा रही थी वोट बैंक की राजनिती इसमें विपक्स ने किया है कॉंग्रेस जैसे दलो ने किया है बारतिय जनता पार्टी ने इसमें राजनिती नहीं की हमने तो बार बार कहा न कि जो देश की आस्ता थी उस देश की आस्ता का हम लोगों ने सम्मान किया हम उसके पक्सदर थे आज भी हैं और जो भी लोग आस्ता का सम्मान करेगा वो जन विश्वास पर ख़रा उतरेगा तो कह रहें कि बीजेपी संग का इवेंट हो गया है सर पांच लोग अंदर रहेंगे गरगरे में हिंदू पंचांग से नहीं निकाली है आपने इती थी आपने निकाला है countdown लोगिज सभाई election का देख कर देखे हिंदू परंपरा में सनातन धर्म की परंपरा में मानन की उपरांत है सुब मोहरतं आते हैं कार्यकरमों के और उसी को मान करके सास्त्रोक तो पद्दती से यह कारिक्रम किया गया कॉंग्रेस को इसमें तो आउसर मिला था ना लेकिन याद करिए जब सोमनाद के मंदिर की पुनरस्थापना का कारिक्रम हुआ कॉंग्रेस ने तो सायुजन का विरोध किया उस समय के प्रधानमंत्री उसकारिक्रम में स्वयम तो नहीं गए लेकिन तत्कालिन राष्टपती को भी उन्होंने जाने से रोकने का प्रियास किया था आप नहरू जी की बात कर रहे हैं और राजिंदर प्रसाद जी की मैं कह रहा हूं ना डॉक्टर राजिंदर प्रसाद इस कारिकरम में गए लेकिन तातकालिन प्रधान मंत्री नहरूजी ने प्रियास तो किया था सोयम तो नहीं गए लेकिन नोंने उनको भी रोकने का प्रियास किया कॉंग्रेस ने लंबे समय तक देश में सासन किया आखिर देश की सुतंतरता कैसी है मान बिंदों की पनरस्थापना का कारिकरम और फिर इसमें तो न्याय और सत्य की बात है हमें एक अस्थान के लिए प्रमान देने पड़े लेकिन प्रवराम ने चूंकि हमें मर्यादा का पार्ट पढ़ाया था इसलिए हमने मर्यादी ताचन करते भी वे सारे प्रमान प्रस्तुत करते रहे हम लोग लड़े लोवर कोट में लड़े हाई कोट में लड़े सुप्रेम कोट में लड़े और अंदता सुप्रेम कोट में पांच जज़ेश की एक पूर्ण पीठ ने अयोध्या की मामले को लेकर के एक सरोमसम्मत थैसला दिया तो यह नयाय और सत्य की इस्थापना का भी अभियान है और उसी अभियान के करम में आज अयोध्या का कारिकरम हो रहा है इसमें तो किसी को आपतीपती भी नहीं होने चाहिए पर शंकराचारी अगर कहते हैं कि हम वहाँ जाकर क्या करेंगे ताली बजाएंगे तो इसके पीछे की सोच क्या है पॉंग्रेस कहती है कि आप लोग आपमान कर रहे हैं देखे हमने हर धर्माचारे को और हर अचारे को तीर्थ छेत्र ने उन्हें आमंत्रन भेजा है और मुझे लगता है कि यहाँ आउसर स्रेय और प्रेय का नहीं है यह आउसर मान अपमान का नहीं है चाए मैं हूँ एक सामाने नागरिक है यह इस देश का बड़ा सा बड़ा धर्माचारे कोई भी प्रभुराम से बड़ा नहीं है हम सब राम पर आस्रित है राम हम पर आस्रित नहीं है हम इस बात को ध्यान में रखना होगा और राम से बढ़कर के कोई नहीं हम सब की विवस्तार राम के विगर नहीं चल सकती लेकिन राम तब भी तराम थे जब ये परंपराई नहीं थी उनके विरोध के पीछे आपको क्या वज़ा समझ में आती हैं देखे हर बैक्ति को अपनी बात बोलने का दिकार है लेकिन हम तो आज भी अंडोध करेंगे बिनम्र अंडोध करेंगे सभी पूजय संतों से जिनको तीर्थ छेत ने आमंतरन किया है या जो इस समय नहीं आपा रहे हैं वे कभी पदा रहे हैं हम सुनी सुनाई बातों पे विस्वास न करें देखें पहले की अयुद्या आज की अयुद्या हम देखें कैसे अयुद्या आज अपनी पुरातन वैवाओ के लिए पुनरस्ता पित हुई है ऐसा निए कि लोगों का उसर ना मिलाओ, पिछत्तर साल तो सभी लोगों को मिले थे साथ साल मिले थे, 50 साल मिले थे, क्यों नहीं लोगों ने किया लोग तो आयोध्या का नाम लेने से डरते थे लेकिन आयोध्या नगरी के तरफ कोई राजनेता जाने की हिम्मत नहीं करता था सब दूर रहते थे कि पर पता नहीं क्या दिक्कत हो जाए कोट का आदेश आया नहीं था लेकिन योगी आदित्यनाथ ने वहाँ पर दीपोटसव का आयोजन शुरू कर दिया था ये जानते हुए कि ये सवाल पूछा जा सकता है कि मंदिर कब बनेगा हमें प्रभू पे विश्वास था अठोड विश्वास था कि अगर राम सेतों का निर्मान हो सकता है तो राम मंदिर का निर्मान भी होगा और इसलिए उसके पहले प्रभूगे आगमन के पहले दिपोटसो तो होने ही चाहिए आखिर दिपावली का आयुजन तेसलिए होता है और सरकार आई ये मेरा सोभाग्य है क्यादणी प्रधान मंत्री जी की पेंड़ना से हम लोगों ने दिपोटसो क्यायुजन के साथ साथ वहां की वन्यादी सुग्धाओं में सुधार करना प्रारंब कर दिया था चाहिवार रामजी की पेड़ी हो गुपतार घाड से लेकर के रामजी की पेड़ी नए घाड तक के निर्मान का कारिकरम हो वहां की स्वच्चता का कारिक्रम हो वहां की फसाड की बियोस्था हो यहांने सभी कारिक्रमों को हमने किया और आज यही आयुद्धा है ना सिंगल लेन की सड़के थी आज आयुद्धा के अंदर four lane की सड़क कलपना थी ना आज से दस साल पहले कोई इसकी कलपना ही नहीं करता था लड़के लटकते वे जूलते वे तारों के गुच्छे थे अभिवस्ता थी गंदगी थी पिसली सरकारों ने तो बिजली के लिए वहां के लोगों को तरसाया तीन घंटे चार घंटे गंदगी मेट के धेर में वहां के लोगों को रुक रहने के लिए मजबूर किया कोई सुधाई वहां के लिए नहीं थी घाटों में गंदगी कमबार रहता था आज अंदर की फोर लेन की कनेक्टिविटी है बाहर हरोर से आप लखनों से जाएं गोरकपुर से आएं वारानसी से आएं प्रियागराश से आएं फोर लेन की कनेक्टिविटी से वह भी जुड़ चुका है और यहीं नहीं अयोद्या मीटर गेज से जुड़ा बता चोटी लाइन ट्रेल की जाती थी बाद में ब्रॉड गेज बनी अब रेलवे की डवल लाइन से जुड़ चुका है इंटरनेशनल एरपोर्ट बन गया है और अयोद्या में सर्यू जी में उस लोग गोली चलाते थे आज सर्यू जी में कुरुफ चलना है कोई कल बना कर सकता था आज ये भी हो रहा है और इतना सब कुछ होने के बाब जोद एक चीज आप अन्वह किये होंगे देखिए आप लोग तो पबलिक के बीच में जाते हैं सीधे आप लोगों का कनेक्ट है इतने लोग खटाए गए होंगे उनका पुनरवा स्वा होगा अक्सर होता है कि छोड़ी छोड़ी बातों को लेके लोगों में अन्रेस्ट होता है अयोध्या में इतने बड़े इतना इंफरास्ट्रक्चर का कारे हुआ लेकिन कहीं कोई अन्रेस्ट नहीं है हर वेक्ति में संतुस्ती है क्योंकि हर वेक्ति अयोद्ध्या के लिए और प्रभुराम के लिए ही जीता है और सब के मनमें है कि यह काम जो काम पहले होना चाहिए था और काम आज हुआ है तो स्वाभाई कृप से आम जन्मानस की जो आज की जो मानसिकता में परिवर्टन आया है अयोध्या के यहाँ इसलिए संभव हो पाया क्योंकि डबल इंजन के सरकार के नेते भी साब थी और नियत भी साब थी अब तो दिन बहुत करीब आ रहा है दो सवाल पूछ रहे हैं उसका जवाब दे दीजेगा यह किसका एडिया था कि राजनितिक महमानों को हमें बुलाना चाहिए आप से चर्चा तो ही होगी आप मुख्य मंतरि इकिसका आइडिया था कि उनको बुलाना चाहिए और दूसरा, राहूल गांदी ने कहा है कि ये पुलिटिकल इवेंट है 22 जन्वरी को, वो कह रहे हैं कि जो लोग गर्वग्रे में होंगे, उसमें प्रधान मंत्री होंगे, योगी जी होंगे, मोहन भागवत संग प्रमुख हैं, जो गवर्नर सब बीजेपी से जुड़े हु तो कि ये पुलिटिकल इवेंट है, दोनों प्रश्णों पर आपका जाएं, उनको पॉलिटिकल इवेंट बनाने से किस ने रोका था, आकर कॉंग्रेस ने उनिसो सेंटालिस से लेकर के और एक लंबे समय तक सासन किया, राहुल जी स्वयम भी 2004 से लेकर के, 2014 तक, इस देश की सत्ता के सिर्मौर के रूप में, बैक डॉर से कमांटो संचालित करते ही थे, किसी से छुपा हुआ है क्या, हाँ वालग विस्या है कि उन्होंने कुछ इवेंट संसद में किये कि संसद की आउमाना करते हुए, बिल्की परतियों को वहाँ फाड़ने का काम जरूर किया था, क्या ये इवेंट ही था, ये कॉंग्रेस का इवेंट है, वे संविधान का अपमान करते हैं, संविधानिक संस्ताओं का अपमान करते हैं, भारत की लोकास्ता का अपमान करते हैं, भारत की जन्बिश्वास पर कुठारा घात करते हैं, मैंने पहले भी कहा प्रभुराम का रामलला की रुप में अपनी जन भूई में पुनर प्रतिष्ठा का कारिक्रम होना एक प्रान प्रतिष्ठा का इसमारो भारत के लिए और सनातन धर्माबलंबियों के लिए तो गौरब का भी सही देश और दुनिया के अंदर जितने भी द राजनितिक मेहमानों वाला सवाल का जवाब आपने नहीं दिया आपने उनको तलवार की नोक पर चड़ा दिया कि आए तब भी उनको एक तरह से ये मानना पड़ेगा कि राम मंदिर प्रान प्रतिष्ठा बीजेपी कर रहे हम उसमें शामिल हो रहे हैं और अगर वो इंका कर दें तो आप कहेंगे कि देखो ये तो आए ही नहीं हम लोग इस बात को मानते हैं कि राम सब के हैं दिश्टिकों लोगों के अलग-अलग हो सकते हैं जाकी रही भावना जैसी प्रभु मूरत देखी तिन तैसी है राम हमारी आस्ता के प्रतीक हैं तो हम उनको परम्पिता परमेश्वर के रुप में मानते हैं हमने उनके महत्तों को समझा जाना है इसलिए जीवन भी समर्पित कर दिया राम के महत्तों को वे लोग नहीं समझ पाए क्योंकि उनको सत्ता प्यारी है और सत्ता के इतर सोच भी नहीं सकते लोग आस्ता क्या होती है और जन बिस्वास क्या होता है या अगर कॉंग्रेस ने समझने का प्रियास क्या होता ना ये दुर्गत ही नहीं जेलते हैं और इसलिए हर उस अप्यक्ति को उस कारिकरम में आमंतर्ण होना चाहिए और ये से राम जन्भू में तीर्थ छेतर का आयोजन है उन्होंने अपना निमंतर्ण दे करके अपने कर् राम भक्त आना चाहता है इस पूरे कारिकरम के साथ जुड़े वे आंदोलन से जुड़े वे एक लंबी स्रिंखला है वे भी आना चाहते हैं लेकिन अलग-अलग समय में लोग आएंगे हम लोग भी अंडोत कर रहे हैं कि प्रान प्रतिष्टा समारों के बाद सभी लोगो और अगल एंगे राम जन भूमी का दरस्ट करने के लिए और वहां की विवस्ता से राम जन भूमी तिर्टः ऍशिटर न्यास देख रहा है था उत्तरप्रदेश में कोई आएगा अच्छी नियत ze आएगा प्रभु के दर्शन करनी के नियत से आएगा उनके दर्शन करनी पर आपने सवाल का जवाब देते हुए योगी जी सवाल ये था कि कॉंग्रेस कह रही है कि ये एक राजनीतिक आयोजन है आपने कहा वो भी कर सकते थे राजनीतिक आयोजन आपने खंडन नहीं किया ये मैंने कहा ना कि उनका दृष्टिकॉंड राजनीतिक सत्ता पर है हमारा दृष्टिकूर्ण लोक आस्ता को सम्मान देने का है और जन्विश्वास का सम्मान करने का है तो हम लोग उस अभिहान के साथ इस रूप में जुड़े हैं माने उच्छतम नैले के आदेस पर सिराम जन्भू में तीरत छेतर न्यास का गठन हुआ है अंदर के सारी विवस्ता यह ट्रस्ट ही करेगा और ट्रस्ट आमंतर्ण करने के लिए स्वतनतर है ट्रस्ट ने जिन्हें आमंतित किया है वे सब हमारे अथिती होंगे क्योंकि हमारे राज्य में आएंगे क्योंकि राम के प्रतिश एक हमारी आस्ता दूसरा उत्तरप्रदेश के अंदर किसी भी रूप में अगर उत्तरप्रदेश को आगे बढ़ने के लिए कोई रास्ता कहीं से निकलता है तो हमें उस औसर से बंचित नहीं रहना चाहिए और अयोध्या का इवेंट हमारे लिए इस रोप में उत्तरप्देश को एक बार फिर से देश के अंदर और दुनिया के अंदर प्रस्तुत करने का भी एक उसर है बहुत सारे सवाल अब इर्दगेत हो रहे हैं आपने शंकराचार पर सीधा का कि भगवान राम से बड़ा कोई नहीं हो सकता है लेकिन आप सबको हुमिलिटी के साथ कह रहे हैं कि आप लोग जब मौका लगे जरूर आई है एक और बात बहुत सोचल मीडिया के जरीए भी फैल रही है और संजयराओ जो की सांसद है शिव सेना उधव ठाकरेग उठके उन्होंने भी उठाए वो कह रहे हैं कि जहां पर स्थान था जो गुंबत के नीचे जगह थी जहां पर है वहां पर गर्भग्रे नहीं बन रहा है आप लोग गर्भग्रे दूर बना रहे हैं मंदिर के ऐसा क्यों हो रहा है उसा प्रशन उठा रहे अगर आप जानकारी दे सके तो तो दर्शन करने के लिए आये थे संजयराओत भी आये थे रोधाजी भी आये थे और उस समय आकर के उन्होंने वहाँ पर तमाम गोशनाएं भी की थी उस समय अपने अमूले सुझावदेव होते हैं देखें अंगूर खटे हैं अब तो कोई भी बोल सकता है मैंने का ना अभी व्यक्ति की सुतंतरता सब को है अर व्यक्ति को इसके बारे में बोलने में कोई कटना ही नहीं है हमारी पूरी लडाई वही थी राम लला हम आएंगे मंदिर वहीं बनाएंगे और मंदिर वहीं पर बन रहा है पर फिर वही रहन सर पार कोर्ट का फैसला is ई पर फैसला तो कोड का है वो क्या रहें कि बीज़ेपी क्रेडिट ले रही है यह पूरा कोड के फैसले को पहली भी करवाएजा सकता था पेंडिंग क्यों डाला गया था किंपर पहली भी कर रहे थे मतलब किसी और पार्टी की सरकार होती तो जरूरी नहीं है कि निर्णे में बाधा नहीं डाला जाता थाई देरी का कारण नेले नहीं सरकारें थी पार्टियां थी वे चाती नहीं थी किसका निर्णे हो इसका फायदा मिलेगा चौबीस में फायदे और नुकसान का नहीं पर मिलेगा जो देश की आस्ता का सम्मान करेगा वह जन विश्वास पर ख़रा उतरेगा अच्छा एक हो गया आंदोलन से जुड़े हुए लोग जिनको श्रे दिया जाता है दूसरा क्या आप भारतिय जनता पार्टी आप ये कह रहे हैं कि पार्टी को भी श्रे है देखे राम जन भूमी का आंदोलन एक ऐसा आंदोलन है 1528 से ले करके 2019 तक जब तक मन्य उच्छतम ने आईले ने फैसला नहीं दे दिया तब तक इस आंदोलन के लिए निजनतर आबरेज 6-7 वर्स के अंतराल में एक बड़ा आंदोलन होता था एबरेज अगर आप देखेंगे छेतर बार बड़े आंदोलन होएं बड़े संघर्स होएं हैं 1528 से ले करके इन लगभग 590 वर्स के अंदर 490 वर्स के अंदर इतने बड़े आंदोलन और भ्यान चलते रहे ये चीज़ें दिखाती हैं कि एक लंबे समय तीन लाग से धिक राम भक्त सईद्वे इसमें संत भी थे राजे रजवारे भी थे सामाने भक्त भी थे महलाएं भी थी पुरुस भी थे जो राम जनम भूमी के लिए अपने आपको उन्होंने बलदान कर दिया दुनिया के अंदर इस परकार कौधान देखने को नहीं मिलेगा जो अयुद्ध्या की दिश से हम सब को देखने को मिला हाँ आंदूलन कभी विपरीत परस्तितियां थी कई संपरस्तितियां थी लेकिन निर्ड़े और निर्ड़े के बीच में फंसा वा था 1885 के बिटिस कालखंड में नियाले के अदिश को आप पढ़ें न कोट स्विकार कर रहा है केस्तान हिंदों का है बिटिस कावर्मेंट है लेकिन एक लंबा समय हो गया है अब इसमें कोई निर्ड़े हम देंगे तो उसको फिर छोड़ते हैं लेकिन इसके बाद जो चीज़ें आगे आएं और लोगों को भी तो मौका मिला था क्यों नहीं उन्होंने अपने समय में इसको किया उनको भी आगे आना चाहिए था आज दो सार उपन करने से नहीं काम चलने वाला है आज जब देश एक अच्छी दिसामे जा रहा है सारे लोग उस दिसामे एक सकारत्मक भाव के साथ आगे बढ़ रहे है मुझे नहीं लगता है किसमें किसी भी प्रकार की कोई कंट्रोवर्सी पैदा करने का कोई आउसर होना चाहिए योगी जी अब आपकी भूमिका पर आते है ऐसा लोग मानते हैं कि आप बीजेपी के पूरे क्यारेक्टर को पूरा सूट करते हैं वो इसलिए क्योंकि आपका रहने का धंग भगवा रंग जो आप धारन करके रखते हैं चारों तरफ से आपका बुल्डोजर चलाना आपका उत्तरप्रदेश क्या देश भर को राममय करना जिससे आपको लगता है इस लहर से फिर हिंदू वोटर भी प्रभावित होकर नहीं जाएगा दो हजार चौबिस तक तो आप एक तरह से बीजेपी की पूरे क्यारेक्टर को पूरा सूट करते हैं और उस कड़ी में अगर हम राममंदिर को देखें तो आपने भी पूरी ताकत जोग दिये इसी के जरीए आप बीजेपी को जितरा लाब चौबीस के लिए दिलाना सकते हैं वो आप दिलाने की कोशश कर रहे हैं क्या मैं सहीं नहीं हूँ देखें मैं तो इस पूरे अभिहान का एक सिपाई हूँ और सिपाई की रूप में हम लोग राजनीती में आये हैं मुल्यों और आदर्सों के साथ राजनीती हमारा पेसा नहीं है उन मुल्यों और सिद्धानतों के साथ आए हैं और उन्हीं मुल्यों और सिद्धानतों के साथ कारे कर रहे हैं कारे करते रहेंगे पर आप में कैसा क्या है जो बाकी मुख्यमंत्रियों में नहीं आपको हर जगा प्रचार के लिए ले जा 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 रहा है सभी मुख्यमंत्री सभी मुख्यमंत्री एक दोसे राज्य में परचार के लिए जाते हैं और हर एक के सयोग के लिए एक दोसे के राज्यों में जाते हैं हमारी राज्य में चुना होते हैं, हमारी राज्य में भी अन्ने राज्यों के मन्ने मुख्य मंत्री गणाते हैं, केंद्रिय ननेता गणाते हैं, ऐसे ही अन्ने राज्यों में होता है, तो हम लोगों को उसर मिलता है, हम लोग भी जाते हैं, तो ऐसा नहीं है, सभी लोग एक दोस्य के सयोग करने के लिए जाते हैं हाँ कुछ चीजें तो अगर भगवा कलर में इतना अकर्षन है तो मैं चाहूंगा फुरा देशी भगवा में होना चाहिए क्यों नहीं होना चाहिए एक और चीज है वो यह कि योध्या नगरी को जैसे हम सिर्फ एक अजना ने भी की है यह क्या पचास वर्ष का प्रोजेक्ट है मतलब आप अयोध्या नगरी को पचास वर्ष आगे कैसा देख रहे हैं यह कि अभी भी हम लोगों ने अजना को वास्तों में क्यों एक चोटे से नगर की रूप में जाना है इमान दारी से अगर इस पर लोग सोध करें तो यह विश्व की सांसकर्टिक राजदानी है विश्व की हाँ मनुष्य पहला मनुष्य और मनुष्य की परंपरा की सुरुवात यहीं से सुरुवात भी यहीं से सुरू भी होती है अयोध्या उसकी प्रतम भूमी है अधार भूमी है मनों से मानो और फिर वहीं से परंपरा आगे बढ़ी है मनों के किते पुत्र थे उसके अनसार अगर आप देखेंगे तो अलग-अलग द्वीप उन्हें के उस पर माने गए हैं आप भारत के प्राचीन इत्यास को उठा के देखें तो आप कोई सारी चीजें जनकरी में आ जाएंगे अयोध्या प्रभुराम कि पावन जन भूमी है यह तो हम सब जान रहे हैं उत्तर भारत को सबसे उर्वरा भूमी बनाने का स्रे हम मा गंगा को देते हैं और गंगा को इस उत्तर भारत में लाने वाले कौन थे भागिरत वे भी अयोध्या में थे महराज दलीब भी वहीं पैदा हुए थे महराज अज भी वहीं पैदा हुए थे मान धाता भी वहीं पैदा हुए थे एक लंबी परंपरा है जैन परंपरा के तिर्थंकरों को आप देखेंगे यह परंपरा भी वहीं से निकलती भी दिखाई देती है जड़ भरत हो या फिर उसके बाद की परमपराएं इस सब वहीं से निकलती है और अयोध्या के इस महित्यों को कमतर आखने का प्रियास जो विश्व के इत्यास की भूमी है जिसे सम्मान बहुत पहले मिलना चाहिए था आज प्रदान मंतरी मोधि जी के करणंवा सम्मान अयोध्या को प्राप्त हो रहा है और हम लोगों को इस बात को मनना चाहिए कि हमें अयोध्या के इस महित्यों के मात्यम से भारत यानि एक ग्लوबल ब्रैंडिंग का अशल्न मिला है हम लोगों को लेके आए हैं देखे हम लोग उसके महत्तों को अभी भी वो बहुत वो कर रहे हैं अंडरस्टिमेट कर रहे हैं 2017 में हम लोग ने अयोध्या में दिपोत्सों के आयूजन को किया था 2018 में अधने प्रधान मंत्री जी की पिर्णा से यह हुआ कि भई अयोध्या के साथ उन देशों को जोड़ो जिन देशों से भारत की सांस्कृतिक समंदर रहे हैं या हैं आज भी हैं जो अपने सुत्र को जोड़ते हैं तो साउथ कोरिया की फस लेड़ी हमारे आयूजन का चीप गेस्ट बनी थी उनका पर एक डेलिकेशन आया था यहां पे और उन्होंने इस बात को कहा कि अयोध्या की राजकुमारी के हम वनसज हैं साउथ कोरिया में और अयोध्या की राजकुमारी कैसे वहां गई जल मार्ग से हमारी सरकार ने अयोध्या के लिए दिस से जल मार्ग को हम प्रारंब कर सकें इसके लिए इन लैंड वाटर वे अथौर्टी का गठन भी कर दिया है हम लोग लेके जा रहे हैं हल्दिया तक जोडने के लिए फिर वहां से आगे बढ़ने के लिए और अयोध्या की राजकुमारी रतना जल मार्ग से साथ कोरिया पोहँची थी आज की वहां की जो परंपरा है बड़ी परंपरा नहीं अपने दादी मा की रूप में संबोधित करके सम्मान देती है और उन्हें की स्मृति में किम हो जो पार्क है अयुद्या का वो हम लोगों ने वहाँ पे स्तापित किया है ऐसे ही थाइलेंड में आप देखें राजा राम है वहाँ की परमपर अपने आपको राम से जोड़ती है वहाँ के जो निचनल राम के नाम पर है राजा ने अपना जो पैलेस था ग्रैंड पैलेस उसको उन्होंने रामएन को दान किया थाई रामएन के सभी चित्रों को उस पर उकेर करके उने राम को समद्दिया ये थाइलेंड का है थाइलेंड की जो पुरानी रासधानी थी जो बाद में मैंनमार के साथ युद्ध के दोरान छतिगरस्त हो गई थे वह अजुद्ध्या थी आज भी उन्होंने सम्मान दिया यह अपनी परंपरा को कहां से लोग जोड रहे हैं राम के साथ आप इंडोने अजिए तो मैं दुनिया के सरवाधिक मुसल्मान रहते हैं लेकिन उंडोनेसिया में वे लोग आज भी रामेंड के साथ जुड़े हैं रहा हमने उंडोनेसिया की रामिला को भी आमंतित किया है इस दोरान अयुद्धिया में अब उनके पात्रों से बात करें ना वे सभी राम को अपना दर्स मानते हैं समस्या ये है कि जो है जो अधकछडा ग्यान होता है वो बेक्तियों को भरमित कर देता है और जिन लोगों ने भारत को भारत के बारे में कभी जानने का इमानदारी से प्रियास नहीं किया वह लोग भारतियता पर भारत की परमपरा पर भारत के महापूर्सों पर भारत की अरहदे देवों पर प्रस्न खड़ा करते हैं इनको वास्तों में समझना चाहिए अयोध्या के वला अयोध्या नहीं है अयोध्या तो विश्वा की सांस्कृतिक राजधानी है और उस सांस्कृतिक राजधानी की रूप में उसकी का भी बाकी है उस पर आपके क्या विचार है देखें जो बिसे नयायले में हैं तो नयायले को उस पर काम करने देना चाहिए हमने राम लाला के लिए पांसो वर्सों तक संघर्स किया और मर्यादित तरीके से उसमें नयाय और सत्य की विजय प्राप्त की है यहां के मामले भी अपर इस सब जूडिस हैं नयाले के सामने अपने परमाण प्रस्तुत करेंगे समय आने पर सारी तत्य सामने आएंगे दोत का दोत पानी का पानी सब के सामने आएगे कि लड़ाई लड़ी जाएगी पर अदालिती कानूनन कानूनन उस प्रक्रिया कि आप ही के राज्य की बात है बाकी दोनों जगे पर कोई बात है तो पर शुषर कनेया लाल जी को भी आप लोग कोई तारीक देने वाले हैं सभी चीजों के लिए समय आएगा और देखे हो हैं वही जो राम रसी राखा प्रभू को अपनी लिला को स्वेंब करेंगे चुनावी पॉलिटिक्स पे आने से पहले अगर एक विपक्षियों को अगर एक संदेश आपको देना हो हाँ राम मंदिर से जुड़ी एक और चीज मैं आपसे जानना चाहती हूं यह यजमान और मुख्य यजमान की बात क्या है योगी जी तीरत चेत्र ने सिराम जन भू को आगे बढ़ाया है पर यह कहा गया कि मुख्य यह जमान कोई और हुगा गर जो अनुस्तान में बैट करके इस पूरे को संपन करेगा अच्छा इस अभी कारिक्रम उसका अपने सास्तों पद्दतिके इन सारी सारी कारिक्रम हो रहे हैं कारिक्रम के बारे में कुछ जानका कावकास भी रहेगा उससे पहले अने कारिकर्म चलने हैं जैसे चौदा से लेकर कि किस्त तक सचता का एक बिसे चलना है अंधी पाली के पहले पी इस परकार का कारिकर्म करते हैं यान्ने आउईचनों में करते हैं या देपी पहले कि तुलना में सुचभारत प्रिशन के बाद काफी सुचता आई है लेकिन फिर भी लोगों में एक जाग रुखता के लिए आज से सोला जनवरी से लेकर के बाइस जनवरी के माध्ध्यान के पूरु तक अखंड रामेड पाध्य राम नाम संकृतन के कारिकरम होंगे अपराहन में मध्यान में बारा बजे के बाद प्रधान मंत्री जी का और अन्य महनुहाओं का मुख्य मंदिर में परिवेश होगा पूजा पहले से चल ले होगे उसके बाद एक कारिकरम उष्ठान होंगे और ल एक बज़े वहाँ पे संबोधन की देश से जो मंच बना होगा उस मंच पे आ करके फिर ये कारिक्रम आ के चलेगा आप भी बोलेंगे पीम भी बोलेंगे तो ये कारिक्रम वहां के संपन होंगे संपन होने के बाद जो भी तीर चेतर जो भी तै करेगा उसके उनसारे कारिक्र यह कारिक्रम फिर अनवरत आगे विवस्था की दिस्थे क्योंकि हर राम भक्त युद्याना चाहता है तो उनके लिए भी फिर विवस्था वहाँ पर आगे क्योंकि बहुत जादा है लाको लाक की तादाद में लोग पहुँच सकते हैं तो किस तरह की तारी है पर तेईस तारीक से पूरा प्रशासन समझ रहा होगा कि कितनी बड़ी संख्यावे लोग अस्थानी अस्तर पर जो बिवस्था बनाई जा रही है हर राज्य में हर जनपद में वे अगर उसकी बिवस्था के तत आएंगे तो किसी को भी कष्ट नहीं ह होगा अपने तरीके से पैदल न निकले क्योंकि उत्तर भारत में समय भीसंड सी तलहरी चल लएई है और भीड़ भाड़ होगी इसलिए लोग मेरा बिनम्बरंडोद होगा कि पैदल कोई न चले अपने बाहन स्वेम बुक न करें जो बिवस्था अस्तानी अस्तर पर बना बनाई जा रही है वहाँ से अपना कारेकरम भेज करके जब उनको वहाँ से कहा जा रहा तब ही वे लोग आएं रेलवे कुछ स्पेशल टेंस भी चलाएगी उन स्पेशल टेंस में भी आप अपना रिजर्वेशन करवा करके आयुद्ध्या आ सकते हैं तो आपे हम उनको ब पूरती भी होनी चाहिए तो इसके लिए वहाँ पे दर्शन के लिए प्रियाप्त विवस्ता की जा रही है वेरिकेटिंग दे जा रहे हैं अन्यकारिकरम हो रहे हैं तो कितना भी कोई करेगा तब भी दर्शन करने में एक बेक्तिको एक दिन में एक देव विग्रह का दर् को हम लोग उस प्रकार की पिवस्ता देंगे. देखे युद्धिया के परतिया करशन का क्या हो? जैसे राम नौमी में अमूमन सत्रह के पहले हजारों में लोग आते थे. पचास हजार, साठ हजार तक लोग आते थे, दर्शन करके असनान करके चले जाते थे लिपत्सों के बाद कारिकरम में संख्या बढ़ती गई आयुद्या में सुबिधा भी मिलती गई करके सुबिधा और भी वस्ता हम लोग देंगे एक और सवाल मन में आया आपने कहा कि प्रधानमंत्री लगभग बारे बजे के आसपास वहां पहुंच रहे हैं तो क्या हमाने जो मुख्य गर्ब ग्रे है उसमें पहले से ही मूर्ती रामलला की पांच साल वाली भी जो अरूर होगा उस एक घंटे के आयोजन के अंदर उस सारे कुछ संपन हो जाएंगे योगी जी अब कुछ राजनीतिक प्रश्णू की ओराना चाहती हूं मायवत्ती जी ने हाल ही में ये घोशना की कि वो अकेले चुनाव लड़ेंगी लोग सभा चुनाव में वो इंडिया आलाइ में बात कर सकते हैं किस सदिकार से हम बोल सकते हैं पर आपको फायदा होगा बीजेपी को फायदा होगा है एक बीजेपी को क्या फायदा होना है क्या नुकसान होना है यह भारतिय जंता पार्टी की रणनीती ही अपने आप तैक कर देगे हम लोग तो तब भी लड़े थे जब 17 में ये लोग अलग लड़े थे 14 में भी अलग अलग लड़े थे 14 में दो नौ योकों की जोड़ी लड़ी थी 17 में भी फिर ये लोग लड़ने का प्रियास किये थी बीजेपी से 19 में इन लोगों ने प्रदेश में एक महागड़बंदन भी बनाया था तो भारतिये जनता पार्टी प्रधानमंतरी मोधी जी के नित्रतों में तब भी लड़ी थी और अच्छे बहुमत के साथ भारतिये जनता पार्टी आगे बढ़ी जीती थी लेकिन हर पार्टी को अपना एजेंडा सेट करने और अपने रणनीती को बनाने का पुरा दिकारे बीते दिन मायवती जी ने प्रेस कॉंफरेंस करके कहा कि वो अलग लड़ेंगी और मायवती ने गिरगिट कह दिया अखिलेश आदव को अब आज अखिलेश आदवाये उन्हों का कि हम तो सप्टा देख रहे थे कि मायवती जी को पी-म बनाएंगे लेकिन वो किसी के दबाव में मेरे खिलाब बोल रही है और माना जा रहा है वो दबाव आप ही का है केंदर सरकार का सीबी आए अखिलेश जी को इस बात के लिए धन्यवाद देता हूँ कि कमसे का उन्होंने मेरा दवाव माना तो है आपका असर वाला मान रहे है वो लेकिन अखिलेश जी गेस्टाहोस कांड को समभा तो भूल गये होंगे और मायवतीजी के साथ तो उन्हों नहीं किया था ना या इस मारकों के परती जस परकार की सबदावली का प्रयोग उन्होंने उस समय किया था जब बारा में मुख्यमंत्री बने थे ये किसी से छुपा हुआ है क्या और ये बार बार तो कभी कॉंग्रेस के साथ जाते हैं कभी बियस पी के साथ जाते हैं कभी किसी और के साथ जाते हैं तो ये तो बार बार वही चेंज करते हैं वही बदलते रहते हैं अपमा तो मायवती जी ने जो बोला है क्या बोला है मैंने पुरा बयान पढ़ा नहीं कुछ सुना नहीं लेकिन मुझे लगता है कि उनको जो अच्छा लगता होगा उनकी पालिटी के इतनी उस परकार कभी लड़ाई से आपको फाइदा होगा ना सर अगर BJP VSP BJP BJP मोधी जी के नेतृतों में उत्तरपदेश के अंदर बहतरीन प्रदर्शन करीगा किपनी सीट है पर योगी जी जब समाजबादी पार्टी और बहुजन समाजबाटी एक साथ आये थे तो उन्होंने कई समीकरण बिगाड़े भी थे ये बात अलग थी कि कारिकरताओं के दिलों के मिले हम तब भी 84 सीट जीते थे असी में से 64 सीट हम लोग तब भी जीते थे पर सही सही बताइए कि 80 सीटों वाला उत्तर प्रदेश जिसके लिए सबसे ज़्यादा मेहनत सारे दल करते हैं वहाँ पर अगर वाकई BSP, SP, कॉंग्रेस वगेरा सब मिल जाते एक साथ तो ये 50 की लड़ाई हो जाती प्रतिशत देखे गठवंदन 19 में इन्होंने गठवंदन किया था परणाम क्या हुआ परणाम क्या था उस समय उन्होंने दुस्परचार की सारी सीमाओं को लांग दिया था कॉंग्रेस ने और जनता के सामने सब दूद का दूद पानी का पानी हुआ अज ऐसा तो नहीं है कि कॉंग्रेस जो है इन सभी चीजों से जो है देश की जनता इसको देख नहीं रही है आज तो उन्नीस से भी हैं कभी कही आगे निकल चुके हैं आज दस वर्स का प्रधान मंतरी मोदी जी के नेत्रतों में आज हर बेक्तिस विकार करता है कि आज बैस्विक मंच पर भारत की प्रतिस्था बढ़ी है आज हर बेक्तिस बात को मानता है देश के अंदर अच्छा यानि वर्ड क्लास जो है इंफरस्ट्रक्चर भारत के अंदर बना है पिछले दस वर्स के अंदर हर बेक्तिस बात को मानता है कि देश सुरक्सित हुआ है और देश मोदी जी के नित्रतों में सुरक्सित है और हर बेक्ति इस बात को मनता है कि बिना भाव के वैलफेर स्कीम कालाब हर गरीब को, हर गाउं को, हर किसान, हर नौजवान और हर महला तक पहुचाने का कारे हुआ है किसने रोका था कॉंग्रेस को या अन्य दलों को इस परकार की वैलफेर स्कीम को चलाने से कल आपने देखा होगा कि नीती आयोग की जो रिपोर्ट आई है गरीवी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले लोगों की जीवन अस्तर में पिछले दस वर्स में किता अंतराया है 24 करोड से अधिक लोग गरीवी रेखा से मुक्तु हुए हैं भारत के अंदर बहुत बहुत धन्यवाद का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ आज तक पर जुड़ने के लिए और तमाम सवालों के जवाब बहुत स्वागत है सर आपका आज तक पर बिरहा के सव परवत पिघले तब रगराई तुम घर आए बेला तो आ गई है आपके जीवन के लिए प्रभु राम की प्रान प्रतिष्था राम मंदिर का बनना क्या माइने रखता है और आपकी सरकार के लिए क्या माइने रखता देखिए अयोध्या जिसे कुछ लोगों ने अपने बेक्तिकत द्वेस और संकिंडता का सिकार बनाने का प्रयास किया था जिस उपेक्सा का दंस को जहल लई थे आज उससे मुक्त हो करके हमारे बेदों ने अयोध्या को जिस सब्त पुरियों में से प्रथम पुरी के रोप में सम्मानित किया आज उसी आभा के साथ प्रनरस थापित हो रही है 22 जनवरी को राम लला की प्राण प्रतिष्ठा का यह समारो मेरा मानना है प्रभूर तो सरोब्यापी है सर्वत रहें प्रम्पिता प्रमेश्वर हैं लेकिन यह भारत और विश्वमानोता की लोक आस्ता और जन विश्वास की पुनर्प्रतिष्ठा का भी यह आयूजन है ब्यक्तिकत रूप से भी और इस जन आस्ता इस लोक आस्ता और जन विश्वास की प्रतिष्ठा का एक सामने नागरिक होने के नाते हम सब का यह मनना है कि यह कारिया होना चाहिए था पहले होना चाहिए था लोगों ने राम की टाकत को नहीं स्विकारा है वही गलती की जो सास्ते और गलती करने वाले भुकछ चुके हैं और आज राम नाम से जिस भारत की कल्पना नहीं किज़ा सकती है वगफ़ этवान राम की उस महत्वा को स्विकार करने के बाद नियाय और सत्य की विजय अयोध्या के लिए हुआ है और उस नियाय और सत्य की परस्थापना का कारिक्रम 22 जनवरी के कारिक्रम के माद्यम से हमें वहाँ देखने को मिलेगा जनास्ता का सम्मान किसी भी लोक तांत्रिक सरकार का कारे होना चाहिए और जनविश्वास पर खरा उतरना अगर जनास्ता लोक आस्ता का आप सम्मान नहीं कर सकते हैं तो जनविश्वास पर खरा नहीं उतर सकते हैं एक दोसरे के पूरक हैं और प्रधान मंत्री मोदी जी के नेत्रतों में आज उनके मार्क दर्सन में उनके नेत्रतों में उस लोक आस्ता और जन्विश्वास की पुनरप्रतिष्टा हो रही है योगी जी पहले गलतियां की होंगी अब आपनों को सुझाव भी बहुत सारे मिल रहे हैं यहाँ पर हमने पूरा संपूर वो राम मंदिर का मॉटल भी लगाया है अलों कि बहुत अब लोग प्रियव हो रहा है लोग इसे योध्या नगरी से ही ले जा रहे हैं लेकिन यह बत हम जिस विग्रह को वहां स्थापित कर रहे हैं अनुष्ठान उस विग्रह का होता है और ऐसा नहीं कि यह पहली बार हो रहा हु अयोध्या में जो कुछ भी कारिक्रम हो रहे हैं इस सनातन धर्म के सास्त्रोक्त पद्दती के अंसारी हो रहे हैं और सास्त्र परंप्राओं से भी चलते हैं तुसरा लोग हित में जन हित में परंप्राओं बनाई भी जाती हैं उन सास्त्रोक्त पद्दतियों का पालन करते भी इन सभी चीज़ों को जो पोरों में भी विपक्ष का तो कहना है कि अब चुनाव करीब है इसलिए आप लोग जल्दबाजी में कर रहे हैं अभी मंदिर का निर्मार पूरा नहीं हुआ है लेकिन दो-तीन महीने बाद चुनाव है और ऐसे में शशी थरूर को मैं कोट करना चाहूंगी कॉंग्रस के नेता वो यह कहते कि हम गुजरात मॉडल देश में लाएंगे विकास का फिर वो 19 में आये पुल्वामा की वजह से अब वो राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा करके बनना चाहते हैं हिंदय हृदू हिंदू हृदय समराठ और उससे वो चुनाव जीतना चाहते है तो इसलिए आप लोग क कि कॉंग्रेस ने 1989 में अपने चुनाव परचार अभ्यान का सुभारंब अयोध्या से किया था और क्या ये सच नहीं है कि कॉंग्रेस एक तरफ हिंदों को बेकूब बनाती थी और दूसरी तरफ मुस्लिम वोर्ट बैंक से भी मों नहीं छोड़ पा रही थी वोर्ट बैंक की राजनिती इसमें विपक्स ने किया है कॉंग्रेस जैसे दलो ने किया है बारतिय जनता पार्टी ने इसमें राजनिती नहीं की हमने तो बार बार कहा ना कि जो देश की आस्ता थी उस देश की आस्ता का हम लोगों ने सम्मान किया हम उसके पक्स दर थे आ अपने तिथी आपने निकाला है काउंटडाउन लोगसभा इलेक्षन का देखकर देखें हिंदू परंपरा में सनातन धर्म की परंपरा में मकर संक्रांती के बाद सूर्य नारेण के उत्रैन में आने के उपरांत सुब मोहरत आते हैं कारिक्रमों के और उसी को मान करके सास्ट्रोक तो पद्दती से यह कारिक्रम किया गया कॉंग्रेस को इसमें तो औसर मिला था ना लेकिन याद करिए जब सोमनाद के मंदिर की पुनरस्थापना का कारिक्रम हुआ कॉंग्रेस ने तो सायुजन का विरोध किया उस समय के प्रधान मंत्री उसकारिक्रम में स्वयम तो नहीं गए लेकिन तद्कालिन राष्टपती को भी उन्होंने जाने से रोकने का प्रियास किया था आप नहरू जी की बात कर रहे है और राजेंदर प्रशाज जी की तक्टर राजेंदर प्रशाज जी उसकारिक्रम में गए लेकिन तद्कालिन प्रधान मंत्री नहरू जी ने प्रियास तो किया था सोयम तो नहीं गए लेकिन और ने उनको भी रोकने का प्रियास किया कॉंग्रेस ने लंबे समय तक देश में सासन किया आखिर देश की सुतंतरता कैसी है मान बिंदों की पनरस्थापना का कारिकरम और फिर इसमें तो न्याय और सत्य की बात हमने हमें एक अस्थान के लिए प्रमान देने पड़े जिसमें भारत की आस्ता कहीती थी कि यही राम जनम भूमी है लेकिन प्रवराम ने चूंकि हमें मर्यादा का पाट पढ़ाया था इसलिए हमने मर्यादी ताचण करते भी वे सारे प्रमान परस्तुत करते रहे हम लोग लड़े, लोवर कोट में लड़े, हाई कोट में लड़े, सुप्रेम कोट में लड़े और अंदता सुप्रेम कोट में पांच जजेश की एक पूर्ण पीठ ने अयोध्या की मामले को लेकर के एक सरोमसम्मत थैसला दिया तो यह नयाय और सत्य की स्थापना का भी अभियान है और उसी अभियान के करम में आज अयोध्या का कारिकरम हो रहा है इसमें तो किसी को आपतीपती भी नहीं होने चीए चांकराचारी अगर कहते हैं कि हम वहाँ जाकर क्या करेंगे ताली बजाएंगे तो इसके पीछे की सोच क्या है दिखें करती है कि आप लोग अपमान कर रहे हैं चाए मैं हूँ एक सामने नागरिक है या इस देश का बड़ा सा बड़ा धर्मा चारे कोई भी प्रभराम से बड़ा नहीं है हम सब राम पर आस्रित हैं राम हम पर आस्रित नहीं है हम इस बात को ध्यान में रखना होगा और राम से बढ़कर के कोई नहीं हम सब की विवस्ता राम के विगर नहीं चल सकती लेकिन राम तब भी तराम थे जब यह परंपराई नहीं थी उनके विरोध के पीछे आपको क्या वज़ा समझ में आते हैं देखे हर व्यक्ति को अपनी बात बोलने का दिकार है लेकिन हम तो आज भी अंडोध करेंगे बिनम्र अंडोध करेंगे सभी पूजय संतों से जिनको तीर्थ छेत ने आमंतरन किया है या जो इस समय नहीं आपा रहे हैं वे कभी पदा रहे हैं हम सुनी सुनाई बातों पर बिस्वास न करें देखें पहले की अयुद्ध्या आज की अयुद्ध्या हम देखें कैसे अयुद्ध्या आज अपनी पुरातन वैवाओ के लिए पुनरस्ता पित हुई है ऐसा नहीं कि लोगों का उसर ना मिलाओ 75 साल तो सभी लोगों को मिले थे 70 साल मिले थे, 60 साल मिले थे 50 साल मिले थे, क्यों नहीं लोगों ने किया लोग तो आयुद्ध्या का नाम लेने से डरते थे ये भी मैं आपसे समझना चाहती हूँ क्योंकि हम आंदोलन से जुड़े अलग अलग लोगों से बात करते रहे आप अपने तरीके से अलग से जुड़े एक तो आपका अपना जो आपके गुरुजी का भी जुड़ाओ रहा आपका जुड़ाओ रहा लेकिन आयोध्या नगरी के तरफ कोई राजनेता जाने की हिम्मत नहीं करता था सब दूर रहते थे कि पर पता नहीं क्या दिक्कत हो जाए कोट का आदेश आया नहीं था लेकिन योगी आदेत्यनाथ ने वहाँ पर दीपोटसव का आयोजन शुरू कर दिया था ये जानते हुए कि ये सवाल पूछा जा सकता है कि मंदिर कब बनेगा हमें प्रभू पे विश्वास था अठोड विश्वास था कि अगर राम स्येतों का निर्मान हो सकता है तो राम मंदिर का निर्मान भी होगा और इसलिए उसके पहले प्रभू के आगमन के पहले दीपोटसों तो होने ही चाहिए आखिर दिपावली का आयुजन तेसे लिए होता है और सरकार आई ये मेरा सौभाग्य है क्यादणी प्रधान मंत्री जी की पेंड़ना से हम लोगों ने दिपाथ सो क्या आयुजन के साथ साथ वहां की वन्यादी सुग्धाओं में सुधार करना प्रारंब कर दिया था चाईवार रामजी की पेड़ी हो गुपतार घाड से लेकर के रामजी की पेड़ी नए घाड तक के निर्मान का कारिकरम हो वहां की स्वच्छता का कारिकरम हो वहां की फसाट की बियोस्था हो या अन्य सभी कारिकरमों को हमने इस किया और आज यही आयुद्ध्या है ना सिंगल लेन की सड़के थी आज अयुद्धा के अंदर फोर लेन की सड़क कल्पना थी ना आज से दस साल पहले कोई इसकी कल्पना ही नहीं करता था लड़के लटकते वे जूलते वे तारों के गुच्छे थे अभिवस्ता थी गंदगी थी पिसली सरकारों ने तो बिजली के लिए वहाँ के लोगों को तरसाया तीन घंटे चार घंटे गंदगी मैट के धेर में वहाँ के लोगों को रहने के लिए मजबूर किया कोई सुद्धाई वहाँ के लिए नहीं थी घाटों में गंदगी कमबार रहता था आज अंदर की फोर लेन की कनेक्टिविटी है बाहर हरो और से आप लखनों से जाएं गोरकपुर से आएं वारानसी से आएं प्रियागराश से आएं फोर लेन की कनेक्टिविटी से वो भी जुड़ चुका है और यही नहीं अयोधिया मीटर गेज से जुड़ा बता छोटी लाइन रेल की जाती थी बाद में ब्रॉड गेज बनी अब रेलवे की डवल लाइन से जुड़ चुका है इंटरनेशनल एरपोर्ट बन गया है और अयोधिया में सर्यू जी में उस लोग गोली चलाते थे आज सर्यू जी में कुरुफ चलना है कोई कल्बना कर सकता था आज ये भी हो रहा है और इतना सब कुछ होने के बाब जोद एक चीज आप अनुभव किये होंगे देखिए आप लोग तो पब्लिक के बीच में जाते हैं सीधे आप लोगों का कनेक्ट है इतने लोग खटाए गए होंगे उनका पुनर्वास्वा होगा अक्सर होता है कि छोड़ी छोड़ी बातों को लेकि लोगों में अन्रेस्ट होता है अयोध्या में इतने बड़े इतना इंफ्रास्ट्रक्शर का कारे हुआ है लेकिन कहीं कोई अन्रेस्ट नहीं है हर व्यक्ति में संतुस्टी है क्योंकि हर व्यक्ति अयोध्या के लिए और प्रभुराम के लिए ही जीता है और सब के मन में है कि ये काम जो काम पहले होना चाहिए था काम आज हुआ है तो स्वाभाई कुरूप से आम जन्मानस की जो आज की जो मानसिक्ता में परिवर्थन आया है अयोध्या के यहाँ इसलिए संभा हो पाया क्योंकि डबल इंजन के सरकार की नीती भी साब थी और अब तो दिन बहुत करीब आ रहा है दो सवाल पूछ रहे हो उसका जवाब दे दीजेगा यह किसका इडिया था कि राजनितिक महमानों को हमें बुलाना चाहिए आप से चर्चा तो ही होगी आप मुख्यमंत्रिय किसका इडिया था कि उनको बुलाना चाहिए और दूसरा राहूल गांदी ने कहा है कि यह पुलिटिकल इवेंट है बाइस जन्वरी को वो कह रहे है कि जो लोग गर्वग्रे में होंगे उसमें प्रधान मंत्री होंगे योगी जी होंगे मोहन भागवत संग प्रमुख हैं जो गवर्नर सब बीजेपी से जुड़े हुए लोग है तो किया रहे है यह पुलिटिकल इवेंट है दोनों प्रश्णों पर आपका जाए उनको पॉलिटिकल इवेंट बनाने से किस ने रोका था आकर कॉंग्रेस ने उनिस्वो सेन्टालिस से ले करके और एक लंबे समय तक सासन किया राहुल जी स्वयम भी 2004 से ले करके 2014 तक इस देश की सत्ता के सिर्मौर के रूप में बैग डूर से कमांटो संचलित करते ही थे किसी से छुपा हुआ है क्या हाँ वालग विस्वय है कि उन्होंने कुछ इवेंट संसत में किये कि संसत की आउमाना करते हुए बिल की परतियों को वहाँ फाड़ने का काम जरूर किया था क्या ये इवेंट नहीं था ये कॉंग्रेस का इवेंट है वे संविधान का अपमान करते हैं संविधानिक संसताओं का अपमान करते हैं भारत की लोकास्ता का अपमान करते हैं भारत की जन्बिश्वास पर कुठारा घात करते हैं मैंने पहले भी कहा प्रभुराम का रामलला की रुप में अपनी जन भूई में पुनर प्रतिष्ठा का कारिक्रम होना एक प्रान प्रतिष्ठा का इस हमारो भारत के लिए और सनातन धर्माबलंबियों के लिए तो गौरब का भी सही देश और दुनिया के अंदर जितने भी कुछली सब्वेता और संस्कृति के अन्याई होंगे उन सब के लिए भी आसा की एक नई करण है राजनितिक महमानों वाला सवाल का जवाब आपने नहीं दिया आपने उनको तलवार की नोक पर चड़ा दिया कि आए तब भी उनको एक तरह से ये मानना पड़ेगा कि राम मंदिर प्रान प्रतिष्ठा बीजेपी कर रहे हम उसमें शामिल हो रहे हैं और अगर वो इंकार कर दें तो आप कहेंगे कि देखो ये तो आए ये नहीं दूरी बना एक है ये हम लोग इस बात को मानते हैं कि राम सब के हैं दिश्टिकों लोगों के अलग-अलग हो सकते हैं जाकी रही भावना जैसी प्रभु मुरत देखी तिन तैसी है राम हमारी आस्ता के प्रतिख है तो हम उनको परम्पिता परमेश्वर की रूप में मानते हैं हमने उनके महत्तों को समझा जाना है इसलिए जीवन भी समर्पित कर दिया राम के महत्तों को वे लोग नहीं समझ पाए क्योंकि उनको सत्ता प्यारी है और सत्ता की एतर सोच भी नहीं सकते लोग आस्ता क्या हो या अगर कॉंग्रेस ने समझने का प्रियास क्या होता ना ये दुर्गत ही नहीं जेलते हैं और इसलिए हर उस अब्यक्तिकों उस कारिकरम में आमंतर्ण होना चाहिए और ये से राम जन्भू में तीर्थ छेतर का आयोजन है उन्होंने अपना निमंतर्ण दे करके अपने कर राम भक्त आना चाहता है इस पूरे कारिकरम के साथ जुड़े वे आंदोलन से जुड़े वे एक लंबी स्रिंखला है वे भी आना चाहते हैं लेकिन अलग-अलग समय में लोग आएंगे हम लोग भी अंडोत कर रहे हैं कि प्रान प्रतिष्टा समारों के बाद सभी लोगो को आउसर मिले आउद्या में राम जन्भूमी का दर्शन करने के लिए और वहां की विवस्ता से राम जन्भूमी तिर्चेतर न्यास देख रहा है हाँ उतर प्रदेश में कोई आएगा अच्छी नियत से आएगा प्रभू के दर्शन करने की नियत से आएगा उनके दर्श ईयोजन में भी और बाहर भी कूंकि आये थे कल काुझरिस के में नेता आये थे दर्शन सब्दा में कत्रेका बंद् Salesforce के निटा का दृष्टिकॉंड राजनितिक सत्ता पर है हमारा दृष्टिकॉंड लोक आस्ता को सम्मान देने का है और जन विश्वास का सम्मान करने का है तो हम लोग उस अभिहान के साथ इस रूप में जुड़े हैं माने उच्चितम नैले के आदेस पर सिराम जन भूमित तीरत छेत न्यास का गठन हुआ है अंदर के सारी विवस्ता यह ट्रस्ट ही करेगा और ट्रस्ट आमंतर्ण करने के लिए स्वतनतर है ट्रस्ट ने जिन्हें आमंतित किया है वे सब हमारे अथिति होंगे क्योंकि हमारे राज्य में आएंगे क्योंकि राम के प्रतिस एक हमारी आस्ता दूसरा उत्तरप्रदेश के अंदर किसी भी रूप में अगर उत्तरप्रदेश को आगे बढ़ने के लिए कोई रास्ता कहीं से निकलता है तो हमें उस औसर से बंचित नहीं रहना चाहिए और अयुद्या का इवेंट हमारे लिए इस रोप में उत्तरपदेश को एक बार फिर से देश के अंदर और दुनिया के अंदर प्रस्तुत करने का भी एक उसर है बहुत सारे सवाल अब इर्दगेत हो रहे हैं आपने शंकराचार पर सीधा का कि भगवान राम से बड़ा कोई नहीं हो सकता है लेकिन आप सबको हुमिलिटी के साथ कह रहे हैं कि आप लोग जब मौका लगे जरूर आई है एक और बात बहुत सोचल मीडिया के जरीए भी फैल रही है और संजयर आउट जो की सांसद है शिव सेना उधव ठाकरेग उठके उन्होंने भी उठाए वो कह रहे हैं कि जहां पर स्थान था जो गुंबत के नीचे जगह थी जहां पर है वहां पर गर्भग्रे नहीं बन रहा है आप लोग गर्भग्रे दूर बना रहे हैं मंदिर के ऐसा क्यों हो रहा है उसा प्रशन उठा रहे अगर आप जानकारी दे सके तो यह तो दर्शन करने के लिए आये थे कि संजय रावत भी आये थे रोधा जी भी आये थे और उस समय आकरके उन्होंने वहां पे तमाम गोशनाएं भी की थी उस समय अपने अमूले सुझाव देव होते हैं अंगूर खटे हैं अब तो कोई भी बोल सकता है मैंने का ला अभी वेक्ति की सुतंतरता सब को है और वेक्ति को इसके बारे में बोलने कोई कटना यी नहीं है हमारी पोरी लड़ाई वही थी राम लला हम आएंगे मंदिर वहीं बनाएंगे और मंदिर वहीं पे बन रहा है पर फिर वही है न सर कोट का फैसला है मैंने का न फैसला तो कोट का है वो कह रहे हैं कि बीजेपी क्रेडिट ले रही है यह पूरा कोट के फैसले को पहले भी करवाये जा सकता था पेंडिंग क्यों डाला गया था क्यों नहीं आप पेरवी कर रहे थे मतलब किसी और पार्टी की सरकार होती तो जरूरी नहीं है कि निर्णे में बाधा नहीं डाला जाता था ही देरी का कारण नैले नहीं सरकारें थी पार्टियां थी वे चाती नहीं थी किसका दिन्ने हो इसका फायदा मिलेगा चौबीस में चौबीस के चुनाओने फायदे और नुकसान का नहीं पर मिलेगा जो देश की आस्ता का सम्मान करेगा वह जन विश्वास पर खरा उतरेगा अच्छा एक हो गया आंदोलन से जुड़े हुए लोग जिनको श्रे दिया जाता है दूसरा क्या आप भारतिय जनता पार्टी आप ये कह रहे हैं कि पार्टी को भी श्रे है देखे राम जन भूमी का अंदोलन एक ऐसा अंदोलन है पंदरह सो अठाइस से ले करके दो हजार उन्नीस तक जब तक मन्य उच्छतम ने आईले ने फैसला नहीं दे दिया तब तक एस अंदोलन के लिए निदंतर आबरेज चैसे साथ वर्स के अंतराल में एक बड़ा आंदोलन होता था अबरेज अगर आब देखेंगे चैतर बार बड़े आंदोलन हुए हैं बड़े संघर्स हुए हैं पंदरह सो अठाइस से ले करके इन लगभग 590 वर्स के अंदर 490 वर्स के अंदर इतने बड़े आंदुलन औभ्यान चलते रहे ये चीजें दिखाती हैं कि एक लंबे समय तीन लाग से धिक राम भक्त सईद्वे इसमें संत भी थे राजे रजवारे भी थे सामान भक्त भी थे महलाएं भी थी पुरुस भी थे जो राम जनम भूमी के लिए अपने आपको उन्होंने बलदान कर दिया दुनिया के अंदर इस प्रकार कौधान देखने को नहीं मिलेगा जो अयुद्ध्या की दिश से हम सब को देखने को मिला हाँ आंदुलन कभी विप्रित परस्तितियां थी कई सम परस्तितियां थी लेकिन निर्णे और निर्णे के बीच में फसा वा था 1885 के प्रिटिस काल खंड में नियाले के अदिश को आप पढ़ें न कोट स्विकार कर रहा है केस्तान हिंदों का है प्रिटिस कावर्मेंट है लेकिन एक लंबा समय हो गया है अब इसमें कोई निर्णे हम देंगे तो उसको फिर छोड़ते हैं लेकिन इसके बाद जो चीज़ें आगे आएं और लोगों को भी तो मौका मिला था क्यों नहीं उन्हों ने अपने समय में इसको किया उनको भी आगे आना चाहिए था आज दो सारूपन करने से नहीं काम चलने वाला है आज जब देश एक अच्छी दिसा में जा रहा है सारे लोग उस दिसा में एक सकारत्मक भाव के साथ आगे बढ़ रहे है मुझे नहीं लगता है किसमें किसी भी प्रकार की कोई कंट्रोवर्सी पैदा करने का कोई उसर होना चाहिए योगी जी अब आपकी भूमिका पर आते हैं ऐसा लोग मानते हैं कि आप बीजेपी के पूरे क्यारक्टर को पूरा सूट करते हैं वो इसलिए क्योंकि आपका रहने का धंग भगवा रंग जो आप धारन करके रखते हैं चारों तरफ से आपका बुल्डोजर चलाना आपका उत्तर प्रदेश क्या देश भर को राममय करना जिससे आपको लगता है इस लहर से फिर हिंदू वोटर भी प्रभावित होकर नहीं जाएगा 2024 तक तो आप एक तरह से बीजेपी के पूरे कैरेक्टर को पूरा सूट करते हैं और उस कड़ी में अगर हम राममंदिर को देखें तो आपने भी पूरी ताकत जोग दिये इसी के जरीए आप बीजेपी को जितरा लाब 24 के लिए दिलाना सकते हैं वो आप दिलाने की करें क्या मैं सहीं नहीं हूं देखें मैं तो इस पूरे अभीयान का एक सिपाई हूं और सिपाई की रूप में हम लोग राजनीती में आये हैं मुल्यों और आदर्सों के साथ राजनीती हमारा पेसा नहीं है उन मुल्यों और सिद्धानतों के साथ आए हैं उनी मुल्यों और सिद्धानतों के साथ कारे कर रहे हैं कारे करते रहेंगे पर आप में कैसा क्या ऐसा जो बाकी मुख्यमंत्रियों में नहीं आपको हर जगा प्रचार के लिए ले जा जा रहा है सभी मुख्यमंत्री एक दोसे राज्य में परचार के लिए जाते हैं। तो ऐसा नहीं है सभी लोग एक दोस्य के सयोग करने के लिए जाते हैं हाँ कुछ चीजें तो अगर भगवा कलर में इतना अकर्षन है तो मैं चाहूंगा फुरा देशी भगवा में होना चाहिए क्यों नहीं होना चाहिए तो अगर उसे हम देखें ऐसा लगता है कि योगी आदितनाथ 22 जन्वरी के लिए या फिर एक साल के लिए दो साल के लिए नहीं सोच रहे हैं आपने जिस तरह के प्रोजेक्ट की शुरुआत की है ये क्या 50 वर्ष का प्रोजेक्ट है मतलब आप अयोधिया नगरी को 50 वर्ष आगे कैसा देख रहे हैं लिए कि अयोधिया को अभी भी हम लोगों ने अयोधिया को वास्तों में के लिए एक छोटे से नगर की रूप में जाना है इमानदारी से अगर इस पर लोग सोध करें तो यह विश्व की सांसकर्टिक राजधानी है विश्व की मनुष्य पहला मनुष्य और मनुष्य की परंपरा की सुरुवात यहीं से सुरू भी होती है अयोधिया उसकी प्रतम भूमी है अधार भूमी है मनों से मानो और फिर वहीं से परंपरा आगे बढ़ी है मनों के कितने पुत्र थे उसके अनसार अगर आप देखेंगे तो अलग-अलग द्वीप उन्हीं के उस पर माने गए हैं आप भारत के प्राचीन इत्यास को उठा के देखें तो आपको इस सारी चीजें जनकरी में आ जाएंगे अयोध्या प्रभु राम की पावन जन भूमी है यह तो हम सब जान रहे हैं उत्तर भारत को सबसे उर्वरा भूमी बनाने का सरे हम मा गंगा को देते हैं और गंगा को इस उत्तर भारत में लाने वाले कौन थे महराज दलीब भी वहीं पैदा हुए थे महराज अज भी वहीं पैदा हुए थे मान धाता भी वहीं पैदा हुए थे एक लंबी परंपरा है जैन परंपरा के तिर्थंकरों को आप देखेंगे यह परंपरा भी वहीं से निकलती भी दिखाई देती है जड़ भरत हो या फिर उसके बाद की परमपराएं इस सब वहीं से निकलती है और अयोध्या के इस महित्यों को कमतर आखने का प्रियास जो विश्व के इत्यास की भूमी है जिसे सम्मान बहुत पहले मिलना चाहिए था आज प्रधान मंतरी मोदी जी के करण वह सम्मान अयोध्या को प्राप्त हो रहा है और हम लोगों को इस बात को मनना चाहिए कि हमें अयोध्या के इस महित्यों के मात्यम से भारत की यानि एक ग्लोबल ब्रांडिंग का एक आउसर मिला है हम लोगों को ले के आए तेखे हम लोग उसके महत्वों को अभी भी बहुत कर रहे हैं अंडरस्टिमेट कर रहे हैं 2017 में हम लोगों ने अच्था में डिपोट्सो के आउजन को किया था 2018 में अधने प्रधान मंत्री जी की पिर्णा से हुआ कि अयोध्या के साथ उन देशों को जोड़ो जिन देशों से भारत की सांस्कृतिक समंदर रहे हैं या हैं आज भी हैं जो अपने सुत्र को जोड़ते हैं तो साउथ कोरिया की फस लेडी हमारे आयोजन का चीप केस्ट बनी थी उनका पर एक डेलिकेशन आया था यहां पे और उन्होंने इस बात को कहा कि अयोध्या की राजकुमारी के हम वनसज हैं साउथ कोरिया में थी और अयोध्या की राजकुमारी कैसे वहां गई जल मार्ग से हमारी सरकार ने अयोध्या के लिए दिस से जल मार्ग को हम प्रारंब कर सकें इसके लिए इन लैंड वाटर वे अथौर्टी का गठन भी कर दिया है हम लोग लेके जा रहे हैं हल्दिया तक जोडने के लिए फिर वहां से आगे बढ़ने के लिए और अयोध्या की राजकुमारी रतना जल मार्ग से साउथ कोरिया पहुची थी आज की वहां की जो परंपरा है बड़ी परंपरा उन्हें अपने दादी मा के रूप में सम्बोधित करके सम्मान देती है और उन्हीं की स्मृत्य में किम हो जो पार्क है अयोध्या का वो हम लोगों ने वहां पर स्तापित किया है। ऐसे ही थाइलेंड में आप देखें। राजा राम है महांके पूरे परंपर अपने आपको राम से जूड़ती है। वहां के जो निश्नल हाई वेज हैं वे सब राम के नम पर है रामा वन रामा टू राम के नम पर है राजा ने अपना जो पैलिस था ग्रैंड पैलिस उसको उन्हों ने रामेंड को दान किया है थाई रामैन्ड के सभी चित्रों को उस पर हुकेर करके उन्हें राम को सम्मान दिया यह थाईलेंड का है थाईलेंड की जो पुरानी रासधानी थी जो बात में मेंनमार के साथ युद्ध के दोरान छतिगरस्ट हो गई थे वह अजुद्या थी आज भी उन्होंने सम्मान दिया यह अपनी परंपरा को कहां से लोग जोड रहे हैं राम के साथ आप इंडोनेसिया में देखे इंडोनेसिया तो बहुत दुनिया के सरवाथिक मुसल्मान रहते हैं लेकिन अंडोनेसिया में वे लोग आज भी रामेंण के साथ जुड़े है और हमने अंडोनेसिया के रामदिला को भी आमंतित किया है इस दोरान आयोतिया में आप उनके पात्रों से बात करिए लिए सभी राम को अपना अधर समानते हैं समस्या ये है कि जो है जो अधकछडा ग्यान होता है बेक्टे को भरमित कर देता है और जिन लोगों ने भारत को भारत के बारे में कभी जानने का इमानदरी से प्रियास नहीं किया वह लोग भारतियता पर भारत की परमप्रा पर भारत की महपुरसों पर भारत की अरहदे देवों पर प्रस्न खड़ा करते हैं इनको वास्तों में समझना चाहिए अयुद्या क्यों अयुद्या नहीं है अयुद्या तो विश्व की सांस्कृतिक राजधानी है और उस सांस्कृतिक राजधानी की रूप में उसकी प्रुनरस्थापना होनी ही है आपने अभी कहा कि राम लला हम आएंगे मंदिर वहीं बनाएंगे आप लोगों का नारा था संग परिवार का एक और नारा है काशी मतुरा भी बाकी है उस पर आपके क्या विचार है देखे जो विसे नियाले में है तो नियाले को उस पर काम करने देना चाहिए हमने राम लला के लिए 500 वरसों तक संघर्स किया और मर्यादित तरीके से उसमें नियाय और सत्ते की विजए प्राप्त की है यहां के मामले भी अपिस सब जुडिस हैं नियाले में आप नियाले के सामने अपने परमाण परस्तुत करेंगे समय आने पर सारी तत्य सामने आएंगे दोट का दोट पानी का पानी सबके सामने आए यानि लड़ाई लड़ी जाएगी पर अदालति कानूनन उस प्रकृश्य की बात है बाकी दोनों जगे सभी चीज़ों के लिए समय आएगा और देखे हो हैं वही जो राम रसी राखा प्रभू को अपनी लिला को पित रसने दीजिए पर खुशी आपके चिपती नहीं है चेहरे पर वह आते ही बात खुशी दिख रही आपके चेहरे हैं करना हम तो निमित्त मात्र हैं प्रभू अपनी लिला को स्वयम करेंगे चुनावी पॉलिटिक्स पे आने से पहले अगर एक विपक्षियों को अगर एक संदेश आपको देना हो हां राम मंदिर से जुड़ी एक और चीज मैं आपसे जानना चाहती हूं यह यजमान और मुख लगता है उनको अपने यजमान बना करके उन्होंने इस पूरे कारिक्रम को आगे बढ़ाया है पर यह कहा गया कि मुख्य यजमान कोई और होगा अगर जो अनुष्थान में बैट करके इस पूरे को संपन करेंगा अच्छा इस सभी कारिक्रम उसका अपने सास्त्रोक्त प जो है सारजनी कावकास भी रहेगा उससे पहले अन्यक कारिक्रम चलना है जैसे 14 से लेकर कि किस तक सच्छता का एक बिसे सभीहान चलना है अन्दीपावली के पहले भी इस प्रकार का कारिक्रम करते हैं यान्य आउजिनों में करते हैं या देपी पहले कि तुलना में सुच जनवरी से लेकर के 22 जनवरी के माध्यान के पूर तक अखंडर आमेड पाधे राम नाम संकृतन के कारिकरम होंगे अब प्राहन में माध्यान में बारा बजे के बाद प्रदाहन मंत्री जी का और अन्य महनुहाओं का मुख्य मंदिर में परिवेश होगा पूजा पहले से चल ले होगी उसके बाद एक कारिकरम उष्ठान होंगे और लगबग एक बज़े तक अंदर का कारिकरम संपन हो करके एक बज़े वहाँ पे संबोधन की दिश से जो मंच बना होगा उस मंच पे आकर के फिर ये कारिक्रम आके चलेगा आप भी बोलेंगे पी-म भी बोलेंगे तो ये कारिक्रम वहां के संपन होंगे, संपन होने के बाद जो भी तीर छेतर जो भी तै करेगा उसके उनसरे कारिक्रम होंगे. और उसके बाद फिर दो बज़े के बाद से जो आगत पुझे संतजन हैं अथिती गण हैं दर्शन करेंगे वो अंदर जाकर के दर्शन करते वे निकलते जाएंगे उनका प्रस्तान होगा यह सभी कारिक्रम वहाँ पर होंगे यह कारिक्रम फिर अनवरत आगे विवस्था की दिस्थे क्योंकि हर राम भक्त युद्याना चाहता है तो उनके लिए भी फिर विवस्था वहाँ पर आगे क्योंकि बहुत जादा लाखो लाग की तादाद में लोग पहुँच सकते हैं तो किस तरह की तायारी है तो हो जाए पर 23 तारीक से पूरा प्रशासन समझ रहा होगा कि कितनी बड़ी संख्यावे लोग ते इस के बाद से हम लोग वही अन्रोद कर रहे हैं कि अस्थाने अस समय भीषण सी तलहरी चल लई है और भीड़ भाड होगी इसलिए लोग मेरा बिनम्बरंडोद होगा कि पैदल कोई न चले अपने बाहन स्वें बुक न करें जो बिवस्ता अस्थाने अस्थर पर बनाई जा रही है वहाँ पे न्याज से जुड़े हुए लोगों के द्व नोके द्वारा एक बिवस्ता बनाई जा रही है वहाँ से अपना कारेकरम भेज करके जब उनको वहाँ से कहा जा रहा तब ही वे लोग आएं रेलवे कुछ स्पेशल टेंस भी चलाएगी उन स्पेशल टेंस में भी आप अपना रिजर्वेशन करवा करके आयुद्धे आ स उस उद्देसे की पूरती भी होनी चाहिए तो इसके लिए वहाँ पे दर्शन के लिए प्रियाप्त विवस्ता की जा रही है वेरिकेटिंग दे जा रहे हैं अन्य कारेकरम हो रहे हैं तो कितना भी कोई करेगा तब भी दर्शन करने में एक बिक्तिको एक दिन में एक लाग दो लाग तक लोग दर्शन कर पाएंगे जबकि आने के च्छों लोग बहुत होंगे तो प्रियास धीरे धीरे करके जब भी उसर आएगा तो लोगों को हम लोग उस प्रकार की भी वस्ता देंगे देखें युद्ध्या के पर ते आकर्शन का क्या हो जैसे राम नौमी में अमूमन सत्रह के पहले हजारों में लोग आते थे पचास हजार साथ हजार तक लोग आते थे दर्शन करके असनान करके चले जाते थे लिपत्सों के बाद कारिकरम में संख्या बढ़ती गई अयुद्या में सुबिधा भी मिलती गई लोगों को लगा कि नहीं अब तो ठीक होगा इस वर्स राम नौमी के उसर पर 35 लाक लोग आए थे इतनी बड़ी संख्या का अयुद्या में आगमन इस बात को दिखाता है कि लोग हर सरधालो हर राम भक्त युद्या आना चाहता है और उसके लिए उस परकार की सुविधा और बिवस्ता हम लोग देंगे एक और सवाल मन में आया आए आपने कहा कि प्रधान मंतरी लगभग 12 बजे के आसपास वहां पहुंच रहे पहले से ही मूर्ती राम लला की 5 साल वाली जो अरुन师 योगी राज बना रहे हैं वस्तार में मूर्ती के प्राह परथिष्ठा का कारिकरम का एक आयोजन होगा एक घंटे के के आयोजन के अंदर उस सारे कुछ संपन हो जाएगा योगी जेब कुछ राजनितिक प्रश्णू की ओराना चाहती हूँ, मायवती जी ने हाल ही में ये घोषणा की, कि वो अकेले चुनाव लड़ेंगी, लोग सभा चुनाव में वो इंडिया आलाइंस के साथ नहीं जाने वाली हैं, उन पर भी बड़े प्रहार हुए, कहा गया कि वो तो भारतिये जनता पार्टी का फाइदा करने वाली हैं? देखे, हर राजनितिक दल को अपनी रणिती ते परने का अधिकार है, और हम कैसे किसी राजनितिक दल के बारे में बात कर सकते हैं? किसे अधिकार से हम बोल सकते हैं? आपको फाइदा होगा बीजेपी को फाइदा होगा एसा क्या फाइदा होना है क्या नुकसान होना है या बारती जंता पाल्टे की रणनिती ही अपने आप तैकर देगे हम लोग तो तब भी लड़े थे जब 17 में ये लोग लग लड़े थे 14 में बिलग लड़े थे 14 में दो नोयोकों की जोड़ी लड़ी थी 17 में फिर ये लोग लड़ने का प्रियास किये थी BGP से 19 में इन लोगों ने प्रदेश में एक महागड़ बंदन भी बनाया था तो बारतिय जन्ता पार्टी प्रधानमंतरी मोधी जी के नित्रतों में तब भी लड़ी थी और अच्छे बहुमत के साथ बारतिय जन्ता पार्टी आगे बढ़ी जीती थी लेकिन हर पार्टी को अपना एजेंडा सेट करने और अपने रणनी ते को बनाने का पुरा दिका रहें बीते दिन मायवती जी ने प्रेस कॉंफरेंस करके कहा कि वो अलग लड़ेंगी और मायवती ने गिरगिट कह दिया अखिलेश आदव को अब आज अखिलेश आदव आये उनों का कि हम तो सप्टा देख रहे थे कि मायवती जी को पी-म बनाएंगे लेकिन वो किसी के दबाव में मेरे खिलाब बोल रही है और माना जा रहा है वो दबाव आप ही का है केंदर सरकार का सीबी आए अखिलेश जी को इस बात के लिए धन्यवाद देता हूँ कि कमसे का उन्होंने मेरा दवाव माना तो है आपका अफर वाला मान रहे है वो लेकिन अखिलेश जी गेस्टाहोस कांड को समभा तो भूल गये होंगे अखिर मायावतीजी के साथ तो उन्होंने किया था ना या इस मारकों के प्रती जिस परकार की सबदावली का प्रयोग उन्होंने उस समय किया था जब बारा में मुख्यमंतरी बने थे ये किसी से छुपा हुआ है क्या और ये बार बार तो कभी कॉंग्रेस के साथ जाते हैं कभी बियस पी के साथ जाते हैं कभी किसी और के साथ जाते हैं तो ये तो बार बार वही चेंज करते हैं वही बदलते रहते हैं अपमा तो मायवती जी ने जो बोला है क्या बोला है मैंने पुरा बयान पढ़ा नहीं कुछ सुना नहीं लेकिन मुझे लगता है कि उनको जो अच्छा लगता होगा उनकी पार्टी के हित्मिस प्रकार करें अगर बीज़ए पी मोदी जी के नेतृतों में उत्तर प्रदेश प्रण परदरशन करें ऐगर प्रदरशन करें और road है जुपर और समाझ पार्टी पार्टी यूद्व पहुचन संधानने पिगाड़े बी ओंडि ये बात लग थी बीइस ल्म तब ही wash पर सही सही बताइए कि 80 सीटों वाला उत्तर प्रदेश जिसके लिए सबसे ज्यादा मेहनत सारे दल करते हैं वहाँ पर अगर वाकई BSP, SP, कॉंग्रेस वग्यरा सब मिल जाते एक साथ तो ये 50 की लड़ाई हो जाती प्रतिशत की देखे, गठवंदन, 19 में इन्होंने गठवंदन किया था, प्रिणाम क्या हुआ, प्रिणाम क्या था, उस समय इन्होंने दुस्परचार की सारी सीमाओं को लांग दिया था, कॉंग्रेस ने, और जनता के सामने सब दूद का दूद, पानी का पानी हुआ, अज ऐसा तो नही है कि कॉंग्रेस जो है, इन सभी चीजों से जो है, देश की जनता इसको देख नहीं रही है, आज तो, 19 से भी हैं कभी कहीं आगे निकल चुके हैं, आज दस वर्स का प्रधानमंत्री मोदी जी के नेत्रतों में, आज हर बेक्तिस विकार करता है, क्या बैस्विक मंच पर भ क्लास जो है, इन्फरस्टक्चर भारत के अंदर बना है, पिछले दस वर्स के अंदर, हर बेक्तिस बात को मानता है, कि देश सुरक्सित हुआ है, और देश मोदी जी के नित्रतों में सुरक्सित है, और हर बेक्तिस बात को मानता है, कि बिना भेद भाव के, वैलफेर स्कीम कालाब हर गरीब को हर गाओं को हर किसान हर नौजवान और हर महला तक पहुचाने का कारे हुआ है किसने रोका था कॉंग्रेस को या अन्ने दलों को इस परकार की वैलफेर स्कीम को चलाने से कल आपने देखा होगा कि नीती आयोग की जो रिपोर्ट आई है गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले लोगों की जीवन अस्तर में पिछले दस वर्स में किता अंतर आया है 24 करोड से अधिक लोग गरीबी रेखा से मुक्तु हुए हैं भारत के अंदर बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ आज तक पर जुड़ने के लिए और तमाम सवालों के जवाब यह हम कह सकते हैं कि 22 जन्वरी से पहले नमस्कार आपके साथ मैं हूँ अंजना उमकश्यप और हमारे साथ राम मंदिर में 22 जन्वरी की तारीख जब प्रान प्रतिष्ठा होगी उस पर चर्चा करने के लिए उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित तिनाथ जी यहां पर जुड़ रहे हैं अब स्वागत है सर आपका आज तक बर बिरहा के सब परवत पिघले तब रगराई तुम घर आए बेला तो आ गई है आपके जीवन के लिए प्रभु राम की प्रान प्रतिष्ठा, राम मंदिर का बनना क्या माईने रखता है और आपकी सरकार के लिए क्या माईने रखता है केंद्र सरकार के लिए, मोधी सरकार के लिए क्या माईने रखता है देखे अयोध्या जिसे कुछ लोगों ने अपने बेक्तिकद द्वेस और संकिंड ता का सिकार बनाने का प्रियास किया था जिस उपेक्सा का दंस को जहल लई थे आज उससे मुक्त हो करके हमारे बेदों ने अयुद्या को जिस सब्त पुरियों में से प्रथम पुरी के रोप में सम्मानित किया आज उसी आभा के साथ प्रणरस थापित हो रही है 22 जनवरी को राम लला की प्रांट प्रतिष्ठा का ये समारो मेरा मानना है प्रभूर तो सरोब्यापी हैं सर्वत रहें प्रम्पिता प्रमेश्वर रहें लेकिन यह भारत और बिस्वमानोता की लोक आस्ता और जन बिस्वास की पुनर प्रतिष्ठा का भी ये आयुजन है ब्यक्तिकत रूप से भी और इस जन आस्ता इस लोक आस्ता और जन बिस्वास की प्रतिष्ठा का एक सामन्ने नागरिक होने के नाते हम सब का यह मनना है कि यह कार्य होना चाहिए था पहले होना चाहिए था लोग उने राम की ताकत को नहीं स्विकारा वही गलती की जो सास्त्रों में गलती करने वाले भुगत चुके हैं और आज राम नाम से जिस भारत की कल्पना नहीं किजा सकती है बगवान राम की उस महत्वा को श्विकार करने के बाद नयाय और सत्य की विजय अयोध्या के लिए हुआ है और उस नयाय और सत्य की परनुस्थापना का कारिकरम 22 जनवरी के कारिकरम के माद्यम से हमें वहाँ देखने को मिलेगा जनास्ता का सम्मान किसी भी लोक तांत्रिक सरकार का कारे होना चाहिए और जन विश्वास पर ख़रा उतरना अगर जन आस्ता लोक आस्ता का आप सम्मान नहीं कर सकते हैं तो जन विश्वास पर आप ख़रा नहीं उतर सकते एक दोसरे के पुरक है और प्रधान मंत्री मोदी जी के नित्रतों में आज उनके मार्क दर्सन में उनके नेत्रित्तों में उस लोक आस्ता और जन्विश्वास की पुनर प्रतिष्टा हो रही है योगी जी पहले गलतियां की होंगी अब आपनों को सुझाव भी बहुत सारे मिल रहे हैं यहां पर हमने पूरा संपूर वो राम मंदिर का मॉटल भी लगाया है हालों कि बहुत अब लोग प्रिय हो रहा है लोग इसे योध्या नगरी से ही ले जा रहे है लेकिन यह बताएए कि अगर शिखर नहीं बन रहा है और उससे पहले प्राण पुतिष्टा हो रही है तो क्या यह पूर नहीं है क्या गर्ब ग्रे का बनना पूर नहीं माना जाता है मंदिर को देखे राम लला का प्रकटी करण हम जिस विग्रह को वहां स्थापित कर रहे हैं अनुष्ठान उस विग्रह का होता है और ऐसा नहीं कि यह पहली बार हो रहा है अयोध्या में जो कुछ भी कारिक्रम हो रहे हैं इस सनातन धर्म के सास्त्रोक्त पद्दती के अंसारी हो रहे हैं और सास्त्र परंप्राओं से भी चलते हैं तुसरा लोग हित में जन हित में परंप्राओं बनाई भी जाती हैं उन सास्त्रोक्त पद्दतियों का पालन करते भी इन सभी चीज़ों को जो पोरों में भी हुए हैं और आगे भी होंगे उसी के अनुपे कारेक्रम भी और उध्या का सिराम जन्भों में तिर्चित न्यास के द्वारा प्रारंब किया गया है विपक्ष का तो कहना है कि अब चुनाव करीब है इसलिए आप लोग जल्दबाजी में कर रहे हैं अभी मंदिर का निर्मार पूरा नहीं हुआ है लेकिन दो तीन महीने बाद चुनाव है और ऐसे में शशी थरूर को मैं कोट करना चाहूंगी कॉंग्रस के नेता वो यह कह करके हम गुजरात मॉडल देश में लाएंगे विकास का फिर वो 19 में आये पुल्वामा की वजह से अब वो राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा करके बनना चाहते हैं हिंदय हृदू हिंदू हिंदय समराथ और उससे वो चुनाव जीतना चाहते हैं तो इसलिए आप लो कि कॉंग्रेश ने 1989 में अपने चुनाव परचार अभ्यान का सुभारंब अयोध्या से किया था और क्या ये सच नहीं है कि कॉंग्रेश एक तरफ हिंदों को बेकूब बनाती थी और दूसरी तरफ मुस्लिम वोड बैंक से भी मों नहीं छोड़ पा रही थे बोड बैंक की राजनिती इसमें विपक्स ने किया है कॉंग्रेश जैसे दलो ने किया है बारतिय जनता पार्टी ने इसमें राजनिती नहीं की हमने तो बार बार कहा न कि जो देश की आस्ता थी उस देश की आस्ता का हम लोगों ने सम्मान किया हम उसके पक्स दर थे आज बी है और जो भी लोग आस्ता का सम्मान करेगा वो जन विश्वास पर खरा उतरेगा तो कह रहें कि बीजेपी संग का इवेंट हो गया है सर पांच लोग अंदर रहेंगे गर्ब ग्रेमें दू पंचांग से नहीं निकाली है आपने तिथी आपने निकाला है काउंडाउन ल सुर्य नारेंड के उत्रैन में आने के उपरां थे सुब मोहरत आते हैं कारेकरमों के और उसी को मान करके सास्ट्रोक तो पद्दती से यह कारेकरम किया गया कॉंग्रेस को इसमें तो औसर मिला था ना लेकिन याद करिए जब सुमनाद के मंदिर कि पनरस्थापना का कारेकरम हुआ कॉंग्रेस ने तो सायुजन का विरोध किया उस समय के प्रधान मंत्री उस कारेकरम में स्वयम तो नहीं गये लेकिन ततकालिन राष्ट पती को भी उन्होंने जाने से रोकने का प्रियास किया था आप नहरू जी की बात कर रहे है और राजेंदर प्रशाज जी की तक्टर राजेंदर प्रशाज जी उस कारेकरम में गये लेकिन तातकालिन प्रधान मंत्री नहरू जी ने प्रियास तो किया था सोयम तो नहीं गये लेकिन उनको भी रोकने का प्रियास किया कॉंग्रेश ने लंबे समय तक देश में सासन किया आखिर देश की सुतंतरता कैसी है मान बिंदो की पनरस्थापना का कारेकरम और फिर इसमें तो नयाय और सत्य की बात हमें एक अस्थान के लिए प्रमान देने पड़े जिसमें भारत की आस्था कहती थी कि यही राम जनम भूमी है लेकिन प्रवराम ने चूंकि हमें मर्यादा का पार्ट पढ़ाया था इसलिए हमने मर्यादित आचन करते भी वे सारे प्रमान प्रस्तुत करते रहे हम लोग लड़े लोवर कोट में लड़े हाई कोट में लड़े सुप्रेम कोट में लड़े और अंदता सुप्रेम कोट में पांच जजेश की एक पूर्ण पीठ ने इधिया promise की मामले को लेकर के एक सरव सम्मत हैसला दिया तो ये नियाए और सथ्त्य की स्थापना का भी अभियान है और उसी अभियान के करम में आज अभियान का कारिकरम हो रहा है इसमें तो किसी को आपतीपती भिनी होने हैं अगर चारी अगर कहते हैं कि हम वहां जाकर क्या करेंगे ताली बजाएंगे तो इसके पीछे की सोच क्या है दिखें कहती है कि आप लोग अपमान कर रहे हैं देखें हमने हर धर्माचारे को और हर अचारे को तीर्थ छेतर ने उन्हें आमंत्र भेजा है और मुझे लगता है कि यह आउसर स्रेय और प्रे का नहीं है यह आउसर मान अपमान का नहीं है चाए मैं हूँ एक सामने नागरिक है या इस देश का बड़ा सा बड़ा धर्माचारे कोई भी प्रभुराम से बड़ा नहीं है हम सब राम पर आस्रित हैं राम हम पर आस्रित नहीं है हम इस बात को ध्यान में रखना होगा और राम से बढ़कर कोई नहीं हम सब की विवस्ता राम के वेगर नहीं चल सकती लेकिन राम तब भी तराम थे जब ये परंपराई नहीं थी उनके विरोत के पीछे आपको क्या वज़ा समझ में आते हैं लेकिए हर बैक्ति को अपनी बात बोलने का दिकार है लेकिन हम तो आज भी अंडोत करेंगे बिनम्रा अंडोत करेंगे सभी पूजय संतों से जिनको तीर्थ छेत ने आमंतरन किया है या जो इस समय नहीं आपा रहे हैं वे कभी पधा रहे हैं हम सुनी-सुनाई बातों बें बिस्वास न करें देखें पहले की अयुद्या आज की अयुद्या हम देखें कैसे अयुद्या आज अपनी पुरातन वैभाव के लिए पुनरस्ता पित हुई है ऐसा नहीं कि लोगों का सर ना मिला हो 75 साल, तो सभी लोगों को मिले थे 70 साल, 60 साल, 50 साल, क्यों नहीं लोगों ने किया लोग तो आयोद्या का नाम लेने से ड़ते थे ये भी मैं आप से समझना चाहती हूं क्योंकि हम अंदोलन से जुड़े अलग-अलग लोगों से बात करते रहे आप अपनी तरीके से अलग से जुड़े योगी जे एक तो आपका अपना जो आपकी गुरुजी का भी जुड़ाओ रहा आपका जुड़ाओ रहा लेकिन आयोध्या नगरी के तरफ कोई राजनेता जाने की हिम्मत नहीं करता था सब दूर रहते थे कि पर पता नहीं क्या दिक्कत हो जाए कोट का आदेश आया नहीं था लेकिन योगी आदेत्यनाथ ने वहाँ पर दीपोट्सव का आयोजन शुरू कर दिया था यह जानते हुए कि यह सवाल पूछा जा सकता है कि मंदिर क होगा और इसलिए उसके पहले प्रभूगे आगमन के पहले दिपोट्सव तो होने ही चाहिए आखिर दीपावली का आयोजन तेसलिए होता है और सरकार आई यह मेरा सवभाग्य है क्यादणी प्रधान मंत्री जी की पेंड़ना से हम लोगों ने दिपोट्सव क्या आयोज की पेड़ी नए गाड़ तक के निर्मान के कारिकरम हो वहां की स्वच्छता का कारिकरम हो वहां की फसाट की बिवस्था हो यहांने सभी कारिकरमों को हमने इस किया और आज यही आयोध्या है ना सिंगल लेन की सड़के थी आज आयोध्या के अंदर फोर लेन की सड़क खलपना थी ना आज से दस साल पहले कोई इसकी खलपना ही नहीं करता था लड़के लटकते वे जूलते वे तारों के गुच्छे थे अभिवस्था थी गंदगी थी पिसली सरकारों ने तो बिजली के लिए वहां के लोगों को तरसाया तीन घंटे चार घंटे गंदगी मैट कि पिस्टर की फोर लेन की कनेक्टिविटी है बाहर हर और से आप लखनो से जाएं गोरकपुर से आएं वारान सी से आएं प्नेक्टिविटी से वहीं जड़ चुका है और यहींने अयोद्या मीटर गेज से जुड़ा बता चोटी लाइन रेल की जाती थी बाद में ब्रोड गेज बनी अब रेलवे की डवल लाइन से जुड़ चुका है इंटरनेशनल एरपोर्ट बन गया है और अयोद्या में सर्यू जी में उस लोग गोली चलाते थे आज सर्यू जी में कुरुफ चलना है कोई कल बना कर सकता था आज ये भी हो रहा है और इतना सब कुछ होने के बाब जोद एक चीज आप अन्वह किये होंगे देखिए आप लोग तो पबलिक के बीच में जाते हैं सीधे आप लोगों का कनेक्ट है इतने लोग खटाए गए होंगे उनका पुनर्वास्वा होगा अक्सर होता है कि छोड़ी छोड़ी बातों को लेकि लोगों में अन्रेस्ट होता है अयोद्या में इतने बड़े इतना इंफ्रास्ट्रक्चर का कारे हुआ है लेकिन कहीं कोई अन्रेस्ट नहीं है हर वेक्त प्रभुराम के लिए ही जीता है और सब के मन में है कि यह काम जो काम पहले होना चाहिए था काम आज हुआ है तो स्वाभाई कृप से आम जन्मानस की जो आज की जो मानसिक्ता में परिवर्थन आया है अयोद्या के यहाद इसले समभव हो पाया क्योंकि डबल इंजन के सरकार के नेते भी साब थे और नेत भी साब थे अब तो दिन बहुत करीब आ रहा है दो सवाल पूछ रहे हैं उसका जवाब दे दीजेगा यह किसका आइडिया था कि राजनितिक महमानों को हमें बुलाना चाहिए आप से चर्चा तो ही होगी आप मुख्यमंत्रिय किसका आइड करांदी ने कहा है कि यह पुलिटिकल इवेंट है बाईस जनवरी को वो कह रहे हैं कि जो लोग गर्भग्रे में होंगे उसमें प्रधान मंत्री होंगे योगी जी होंगे मोहन भागवात संग प्रमुख हैं जो गवर्ण सब बीजेपी से जुड़े हुए लोग हैं तो कह यह पुलिटिकल इवेंट है दोनों प्रश्णों पर आपका जाएं उनको पॉलिटिकल इवेंट बनाने से किस ने रोका था आकर कॉंग्रेस ने 1947 से ले करके और एक लंबे समय तक सासन किया राहुल जी स्वयम भी 2004 से ले करके 2014 तक इस देश की सत्ता के सिर्मौर के रूप में बैक डूर से कमान्टो संचालित करते ही थे किसी से छुपा हुआ है क्या हाँ वालग विसे है कि उन्होंने कुछ इवेंट संसत में किये कि संसत की आउमाना करते हुए बिल की परतियों को वहाँ फाड़ने का काम जरूर किया था क्या ये इवेंट ही था ये कॉंग्रेस का इवेंट है वे सम्मिधान का अपमान करते हैं सम्मिधानिक संसताओं का अपमान करते हैं भारत की लोकास्ता का अपमान करते हैं, भारत की जन बिश्वास पर कुठारा घात करते हैं, मैंने पहले भी कहा, प्रभुराम का रामलला की रुप में अपनी जन भूई में, पुनर प्रतिष्ठा का कारिक्रम होना, एक प्रान प्रतिष्ठा का इसमारो, भारत के लिए और सनातन धर्माबलंबियों के लिए तो गौरब का भी सेही देश और दुनिया के अंदर जितने भी दबी, कुछली, सब्वेता और संस्कृति के अन्वियाई होंगे उन सब के लिए भी आसा की एक नई करण है गराजनितिक महमानों वाला सवाल का जवाब आपने नहीं दिया आपने उनको तलवार की नोक पर चड़ा दिया कि आए तब भी उनको एक तरह से ये मानना पड़ेगा कि राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा बीजेपी कर रहे हम उसमें शामिल हो रहे हैं और अगर वो इंकार कर दें तो आप कहेंगे कि देखो ये तो आए ही नहीं हम लोग इस बात को मानते हैं कि राम सब के हैं दिश्टिकों लोगों के अलग-अलग हो सकते हैं जाकी रही भावना जैसी प्रभु मुरत देखी तिन तैसी राम हमारी आस्ता के प्रतीक हैं तो हम उनको परम्पिता परमेश्वर के रुप में मानते हैं हमने उनके महत्तों को समझा जाना है इसलिए जीवन भी समर्पित कर दिया राम के महत्तों को वे लोग नहीं समझ पाए क्योंकि उनको सत्ता प्यारी है उस सत्ता की एतर सोच भी नी सकते लोग आस्ता क्या होती है और जन्बिश्वास क्या होता है या अगर कांग्रेस ने समझने का प्रियास क्या होता ना ये दुर्गत फिनी जेलते और इसलिए हर उस आप्यक्ट को उस कारिक्रम में आमानटरण होना चाहिए और ये से राम जन्भों में तीर्त छेतर का आयोजन है उन्होंने अपना निमंतन दे करके अपने करतब्यों का निर्वहन किया है क्योंकि राम तो सब के हैं सब को आयोजन में बलाना चाहिए ओर ठीक है पुरा देस आना चाहता है दुनिया आना चाहती है हर राम भक्ता आना चाहता है इस पूरे कारिक्रम के साथ जुड़े वे आन्दोलन से जुड़े वे एक लंबी स्रिंखला है वे भी आना चाहते हैं लेकिन अलग-अलग समय में लोग आएंगे हम लोग भी अन्रोथ कर रहे है कि प्रान प्रतिष्टा समारों के बाद सभी लोगों को आउसर मिले आएद्या में राम जन्भूमी का दर्सन करने के लिए और वहां की विवस्ता इसे राम जन्भूमी तिर्चितर न्यास देख रहा है हाँ उत्तर प्रदेश में कोई आएगा अच्छी नियत से आएगा प्रभू के दर्सन करने की नियत से आएगा उनके दर्सन करने में और वहां तक पहुचाने में हम लोग एक सहभागी हो पाएंगे उनको कहीं भी कोई समस्या ना आने पाए ये जिम्यदारी हम लोग अपने उपर लेकर दर्सन में भी और बाहर भी क्योंकि आये थे कल कॉंग्रिस के निता आये थे सद्गुद्धी आये अपने नितरतों को भी समझाएं अपने नितरतों को भी उनको समझाना चाहिए तो कॉंग्रिस के निता आये वहाँ पर दर्शन के लिए आए पर आपने सवाल का जवाब देते हुए योगी जी सवाल ये था कि कॉंग्रेस कह रही है कि ये एक राजनीतिक आयोजन है आपने कहां वो भी कर सकते थे राजनीतिक आयोजन आपने खंडन नहीं किया ये मैंने का न कि उनका दर्श्टिकॉंड राजनीतिक सत्ता पर है हमारा दर्श्टिकॉंड लोक आस्ता को सम्मान देने का है और जन्विष्वास का सम्मान करने का है तो हम लोग उस अभिहान के साथ इस रूप में जुड़े हैं माने उच्छतम नैले के आदेस पर से राम जन्भू में तीरत छेतर न्यास का गठन हुआ है अंदर के सारी विवस्ता यह ट्रस्ट ही करेगा और ट्रस्ट आमंतर्ण करने के लिए स्वतनतर है ट्रस्ट ने जिन्हें आमंतित किया है वे सब हमारे अथिती होंगे क्योंकि हमारे राज्य में आएंगे क्योंकि राम के प्रतिस एक हमारी आस्ता दूसरा उत्तर प्रदेश के अंदर उत्तर प्रदेश के अंदर किसी भी रूप में अगर उत्तरप्रदेश को आगे बढ़ने के लिए कोई रास्ता कहीं से निकलता है तो हमें उस औसर से बन्चित नहीं रहना चाहिए और अयोध्या का इवेंट हमारे लिए इस रोप में उत्तरप्रदेश को एक बार फिर से देश के अंदर और दुनिया के अंदर प्रस्तुत करने का भी एक उसर है बहुत सारे सवाल अब इर्दगेत हो रहे हैं आपने शंकराचार पर सीधा कहा कि भगवान राम से बड़ा कोई नहीं हो सकता है लेकिन आप सबको हुमिलिटी के साथ कह रहे हैं कि आप लोग जब मौका लगे जरूर आई एक और बात बहुत सोशल मीडिया के जरिये भी फैल रही है और संजय राओ जो की सांसद है शिव सेना उधव ठाकरेगोट के उन्होंने भी उठाए वो कह रहे हैं कि जहां पर स्थान था जो गुंबत के नीचे जगह थी जहां पर है वहां पर गर्भग्रे नहीं बन रहा है आप लोग गर्भग्रे दूर बना रहे हैं मंदि जी भी आए थे और उस समय आकर कि उन्होंने वहां पे तमाम भोषणएं भी की थी तो उस समय अपने अमुले सुजळाव देव होते हैं देखें अंगूर खटे हैं अब तो कोई भी बोल सकता है मैंने खाना अभी व्यक्ती की सुटंत्रता सब को है अर व्यक्ती को बारे में बोलने कोई कटना यह नहीं है हमारी पूरी लड़ाई वही थी राम लला हम आएंगे मंदिर वहीं बनाएंगे again और मंदिर वहीं पे बन रहा है पर फिर वही है न आसर कोट का फैसले का क्ले फैसला कोड्स का है वो कि क्यों नहीं आप पैरीवी कर रहे हैते। मतलब किसी ओर पार्टी की सरकार होती तो जरूरी नहीं है कि निर्णाय में बाधा नहीं डाला जाता। न्यायले मुझ सरकारे थी पार्टीया थी स्चाहति नहीं थी किसका निर्णाय हो। इसका फायदा मिलेगा चौबीस में, चौबीस के चुनाओने, फायदे और नुकसान का नहीं, पर मिलेगा, जो देश की आस्ता का सम्मान करेगा, वह जन विश्वास पर खरा उतरेगा, अच्छा, एक हो गया आंदोलन से जुड़े हुए लोग जिनको श्रे दिया जाता है, दूसरा, क्या आप भारतिय जनता पार्टी, आप ये कह रहे हैं कि पार्टी को भी श्रे है? देखे, राम जन भूमी का अंदोलन एक ऐसा अंदोलन है, 1528 से लेकर के, 2019 तक, जब तक मन्य उच्छतम ने आईले ने फैसला नहीं दे दिया, तब तक, इस आंदोलन के लिए निजनतर, एबरेज, 6-7 वर्स के अंतराल में, एक बड़ा आंदोलन होता था, एबरेज अगर आप देखेंगे, छेतर बार बड़े आंदोलन हुए हैं, बड़े संघर्स हुए हैं, 1528 से लेकर के, इन लगभग 590 वर्स के अंदर, 490 वर्स के अंदर इतने बड़े आंदोलन और भ्यान चलते रहे, ये चीजें दिखाती हैं कि एक लंबे समय, 3 लाग से धिक राम भक्त सईद्वे, इसमें संत भी थे, राजे रजवारे भी थे, सामान भक्त भी थे, महलाएं भी थी, पुरुस भी थे, जो राम जनम भूमी के लिए, अपने आपको उन्होंने बैलदान कर दिया, दुनिया के अंदर इस परकार कोधान देखने को नहीं मिलेगा, जो अयुद्ध्या की दिस्से हम सब को देखने को मिला, हाँ, आंदुलन, कभी विप्रित परस्तितियां थी, कई सम परस्तितियां थी, लेकिन निर्ड़े और निर्ड़े के बीच में फंसा वा था, 1885 के बिटिस काल खंड में नियाले के अदिश को आप पढ़ें न, कोड़ स्विकार कर रहा है, केस्तान हिंदों का है, बिटिस कावर्मेंट है, लेकिन एक लंबा समय हो गया है, अब इसमें कोई निर्ड़े हम देंगे तो उसको फिर छोड़ते हैं, लेकिन इसके बाद जो चीज़ें आगे आएं, और लोगों को भी तो मौका मिला था, क्यों नहीं उन्होंने अपने समय में इसको किया, उनको भी आगे आना चाहिए था, आज दो सारूपन करने से नहीं काम चलने वाला है, आज जब देश एक अच्छी दिसा में जा रहा है, सारे लोग उस दिसा में एक सकारत्मक भाव के साथ आगे बढ़ रहे हैं, मुझे नहीं लगता है किसमें किसी भी प्रकार की कोई कंट्रोवर्सी पैदा करने का कोई उसर होना चाहिए, योगी जी अब आपकी भूमिका पर आते हैं, ऐसा लोग मानते हैं कि आप बीजेपी के पूरे क्यारेक्टर को पूरा सूट करते हैं, वो इसलिए क्योंकि आपका रहने का धंग, भगवा रंग जो आप धारन करके रखते हैं चारों तरफ से, आपका बुल्डोजर चलाना, आपका उत्तर प्रदेश क्या देश भर को राम हमय करना, जिससे आपको लगता है इस लहर से फिर हिंदू वोटर भी और प्रभावित होकर नहीं जाएगा 2024 तक, तो आप एक तरह से बीजेपी के पूरे क्यारक्टर को पूरा सूट करते हैं और उस कड़ी में अगर हम राम मंदिर को देखें तो आपने भी पूरी ताकट जोग दिये, इसी के जरीए आप बीजेपी को जितरा लाब 24 के लिए दिलाना सकते हैं वो आप दिलाने की कोशश कर रहे हैं, क्या मैं सही नहीं हूँ? देखें मैं तो इस पूरे अभिहान का एक सिपाई हूँ और सिपाई की रूप में हम लोग राजनीती में आये हैं मुल्यों और आदर्सों के साथ, राजनीती हमारा पेसा नहीं है, उन मुल्यों और सिद्धानतों के साथ आये हैं और उन्हीं मुल्यों और सिद्धानतों क आपको हर जगा प्रचार के लिए ले जा जा रहा है। होता है तो हम लोगों को उसर मिलता हम लोगी जाते हैं। आपने जिस तरह के प्रोजेक्ट की शुरुआत की है ये क्या पचास वर्ष का प्रोजेक्ट है। मतलब आप अयोध्या नगरी को पचास वर्ष आगे कैसा देख रहे हैं। ये कि अयोध्या को अभी भी हम लोगों ने अयोध्या को वास्तों में के वले एक छोटे से नगर की रूप में जाना है। इमांदारी से अगर इस पर लोग सोध करें तो यह विश्व की सांसक्रतिक राजदानी है। मनुस्य पहला मनुस्य और मनुस्य की परमपरा की सुरूआत यहीं से सुरूआत भी यहीं से सुरूआत भी होती है। अयोध्या उसकी प्रतम भूमी है अधार भूमी है मनों से मानो और फिर वहीं से परंप्रा आगे बढ़ी है मनों के कितने पुत्र थे उसके अनसार अगर आप देखेंगे तो अलग-अलग द्वीप उन्हीं के उस पर माने गए हैं आप भारत के प्राचीन इत्यास को उठाके देखें तो आपको इस सारी चीजें जनकारी में आ जाएंगे अयोध्या प्रभुराम के पावन जन भूमी है यह तो हम सब जान रहे हैं उत्तर भारत को सबसे उर्वरा भूमी बनाने है का स्रे हम मा गंगा को देते हैं और गंगा को इस उत्तर भारत में लाने वाले कौन थे भागिरत भागिरत वे भी अयोध्या में थे महराज दलीब भी वही पैदा होए थे महराज अज भी वही पैदा होए थे मानधाता भी वही पैदा होए थे एक लंबी परंपरा है जैन परंपरा के तिर्थंकरों को आप देखेंगे ये परंपरा भी वहीं से निकलती भी दिखाई देती हैं जड़ भरत हो या फिर उसके बाद की परंपरा है इस सब वहीं से निकलती है और अयोध्या के इस महित्तों को कमतर आखने का प्रियास जो विश्व के इत्यास की भूमी है जिसे सम्मान बहुत पहले मिलना चाहिए था आज प्रधान मंत्री मोदी जी के करण वह सम्मान अयोध्या को प्राप्त हो रहा है और हम लोगों को इस बात को मनना चाहिए कि हमें अयोध्या के इस महित्तों के माद्यम से भारत की यानि एक ग्लोबल ब्रांडिंग का एक उसर मिला है हम लोगों को ले के आएं देखे हम लोग उसके महित्तों को अभी भी वह बहुत कर रहे हैं अंडरिस्टिमेट कर रहे हैं 2017 में हम लोगों ने अयोध्या में दिपोत्सों के आयोजन को किया था 2018 में अदनिये परदान मंत्री जी की पिरणा से यह Freude अयोध्या के साथ उन देशों को जोड़ो जिन देशों से भारत की सांस्कृतिक समंदर रहे हैं या हैं आज भी हैं जो अपने सुत्र को जोड़ते हैं तो साउथ कोरिया की फस लेडी हमारे आयोजन का चीप गेस्ट बनी थी उनका पर एक डेलिकेशन आया था यहां पे और उन्होंने इस बात को कहा कि अयोध्या की राजकुमारी के हम वो अनसज हैं साउथ कोरिया में और अयोध्या की राजकुमारी कैसे वहां गई जल मार्ग से हमारी सरकार ने अयोध्या के लिए दिस से जल मार्ग को हम प्रारंब कर सकें इसके लिए इन लैंड वाटर वे अथौर्टी का गठन भी कर दिया है हम लोग लेके जा रहे हैं हल्दिया तक जोडने के लिए फिर वहां से आगे बढ़ने के लिए और अयोध्या की राजकुमारी रतना जल मार्ग से साउथ कोरिया पोहची थी आज की वहां की जो परंपरा एक बड़ी परंपरा नहीं अपने दादी मा के रूप में संबधित करके सम्मान देती है और उनी की स्मृति में किम हो जो पार्क है अयोध्या का वह हम लोगोंने वहाँ पर इस्तापित किया है ऐसे ही थाईलेंड में आप देखें राजा राम है वहाँ के परंपर अपने आपको राम से जोड़ती है वहां के जो निशनल हाईवेज हैं वे सब राम के नाम पर है रामा वन रामा टू राम के नाम पर है राजा ने अपना जो पैलेस था ग्रेंड पैलेस उसको उन्होंने रामेंड को दान किया थाई रामेंड के सभी चित्रों को उस पे उकेर करकर उन्हें राम को सम्मान दिया ये थाईलेंड का है, थाईलेंड की जो परानी रासधानी थी जो बात में मेंनमार के साथ युद्ध के दोरान छतिगरस्त हो गई थे वह अजुद्या थी आज भी उन्होंने सम्मान दिया यह अपनी परंपरा को कहां से लोग जोड रहे हैं राम के साथ आप इंडोनेसिया में देखे इंडोनेसिया तो मैं दुनिया के सरवाधिक मुसल्मान रहते हैं लेकिन उन्डोनेसिया में वेगे लोग आजभी रामाइन्द के साहथ जड़े हैं अजब टोनेसिया की रामिल्ला को भी आम अन्तित किया है इस दोरान आ्युद्या में अब उनके पात्रों से बात करें न वे सभी राम को अपना ढर्श मांते हैं समस्या यह है कि जो है जो अतकच्छा ग्यान होता है न वे बेक्तिय को भरमित कर देता है और जिन लोगों ने भारत को भारत के बारे में कभी जानने का इमानदरी से प्रियास नहीं किया वही लोग भारतियता पर भारत की परमप्रा पर भारत की महापुरसों पर भारत की अरहदे देवों पर प्रस्न खड़ा करते हैं इनको वास्तों में समझना चाहिए अयुद्या क्यों अयुद्या नहीं है अयुद्या तो बिश्व की सांस्कृतिक राजधानी है और उस संस्कृतिक राजधानी की रूप में उसकी पुनरस्थापना होनी ही है आपने अपी कहा कि राम लला हम आएंगे मंदिर वहीं बनाएंगे आप लोगों का नारा था संग परिवार का एक और नारा है काशी मतुरा भी बाकी है उस पर आपके क्या विचार है देखें जो बिसे नियाले में हैं तो नियाले को उस पर काम करने देना चाहिए हमने राम लला के लिए पांसो वर्सों तक संगर्स किया और मर्यादित तरीके से उसमें नियाय और सत्त्य की विजए प्राप्त की है यहां के मामले भी इस सब जूडिस हैं नियाले में आत नियाले के सामने अपने परमान प्रस्तुत करेंगे समय आने पर सारी तत्य सामने आएंगे दोत का दोत पानी का पानी सब के सामने आएगे लड़ाई लड़ी जाएगी पर अदालिती कानूनन अपकानून उस प्रक्रिया की बात है बाकी दोनों जगे पर अपनी लड़ाल जी को भी आप लोग कोई तारीक देने वाले हैं मैंने का रहना सभी चीजों के लिए समय आएगा और देखे पर खुशी आपके चीपती नहीं है चेहरे पर आते ही बात खुशी दिख रही आपके चेहरे पर अच्छा चुनावी पॉलिटिक्स पर आने से पहले अगर एक विपक्षियों को अगर एक संदेश आपको देना हो राम मंदिर से जुड़ी एक और चीज़ मैं आपसे जानना चाहती हूँ यह यजमान और मुख्य यजमान की बात क्या है योगी जैगा तीरत चेतर ने सिराम जनभू में तीरत चेतर नैस ने यजमान बनाए है प्रधान मंत्री मैं सकता हूँ जिसको भी उनको उचित लगता है उनको अपने यजमान बना करके उन्होंने इस पूरे कारिकरम को आगे बढ़ाया है पर यह कहा गया कि मुख्य यजमान कोई और होगा ने एकर जो अनुस्थान में बैट करके इस पूरे को संपन करेगा अच्छा इस सभी कारिकरम उसका अपने सास्त्रोक तरقدति हैं उस सास्त्रोक तरकति हैं के अन सारी सारी कारिकरम हो रहे है कारिक्रम के बारे में कुछ जानकारी आप दे पाएंगे बारे बजे शुरू हो रहा है बारे बीस में प्राण प्रतिष्ठा का काम होगा अगर थोड़ा बहुत जानकारी जो दर्शक उस दिन इंतजार करेंगे टीवी के सामने आपने छुट्टी की घोशना करी दी है देखें उत्तर प्रदेश में उस दिन जो है सारजनी कावकास भी रहेगा उससे पहले अने कारिक्रम चलने हैं जैसे चौदा से लेकर कि एक किस तक सच्चता का एक बिसे सभिहान चलना है अंदीपावली के पहले भी इस प्रकार का कारिक्रम करते हैं याने आउईजनों में करते हैं या देपी पहले के तुलना में सच्चवारत प्रिशन के बाद काफी सच्चता आई है लेकिन फिर भी लोगों में एक जाग रुखता के लिए आज से सोला जनवरी से लेकर के बाइस जनवरी के मध्यान के पूरु तक अखंड रामेड पाढ़े राम नाम संक्रतन के कारिक्रम होंगे अपराहन में मध्यान में बारा बजए के बाद प्रदाहन मंत्री जी का और अन्य महान उखाओं का मुख्या मंदर में प्रिवेश होगा पोजा पहले से चल ले होगी, उसके बाद ये कारिक्रम उष्ठान होंगे, और लगबग एक बज़े तक अंदर का कारिक्रम संपन हो करके, एक बज़े वहाँ पे संबोधन की दिश से, जो मंच बना होगा, उस मंच पे आकर के फिर ये कारिक्रम आके चलेगा. आप भी बोलेंगे, पी-म भी बोलेंगे. हर राम भक्त युद्याना चाहता है, तो उनके लिए भी फिर ये बिवस्था वहाँ पर आके. क्योंकि बहुत जादा है, लाखो लाख की तादाद में लोग पहुँच सकते हैं, तो किस तरह की तायारी है? पर तेईस तारीक से पूरा प्रशासन समझ रहा होगा कि कितनी बड़ी संख्यादे लोगा? कर रहे हैं कि अस्थानी अस्तर पर जो बिवस्था बनाई जा रही है, हर राज्य में, हर जन्पद में, वे अगर उसकी बिवस्था के ताद आएंगे तो किसी को भी कष्ट नहीं होगा. अपने तरीके से पैदल न निकले, क्योंकि उत्तर भारत में इसमें भीसंड सी तलहरी चल लएई है, और भीड़ भाड़ होगी, इसलिए लोग मेरा बिनम्बरंडोद होगा कि पैदल कोई न चले, अपने बाहन स्वेम बुक न करें, जो बिवस्था अस्तान अस्तर पर ब बिवस्था बनाई जा रही है, वहाँ से अपना कारेकरम भेज करके जब उनको वहाँ से कहा जा रहा है, तभी वे लोग आएं, रेलवे कुछ स्पेशल टेंस भी चलाएगी, उन स्पेशल टेंस में भी आप अपना रिजर्वेशन करवा करके आयुद्ध्या आ सकते हैं, तो वहाँ पे हम उनको बहतर सुब्धा दे पाएंगे और आसानी से दर्सन करा पाएंगे, क्योंकि क्योल आयुद्ध्याव आना भर नहीं है, जिस उदेशे से आ रहे हैं कि रामला का दर्सन कर सकें, उस उदेशे की पूरती भी होनी चाहिए, तो इसके लिए वहाँ पे दर्सन के लिए प्रियाप्त बिवस्ता की जारी है, वेरिकेटिंग दे जारे हैं, अन्य कारिकरम हो रहे हैं, तो कितना भी कोई करेगा, तब भी दर्सन करने में एक बैक्ति को एक दिन में एक दिव विग्रह का दर्सन करने में बहुत मेहनत करेंगे, डेड़ लाग, दो तक लोग दर्शन कर पाएंगे जबकि आने के चुब लोग बहुत होंगे तो प्रियास धीरे धीरे करके जब भी उसर आएगा तो लोगों को हम लोग उस प्रकार की भी वस्ता देंगे देखे यदिया के परतियाकरशन का क्या हो जैसे राम नौमी में अमूमन सटरा के पहले हजारों में लोग आते थे पचास हजार, साट हजार तक लोग आते थे दर्शन करके, इसनान करके चले जाते थे डिपत्सो के बाद कारिकरम में संख्या बढ़ती गई युद्ध्या में सुबिधा भी मिलती गई लोगों को लगा कि नहीं अब तो ठीक होगा इस वर्स राम नौमी के उसर पर 35 लाक लोग आए थे इतनी बड़ी संख्या का युद्ध्या में आगमन इस बात को दिखाता है कि लोग हर सरधालो हर राम भक्त युद्ध्या आना चाहता है और उसके लिए उस परकार की सुविधा और बिवस्ता हम लोग देंगे एक और सवाल मन में आया आपने कहा कि प्रधानमंत्री लगभग 12 बजे के आसपास वहां पहुँच रहें तो क्या हमाने जो मुख्य गर्ब ग्रे है उसमें पहले से ही मूर्ती राम लला की 5 साल वाली जो अरूर योगी राज बना रहे और चोटी वाली भी राम लला जी की मूर्ती पहले से स्थापित हो जाएगी तो अन्त में मूर्ती की प्रान परतिस्था का कारिकरम का एक आयोजन होगा उस एक घंटे के आयोजन के अंदर उस सारे कुछ संपन हो जाएगे योगी जी अब कुछ राजनीतिक प्रश्णू की ओराना चाहते हूं मायवती जी ने हाल ही में ये घोशना की कि वो अकेले चुनाव लड़ेंगी लोग सभा चुनाव में वो इंडिया आलाइंस के साथ नहीं जाने वाली है उन पर भी बड़े प्रहार हुए कहा गया कि व हम बोल सकते हैं पर आपको फाइदा होगा बीजेपी को फाइदा होगा है एक बीजेपी को क्या फाइदा होना है क्या नुकसान होना है यह भारतिय जंता पार्टी की रणनीती ही अपने आप तैक कर देगे हम लोग तो तब भी लड़े थे जब सत्रों में लोग अलग लड़े थे चौदा में दो नौ योकों की जोड़ी लड़ी थी सत्रों में फिर ये लोग लड़ने का प्रियास किये थी बीजेपी से उन्नीस में इन लोगों ने प्रदेश में एक महागड़बंदन भी बनाया था तो भारतिय जंता पार्टी प्रधान मंतरी मोदी जी के नित्रतों में तब भी लड़ी थी और अच्छे बहुमत के साथ भारतिय जंता पार्टी आगे बढ़ी थी जीती थी लेकिन हर पार्टी को अपना एजेंडा सेट करने और अपने रणनीती को बनाने का पुरा दिकार है बीते दिन मायवती जी ने प्रेस कॉंफरेंस करके कहा कि वो अलग लड़ेंगी और मायवती ने गिरगिट कह दिया अखिलेश यादव को अब आज अखिलेश यादव आये उन्हों का कि हम तो सप्टा देख रहे थे कि मायवती जी को पी-म बनाएंगे लेकिन वो किसी के दबाव में मेरे खिलाब बोल रही है और माना जा रहा है वो दवाव आप ही का है हमारा कौन चले मैं धन्यवाद के लिए धन्यवाद देता हूं कि कमसे का उन्होंने मेरा दवाव माना तो आपका असर वाला मान रहे हैं वो लेकिन अखिलेश जी गेस्टाहोस कांड को समभतों भूल गये होंगे और मायावतीजी के साथ तो उन्हों नहीं किया था न यहाद्टिज परती जिस परकार की सब्ढावली का प्रयोग उन्होंने उस समय किया था जब बारए में मुख्य मंतली बने थे ये किसी से छुपा हुआ है क्या और ये बार बार तो कभी कॉंग्रेस के साथ जाते हैं कभी बियस पी के साथ जाते हैं कभी किसी और के साथ जाते हैं तो ये तो बार बार वही चेंज करते हैं वही बदलते रहते हैं अपमा तो मायवती जी ने जो बोला है क्या बोला है मैंने पुरा बयान पढ़ा नहीं कुछ सुना नहीं लेकिन मुझे लगता है कि उनको जो अच्छा लगता होगा उनकी पालिटी के इतनी उस परकार कमें कोडिय लडाइ से आपको फाइदा होगा ना सर अगर बीजेपी व्यस्थाइट by वीजेपी बीजेपी मोधी जी के नित्रतों में उत्तरप्रदेश के अंदर बेहतृत्रीन प्रदर्शन करें यह सीट केसे हैं से हम तो अस्चिमें से एस्वाने के पक्सक्राइब कि समाजबायी पाटी और बहुजन समाजबाटी फारänder एक साथ आये थे तो उन्होंने काई समीकरण बिगाड़े भी थे यह बात अलग थी कि की का से ही बताईए कि 80 सीटों वाला उत्तर प्रदेश जिसके लिए सबसे ज़्यादा मेहनत सारे दल करते हैं वहाँ पर अगर वाकई बीएसपी, एसपी, कॉंग्रेस वगेरा सब मिल जाते एक साथ तो ये 50 की लड़ाई हो जाती प्रतिशत की देखे गठवंदन 19 में इन्होंने गडवंदन किया था, प्रणाम क्या हुआ, प्रणाम क्या था, उस समय इन्होंने दुस्परचार की सारी सीमाओं को लांग दिया था, कॉंग्रेस ने और जनता के सामने सब दूद का दूद, पानी का पानी हुआ है, आज ऐसा तो नहीं है कि कॉंग्रेस जो है, इन सभी चीजों से जो है, देश की जनता इसको देख नहीं रही है, आज तो उननीस से भी हैं कभी कही आगे निकल चुके हैं, आज दस वर्स का प्रधानमंत्री मोदी जी के नेत्रतों में, आज हर बेक्तिस विकार करता है कि आज बैस्विक मंच पर भारत की परतिस्टा बढ़ी है, आज हर बेक्तिस बात को मानता है देश के अंदर, अच्छा, यान वर्ड क्लास जो है इंफ्रस्ट्रक्चर भारत के अंदर बना है, पिसले दस वर्स के अंदर, हर बेक्तिस बात को मानता है कि देश सुरक्सित हुआ है, और देश मोदी जी के निक्त्रतों में सुरक्सित है, और हर बकतीस बात को मनता है कि बिना भेदबाओ के वैलफेर सकीम का लाब हर गरीब को, हर गाउँ को, हर किसान, हर नौजुवान اور हर महला तक पोचाने का कारे हुआ है किसने रोका था कौंगरेस को या अन्यादलों को इस परकार की वैलफेर सकीम को चलाने से कल आपने देखा होगा कि नीती आयोग की जो रिपोर्ट आई है गरीवी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले लोगों की जीवन अस्तर में पिछले दस वर्स में किता अंतराया है 24 करोड से अधिक लोग गरीवी रेखा से मुक्तु हुए हैं भारत के अंदर बहुत बहुत धन्यवाद का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ आज तक पर जुड़ने के लिए और तमाम सवालों के जवाब बहुत स्वागत है सर आपका आज तक पर बिरहा के सव परवत पिघले तब रगराई तुम घर आए बेला तो आ गई है आपके जीवन के लिए प्रभु राम की प्रान प्रतिष्था राम मंदिर का बनना क्या माइने रखता है और आपकी सरकार के लिए क्या माइने रखता देखिए अयोध्या जिसे कुछ लोगों ने अपने बेक्तिकत द्वेस और संकिंडता का सिकार बनाने का प्रयास किया था जिस उपेक्सा का दंस को जहल लई थे आज उससे मुक्त हो करके हमारे बेदों ने अयोध्या को जिस सब्त पुरियों में से प्रथम पुरी के रोप में सम्मानित किया आज उसी आभा के साथ पनरस्थापित हो रही है 22 जनवरी को राम लला की प्राण प्रतिष्ठा का यह समारो मेरा मानना है प्रभूर तो सरोब्यापी है सर्वत्र है परंपिता प्रमेश्वर है लेकिन यह भारत और विश्वमानोता की लोक आस्ता और जन विश्वास की पुनर्प्रतिष्ठा का भी यह आयूजन है ब्यक्तिकत रूप से भी और इस जन आस्ता इस लोक आस्ता और जन विश्वास की प्रति लोक तंत्र का एक सामने नागरिक होने के नाते हम सब का यह मनना है कि यह कारिया होना चाहिए था पहले होना चाहिए था लोगोंने राम की ताकत को नहीं स्विकारा वही गल्ती की जो सास्त्रों में गल्ती करने वाले भुगत चुके हैं और आज राम नाम से जिस भारत की कलपना नहीं किजा सकती है वगवान राम की उस महत्वा को श्विकार करने के बाद नयाय और सत्य की विजय अयोध्या के लिए हुआ है और उस नयाय और सत्य की पनुरस्थापना का कारिकरम 22 जनवरी के कारिकरम के माद्दियम से हमें वहाँ देखने को मिलेगा जनास्ता का सम्मान किसी भी लोक तांत्रिक सरकार का कारे होना चाहिए और जन बिश्वास पर ख़रा उतरना अगर जन आस्ता लोक आस्ता का आप सम्मान नहीं कर सकते हैं तो जन बिश्वास पर आप ख़रा नहीं उतर सकते एक दोसरे के पुरक है और प्रधान मंत्री मोदी जी के नित्रतों में आज उनके मार्क दर्सन में उनके नेत्रितों में उस लोक आस्ता और जन्विश्वास की पुनर प्रतिष्टा हो रही है योगी जी पहले गलतियां की होंगी अब आपनों को सुझाव भी बहुत सारे मिल रहे हैं यहां पर हमने पूरा संपूर वो राम मंदिर का मॉटल भी लगाया है हालों कि बहुत अब लोग प्रियव हो रहा है लोग इसे योध्या नगरी से ही ले जा रहे है लेकिन यह बताएए कि अगर शिघर नहीं बन रहा है और उससे पहले प्राण पूर्टिष्ठा हो रही है तो क्या यह पूर्ण नहीं है क्या गर्ब ग्रे का बनना पूर्ण नहीं माना जाता है मंदिर को देखे रामलला का प्रकटी करण हम जिस विग्रह को वहां स्थापित कर रहे हैं अनुष्ठान उस विग्रह का होता है और ऐसा नहीं कि यह पहली बार हो रहा है अयोध्या में जो कुछ भी कारिकरम हो रहे हैं इस सनातन धर्म के सास्त्रोक्त पद्दती के अमसारी हो रहे हैं और सास्त्र परंप्राओं से भी चलते हैं तुसरा लोग हित में जन हित में परंप्राओं बनाई भी जाती हैं उन सास्त्रोक्त पद्दतियों का पालन करते भी इन सभी चीजों को जो पोरों में भी होए हैं और आगे भी होंगे उसी के अन्रोपे कारेक्रम भी अध्या का सिराम जन्भों में तिर्चित न्यास के दौरा प्रारंब किया गया है विपक्ष का तो कहना है कि अब चुनाव करीब है इसलिए आप लोग जल्दबाजी में कर रहे हैं अभी मंदिर का निर्मार पूरा नहीं हुआ है लेकिन दो-तीन महीने बाद चुनाव है और ऐसे में शशी थरूर को मैं कोट करना चाहूँगी कॉंग्रस के नेता वो ये कहते हैं कि 2004 में मोदी जीते थे ये कहकर कि हम गुजरात मॉडल देश में लाएंगे विकास का फिर वो 19 में आये पुलवामा की वज़े से अब वो राम मंदिर में प्राड़ प्रतिष्ठा करके बनना चाहते हैं हिंदू हृदय समराथ और उससे वो चुनाव जीतना चाहते हैं तो इसलिए आप लो करा आप मुझे रताईए कॉंग्रेस को किस ने इस कारेक्रम्प में आने से मना किया था क्या यह सच नहीं कि कॉंग्रेस ने 1989 में अपने चुनाव परचार अभ्यान का सुभारंब अयोध्या से किया था और क्या यह सच नहीं है कि कॉंग्रेस एक तरफ हिंदों को बेकूब बनाती थी और दूसरी तरफ मुस्लिम वोर्ट बैंक से भी मों नहीं छोड़ पा रही थी वोर्ट बैंक की राजनिती इसमें विपक्स ने किया है कॉंग्रेस जैसे दलो ने किया है बारतिय जनता पार्टी ने इसमें राजनिती नहीं की हमने तो बार बार कहा ना कि जो देश की आस्ता थी उस देश की आस्ता का हम लोगों ने सम्मान किया हम उसके पक्स दर थे आ अपने तिथी आपने निकाला है काउंटडाउन लोगसभाई एलेक्षन का देखकर देखे लिए हिंदू परंपरा में सनातन धर्म की परंपरा में मकर संक्रांती के बाद सुर्य नारेण के उत्रैन में आने के उपरांत है सुब मोहरत आते हैं कारिकरमों के और उसी को मान करके सास्ट्रोग तो पद्दती से यह कारिकरम किया गया कॉंग्रेस को इसमें तो औसर मिला था ना लेकिन याद करिए जब सोमनाद के मंदिर की पुनरस्थापना का कारिकरम हुआ कॉंग्रेस ने तो सायुजन का विरोध किया उस समय के प्रधान मंत्री उसकारिकरम में स्वयम तो नहीं गये लेकिन तद्कालिन राष्टपती को भी उन्होंने जाने से रोकने का प्रियास किया था आप नहरू जी की बात कर रहे है और राजिंदर प्रसाज जी की मैं कह रहा है और राजिंदर प्रसाज जी उसकारिकरम में गये लेकिन तद्कालिन प्रधान मंत्री नहरू जी ने प्रियास तो किया था सोयम तो नहीं गए लेकिन नोंने उनको भी रोकने का प्रियास किया कॉंग्रेश ने लंबे समय तक देश में सासन किया आखिर देश की सुतंतरता कैसी है मान बिंदों की पनरस्थापना का कारिकरम और फिर इसमें तो नयाय और सत्य की बात हमने हमें एक अस्थान के लिए प्रमान देने पड़े जिसमें भारत की आस्ता कहती थी कि यही राम जनम भूमी है लेकिन प्रवराम ने चूंकि हमें मर्यादा का पार्ट पढ़ाया था इसलिए हमने मर्यादित आचन करते भी वे सारे प्रमान प्रस्तुत करते रहे हम लोग लड़े लोवर कोट में लड़े हाई कोट में लड़े सुप्रेम कोट में लड़े और अंदता सुप्रेम कोट में पांच जजेश की एक पूर्ण पीठ ने अयोध्या के मामले को लेकर के एक सरोमसम्मत थैसला दिया तो यह नयाय और सत्य की इस्थापना का भी अभियान है और उसी अभियान के करम में आज अयोध्या का कारिकरम हो रहा है इसमें तो किसी को आपतीपती भी नहीं होने चीए अगर कहते हैं कि हम वहां जाकर क्या करेंगे ताली बजाएंगे तो इसके पीछे की सोच क्या है दिखे कहती है कि आप लोग आपमान कर रहे हैं देखे हमने हर धर्माचारे को और हर आचारे को तीर्थ छेत्र ने उन्हें आमंत्र भेजा है और मुझे लगता है कि यहां आउसर स्रे और प्रे का नहीं है यह आउसर मान अपमान का नहीं है चाए मैं हूँ एक सामाने नागरिक है या इस देश का बड़ा सा बड़ा धर्माचारे कोई भी प्रभुराम से बड़ा नहीं है हम सब राम पर आस्रित हैं राम हम पर आस्रित नहीं है हम इस बात को ध्यान में रखना होगा और राम से बड़कर के कोई नहीं हम सब की विवस्ता राम के वेगर नहीं चल सकती लेकिन राम तब भी तराम थे जब यह परंपराई नहीं थी उनके विरोध के पीछे आपको क्या वज़ा समझ में आती है लेकिन हम तो आज भी अंडोध करेंगे बिनम्र अंडोध करेंगे सभी पूजय संतों से जिनको तीर्थ छेत ने आमंतरन किया है यह जो इस समय नहीं आपा रहे हैं वे कभी पधा रहे हैं हम सुनी सुनाई बातों भे विश्वास न करें देखें पहले की अईध्या आज की अईध्या हम देखें कैसे अईध्या आज अपनी पुरातन वैभाग के लिए पुनरस्ता पित हुई है ऐसा नहीं कि लोगों को पर cargo मिला उन ऊव पिछ साल तू सभी लोगों को मिले थे ना 70 साल मिले यह उनिये किया आउद्धिया का नाम लेने से डरते थे यह भी मैं आप से समझना चाहती हूं क्योंकि हम अंदोलं से जुड़े अलग-अलग लोगों से बात करते रहे आप अपने तरीके से अलग से जुड़े एक तो आपका अपना जो आपके गुरुजी का भी जुड़ाओ रहा आपका जुड़ाओ रहा लेकिन आयोध्या नगरी के तरफ कोई राजनेता जाने की हिम्मत नहीं करता था सब दूर रहते थे कि पर पता नहीं क्या दिक्कत हो जाए कोट का आदेश आया नहीं था लेकिन योगी आदेत्यनाथ ने वहाँ पर दीपोटसव का आयोजन शुरू कर दिया था ये जानते हुए कि ये सवाल पूछा जा सकता है कि मंदिर कब बनेगा हमें प्रभू पे विश्वास था अठोड विश्वास था कि अगर राम स्येतों का निर्माण हो सकता है तो राम मंदिर का निर्माण भी होगा और इसलिए उसके पहले प्रभू के आगमन के पहले दिपोटसो तो होने ही चाहिए आखिर दिपावले का आयुजन तेसलिए होता है और सरकार आई ये मेरा सोभाग्य है क्यादणी प्रधान मंद्री जी की पेंड़ना से हम लोगों ने दिपोटसो के आयुजन के साथ साथ तो वहां की वनियादी सुग्धाओं में सुधार करना प्रारंब कर दिया था चाहिवार रामजी की पेड़ी हो गुपतार घाड से लेकर के रामजी की पेड़ी नए घाड तक के निर्मान के कारिकरम हो वहां की स्वच्छता का कारिकरम हो वहां की फसाट की बियोस्था हो या अन्य सभी कारिक्रमों को हमने इस किया और आज यही आयुद्ध्य है ना सिंगल लेन की सडके थी आज आयुद्ध्य है के अंदर फोर लेन की सडक कल्पना थी ना आज से दस साल पहले कोई इसकी कल्पना ही नहीं करता था लड़के लटकते वे जूलते वे तारों के गुच्छे थे अभिवस्ता थी गंदगी थी पिसली सरकारों ने तो बिजली के लिए वहां के लोगों को तरसाया तीन घंटे चार घंटे गंदगी मेट के धेर में वहां के लोगों को रहने के लिए मजबूर किया कोई सुधाई वहां के लिए नहीं थी घाटों में गंदगी कमबार रहता था आज अंदर की फोर लेन की कनेक्टिविटी है बाहर हरो और से आप लखनों से जाएं गोरकपुर से आएं वारानसी से आएं प्रियागराश से आएं फोर लेन की कनेक्टिविटी से वह भी जुड़ चुका है और यहीं नहीं अयोद्या मीटर गेज से जुड़ा बता चोटी लाइन रेल की जाती थी आज सर्योजियों में कुरुफ चलना है कोई कल्बना कर सकता था आज ये भी हो रहा है और इतना सब कुछ होने के बाब जोद एक चीज आप अन्वह किये होंगे देखिए आप लोग तो पब्लिक के बीच में जाते हैं सीधे आप लोगों का कनेक्ट है इतने लोग खटाए गए होंगे उनका पुनर्वास्वा होगा अक्सर होता है कि छोड़ी छोड़ी बातों को लेकि लोगों में अन्रेस्ट होता है अयोध्या में इतने बड़े इतना इंफ्रास्ट्रक्चर का कारे हुआ लेकिन कहीं कोई unrest नहीं है हर वेक्ति में संतुस्टी है क्योंकि हर वेक्ति अजन्मानस के लिए और प्रभुराम के लिए ही जीता है और सब के मन में है कि ये काम जो काम पहले होना चाहिए था काम आज हुआ है तो स्वाभाई कुरूप से आम जन्मानस की जो आज की जो मानसिक्ता में परिवर्थन आया है अयोध्या की यहाँ इसलिए संभव हो पाया क्योंकि डबल इंजन के सरकार की नेती भी साप थी और नियत भी साप थी अब तो दिन बहुत करीब आ रहा है दो सवाल पूछ रहे हैं उसका जवाब दे दीजेगा इसका इडिया था कि राजनितिक महमानों को हमें बुलाना चाहिए आप से चर्चा तो ही होगी आप मुख्यमंत्रिय किसका इडिया था कि उनको बुलाना चाहिए और दूसरा पॉलिटिकल इवेंट है दोनों प्रश्णों पर आपका जाए उनको पॉलिटिकल इवेंट बनाने से किस ने रोका था आखर कॉंग्रेस ने उनिस्सो सेन्टालिस से लेकर के और एक लंबे समय तक सासन किया राहुल जी स्वयम भी 2004 से लेकर के 2014 तक इस देश की सत्ता के सिर्मौर के रूप में बैक डूर से कमांटो संचालित करते ही थे किसी से छुपा हुआ है क्या हाँ वालग विस्या है कि उन्होंने कुछ इवेंट संसत में किये कि संसत की आउमाना करते हुए बिल्की परतियों को वहाँ फाड़ने का काम जरूर किया था क्या ये इवेंट ही था ये कॉंग्रेस का इवेंट है वे संविधान का अपमान करते हैं संविधानिक संसताओं का अपमान करते हैं भारत की लोकास्ता का अपमान करते हैं भारत की जन बिश्वास पर कुठारा घात करते हैं मैंने पहले भी कहा प्रभुराम का रामलला की रुप में अपनी जन भूई में पुनर प्रतिष्ठा का कारिक्रम होना प्रान प्रतिष्ठा का इस हमारो भारत के लिए और सनातन धर्माबलंबियों के लिए तो गौरब का भी सहही देश और दुनिया के अंदर जितने भी उन सब के लिए भी आसा की एक नई करण है राजनितिक मेहमानों वाला सवाल का जवाब आपने नहीं दिया आपने उनको तलवार की नोक पर चड़ा दिया कि आए तब भी उनको एक तरह से ये मानना पड़ेगा कि राम मंदिर प्रान प्रतिष्ठा बीजेपी कर रहे हम उ इनकार कर दें तो आप कहेंगे कि देखो ये तो आए ही नहीं हम लोग इस बात को मानते हैं कि राम सब के हैं दिश्टिकों लोगों के अलग-अलग हो सकते हैं जाकी रही भावना जैसी प्रभु मुरत देखी तिन तैसी है राम हमारी आस्ता के प्रतीक हैं तो हम उनको पर महत्तों को समझा जाना है इसलिए जीवन भी समर्पित कर दिया राम के महत्तों को वे लोग नहीं समझ पाए क्योंकि उनको सत्ता प्यारी है और सत्ता की एतर सोच भी नहीं सकते लोग आस्ता क्या होती और जन विश्वास क्या होता है या अगर कॉंग्रेस ने समझने का प निमंतन होना चाहिए और ये से राम जन्भों में तीर्थ छेत्र का आयोजन है उन्होंने अपना निमंतन दे करके अपने कर्टब्यों का निर्वहन किया है क्योंकि राम तो सब के हैं, सब को आयूजनम बोलाना चाहिए, ओर ठीक है, पुरा देश आना चाहता है, दुनिया आना चाहती है, हर राम भक्ता आना चाहता है, इस पूरे कारिकरम के साथ जुड़े वे, आन्दोलन से जुड़े वे, एक लंबी सरंखला है, वे भी आना चा और वहां की विवस्ता से राम जन्भो में तिर्चेतर न्यास देख रहा है, हाँ, उत्तर प्रदेश में कोई आएगा, अच्छी नियत से आएगा, प्रभुक के दर्शन करनी की नियत से आएगा, उनके दर्शन करनी में और वहां तक पहुँचाने में हम लोग एक आपने नित thumbnail को भी समझा उनको समझाना चाहिए तो कॉंग्रेश के निता है, महाँ पर दर्शन की लिया है पर आपने सवाल का जवाब देते हुए योगी जी, सवाल यह था कि कॉंग्रेस कह रहे हैं कि यह एक राजनीतिक आयोजन है आपने कहा वो भी कर सकते थे राजनी का है और जन्विश्वास का सम्मान करने का है तो हम लोग उस अभिहान के साथ इस रूप में जुड़े हैं माने उच्छतम नैले के आदेस पर सिराम जन्भू में तीरत छेतर न्यास का गठन हुआ है अंदर के सारी विवस्ता यह ट्रस्ट ही करेगा और ट्रस्ट आमंतर्ण करने के लिए स्वतनतर है ट्रस्ट ने जिन्हें आमंतित किया है वे सब हमारे अथिती होंगे क्योंकि हमारे राज्य में आएंगे क्योंकि राम के प्रतिस एक हमारी आस्ता दूसरा उत्तर प्रदेश के अंदर उत्तर प्रदेश के अंदर किसी भी रूप में अगर उत्तर प्रदेश को एक बार फिर से देश के अंदर और दुनिया के अंदर प्रस्तुत करने का भी एक उसर है। दूर बना रहे हैं मंदिर के ऐसा क्यों हो रहा है। इसा प्रशन उठा रहे हैं अगर आप जानकारी दे सके। तो दर्शन करने के लिए आये थे। संजय राओत भी आये थे, और उस समय आकर के उन्होंने वहां पे तमाम गोशनाएं भी की थी। उस समय अपने अमुले सुझाव देव होते हैं। देखें अंगूर खटे हैं। अब तो कोई भी बोल सकता है। मैंने का ना अभी व्यक्ति की सुतंतरता सबको है। अर व्यक्ति को इसके बारे में बोलने में कोई कटना ही नहीं है। हमारी पूरी लडाई वही थी। रामलला हम आएंगे, मंदिर वहीं बनाएंगे। और मंदिर वहीं पे बन रहा है। पिर वही है न सर कोट का फैसला है फैसला तो कोट का है वो कह रहे रहे हो कि बीजेपी क्रेडिट ले रहे है यह पूरा कोट के फैसले को पहली भी करवाए जा सकता thought पैंडिंग क्यों डाला गया था क्यों नहीं आप पहरी भी कर रहे थे मतलब किसी और पार्टी की सरकार होती तो जरूरी नहीं है कि निर्णे में बाधा नहीं डाला जाता थाई देरी का कारण नैले नहीं सरकारें थी पार्टीयां थी वे चाती नहीं थी किसका निर्णे हो इसका फायदा मिलेगा चौबीस में पर मिलेगा जो देश की आस्ता का सम्मान करेगा वह जन विश्वास पर ख़रा उतरेगा अच्छा एक हो गया आंदोलन से जुड़े हुए लोग जिनको श्रे दिया जाता है दूसरा क्या आप भारतिय जनता पार्टी आप ये कह रहे हैं कि पार्टी को भी श्रे है देखे राम जन भूमी का अंदोलन एक ऐसा अंदोलन है 1528 से ले करके 2019 तक जब तक मन्य उच्छतम ने आईले ने फैसला नहीं दे दिया तब तक इस अंदोलन के लिए निदंतर आबरेज 6 से 7 वर्स के अंतराल में एक बड़ा अंदोलन होता था अबरेज अगर आप देखेंगे 6 बार बड़े आंदोलन होएं बड़े संघर्स होएं हैं 1528 से ले करके इन लगभग 590 वर्स के अंदर 490 वर्स के अंदर इतने बड़े आंदोलन औभ्यान चलते रहे ये चीजें दिखाती हैं कि एक लंबे समय तीन लाग से धिक राम भक्त सईद वे इसमें संत भी थे राजे रजवारे भी थे सामाने भक्त भी थे महलाएं भी थी पुरुस भी थे जो राम जिनम भूमी के लिए अपने आपको उन्होंने बेलदान कर दिया जो अयुद्ध्या की दिख से हम सब को देखने को मिला हाँ आंदुलन कभी विप्रित परस्तितियां थी कई सम परस्तितियां थी लेकिन निर्ड़े और निर्ड़े के बीच में फसा वा था 1885 के बिटिस काल खंड में नियाले के अदिश को आप पढ़ें न कोट स्विकार कर रहा है केस्तान हिंदों का है बिटिस कावर्मेंट है लेकिन एक लंबा समय हो गया है अब इसमें कोई निर्ड़े हम देंगे तो उसको फिर छोड़ते हैं लेकिन इसके बाद जो चीज़ें आगे आएं और लोगों को भी तो मौका मिला था क्यों नहीं उन्होंने अपने समय में इसको किया उनको भी आगे आना चाहिए था आज दो सा रुपन करने से नहीं काम चलने वाला है आज जब देश एक अच्छी दिसा में जा रहा है सारे लोग उस दिसा में एक सकारत्मक भाव के साथ आगे बढ़ रहे हैं मुझे नहीं लगता है किसमें किसी भी प्रकार की कोई कंट्रोवर्सी पैदा करने का कोई उसर होना चाहिए योगी जी अब आपकी भूमिका पर आते हैं ऐसा लोग मानते हैं कि आप बीजेपी के पूरे क्यारेक्टर को पूरा सूट करते हैं वो इसलिए क्योंकि आपका रहने का धंग भगवा रंग जो आप धारन करके रखते हैं चारों तरफ से आपका बुल्डोजर चलाना आपका उत्तर प्रदेश क्या देश भर को राममय करना जिससे आपको लगता है इस लहर से फिर हिंदू वोटर भी प्रभावित होकर नहीं जाएगा दो हजार चौपिस तक तो आप एक तरह से बीजेपी की पूरे कारेक्टर को पूरा सूट करते हैं और उस कड़ी में अगर हम राममंदिर को देखें तो आपने भी पूरी ताकत जोग दिये इसी के जरीए आप बीजेपी को जितरा लाब चौबीस के लिए दिलाना सकते हैं वो आप दिलाने की को मुल्य और आधर्सों के साथ को राजनिती हमारा पेसा नहीं है उन मुल्यों और सिद्दान्तों के साथ आए हैं उन्हीं मुल्यों और सिद्दान्तों के साथ कारे कर रहे हैं कारे करते रहेंगे पर आप में कैसा क्या ऐसा जो बाकी मुख्यमंत्रियों में नहीं आपको हर जगा प्रचार के लिए ले जाए जा जा रहा है सभी मुख्यमंत्री एक दोसे राज्य में परचार के लिए जाते हैं और हर एक के सयोग के लिए एक दोसे के राज्यों में जाते हैं हमारी राज्य में चुना होते हैं, हमारी राज्य में भी अन्य राज्यों के मन्य मुख्य मंत्री गणाते हैं, केंद्रिय ननेता गणाते हैं ऐसे ही अन्य राज्यों में होता है तो हम लोगों को उसर मिलता हम लोग भी जाते हैं तो ऐसा नहीं है सभी लोग एक दोस्य के सवयोग करने के लिए जाते हैं हाँ कुछ चीजें तो अगर भगवा कलर में इतना अकरसंड है तो मैं चाहूंगा पुरा देशी भगवा में होना चाहिए तो अगर उसे हम देखें ऐसा लगता है कि योगी आदितनाथ 22 जन्वरी के लिए या फिर एक साल के लिए दो साल के लिए नहीं सोच रहें आपने जिस तरह के प्रोजेक्ट की शुरुआत की है ये क्या पचास वर्ष का प्रोजेक्ट है मतलब आप अयोध्या नगरी को पचास वर्ष आगे कैसा देख रहे हैं लिए कि अयोध्या को अभी भी हम लोगों ने अयोध्या को वास्तों में के लिए एक छोटे से नगर की रूप में जाना है इमानदारी से अगर इस पर लोग सोध करें तो यह विश्व की सांसकर्टिक राजधानी है विश्व की? हाँ मनुष्या पहला मनुष्या और मनुष्या की परंपरा की सुरुवात यहीं से सुरू भी होती है अयोध्या उसकी प्रतम भूमी है अधार भूमी है मनो से मानो और फिर वहीं से परंपरा आगे बढ़ी है मनों के कितने पुत्र थे उसके अनसार अगर आप देखेंगे तो अलग-अलग द्वीप उन्हीं के उस पर माने गए हैं आप भारत के प्राचीन इत्यास को उठा के देखें तो आपको इस सारी चीजें जनकरी में आ जाएंगे अयोध्या प्रभुराम कि पावन जन भूमी है यह तो हम सब जान रहे हैं उत्तर भारत को सबसे उर्वरा भूमी बनाने का स्रे हम मा गंगा को देते हैं और गंगा को इस उत्तर भारत में लाने वाले कौन थे भागिरत वे भी अयोध्या में थे महराज दलीब भी वहीं पैदा हुए थे महराज अज भी वहीं पैदा हुए थे मानधाता भी वहीं पैदा हुए थे एक लंबी परंपरा है जैन परंपरा के तिर्थंकरों को आप देखेंगे यह परंपरा भी वहीं से निकलती भी दिखाई देती है जड़ भरत हो या फिर उसके बाद की परमप्राएं इस सब वहीं से निकलती है और अयोध्या के इस महित्यों को कमतर आखने का प्रियास जो विश्व के इत्यास की मुमी है जिसे सम्मान बहुत पहले मिलना चाहिए था आज प्रदान मंतरी मोदी जी के करन वह सम्मान अयोध्या को प्राप्त हो रहा है और हम लोगों को इस बात को मनना चाहिए कि हमें अयोध्या के इस महित्यों के माद्यम से भारत की यानि एक ग्लोबल ब्रांडिंग का एक आउसर मिला है हम लोगों को लेके आएं देखे हम लोग उसके महित्यों को अभी भी वो बहुत वो कर रहे हैं अंडरस्टिमेट कर रहे हैं 2017 में हम लोगों ने अयोध्या में दिपोट्सों के आयोजन को किया था 2018 में अधने प्रदान मंतरी जी की प्रिणा से यह हुआ कि भई अयोध्या के साथ उन देशों को जोड़ो जिन देशों से भारत की सांस्कृतिक समंदर रहे हैं या हैं आज भी हैं जो अपने सुत्र को जोड़ते हैं तो साउथ कोरिया की फस लेड़ी हमारे आयोजन का चीप गेस्ट बनी थी उनका पर एक डेलिकेशन आया था यहां पे और उन्होंने इस बात को कहा कि अयोध्या की राजकुमारी के हम वनसज हैं साउथ कोरिया में थी और अयोध्या की राजकुमारी कैसे वहां गई जल मार्ग से हमारी सरकार ने अयोध्या के लिए दिस से जल मार्ग को हम प्रारंब कर सकें इसके लिए इन लैंड वाटर वे अथौर्टी का गठन भी कर दिया है हम लोग लेके जा रहे हैं हल दिया तक जोड़ने के लिए फिर वहां से आगे बढ़ने के लिए और अयोध्या की राजकुमारी रत्ना जल मार्ग से साउथ कोरिया पहुची थी आज की वहां की जो परमपरा है बड़ी परमपरा उन्हें अपनी दादी मा की रूप में संबोधित करके सम्मान देती है और उन्ही की स्मिर्ती में किम हो जो पार्क है अयोध्या का हम लोगों ने वहां पे स्तापिद किया है ऐसे ही थाइलेंड में आप देखें राजा राम है माँ के परमपर अपने आपको राम से जोड़ती है वहाँ के जो निशनल हाइवेज हैं वे सब राम के नाम पर हैं रामा वन रामा टू राम के नाम पर हैं राजा ने अपना जो पैलेस था ग्रेंड पैलेस उसको उन्होंने रामेंड को दान किया थाई रामेंड के सभी चित्रों को उस पे उकेर करके उन्हें राम को सम्मान दिया ये थाई लेंड का है थाई लेंड की जो पुरानी रासधानी थी जो बाद में मैंनमार के साथ युद्ध के दोरान च्छतिगरस्त हो गई थे वह अजुद्ध्या थी आज भी उन्होंने सम्मान दिया यह अपनी परंपरा को कहां से लोग जोड रहे हैं राम के साथ आप इंडोनेसिया में देखे इंडोनेसिया थाई तो दुनिया के सरवाधिक मुसल्मान रहते हैं लेकिन इंडोनेसिया में वे लोग आज भी रामेंड के साथ जुड़े हैं रमने अईडोनेसिया की रामिला को भी आमन्तित किया है इस दोरान अयुद्या में अब उनके पात्रों से बात करिए न वे सभी राम को अपना दर्स मानते है समस्या ये है कि जो है जो अधकछडा ग्यान होता है न वे बेक्ते को भरमित कर देता है और जिन लोगों ने भारत को भारत के बारे में कभी जानने का इमान्दारी से प्रियास नहीं किया वह लोग भारतियता पर भारत की प्रमप्रा पर भारत की महापुरसों पर बहरत की अरहदे देवों पर प्रस्न खड़ा करते हैं इनको वास्तों में समझना चाहिए अयुद्धिया क्यों अयुद्धिया नहीं है अयुद्धिया तो विश्व की सांस्कृतिक राजधानी है और उस सांस्कृतिक राजधानी की रूप में उसकी प्रनरस्थापना होनी ही है ह। आपने अपी कहा कि राम लल्ला हम आएंगे मंदिर वहीं बनाएंगे आप लोगों का नारा था संक परिवार का एक और नारा में का शिमत हुरॉआ भी बाकि है उस पर आपके क्या विचारे से जब इसे नियाले में है यह नहां judicial को उस पे काम करने देना चाहिए हमने राम लाला के लिए पांसो वर्सों तक संघर्स किया और मर्यादित तरीके से उसमें नयाय और सत्य की विजए प्राप्त की यहां के मामले भी अब यह सब जुडिस हैं नयाले में नयाले के सामने अपने परमाण प्रस्तुत करेंगे समय आ पानी का पानी सब के सामने यानि लड़ाई लड़ी जाएगी पर अदालित कानून अन। कानून उस प्रकृद्या की बात है बाकी दोनों जगे पर कोई बात है निजी को भी आप लोग को तारीक देने वाले हैं वाले है बनाट सभी चीज़ों के लिए समय आएगा और दे में तमात्र हैं प्रभव अपनी लीला को स्यम करेंगे चुनावी पॉलिटिक्स पे आने से पहले अगर एक विपक्षियों को अगर एक संदेश आपको देना हो राम मंदिर से जुड़ी एक और चीज मैं आपसे जानना चाहती हूं यह यजमान और मुख्य यजमान की बात क्या है योगी जाया ये तीर तीर्गत छेत र ने सिराम जन भूम ये तीरे चैतने यस्ने यजमां बनाये हैं और मैं सकता हँ जिसको भी उचित लगता है उनको अपने यजमान बना करके उन्होंने इस पूरे कारेकरम को आगे बढ़ाया है पर ये कहा गया कि मुख यह अजमान कोई और होगा अगर जो अनुष्थान में बैट करके इस पुरे को संपन करेगा अच्छा इस सभी कारिकरम उसका अपने सास्त्रोक तो पद्दददि के इस सारी सारी कारिकरम हो रहे है कारिकरम के बारे में कुछ जानकारी आप दे पाएंगे बारे बजे शुरू हो रहा है बारे बीस में प्राण प्रतिष्ठा का काम होगा अगर थोड़ा बहुत जानकारी जो दर्शक उस दिन इंतजार करेंगे टीवी के सामने आपने छुट्टी की घोशना करी दी है देखें उत्तरप्रदेश में उस दिन जो है सारजनी कावकास भी रहेगा उससे पहले अन्यक कारिकरम चलने हैं जैसे 14 से लेकर कि 12 तक सच्चता का एक बिसे सभीहान चलना है अंदिपावली के पहले भी इस प्रकार का कारिक्रम करते हैं याने आउजिनों में करते हैं या देपी पहले के तुलना में सुचभारत प्रिशन के बाद काफी सुचता आई है लेकिन फिर भी लोगों में एक जाग रुखता के लिए आज से सोला जनवरी से लेकर के बाइस जनवरी के माध्यान के पूरु तक अखंडर आमेड पाढ़े राम नाम संक्रतन के कारिक्रम होंगे अप्राहन में माध्यान में बारा बजे के बाद प्रधान मंत्री जी का और अन्य महान वहाओं का मुख्या मंदिर में प्रवेश होगा पूजा पहले से चल ले होगे उसके बाद एक कारिक्रम उष्ठान होंगे और लगबग एक बजे तक अंदर का कारिक्रम संपन हो करके एक बजे वहाँ पे संबोधन की दिश से जो मंच बना होगा उस मंच पे आ करके फिर ये कारिक्रम आके चलेगा आप भी बोलेंगे पी-म भी बोलेंगे तक ये कारिक्रम वहां के संपन होंगे संपन होने के बाद जो भी तीरचे destructive अ bi और उसके बाद फिर दो बजे के बाद से जो आगत पुजे संतजन हैं अथिती गण हैं दर्शन करेंगे वो अंदर जाकर के दर्शन करते वे निकलते जाएंगे उनका प्रस्तान होगा यह सभी कारिक्रम वहाँ पे होंगे यह कारिक्रम फिर अनवरत आगे विवस्था की दिस्थे क्योंकि हर राम भक्त युद्याना चाहता है तो उनके लिए भी फिर विवस्था वहाँ पर आगे क्योंकि बहुत जादा लाखो लाग की तादाद में लोग पहुँच सकते हैं तो किस तरह की तायारी है पर तेईस तारीक से पूरा प्रशासन समझ रहा होगा कि कितनी बड़ी संख्या वे लोग कि अस्थाने अस्तर पर जो बिवस्था बनाई जा रही है हर राज्य में हर जन्पद में वे अगर उसकी बिवस्था के तता आएंगे तो किसी को भी कष्ट नहीं होगा अपने तरीके से पैदल न निकले क्योंकि उत्तर भारत में इस समय भीसन सी तलहरी चल लई है और भीड़ भाड होगी इसलिए लोग मेरा बिनम्बरंडोद होगा कि पैदल कोई न चलें अपने बाहन स्वें बुक न करें जो बिवस्था अस्थान अस्तर पर बनाई जा रही है वहाँ पे न्याज से जुड़े वे लोगों के दौरा या अन्य संगटनों के दौरा एक बिवस्था बनाई जा रही है वहाँ से अपना कारेकरम भेज करके जब उनको वहाँ से कहा जा रहा तभी वे लोग आएं रेलवे कुछ स्पेशल टेंस भी चलाएगी उन स्पेशल टेंस में भी आप अपना रिजर्वेशन करवा करके अयुद्ध्या आ सकते हैं तो वहाँ पे हम उनको बहतर सुब्धा दे पाएंगे और आसानी से दर्सन करा पाएंगे क्योंकि क्यों अयुद्ध्या आना भर नहीं है जिस अदेसे से आ रहे हैं कि राम लागा दर्सन कर सकें उस उद्धेसे की पूरती भी होनी चाहिए तो इसकी लिए वहाँ पे दर्सन के लिए प्र्याप्त ब्यवस्टा की जा रही है व vents विरिकेटिंग दे जा रहे हैं अन्य कारिकरम हो रहे हैं तो कितना भी कोई करेगा तब भी दर्शन करने में एक बेक्तिको एक दिन में एक देव विक्रह का दर्शन करने में बहुत मेहनत करेंगे डेड़ लाग दो लाग तक लोग दर्शन कर पाएंगे जबकि आने के चुब लोग बहुत होंगे तो एक प्रियास धीरे धीरे करके जब भी उसर आएगा तो लोगों को हम लोग उस प्रकार की भी वस्ता देंगे देखें युद्धा के प्रत्याकर्शन का क्या हो जैसे राम नौमी में अमूमन सत्रह के पहले हजारों में लोग आते थे पचास हजार साथ हजार तक लोग आते थे दर्सन करके असनान करके चले जाते थे ली पथ सो के बाद कारिकरम में संख्या बढ़ती गई है युद्धा मैं स्विधा भी मिलती गई लोगों को लगा कि अब तो ठीक होगा इस वर्स राम नौमी के उसर पर 35 लाक लोग आए थे इतनी बड़ी संख्या का युद्धा में आगमन इस बात को दिखाता है कि लोग हर सरधालो हर राम भक्त युद्धा आना चाहता है और उसके लिए उस परकार की सुविधा और बिवस्ता हम लोग देंगे एक और सवाल मन में आया आए आपने कहा कि प्रधान मंतरी लगभग 12 बजे के आसपास वहां पहुँच रहे तो क्या हमाने जो मुख्य गर्भ ग्रे है उसमें पहले से ही मूर्थी राम लला की पांच साल वाली जो अन्टमें मोर्थी की प्राह लोग सभा चुनाव में वो इंडिया आलाइंस के साथ नहीं जाने वाली है उन पर भी बड़े प्रहार हुए कहा गया कि वो तो भार्तिय जनता पार्टी का फाइदा करने वाली है देखे हर राजनितिक दल को अपना अपनी रणिती तैक करने का अधिकार है और हम कैसे किसी राजनितिक दल के बारे में बात कर सकते हैं किस अधिकार से हम बोल सकते हैं पर आपको फाइदा होगा? बीजेपी को फाइदा होगा? एक बीजेपी को क्या फाइदा होना है? क्या नुकसान होना है? यह भारतिय जंता पार्टी की रणनीती है, अपने आप तैक कर देगे. हम लोग तो तब भी लड़े थे, जब 17 में लोग अलग लड़े थे, 14 में भी अलग लड़े थे, 14 में दो नौ योकों की जोड़ी लड़ी थी, 17 में भी फिर यह लड़ने का प्रियास किये थे, बीजेपी से. उनीस में इन लोगों ने प्रदेश में एक महागड़बंदन भी बनाया था तो भारतिये जनता पार्टी प्रधानमंतरी मोदी जी के नित्रतों में तब भी लड़ी थी और अच्छे बहुमत के साथ भारतिये जनता पार्टी आगे बढ़ी जीती थी लेकिन हर पार्टी को अपना एजेंडा सेट करने और अपने रणनी ती को बनाने का पुरा दिका रहे बीते दिन मायवती जी ने प्रेस कांफरेंस करके कहा कि वो अलग लड़ेंगी और मायवती ने गिरगिट कह दिया अखिलेश आदव को अब आज अखिलेश आदव आए उन्हों का कि हम तो सप्टा देख रहे थे कि मायवती जी को पी-म बनाएंगे लेकिन वो किसी के दबाव में मेरे खिलाब बोल रही है और माना जा रहा है वो दबाव आप ही का है केंदर सरकार का सीबी आए अखिलेश जी को इस बात के लिए धन्यवाद देता हूँ कि कमसे का उन्होंने मेरा दवाव माना तो है आपका असर वाला मान रहे है वो लेकिन अखिलेश जी गेस्टाहोस कांड को समभा तो भूल गये होंगे अखिर मायावतीजी के साथ तो उन्होंने किया था ना या इस मारकों के प्रती जिस परकार की सब्दावली का प्रयोग उन्होंने उस समय किया था जब बारा में मुख्यमंत्री बने थे ये किसी से छुपा हुआ है क्या और ये बार बार तो कभी कॉंग्रेस के साथ जाते हैं कभी बीएसपी के साथ जाते हैं कभी किसी और के साथ जाते हैं तो ये तो बार बार वही चेंज करते हैं वही बदलते रहते हैं अपमा तो मायवती जी ने जो बोला है क्या बोला है मैंने पुरा बयान पढ़ा नहीं कुछ सुना नहीं लेकिन मुझे लगता है कि उनको जो अच्छा लगता होगा उनकी पार्टी के हित्म उस परकर करें कोडी हलाई से आपको फाइदा होगा ने सर अगर बीजे की विधे जके बीजेपी जी लहने के ही सब सब्सक्राइब जरल्जिक और बहुजरन समाज पाडी एक साथ आए थे तो नोंने कई समीकरण बिगाड़े भी तो ये बात अलग थी कि कारिकरताओं के दिलों के मिले हम तब भी 64 सीट असी में से 64 सीट जीते थे असी में से 64 सीट हम लोग तब भी जीते थे पर सही सही बताईए कि 80 सीटों वाला उत्तर प्रदेश जिसके लिए सबसे ज्यादा मेहनत सारे दल करते हैं वहाँ पर अगर वाकई बीएसपी, एसपी, कॉंग्रेस वगेरा सब मिल जाते एक साथ तो ये 50 की लड़ाई हो जाती प्रतिशत देखे गठवंदन 19 में इन्होंने गठवंदन किया था परणाम क्या हुआ बढ़ नाम क्या था तो समय नोने दूस परचार की सारी सीमाओं को लांग दिया था कॉंग्रेस ने और जनता के सामने सब दोद का दोद पानी का पानी हुआ आज ऐसा तो नहीं है कि कॉंग्रेस जो है इन सभी चीजहों से देश की जनता इसको देखने रही है आज तो उननीस से भी हम कभी कही आगे निकल चुके हैं आज दस वर्स का प्रधान मंतरी मोदी जी के नित्रतों में आज हर बेक्तिस विकार करता है कि आज बैस्विक मंचपर भारत की प्रतिस्ठा बढ़ी है आज हर बेक्तिस वात को मानता है देश के अंदर अच्छा यानि वर्ड क्लास जो है इंफरस्ट्रक्चर भारत के अंदर बना है पिछले दस वर्स के अंदर हर बेक्तिस वात को मानता है कि देश सुरक्सित हुआ है और देश मोदी जी के नित्रतों में सुरक्सित है और हर बेक्ति इस बात को मनता है कि बिना भेदभाव के वैलफेर स्कीम कालाब हर गरीब को, हर गाओं को, हर किसान, हर नौज़मान और हर मेला तक पोचाने का कारे हुआ है किसने रोका था कांग्रेस को या अन्य दलों को इस परकार की वैलफेर स्कीम को चलाने से कल आपने देखा होगा कि नीती आयोग की जो रिपोर्ट आई है गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले लोगों की जीवन अस्तर में पिछले 10 वर्स में किता अंतराया है 24 करोड से अधिक लोग गरीबी रेखा से मुक्तु हुए हैं भारत के अंदर बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ आज तक पर जुड़ने के लिए और तमाम सवालों के जवाब यह हम कह सकते हैं कि 22 जनवरी से पहले नमस्कार आपके साथ मैं हूँ अंजना उमकश्यप और हमारे साथ राम मंदिर में 22 जनवरी की तारीख जब प्राण प्रतिष्ठा होगी उस पर चर्चा करने के लिए उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित तिनाथ जी यहां पर जुड़ रहे हैं स्वागत है सर आपका आज त्प्रदे बिर्हा के सौब परवत पिगले तब रग्र्दरायी तुम घर आए बेला तो आ गई है आपके जीवन के लिए प्रभु राम की प्राण प्रतिष्ठा राम मंदिर का बनना क्या माहिने रखता है और आपकी सर्कार के लिए क्या माइने रखता है केंद्र सरकार के लिए मोधी सरकार के लिए क्या माइने रखता है देखे अधिया जिसे कुछ लोगों ने अपने ब्यक्तिकाद द्वेस और संकिंड ता का सिकार बनाने का प्रियास किया था जिस उपेक्सा का दंस को जहल लई थे आज उससे मुक्त हो करके हमारे बेदों ने अयुद्या को जिस सब्त पुरियों में से प्रथम पुरी के रोप में सम्मानित किया आज उसी आभा के साथ प्रनरस थापित हो रही है 22 जनवरी को राम लला की प्राण प्रतिष्ठा का ये समारो मेरा मानना है प्रभूर तो सरोब्यापी है सर्वत्र है परम्पिता परमेश्वर है लेकिन यह भारत और विश्वमानोता की लोक आस्ता और जन विश्वास की पुनर्प्रतिष्ठा का भी ये आयूजन है ब्यक्तिगत रूप से भी और इस जन आस्ता इस लोक आस्ता और जन विश्वास की पुरतिष्ठा का एक सामने नागरिक होने के नाते हम सब का ये मनना है कि यह कारिया होना चाहिए था पहले होना चाहिए था लोगोंने राम की ताकत को नहीं स्विकारा वही गलती की जो सास्त्रों में गलती करने वाले भुगच चुके है और आज राम नाम से जिस भारत की कलपना नहीं किजा सकती है बगवान राम की उस महत्वा को श्विकार करने के बाद न्याय और सत्य की विजय अयोध्या के लिए हुआ है और उस न्याय और सत्य की पुनस्थापना का कारिक्रम 22 जनवरी के कारिक्रम के माद्यम से हमें वहां देखने को मिलेगा जन आस्ता का सम्मान किसी भी लोकतांत्रिक सरकार का कारे होना चाहिए और जन विश्वास पर खरा उतरना अगर जन आस्ता लोक आस्ता का आप सम्मान नहीं कर सकते हैं तो जन विश्वास पर आप खरा नहीं उतर सकते हैं एक दोसरे के पूरक हैं और प्रधान मंत्री मोदी जी के नेत्रतों में आज उनके मार्क दर्शन में उनके नेत्रतों में उस लोक आस्ता और जन्विश्वास की पुनरप्रतिष्टा हो रही है योगी जी पहले गलतियां की होंगी अब आपनों को सुझाओ भी बहुत सारे मिल रहे हैं यहाँ पर हमने पूरा संपूर वो राम मंदिर का मोडल भी लगाया है अलों कि बहुत अब लोग प्रियव हो रहा है लोग इसे योध्या नगरी से ही ले जा रहे हैं लेकिन यह बता अलागा प्रकटी करण हम जिस विग्रह को वहां स्थापित कर रहे हैं अनुष्ठान उस विग्रह का होता है और ऐसा नहीं कि यह पहली बार हो रहा है अयोध्या में जो कुछ भी कारिक्रम हो रहे हैं इस सनातन धर्म के सास्ट्रोक्त पद्दती के अमसारी हो रहे हैं और सास्ट्र परंप्राओं से भी चलते हैं तुसरा लोग हित में जन हित में परंप्राओं बनाई भी जाती हैं उन सास्ट्रोक्त पद्दतियों का पालन करते भी इन सभी चीजों को जो पोरों में भी होए हैं और आगे भी होंगे उसी के अन्रोपे कारेक्रम भी अयुद्या का सिराम जन्भों में तीरचित न्यास के दौरा प्रारंब किया गया है पक्षका तो कहना है कि अब चुनाव करीब है इसलिए आप लोग जल्दबाजी में कर रहे हैं मंदिर का निर्मार पूरा नहीं हुआ है लेकिन दो तीन महीने बाद चुनाव है और ऐसे में शशी थरूर को मैं कोट करना चाहूंगी कॉंग्रेस के नेता वो यह कहते हैं कि 2004 में मोदी जीते थे यह कहकर कि हम गुजरात मॉडल देश में लाएंगे विकास का फिर वो 19 में आये पुलवामा की वज़े से अब वो राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा करके बनना चाहते हैं हिंदु हृदय समराट और उससे वो चुनाव जीतना चाहते हैं तो इसलिए आप लोग करा अब मुझे रताईए कॉंग्रेस को किसने इस कारेकरम्प में आने से मना किया था क्या यह सच नहीं कि कॉंग्रेस ने 1989 में अपने चुनाव परचार अभ्यान का सुभारंब अयोध्या से किया था और क्या यह सच नहीं है कि कॉंग्रेस एक तरफ हिंदों को बेकूब बनाती थी और दूसरी तरफ मुस्लिम बोर्ट बैंक से भी मोह नहीं छोड़ पा रही थी बोर्ट बैंक की राजनीती इसमें बिपक्स नहीं किया है कॉंग्रेस जैसे दलो नहीं किया है बारतिय जनता पार्टी ने इसमें राजनीती नहीं कि हमने तो बार बार कहा न कि जो देश की आस्ता थी उसन देश की आस्ता का हम लोगों ने सम्मान किया हम उसके पक्स दर थे आज भी है और जो भी लोग आस्ता का सम्मान करेगा वो जन विश्वास पर ख़रा उतरेगा तो कह रहें कि BJP संग का इवेंट हो गया है सर पाँच लोग अंदर रहेंगे गर्ग्रे में हिंदू पंचांग से नहीं निकाली है आपने तिथी आपने निकाला है काउंटाउन लोगसभा इलेक्शन का देख कर देखे हिंदू परंपरा में सनातन धर्म की परंपरा में मकर संकरान्ती के बाद सूर्य नारेंड के उत्रेंड में आने के उपरान थे सुब मोहरता आते हैं कारिकरमों के और उसी को मान करके सास्ट्रोक तो पद्दती से यह कारिकरम किया गया कॉंग्रेस को इसमें तो आउसर मिला था ना लेकिन याद करिए जब सोमनाद के मंदिर कि पनरस्थापना का कारिकरम हुआ कॉंग्रेस ने तो सायुजन का विरोध किया उस समय के प्रधान मंत्री उस कारिकरम मैं स्वयम तो नहीं गये लेकिन तत्कालिन राष्टपती को भी उन्होंने जाने से रोकने का प्रियास किया था आप नहरू जी की बात कर she और राजेंदर प्रियास तो किया था नहीं गए लेकिन उन्होंने उनको भी रोकने का प्रियास किया कॉंग्रेस ने लंबे समय तक देश में सासन किया आखिर देश की सुतंतरता कैसी है मान बिंदों की पनरस्थापना का कारिकरम और फिर इसमें तो न्याय और सत्य की बात हमने हमें एक अस्थान के लिए प्रमान देने पड़े जिसमें भारत की आस्था कहती थी कि यही राम जनम भूमी है लेकिन प्रवराम ने चूंकि हमें मर्यादा का पार्ट पढ़ाया था इसलिए हमने मर्यादी ताचन करते भी वे सारे प्रमान प्रस्तुत करते रहे हम लोग लड़े लोवर कोट में लड़े हाई कोट में लड़े सुप्रेम कोट में लड़े और अंदता सुप्रेम कोट में पांच जज़ेश की एक पूर्ण पीठ ने अयोध्या की मामले को लेकर के एक सरोमसम्मत थैसला दिया तो यह नयाय और सत्त्य की स्थापना का भी अभिहान है और इसी अभिहान के करम में आज अयोध्या का कारिकरम हो रहा है इसमें तो किसी को आपतीपती भी नहीं होने पर शंकराचारी अगर कहते हैं कि हम वहाँ जाकर क्या करेंगे ताली बजाएंगे तो इसके पीछे की सोच क्या है पॉंग्रेस कहती है कि आप लोग अपमान कर रहे हैं देखे, हमने हर धर्माचारे को और हर अचारे को तीर्थ छेतर ने उन्हें आमंत्र भेजा है और मुझे लगता है कि यह आउसर स्रेय और प्रेय का नहीं है यह आउसर मान अप्मान का नहीं है चाए मैं हूँ एक सामाने नागरिक है या इस देश का बड़ा सा बड़ा धर्मा चारे कोई भी प्रभुराम से बड़ा नहीं है हम सब राम पर आस्रित हैं राम हम पर आस्रित नहीं है हम इस बात को ध्यान में रखना होगा और राम से बढ़कर के कोई नहीं हम सब की विवस्ता राम के वेगर नहीं चल सकती लेकिन राम तब भी तराम थे जब यह परंपराई नहीं थी उनके विरोत के पीछे आपको क्या वज़ा समझ में आती है लेकिन हम तो आज भी अंडोत करेंगे बिनम्र अंडोत करेंगे सभी पूजय संतों से जिनको तीर्थ छेत ने आमंतरन किया है या जो इस समय नहीं आपा रहे हैं वे कभी पदा रहे हैं हम सुनी सुनाई बातों पे विस्वास न करें देखें पहले की अयोध्या आज की अयोध्या हम देखें कैसे अयोध्या आज अपनी पुरातन वैवाव के लिए पुनरस्ता पित हुई है ऐसा नहीं कि लोगों का उसर न मिलाओ 75 साल तो सभी लोगों को मिले थे 70 साल मिले थे 60 साल मिले थे 50 साल मिले थे यो नहीं लोगों नहीं किया। लोग ता ऐधा का नाम लेने से डरते थे। ये भी मैं आपसे समझना चाहते हूँ क्युक्ए हम अंदोलन से जुड़े अलग अलग लोगों से बात करते रहे। आप अपने तरीके से अलग से जुड़े एक तो आपका अपना जो आपके गुरुजी का भी जुड़ाओ रहा आपका जुड़ाओ रहा लेकिन आयोध्या नगरी के तरफ कोई राजनेता जाने की हिम्मत नहीं करता था सब दूर रहते थे कि पर पता नहीं क्या दिक्कत हो जाए कोट का आदेश आया नहीं था लेकिन योगी आदित्यनाथ ने वहाँ पर दीपोट्सव का आयोजन शुरू कर दिया था ये जानते हुए कि ये सवाल पूछा जा सकता है कि मंदिर कब बनेगा हमें प्रभू पे विश्वास था अठोड विश्वास था कि अगर राम सेतों का निर्माण हो सकता है तो राम मंदिर का निर्माण भी होगा और इसलिए उसके पहले प्रभू के आगमन के पहले दिपोट्सो तो होने ही चाहिए आखिर दिपावली का आयुजन तेसलिए होता है और सरकार आई यह मेरा सोभाग्य है क्यादणी प्रधान मंद्री जी की पेंड़ना से हम लोगों ने दिपोट्सो के आयुजन के साथ साथ तो वहां की वनियादी सुग्धाओं में सुधार करना प्रारंब कर दिया था चाहिवार रामजी की पेड़ी हो गुपतार घाड से लेकर के रामजी की पेड़ी नए घाड तक के निर्मान के कारिकरम हो वहां की स्वच्छता के कारिकरम हो वहां की फसाड की बियोस्था हो या अन्य सभी कारिक्रमों को हमने इस किया और आज यही आयुद्ध है ना सिंगल लेन की सड़के थी आज आयुद्ध है के अंदर फोर लेन की सड़क कल्पना थी ना आज से दस साल पहले कोई इसकी कल्पना ही नहीं करता था लड़के लटकते वे जूलते वे तारों के गुच्छे थे अभिवस्ता थी गंदगी थी पिसली सरकारों ने तो बिजली के लिए वहां के लोगों को तरसाया तीन घंटे चार घंटे गंदगी मेट के धेर में वहां के लोगों को रहने के लिए मजबूर किया कोई सुद्धाई वहां के लिए नहीं थी घाटों में गंदगी कमबार रहता था आज अंदर की फोर लेन की कनेक्टिविटी है बाहर हर और से आप लखनों से जाएं गोरकपुर से आएं वारानसी से आएं प्रियागराश से आएं फोर लेन की कनेक्टिविटी से वह भी जुड़ चुका है और यहीं नहीं अयोध्या मीटर गेज से जुड़ा बता चोटी लाइन रेल की जाती थी आज सर्योजियों में कुरुफ चलना है कोई कल्बना कर सकता था आज ये भी हो रहा है और इतना सब कुछ होने के बाब जोद एक चीज आप अन्वह किये होंगे देखिए आप लोग तो पब्लिक के बीच में जाते हैं सीधे आप लोगों का कनेक्ट है एतने लोग अच्टाये गए होंगे उनका पुनर्वास्त वाँगा अकसर होता है कि छोड़ी छोड़ी बातों को लेकि लोगों में अन्रेस्ट होता ए एतने बड़े इतना इंफ्रास्ट्रक्शर का कारे हुआ लेकिन कहीं कोई अन्रेस्ट नहीं है हर व्यक्ति में संतुस्ती है क्योंकि हर व्यक्ति अईद्या के लिए और प्रभुराम के लिए ही जीता है और सब के मन में है कि ये काम जो काम पहले होना चाहिए था और काम आज हुआ है तो स्वाभाई कुरूप से आम जन्मानस की जो आज की जो मानसिक्ता में परिवर्थन आया है अयोध्या के यहाँ इसलिए संभव हो पाया क्योंकि डबल इंजन के सरकार की नीती भी साब थी और नियत भी साब थी अब तो दिन बहुत करीब आ रहा है दो सवाल पूछ रहे हैं उसका जवाब दे दीजेगा यह किसका अइडिया था कि राजनितिक महमानों को हमें बुलाना चाहिए आप से चर्चा तो ही होगी आप मुख्यमंत्रे किसका अइडिया था कि उनको बुलाना चाहिए और दूसर प्रशनों पर आप कर रहा है उनको पॉलिटिकल इवेंट बनाने से किस ने रोका था आकर कॉंग्रेस ने उनिस सो सैंटालिस से ले करके और एक लंबे समय तक सासन किया राहुल जी स्वयम भी 2004 से ले करके 2014 तक इस देश की सत्ता के सिर्मौर के रूप में बैक डूर से कमांटो संचालित करते ही थे किसी से छुपा हुआ है क्या हाँ वालग विस्या है कि उन्होंने कुछ इवेंट संसद में किये कि संसद की आउमाना करते हुए बिल्की परतियों को वहाँ फाड़ने का काम जरूर किया था क्या ये इवेंट ही था ये कॉंग्रेस का इवेंट है वे संविधान का अपमान करते हैं संविधानिक संस्ताओं का अपमान करते हैं भारत की लोकास्ता का अपमान करते हैं भारत की जन्बिश्वास पर कुठारा घात करते हैं मैंने पहले भी कहा प्रभुराम का रामलला की रुप में अपनी जन भूई में पुनर प्रतिष्ठा का कारिक्रम होना एक प्रान प्रतिष्ठा का इसमारो भारत के लिए और सनातन धर्माबलंबियों के लिए तो गौरब का भी सहही देश और दुनिया के अंदर जितने भी कुछली सब्वेता और संस्कृति के अन्याई होंगे उन सब के लिए भी आसा की एक नई करण है राजनितिक महमानों वाला सवाल का जवाब आपने नहीं दिया आपने उनको तलवार की नोक पर चड़ा दिया कि आए तब भी उनको एक तरह से ये मानना पड़ेगा कि राम सब के हैं दिश्टिकों लोगों के अलग-अलग हो सकते हैं जाकी रही भावना जैसी प्रभु मूरत देखी तिन तैसी राम हमारी आस्ता के प्रतीक हैं तो हम उनको परमपिता परमेश्वर के रुप में मानते हैं हमने उनके महत्तों को समझा जाना है इसलिए जीवन भी स मुझ पाए क्योंकि उनको सबस्ता प्यारी है और सबस्ता की तर्स होच भी नहीं सकते हैं लोग आस्ता क्या होती है और जन बिश्वास क्या होता अंतन दे करके अपने करतब्यों का निरुभान किया है। अच्छी नियत से आएगा प्रभुक के दर्शन करने के नियत से आएगा उनके दर्शन करने में और वहां तक पहुचाने में हम लोग एक सहभागी हो पाएंगे उनको कहीं भी कोई समस्या ना आने पाए ये जम्मेदारी हम लोग अपने लेकर लेकर करेंगे। सदबुद्धी आए अपने नितरतों को भी समझाएं अपने नितरतों को भी उनको समझाना चाहिए तो कॉंग्रेस के निता आए वहापर दर्शन के लिए आए पर आपने सवाल का जवाब देते हुए योगीजी सवाल ये था कि कॉंग्रेस कह रही है कि ये एक राजनीतिक आयोजन है आपने कहा वो भी कर सकते थे राज रीत्यक आयोजन आपने खंडन नहीं किया नहीं कि ए उनका द्रिश्टिकॉण्ड्राजनितिक सत्ता पर हुए हमारा द्रिश्टिकॉण्ड लोग आस्ता को संब्मान देने का है और जन विश्वास का सम्मान करने का है तो हम लोग उस अभिहान के साथ इस रूप में जुड़े हैं माने उच्चतम नैले के आदेस पर सिराम जन भूमित तीरत छेतर नियास का गठन हुआ है अंदर के सारी विवस्ता यह ट्रस्ट ही करेगा और ट्रस्ट आमंतर्ण करने के लिए स्वतनतर है ट्रस्ट ने जिन्हें आमंतित किया है वे सब हमारे अथिती होंगे क्योंकि हमारे राज्य में आएंगे क्योंकि राम के प्रतिस एक हमारी आस्ता दूसरा उत्तर प्रदेश के अंदर उत्तर प्रदेश के अंदर किसी भी रूप में अगर उत्तर प्र देश को एक बार फिर से देश के अंदर और दुनिया के अंदर प्रस्तुत करने का भी एक उसर है बहुत सारे सवाल अब इर्दगेत हो रहे हैं आपने शंकराचार पर सीधा कि भगवान राम से बड़ा कोई नहीं हो सकता है लेकिन आप सबको हुमिलिटी के साथ कह रहें कि आप लोग जब मौका लगे जरूर आई एक और बात बहुत सोचल मीडिया के जरीये भी फैल रही है और संजय राओट जो की सांसद है शिव सेना उधव ठाकरेगोट के उन्होंने भी उठाए वो कह रहें कि जहां पर स्थान था जो गुंबत के नीचे जगध थी जहां प और उस समय आकर के उन्होंने वहाँ पर तमाम गोशनाएं भी की थी उस समय अपने अमूले सुझाव देव होते हैं देखें अंगूर खटे हैं अब तो कोई भी बोल सकता है मैंने का ना अभी व्यक्ति की सुतंतरता सब को है अर व्यक्ति को इसके बारे में बोलने में कोईंगे और मंदीर वहीं पे बन रहा है और फिर वही है ना सर्कोर का फैसला है उरा कि वही जपि क्रेडिट ले रहे हैं पूरा कोट के फैसले को पहली भी करवाये जा सकता था पेंडिंग क्यों डाला गया था क्यों नहीं आप पेरवी कर रहे थे मतलब किसी और पार्टी की सरकार होती तो जरूरी नहीं है कि निर्णे में बाधा नहीं डाला जाता था ही देरी का कारण नेले नहीं सरकारें थी पार्टीयां थी वे चाती नहीं थी किसका निर्णे हो इसका फायदा मिलेगा चौबीस में, चौबीस के चुनाओं में, फायदे और नुकसान का नहीं, पर मिलेगा, जो देश की आस्ता का सम्मान करेगा, वह जन विश्वास पर ख़रा उतरेगा. अच्छा, एक हो गया आंदोलन से जुड़े हुए लोग जिनको श्रे दिया जाता है, दूसरा, क्या आप भारतिय जनता पार्टी, आप ये कह रहे हैं कि पार्टी को भी श्रे है? देखे, राम जन भूमी का अंदोलन एक ऐसा अंदोलन है, 1528 से लेकर के, 2019 तक, जब तक मन्य उच्छतम ने आईले ने फैसला नहीं दे दिया, तब तक, एस अंदोलन के लिए निदंतर, एबरेज, छे से साथ वर्स के अंतराल में, एक बड़ा अंदोलन होता था, एबरेज अगर आप देखेंगे, छेतर बार बड़े अंदोलन हुए हैं, बड़े संघर्स हुए हैं, 1528 से ले करके, इन लगभग 590 वर्स के अंदर, 490 वर्स के अंदर इतने बड़े आंदोलन औभ्यान चलते रहें, ये चीजें दिखाती हैं कि एक लंबे समथ, तीन लाग से धिक रामभक्त सईध वे, इसमें संत भी थे, राजे रजवारे भी थे, सामाने भक्त भी थे, महलाएं भी थी, पुरुस भी थे, जो रामजनम भूमी के लिए अपने आपको उन्होंने बेलदान कर दिया, दुन जो अयुद्या की दिख से हम सब को देखने को मिला, हाँ, आंदुलन, कभी विप्रित परस्तितियां थी, कई सम परस्तितियां थी, लेकिन निर्णे और निर्णे के बीच में फसा हुआ था, अठारा सो पिच्यासी के बिटिस काल खंड में, नियाले के अदिश को आप में कोई निर्णे हम देंगे तो उसको फिर छोड़ते हैं, लेकिन इसके बाद जो चीज़ें आगे आएं, और लोगों को भी तो मौका मिला था, क्यों नहीं उन्होंने अपने समय में इसको किया, उनको भी आगे आना चाहिए था, आज दोसा रुपन करने से नहीं काम चल है, सारे लोग उस दिसा में एक सकारत्मक भाव के साथ आगे बढ़ रहे हैं, मुझे नहीं लगता है कि इसमें किसी भी प्रकार की कोई कंट्रोवर्सी पैदा करने का कोई उसर होना चाहिए, योगी जी अब आपकी भूमिका पर आते हैं, ऐसा लोग मानते हैं कि आप दोजर चलाना, आपका उत्तरप्रदेश क्या देश भर को राममय करना, जिससे आपको लगता है इस लहर से फिर हिंदू वोटर भी प्रभावित होकर नहीं जाएगा दो हजार चौबिस तक, तो आप एक तरह से बीजेपी की पूरे कैरेक्टर को पूरा सूट करते हैं, औ उस कड़ी में अगर हम राममंदिर को देखें, तो आपने भी पूरी ताकत जोग दिये, इसी के जरीए आप बीजेपी को जितना लाब चौबीस के लिए दिलाना सकते हैं, वो आप दिलाने की कोशश कर रहे हैं, क्या मैं सही नहीं हूँ? देखें, मैं तो इस पूरे अभिहान का एक सिपाई हूँ, और सिपाई की रूप में, हम लोग राजनीती में आये हैं, मुल्यों और आदर्सों के साथ, राजनीती हमारा पेसा नहीं है, उन मुल्यों और सिद्धानतों के साथ आये हैं, उन्हीं मुल्यों और सिद्धानतो के साथ कारे कर रहे हैं कारे करते रहेंगे आपमें कैसा जो बाकि मुख्यमंत्रियों में आपको हर जगा प्रचार के लिए लग काम प्रशार के लिए सभी सभी मुख्यमंत्री और एक दोसे के राज्यों में जाते हैं, हमारी राज्य में चुना होते हैं, हमारी राज्य में भी अन्ने राज्यों के मान्ने मुख्य मंत्री गणाते हैं, केंद्रिय ननेता गणाते हैं, ऐसे ही अन्ने राज्यों में होता है, तो हम लोगों कौसर मिलता हम लोग भी जाते हैं, तो ऐसा नह तो अगर उसे हम देखे ऐसा लगता है कि योगी आदितनाथ 22 जन्वरी के लिए या फिर एक साल के लिए दो साल के लिए नहीं सोच रहे हैं आपने जिस तरह के प्रोजेक्ट की शुरुवात की है यह क्या पचास वर्ष का प्रोजेक्ट है मतलब आप अयोध्या नगरी को पचास वर्ष आगे कैसा देख रहे हैं लिए कि अयोध्या को अभी भी हम लोगों ने अयोध्या को वास्तों में के लिए एक छोटे से नगर की रूप में जाना है इमानदारी से अगर इस पर लोग सोध करें तो यह विश्व की सांसकर्टिक राजधानी है विश्व की? हाँ मनुष्या पहला मनुष्या और मनुष्या की परंपरा की सुरुवात यहीं से सुरू भी होती है अयोध्या उसकी प्रतम भूमी है अधार भूमी है मनो से मानो और फिर वहीं से परंपरा आगे बढ़ी है मनों के किते पुत्र थे उसके अनसार अगर आप देखेंगे तो अलग-अलग द्वीप उन्हीं के उस पर माने गए हैं आप भारत के प्राचीन इत्यास को ठाके देखें तो आपको इस सारी चीजें जनकरी में आ जाएंगे अयोध्या प्रभुराम कि पावन जन भूमी है यह तो हम सब जान रहे हैं उत्तर भारत को सबसे उर्वरा भूमी बनाने का स्रे हम मा गंगा को देते हैं और गंगा को इस उत्तर भारत में लाने वाले कौन थे भागिरत वे भी अयोध्या में थे महराज दलीब भी वहीं पैदा हुए थे महराज अज भी वहीं पैदा हुए थे मानधाता भी वहीं पैदा हुए थे एक लंबी परंपरा है जैन परंपरा के तिर्थंकरों को आप देखेंगे यह परंपरा भी वहीं से निकलती भी दिखाई देती है जड़ भरत हो या फिर उसके बाद की परमप्राएं इस सब वहीं से निकलती है और अयोध्या के इस महित्यों को कमतर आखने का प्रियास जो विश्व के इत्यास की भूमी है जिसे सम्मान बहुत पहले मिलना चाहिए था आज प्रदान मंतरी मोदी जी के करन वह सम्मान अयोध्या को प्राप्त हो रहा है और हम लोगों को इस बात को मना चाहिए कि हमें अयोध्या के इस महित्यों के माद्यम से भारत की यानि एक ग्लोबल ब्रांडिंग का एक आउसर मिला है हम लोगों को ले के आए हैं देखे हम लोग इसके महत्व को अभी भी वो बहुत हो कर रहे हैं अंडर्सिर्मेट कर रहे हैं 2017 में हम लोग ने आयोद्या में दिपोत्सो के आयोजन को को किया था 2018 में अधने परदान मंतिरी जी की परिणा से हुआ कि भी अयोध्या के साथ उन देशों को जोड़ो जिन देशों से भारत की सांस्कृतिक समंदर रहे हैं या हैं आज भी हैं जो अपने सुत्र को जोड़ते हैं तो साउथ कोरिया की फस लेडी हमारे आयोचन का चीप गेस्ट बनी थी उनका पर एक डेलिकेशन आया था यहां पे और उन्होंने इस बात को कहा कि अयोध्या की राजकुमारी के हम वनसज हैं साउथ कोरिया में थी और अयोध्या की राजकुमारी कैसे वहां गई जल मार्ग से हमारी सरकार ने अयोध्या के लिए दिस से जल मार्ग को हम प्रारंब कर सकें इसके लिए इन लैंड वाटर वे अथौर्टी का गठन भी कर दिया है हम लोग लेके जा रहे हैं शुरू करें हैं अधिया तक जोडने के लिए फिर वहां से आगे बढ़ने के लिए और अयोध्या की राजकुमारी रतना जल मार्ग से साथ कोरिया पहुची थी आज की वहां की जो परंपरा है बड़ी परंपरा वहां पर उन्हें अपने दादी मा के रूप में संबोधित करके सम्मान देती है और उन्हीं की स्मिर्थी में किम हो जो पार्क है अयोध्या का हम लोगों ने वहां पर स्तापित किया है ऐसे ही थाइलेंड में आप देखें राजा राम है महां की पुरे परंपरा अपने आपको राम से जोड़ती है वहां के जो निशनल हाई वेज भे शुऻित हैं थाई रामेंड के सभी चित्रों को उस पे उकेर करके उन्हें राम को सम्मान दिया ये थाईलेंड का है थाईलेंड की जो पुरानी रासधानी थी जो बात में मैंनमार के साथ युद्ध के दोरान छतिगरस्त हो गई थे हुआ अजुद्ध्या थी आज भी उन्होंने सम्मान दिया यह अपनी परंपरा को कहां से लोग जोड रहे हैं राम के साथ आप इंडोनेसिया में देखे इंडोनेसिया थाई तो दुनिया के सरवाधिक मुसल्मान रहते हैं लेकिन इंडोनेसिया में वे लोग आज भी रामेंड के साथ जुड़े हैं रमने अईडोनेसिया की रामला को भी आमन्तित किया है इस दोरान अयुद्या में अब उनके पात्रों से बात करिये न वे सभी राम को अपना अधर समानते है समस्या ये है कि जो है जो अधकच्डा ग्यान होता है न वे बेक्तिय को भरमित कर देता है और जिन लोगों ने भारत को भारत के बारे में कभी जानने का इमानदारी से प्रियास नहीं किया वह लोग भारतियता पर भारत की प्रमप्रा पर भारत की महापुरसों पर बहरत की अरहदे देवों पर प्रस्न खड़ा करते हैं इनको वास्तों में समझना चाहिए अयुद्धिया क्यों अयुद्धिया नहीं है अयुद्धिया तो विश्व की सांस्कृतिक राजधानी है और उस सांस्कृतिक राजधानी की रूप में उसकी प्रनरस्थापना होनी ही है आपने अभी कहा कि राम लला हम आएंगे मंदिर वहीं बनाएंगे आप लोगों का नारा था संग परिवार का एक और नारा है काशी मत्रॉरा भी बाकि है उस पर आपके क्या विचार दिखे जो भी से नियाले में है तो नियाले को उस पे काम करने देना चाहिए हमने राम लाला के लिए पांसो वर्सों तक संघरस किया और मर्यादित तरीके से उसमें नियाए और सत्ते की विज़े प्राप्त की है यहां के मामले भी अपने प्रमाण प्रस्तुत करेंगे समय आने पर सारी तथे सामने आएंगे दोत का दोत पानी का पानी सब के सामने आएगी यानि लड़ाई लड़ी जाएगी पर अदालिती कानूनन कि आपी के राज्य की बात है बाकी दुनों जगेंगे हां कोई बात है राज्य को भी आप लोग कोई तारीक देने वाले हैं सभी चीज़ों के लिए समय आएगा और देखे हो हैं वही जो राम रसी राखा प्रभू को अपनी लिला को स्यम करेंगे चुनावी पॉलिटिक्स पे आने से पहले अगर एक विपक्षियों को अगर एक संदेश आपको देना हो हां राम मंदिर से जुड़ी एक और चीज़ मैं आपसे जानना चाहती हूं यह यजमान और मुख्य यजमान की बात क्या है योगी जी तीरत चेतर ने सिराम जन भूमी तीरत चेतर ने से यजमान बनाए हैं प्रधान मंतरी मैं सकता हूं जिसको भी उनको चित लगता है उनको अपने यजमान बना करके उन्होंने इस पूरे कारिक्रम को आगे बढ़ाया है पर यह कहा गया कि मुख्य यजमान कोई और होगा अगर जो अनुस्थान में बैट कर के इस पूरे को संपन करेगा ना करेगा अच्छा किस अभी कारिक्रम उसका अपने सास्तरोक तो पद्दती कि अन सारी सारी कारिक्रम के बारे में कुछ जानकारी आप दे पाएंगे 12 बजे शुरू हो रहा है 12-20 में प्रान प्रतिश्ठा का काम होगा अगर थोड़ा बहु करके किस तक सच्चता का एक सभ्यान चला है अंद्रि पावली के पहले पिर इस प्रकार का कारिक्रम करते है यान्वा आउजुनों में करते है या दपी पहले की तुलना में सुच और पैसन के बाद काफी सच्चता आई है लेकिन फिर भी लोगों में एक जाग रुखता के लिए आज से सोला जनवरी से ले करके बाइस जनवरी के माद्ध्यान के पूर तक अखंडर आमेड पाठे राम नाम संकृतन के कारिक्रम होंगे अब प्राहन में मध्यान में बारा बजे के बाद प्रधान मंत्री जी का और अन्य महानुहाओं का मुख्य मंदिर में प्रिवेश होगा पूजा पहले से चल ले होगे उसके बाद एक कारिक्रम नुश्ठान होंगे और लग्बख एक बजे तक अंदर का कारिक्रम संपन्म हो करके एक बजे वहाँ पे संबोधन की जिए मंच बना होगा उस मंच पे आखर के पिर एक कारिक्रम आ के चलेगा ऑlles यह कारिक्रम महांके संपन होंगे संपन होने के बाद जो भी तीर छेतर जो भी तय करेंगे उसके उनसरी कारिक्रम होंगे और उसके बाद फिर दो बजे के बाद से जो आगत पुझे संतजन हैं अथिति गण हैं दर्शन करेंगे वो अंदर जाकर के दर्शन करते वे निकलते जाएंगे उनका प्रस्तान होगा यह सभी कारिक्रम वहां पर होंगे यह कारिक्रम फिर अनवरत आगे विवस्था की दिश्थे क्योंकि हर राम भगत युद्याना चाहता है तो उनके लिए भी विवस्था वहां पर आगे क्योंकि बहुत जादा है लाखो लाख की तादाद में लोग पहुँच सकते हैं 22 तारीक को तो हो जाए पर 23 तारीक से पूरा प्रशासन समझ रहा होगा कि कितनी बड़ी संख्षाव है और भीड़ भाड होगी इसलिए लोग मेरा बिनम्बरंडोध होगा कि पैदल कोई न चले अपने बाहन स्वें बुक न करें जो बिवस्था अस्थाने अस्थर पर बनाई जा रही है वहाँ पे न्याज से जुड़े वे लोगों के द्वारा या अन्य संगटनों के द्वारा एक बिवस्था बनाई जा रही है वहाँ से अपना कारेकरम भेज करके जब उनको वहाँ से कहा जा रहा तभी वे लोग आएं रेलवे कुछ स्पेशल टेंस भी चलाएगी उन स्पेशल टेंस में भी आप अपना रिजर्वेशन करवा करके आउध्या आ सकते हैं तो वहाँ पे हम उनको बहतर सुब्धा दे पाएंगे और आसानी से द्रसन करा पाएंगे क्योंकि क्योल आयोत दियाव आना भर नहीं है किस उद्देशे से आ रहे हैं कि राम ला का दर्शन कर सकें उस उद्देशे की पूरती भी होनी चाहिए तो इसके लिए वहाँ पे दर्शन के लिए प्रियाप्त ब्युस्ता की जा रही है वेरिकेटिंग दे जा रहे हैं अन्य कारिकरम हो रहे हैं तो कितना भी कोई करेगा तब भी दर्शन करने में एक बेक्तिको एक दिन में एक देव विग्रह का दर्शन करने में बहुत मेहनत करेंगे डेड़ लाग दो लाग तक लोग दर्शन कर पाएंगे जबकि आने के चुब लोग बहुत होंगे तो एक प्रियास धीरे धीरे करके जब भी उसर आएगा तो लोगों को हम लोग उस प्रकार की भी वस्ता देंगे देखें युद्धा के प्रत्याकर्शन का क्या हो जैसे राम नौमी में अमूमन सत्रह के पहले हजारों में लोग आते थे पचास हजार साथ हजार तक लोग आते थे दरसन करके, इसनान करके चले जाते थे पाटियामे, सुबिधा भी मिलती गई लोगों को लगा कि अब तो ठीक हогगा इस वर्स राम नौमी के उसर पर 35 लाक लोग आए थे इतनी बड़ी संख्या का युद्ध्या में आगमन इस बात को दिखाता है कि लोग हर सरधालो हर राम भक्त युद्ध्या आना चाहता है और उसके लिए उस परकार की सुविधा और विवस्ता हम लोग देंगे एक और सवाल मन में आया आपने कहा कि प्रधान मंतरी लगभग 12 बजे के आसपास वहां पहुँच रहे हैं तो क्या हमाने जो मूख गर्भ ग्रे है उसमें पहले से ही मूर्ति राम लला की 5 साल वाली जो अरुण योगी राज़ बना रहे है और छोटी वाली भी राम लला जी पहले से स्थापित हो जाएगा तो अन्त में मूर्ती की प्रान परतिस्ठा का कारिकरम का एक आयुजन होगा, उस एक घंटे के आयुजन के अंदर उस सारी कुछ संपन हो जाएंगे। अपने रणनीती तैक करने का अधिकार है। और हम कैसे किसी राजविंतिक दल के बारे में बात कर सकते हैं। किस अधिकार से हम बोल सकते हैं। जब 17 में ये लोग अलग अलग लड़े थे, 14 में भी अलग अलग लड़े थे, 14 में दो नो योकों की जोड़ी लड़ी थी, 17 में भी फिर ये लोग लड़ने का प्रियास किये थी बीजेपी से, 19 में इन लोगों ने प्रदेश में एक महागड़ बंदन भी बनाया था। तो भारतिये जनता पार्टी प्रधान मंतरी मोदी जी के नित्रतों में तब भी लड़ी थी और अच्छे बहुमत के साथ भारतिये जनता पार्टी आगे बढ़ी जीती थी। लेकिन हर पार्टी को अपना एजेंडा सेट करने और अपने रणनीती को बनाने का पुरा दिका रहे है। अखलेस जी को इस बात के लिए धन्यवाद देता हूँ कि कमसे का उन्होंने मेरा दवाव माना तो हूँ आपका अफर वाला मान रहे हैं वो लेकिन अखलेस जी गेस्टाहोस कांड को समभा तो भूल गए होंगे। अखर मायावतीजी के साथ तो उन्होंने किया था ना या इस मारकों के प्रती जिस परकार की सबदावली का प्रयोग उन्होंने उस समय किया था जब बारा में मुख्यमंत्री बने थे। ये किसी से छुपा हुआ है क्या और ये बार बार तो कभी कॉंग्रेस के साथ जाते हैं कभी बीएसपी के साथ जाते हैं कभी किसी और के साथ जाते हैं तो ये तो बार बार अपने आप वही चेंज करते हैं वहीं बदलते रहते हैं अपना तो मायावतीजी जी ने जो बोल वीजेपी बिजेपी मोधी जी के नितर्तों में उत्तर प्रदेश के अंदर बहतरीन प्रदर्शन करी प्रहिए यह पप्समाजबाधी पार्टी यह इक साथ आ थे तोनोंने कई समी करन बिगाडे बिते यह बात अलग थी कि कार्यकरताओं के मिल रही हम तब भी 84 सीट, 80 में से 64 सीट जीते थे 80 में से 64 सीट हम लोग तब भी जीते थे पर सही सही बताइए कि 80 सीटों वाला उत्तर प्रदेश जिसके लिए सबसे ज़्यादा मेहनत सारे दल करते हैं वहाँ पर अगर वाकई BSP, SP, कॉंग्रेस वगेरा सब मिल जाते एक साथ तो ये 50 की लड़ाई हो जाती, प्रतिशत की देखे, गठवन्दन, 19 में इन्होंने गठवन्दन किया था परणाम क्या हुआ, परणाम क्या था उस समय इन्होंने दुस्परचार की सारी सीमाओं को लांग दिया था, कॉंग्रेस ने और जनता के सामने सब दूद का दूद, पानी का पानी हुआ, अज ऐसा तो नहीं है कि कॉंग्रेस जो है, इन सभी चीजों से जो है, देश की जनता इसको देख नहीं रही है आज तो उननीस से भी हैं कभी कही आगे निकल चुके हैं, आज दस वर्स का प्रधानमंत्री मोदी जी के नेत्रतों में, आज हर बेक्तिस विकार करता है कि आज बेस्टिस विक मंचपर भारत की प्रतिस्टा बढ़ी है, आज हर बेक्तिस वात को मानता है, देश के अंदर अच्छा, यानि वर्ड क्लास जो है, इन्फरस्ट्रक्चर भारत के अंदर बना है, पिछले दस वर्स के अंदर, हर बेक्तिस वात को मानता है, कि देश रक्सित है और हर बेक्ति इस बात को मनता है कि बिना भेद भाव के वैलफेर स्कीम का लाब हर गरीब को हर गाउं को हर किसान हर नौजवान और हर महला तक पहुचाने का कारे हुआ है किसने रोका था कॉंग्रेस को या अन्य दलों को इस परकार की वैलफेर स्कीम को चलाने से कल आपने देखा होगा कि नीती आयोक की जो रिपोर्ट आई है गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले लोगों के जीवन अस्तर में पिछले दस वर्स में किता अंतर आया है 24 करोड से अधिक लोग गरीबी रेखा से मुक्तु हैं भारत के अंदर बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ आज तक पर जुड़ने के लिए और तमाम सवालों के जवाब यह हम कह सकते हैं कि 22 जन्वरी से पहले नमस्कार आपके साथ मैं हूँ अंजना उमकश्यप और हमारे साथ राम मंदिर में 22 जन्वरी की तारीख जब प्रान प्रतिष्ठा होगी उस पर चर्चा करने के लिए उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित तिनाग जी यहां पर जुड़ रहे हैं स्वागत है सर आपका आज तक बिरहा के सब परवत पिघले तब रगराई तुम घर आए बेला तो आ गई है आपके जीवन के लिए प्रभु राम की प्रान प्रतिष्ठा राम मंदिर का बन्ना क्या माइने रखता है और आपकी सरकार के लिए क्या माइने रखता है केंद् जिसे कुछ लोगों ने अपने बेक्तिकद द्वेस और संकिंड ता का सिकार बनाने का प्रियास किया था जिस उपेक्सा का दंस को जहल लई थे आज उससे मुक्त हो करके हमारे बेदों ने अयुद्या को जिस सब्तु पुरियों में से प्रथम पुरी के रोप में सम्मानित किया आज उसी आभा के साथ प्रणरस थापित हो रही है 22 जनवरी को राम लला की प्राण प्रतिष्ठा का ये समारो मेरा मानना है प्रभूर तो सरोब्यापी हैं सर्वत्र हैं प्रम्पिता प्रमेश्वर हैं लेकिन यह भारत और विश्वमानोता की लोक आस्ता और जन विश्वास की पुनर प्रतिष्ठा का भी ये आयुजन है ब्यक्तिकत रूप से भी और इस जन आस्ता इस लोक आस्ता और जन विश्वास की प्रति लोक तंतर का एक सामन्य नागरिक होने के नाते हम सब का ये मानना है कि यह कारिय होना चाहिए था लोग आने राम की ताकत को नहीं स्वेकारा वही गल्ती की जो सास्त्रों में गल्ती करने वाले भुगत चुके हैं और आज राम नाम से जिस भारत के कलपना नहीं किजा सकती है बगवान राम की उस महत्वा को स्विकार करने के बाद न्याय और सत्य की विजए अयुध्या के लिए हुआ है और उस न्याय और सत्य की पर verwाष बनुर्ण श्दापना का कारिक्रम 22 जनवरी के कारिक्रम के मादियम से हमें भाष देखनी को मिलेगा जनास्ता का सम्मान किसी भी लोक तांतृरिक सरकार का कारे होना चाहिए और जन्बिश्वास पर खरा उतरना अगर जन्बिश्वास पर खरा उतरना अगर जन्बिश्वास पर आप सम्मान नहीं कर सकते हैं तो जन्बिश्वास पर खरा नहीं उतर सकते हैं एक दोसरे के पुरक हैं और प्रधान मंतरी मोदी जी के नित्रतों में आ पहले गलतियां की होंगी, अब आपनों को सुझाव भी बहुत सारे मिल रहे हैं, यहां पर हमने पूरा संपूर वो राम मंदिर का मॉटल भी लगाया है, हालों कि बहुत अब लोग प्रियव हो रहा है, लोग इसे युद्या नगरी से ही ले जा रहे हैं, लेकिन यह अला का प्रकटी करण, हम जिस विग्रह को वहां स्थापित कर रहे हैं, अनुष्ठान उस विग्रह का होता है, और ऐसा नहीं कि यह पहली बार हो रहा हुआ है, अयोध्या में जो कुछ भी कारिक्रम हो रहा है, इस सनातन धर्म के सास्त्रोक्त पद्दती के अंसारी हो रहे हैं, और सास्त्र परंप्राओं से भी चलते हैं, तुसरा लोग हित में, जन हित में परंप्राओं बनाई भी जाती हैं, उन सास्त्रोक्त पद्दतियों का पालन करते विए, इन सभी चीज़ों को जो पोरों में भी होए हैं और आगे भी होंगे उसी के अनुरूपे कारिक्रम भी अध्या का सिराम जन्भों में तिर्चित न्यास के द्वारा प्रारंब किया गया है विपक्ष का तो कहना है कि अब चुनाव करीब है इसलिए आप लोग जल्दबाजी में कर रहे हैं अभी मंदिर का निर्मार पूरा नहीं हुआ है लेकिन दो-तीन महीने बाद चुनाव है और इसे में शशी थरूर को मैं कोट करना चाहूंगी कॉंग्रस के नेता वो यह कहते हिंदय हृदू हिंदू हृदय समराथ और उससे वो चुनाव जीतना चाहते हैं तो इसलिए आप लोग करा आप मुझे रताई यह कॉंग्रेस को किसने इस कारेक्रम्प में आने से मना किया था क्या यह सच नहीं कि कॉंग्रेस ने 1989 में अपने चुनाव परचार अभ्यान का सुभारंब अयोध्या से किया था और क्या यह सच नहीं है कि कॉंग्रेस एक तरफ हिंदों को बेकूब बनाती थी और दूसरी तरफ मुस्लिम वोड बैंक से भी मों नहीं छोड़ पा रही थी बोड बैंक की राजनिती इसमें विपक्स ने किया है कॉंग्रेस जैसे दलो ने किया है बारतिय जनता पार्टी ने इसमें राजनिती नहीं की हमने तो बार बार कहा न कि जो देश की आस्ता थी उस देश की आस्ता का हम लोगों ने सम्मान किया हम उसके पक्स दर थे आज और जो भी लोग आस्ता का सम्मान करेगा वो जन विश्वास पर ख़रा उतरेगा तो कह रहें कि बीजेपी संग का इवेंट हो गया है सर पांच लोग अंदर रहेंगे गर्व ग्रे में दू पंचांग से नहीं निकाली है आपने तिथी आपने निकाला है काउंडाउन लोग सभाई एलेक्षन का देखकर देखे हिंदू परंपरा में सनातन धर्म की परंपरा में मकर संक्रांती के बाद सूर्य नारेण के उत्रैन में आने के उपरांत सुब मोहरत आते हैं कारिक्रमों के और उसी को मान करके सास्ट्रोक तो पद्दती से यह कारिक्रम किया गया कॉंग्रेस को इसमें तो औसर मिला था ना लेकिन याद करिए जब सोमनाद के मंदिर की पुनरस्थापना का कारिक्रम हुआ कॉंग्रेस ने तो सायुजन का बिरोध किया उस समय के प्रधान मंत्री उस कारिक्रम में स्वयम तो नहीं गये लेकिन ततकालिन राष्टपती को भी उन्होंने जाने से रोकने का प्रियास किया था तक्टर राजिंद्र प्रसाद जी उस कारिक्रम में गय है लेकिन तातकालिन परधान मंत्री कि नहरू जी ने प्रियास तो किया था कि स्वयम तो नहीं गये लेकिन उनको भी रोकने का प्रियास किया कॉंग्रेस ने लंबे समय तक देस में सासन किया आखिर देश की स्वतंतरता कैसी है मान बिंदों की पनरस्थापना का कारिकरम और फिर इसमें तो नयाय और सत्य की बात हमने हमें एक अस्थान के लिए प्रमान देने पड़े जिसमें भारत की आस्था कहती थी कि यही राम जनम भूमी है लेकिन प्रवराम ने चूंकि हमें मर्यादा का पार्ट पढ़ाया था इसलिए हमने मर्यादी ताचन करते भी वे सारे प्रमान प्रस्तुत करते रहे हम लोग लड़े लोवर कोट में लड़े हाई कोट में लड़े सुप्रेम कोट में लड़े और अंदता सुप्रेम कोर्ट में पांच जजेश की एक पूर्ण पीठ ने अयोध्या की मामले को लेकर के एक सरोमसम्मत थैसला दिया तो यह नयाय और सत्य की स्थापना का भी अभियान है और उसी अभियान के करम में आज अयोध्या का कारिकरम हो रहा है इसमें तो किसी को आपतीवती भी नहीं होना जीए देखे पर शंकराचारी अगर कहते हैं कि हम वहां जाकर क्या करेंगे ताली बजाएंगे तो इसके पीछे की सोच क्या है पॉंग्रेस कहती है कि आप लोग आप मान कर रहे हैं देखे, हमने हर धर्माचारे को और हर अचारे को तीर्थ छेतर ने उन्हें आमंत्र भेजा है और मुझे लगता है कि यह आउसर स्रे और प्रे का नहीं है, यह आउसर मान अप्मान का नहीं है चाहिए मैं हूँ, एक सामान नागरिक है या इस देश का बड़ा सा बड़ा धर्माचारे कोई भी प्रवराम से बड़ा नहीं है, हम सब राम पर आश्रित हैं, राम हम पर आश्रित नहीं है हमें इस बात को ध्यान में रखना होगा और राम से बढ़कर के कोई नहीं हम सब की विवस्ता राम के विगर नहीं चल सकती लेकिन राम तब भी तराम थे जब यह परंपराई नहीं थी उनके विरोत के पीछे आपको क्या वज़ा समझ में आती है लेकिन हम तो आज भी अंडोत करेंगे सभी पूजय संतों से जिनको तीर्चेत ने आमंतरन किया है या जो इस समय नहीं आपा रहे हैं वे कभी पदा रहे हैं हम सुनी सुनाई बातों पर विस्वास न करें देखें पहले की अयुद्या आज की अयुद्या हम देखें कैसे अयुद्या आज अपनी पुरातन वैवाओ के लिए पुनरस्था पित हुई है ऐसा नहीं कि लोगों का उसर न मिलाओ 75 साल तो सभी लोगों को मिले थे ना 70 साल मिले थे, 60 साल मिले थे, 50 साल मिले थे क्यों नहीं लोगों ने किया लोग तो आयुद्या का नाम लेने से डरते थे ये भी मैं आपसे समझना चाहती हूँ क्योंकि हम आंदोलन से जुड़े अलग अलग लोगों से बात करते रहे आप अपनी तरीके से अलग से जुड़े एक तो आपका अपना जो आपकी गुरुजी का भी जुड़ाओ रहा आपका जुड़ाओ रहा लेकिन आयोध्या नगरी के तरफ कोई राजनेता जाने की हिम्मत नहीं करता था सब दूर रहते थे कि पता नहीं क्या दिक्कत हो जाए कोट का आदेश आया नहीं था लेकिन योगी आदित्यनाथ ने वहाँ पर दिपोट्सव का आयोजन शुरू कर दिया था ये जानते हुए कि ये सवाल पूछा जा सकता है कि मंदिर कब बनेगा हमें प्रभूपे विश्वास था अठोड विश्वास था कि अगर राम सेतों का निर्माण हो सकता है तो राम मंदिर का निर्माण भी होगा और इसलिए उसके पहले प्रभूपे आगमन के पहले दिपोट्सो तो होने ही चाहिए आखिर दिपावली का आयोजन तेसलिए होता है और सरकार आई ये मेरा सोभाग्य है कि अगर प्रधान मंदिर जी की पेंड़ना से हम लोगों ने दिपोट्सो का आयोजन के साथ साथ वहाँ की वनियादी सुग्धाओं में सुधार करना प्रारंब कर दिया था चाहिवार राम जी की पेड़ी हो गुपतार घाड से लेकर के राम जी की पेड़ी नए घाड तक के निर्माण के कारिकरम हो वहाँ की स्वच्छता का कारिकरम हो वहाँ की फसाड की बियोस्था हो या अन्ने सभी कारिकरमों को हमने इस किया और आज यही आयुद्ध्य है ना सिंगल लेन की सडके थी आज अयुद्ध्या के अंदर फोर लेन की सडक कल्पना थी ना आज से दस साल पहले कोई इसकी कल्पना ही नहीं करता था लटके वे लटके लटकते वे जूलते वे तारों के गुच्छे थे अभिवस्था थी गंदगी थी पिसली सरकारों ने तो बिजली के लिए वहाँ के लोगों को तरसाया तीन घंटे चार घंटे गंदगी मेट के धेर में वहाँ के लोगों को रुक रहने के लिए मजबूर किया कोई सुद्धाई वहाँ के लिए नहीं थी गाटों में गंदगी कमबार रहता था आज अंदर की फोर लेन की connectivity है बाहर हरोर से आप लखनों से जाएं, गोरकपुर से आएं वरानसी से आएं, प्रियागराश से आएं फोर लेन की connectivity से वो भी जूड़ चुका है और यहीं नहीं अयोधिया मीटर गेज से जुड़ा वता छोटी लाइन रेल की जाती थी बाद में ब्रॉड गेज बनी अब रेलवे की डवल लाइन से जुड़ चुका है इंटरनेशनल एरपोर्ड बन गया है और अयोधिया में सर्यू जी में उस लोग गोली चलाते थे आज सर्यू जी में कुरुफ चलना है कोई कल्ब ना कर सकता था आज ये भी हो रहा है और इतना सब कुछ होने के बाब जूद एक चीज आप अन्वह की होंगे देखिए आप लोग तो पबलिक के बीच में जाते हैं सीधे आप लोगों का कनेक्ट है इतने लोग लोग घटाए गए होंगे उनका पुनरवा स्वा होगा अक्सर होता है कि छोड़ी छोड़ी बातों को लेके लोगों में अन्रेस्ट होता है अयोद्या में इतने बड़े इतना इंफरास्ट्रक्टर का कारे हुआ है लेकिन कहीं कोई अन्रेस्ट नहीं है हर वेक्ति में संतुस्टी है क्योंकि हर वेक्ति अयुद्या के लिए और प्रभुराम के लिए ही जीता है और सब के मन में है कि ये काम जो काम पहले होना चाहिए था और काम आज हुआ है तो स्वाभाई कृप से आम जन्मानस की जो आज की जो मानसिक्ता में परिवर्थन आया है अयुद्या के यहाँ इसलिए संभव हो पाया क्योंकि डबल इंजन के सरकार की नेती भी साब थी और नियत भी साब थी अब तो दिन बहुत करीब आ रहा है दो सवाल पूछ रहे हैं उसका जवाब दे दीजेगा यह किसका आइडिया था कि राजनितिक महमानों को हमें बुलाना चाहिए आपसे चर्चा तो ही होगी आप मुख्यमंत्रे किसका आइडिया था कि उनको बुलाना चाहिए और दूसरा राहूल गांदी ने कहा है कि यह पुलिटिकल इवेंट है बाइस जन्वरी को वो कह रहे हैं कि जो लोग गर्वग्रे में होंगे उसमें प्रधान मंत्री होंगे योगी जी होंगे मोहन भागवात संग प्रमुख है जो गवर्नर सब बीजेपी से जुड़े हुए लोग है तो कि यह पुलिटिकल इवेंट है दोनों प्रश्णों पर आपका जाए उनको पॉलिटिकल इवेंट बनाने से किस ने रोका था आकर कॉंग्रेस ने 1947 से ले करके और एक लंबे समय तक सासन किया राहूल जी स्वयम भी 2004 से ले करके 2014 तक इस देश की सत्ता के सिर्मौर के रोप में बैक डूर से कमांटो संचालित करते ही थे किसी से छुपा हुआ है क्या हाँ वालग विस्या है कि उन्होंने कुछ इवेंट संसत में किये कि संसत की आउमाना करते हुए बिल की परतियों को वहाँ फाड़ने का काम जरूर किया था क्या ये इवेंट ही था ये कॉंग्रेस का इवेंट है वे संविधान का अपमान करते हैं संविधानिक संसताओं का अपमान करते हैं भारत की लोकास्ता का अपमान करते हैं भारत की जन विश्वास पर उठारा घात करते हैं मैंने पहले भी कहा प्रभुराम का रामलला की रुप में अपनी जन्भुई में पुनर प्रतिष्ठा का कारिक्रम होना प्रान प्रतिष्ठा का इसमारो भारत के लिए और सनातन धर्माबलंबियों के लिए तो गौरब का भी सही देश और दुनिया के अंदर जितने भी दभी, कुछली, सब्धा और संस्कृति के अन्याई होंगे उन सब के लिए भी आसा की एक नई करण है राजनितिक महमानों वाला सवाल का जवाब आपने नहीं दिया आपने उनको तलवार की नोक पर चड़ा दिया कि आएं तब भी उनको एक तरह से ये मानना पड़ेगा कि राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा बीजेपी कर रहे हैं अगर वो इंकार कर दें तो आप कहेंगे कि देखो ये तो आए ही नहीं इनों ले दूरी बनाए ये हम लोग इस बात को मानते हैं कि राम सब के हैं दिश्टिकों लोगों के अलग-अलग हो सकते हैं जाकी रही भावना जैसी प्रभु मुरत देखी तिन्न तैसी राम हमारी आस्ता के प्रतीक हैं तो हम उनको परमपिता परमेश्वर की रूप में मानते हैं हमने उनके महत्तों को समझा जाना है इसलिए जीवन भी समर्पित कर दिया राम के महत्तों को वे लोग नहीं समझ पाए क्योंकि उनको सत्ता प्यारी है और सत्ता के इतर सोच भी नहीं सकते लोग आस्था क्या होती है और जन्बिस्वास क्या होता है या अगर कॉंग्रेस ने समझने का प्रियास क्या होता ना ये दुर्गत ही नहीं जेलते और इसलिए हर उस अब्यक्ति को उस कारिकरम में आमंतर्ण होना चाहिए और ये से राम जन्बिस्वास में तीर्थ छेतर का आयोजन है उन्होंने अपना निमंतर्ण दे करके अपने करतब्यों का निर्वान किया है क्योंकि राम तो सब के हैं सब को आयोजन में बलाना चाहिए ओर ठीक है पुरा देश आना चाहता है दुनिया आना चाहती है फर राम भक्ता आना चाहता है इस पूरे कारिकरम के साथ जुड़े वे आन्दोलन से जुड़े वे एक लंबी स्रंखला है वे भी आना चाहते है लेकिन अलग-अलग समय में लोग आएंगे हम लोग भी अंडोत कर रहे हैं कि प्रान प्रतिष्टा समारों के बाद सभी लोगों को आउसर मिले आउध्या में राम जन्भुमी का दर्सन करने के लिए और वहां की विवस्ता से राम जन्भुमी तिर्थष्टर न्यास देख रहा है हाँ उत्तर प्रदेश में कोई आएगा अच्छी नियत से आएगा प्रभुक के दर्सन करने की नियत से आएगा उनके दर्शन करने में और वहां तक पहुचाने में हम लोग एक सहभागी हो पाएंगे उनको कहीं भी कोई समस्या ना आने पाए ये जम्यदारी हम लोग अपने उपर लेकर करें कहीं भी दर्शन में भी और बाहर भी क्योंकि आये थे कल कॉंग्रेस के निता आये थे सबुद्धी आये अपने नित्रतों को भी समझाए अपने नित्रतों को भी उनको समझाना चाहिए तो कॉंग्रेस के निता आये वहाँ पर दर्शन के लिए आये पर आपने सवाल का जवाब देते हुए योगी जी सवाल ये था कि कॉंग्रेस कह रही है कि ये एक राजनीतिक आयोजन है आपने कहा वो भी कर सकते थे राजनीतिक आयोजन आपने खंडन नहीं किया ये मैंने कहा ना कि उनका दृष्टिकोंड राजनीतिक सत्ता पर है हमारा दृष्टिकूर्ण लोग आस्ता को सम्मान देने का है और जन विश्वास का सम्मान करने का है तो हम लोग उस अभिहान के साथ इस रूप में जुड़े हैं माने उच्चितम नैले के आदेस पर से राम जन भूमित तीरत छेतर नियास का गठन हुआ है अंदर के सारी विवस्ता यह ट्रस्ट ही करेगा और ट्रस्ट आमंतर्ण करने के लिए स्वतनतर है ट्रस्ट ने जिन्हें आमंतित किया है वे सब हमारे अथिति होंगे क्योंकि हमारे राज्य में आएंगे क्योंकि राम के प्रतिश एक हमारी आस्ता दूसरा उत्तर प्रदेश के अंदर उत्तर प्रदेश के अंदर किसी भी रूप में अगर उत्तर प्रदेश को आगे बढ़ने के लिए कोई रास्ता कहीं से निकलता है तो हमें उस उसर से बंचित नहीं रहना चाहिए और युद्ध्या का इवेंट हमारे लिए इस रोप में उत्तरप्देश को एक बार फिर से देश के अंदर और दुनिया के अंदर प्रस्तुत करने का भी एक उसर है बहुत सारे सवाल अब इर्दगेत हो रहे हैं आपने शक्राचार पर सीधा का कि भगवान राम से बड़ा कोई नहीं हो सकता है लेकिन आप सबको हुमिलिटी के साथ कह रहे हैं कि आप लोग जब मौका लगे जरूर आई है एक और बात बहुत सोचल मीडिया के जरिये भी फैल रही है और संजय राओ जो की सांसद है शिवसेना उधव ठाकरेगोट के उन्होंने भी उठाए है वो कहा रहे हैं कि जहाँ पर स्थान था जो गुंबत के नीचे जगा थी जहाँ पर है वहां पर गर्भग्रे नहीं बन रहा है आप लोग गर्भग्रे दूर बना रहे हैं के ऐसा क्यों हो रहा है उसा प्रशन उठा रहे अगर आप जानकारी दे सकें तो यह तो दर्शन करने के लिए आये थे कि संजय रावत भी आये थे रोदह जी भी आये थे और उस समय आकर कि उन्होंने वहां पे तमाम गोशनाएं भी की थी उस समय अपने अमुले सुझाव देव होते हैं देखें अंगूर खटे हैं अब तो कोई भी बोल सकता है मैंने का ना अभी व्यक्ति की सुतंतरता सब को है और व्यक्ति को इसके बारे में बोलने में कोई कटना ही नहीं है हमारी पूरी लडाई वही थी राम लला हम आएंगे मंदिर वहीं बनाएंगे और मंदिर वहीं पर बन रहा है पर फिर वही है ना सर कोट का फैसला है मैंने का ना फैसला तो कोट का है वो कह रहे हैं कि बीजेपी क्रेडिट ले रही है यह पूरा कोट के फैसले को पहले भी करवाये जा सकता था पैंडिंग क्यों डाला गया थ क्यों नहीं आप पेरवी कर रहे थे मतलब किसी और पार्टी की सरकार होती तो जरूरी नहीं है कि निर्णे में बाधा नहीं डाला जाता था था यह देरी का कारण नैले नहीं सरकारें थी पार्टियां थी वे चाती नहीं थी किसका निर्णे हो इसका फायदा मिलेगा चौबीस में चौबीस के चुनाओं नहीं पर मिलेगा जो देश की आस्ता का सम्मान करेगा वह जन विश्वास पर खरा उतरेगा अच्छा एक हो गया आंदोलन से जुड़े हुए लोग जिनको श्रे दिया जाता है दूसरा क्या आप भारतिय जनता पार्टी आप ये कह रहे हैं कि पार्टी को भी श्रे है देखे राम जन भूमी का आंदोलन एक ऐसा आंदोलन है पंदरह सो अठाइस से ले करके दो हजार उननीस तक जब तक मन्य उच्छतम ने आईले ने फैसला नहीं दे दिया तब तक इस आंदोलन के लिए निदनतर आबरेज छैसे साथ वर्स के अंतराल में एक बड़ा आंदोलन होता था अबरेज अगर आब देखेंगे चैतर बार बड़े आंदोलन हुए हैं बड़े संघर्स हुए हैं 1528 से ले करके इन लगभग 590 वर्ष के अंदर 490 वर्ष के अंदर इतने बड़े आंदुलन औभ्यान चलते रहे ये चीजें दिखाती हैं कि एक लंबे समय तीन लाग से दिक रामभक्त सईद हुए इसमें संत भी थे, राजे रजवाडे भी थे, सामाने भक्त भी थे, महलाएं भी थी, पुरुस भी थे जो राम जिनम भूमी के लिए अपने आपको उन्होंने बलदान कर दिया दुनिया के अंदर इस परकार का उधान देखने को नहीं मिलेगा जो अयुद्ध्या की दिश से हम सब को देखने को मिला हाँ, आंदुलन कभी विपरीत परस्तितियां थी, कई संपरस्तितियां थी लेकिन निर्णे और निर्णे के बीच में फसा हुआ था 1885 के प्रिटिस कालखंड में नियाले के अदिश को आप पढ़ें न, कोर्ट स्विकार कर रहा है केस्तान हिंदों का है, प्रिटिस कावर्मेंट है, लेकिन एक लंबा समय हो गया है अब इसमें कोई निर्णे हम देंगे तो उसको फिर छोड़ते हैं लेकिन इसके बाद जो चीज़ें आगे आएं और लोगों को भी तो मौका मिला था, क्यों नहीं उन्होंने अपने समय में इसको किया उनको भी आगे आना चाहिए था आज दोसार उपन करने से नहीं काम चलने वाला है आज जब देश एक अच्छी दिसा में जा रहा है सारे लोग उस दिसा में एक सकारत्मक भाव के साथ आगे बढ़ रहे हैं मुझे नहीं लगता है किसमें किसी भी प्रकार की कोई कंट्रोवर्सी पैदा करने का कोई उसर होना चाहिए योगी जी अब आपकी भूमिका पर आते हैं ऐसा लोग मानते हैं कि आप बीजेपी के पूरे क्यारेक्टर को पूरा सूट करते हैं वो इसलिए क्योंकि आपका रहने का धंग भगवा रंग जो आप धारन करके रखते हैं चारों तरफ से आपका बुल्डोजर चलाना आपका उत्तर प्रदेश क्या देश भर को राममय करना जिससे आपको लगता है इस लहर से फिर हिंदू वोटर भी अप्रभावित होकर नहीं जाएगा दो हजार चौबिस तक तो आप एक तरह से बीजेपी की पूरे क्यारेक्टर को पूरा सूट करते हैं और उस कड़ी में अगर हम राममंदिर को देखें तो आपने भी पूरी ताकत जोग दिये इसी के जरीए आप बीजेपी को जितना लाब चौबिस के लिए दिलाना सकते हैं वो आप दिलाने की कोशश कर रहे हैं क्या मैं सही नहीं हूँ देखें मैं तो इस पूरे अभिहान का एक सिपाई हूँ और सिपाई की रूप में हम लोग राजनीती में आये हैं मुल्यों और आदर्सों के साथ राजनीती हमारा पेसा नहीं है उन मुल्यों और सिद्धानतों के साथ आये हैं और उन्हीं मुल्यों और सिद्धानतों के साथ कारे कर रहे हैं कारे करते रहेंगे सभी मुख्यमंत्री एक दोसे राज्य में परचार के लिए जाते हैं और हर एक के सयोग के लिए एक दोसे के राज्यों में जाते हैं हमारी राज्य में चुना होते हैं हमारी राज्य में भी अन्य राज्यों के मन्ने मुख्यमंत्री गणाते हैं केंद्रिय ननेता गणाते हैं ऐसे ही अन्य राज्यों में होता है तो हम लोगों का उसर मिलता हम लोग भी जाते हैं तो ऐसा नहीं है सभी लोग एक दुस्य के सयोग करने के लिए जाते हैं हाँ कुछ चीजें अगर भगवा कलर में इतना अकरसंड है तो मैं चाहूंगा पुरा देशी भगवा में होना चाहिए क्यों नहीं होना चाहिए एक और चीज है वो यह कि आयोध्या नगरी को जैसे हम सिर्फ एक अंजना ने भी मॉडल शब्द का इस्तमाल किया तो अगर उसे हम देखें ऐसा लगता है कि योगी आदितनात 22 जन्वरी के लिए या फिर एक साल के लिए दो साल के लिए नहीं सोच रहे हैं आपने जिस तरह के प्रोजेक्ट की शुरुवात की है ये क्या 50 वर्ष का प्रोजेक्ट है मतलब आप अयोध्या नगरी को 50 वर्ष आगे कैसा देख रहे हैं ये कि अभी भी हम लोगों ने अयोध्या को वास्तों में कि उले एक छोटे से नगर की रूप में जाना है इमानदारी से अगर इस पर लोग सोध करें तो ये विश्व की सांसकर्टिक राजधानी है विश्व की हाँ मनुश्या पहला मनुश्या और मनुश्या की परंप्रा की सुरूवात यहीं से सुरूवात भी होती है अयुद्या उसकी प्रतम भूमी है अधार भूमी है मनों से मानो और फिर वहीं से परंपरा आगे बढ़ी है मनों के कितने पुत्र थे उसके अनसार अगर आप देखेंगे तो अलग-अलग द्वीप उन्हीं के उस पर माने गए हैं आप भारत के प्राचीन इत्यास को उठाके देखें तो आपको इस सारी चीजें जनकरी में आ जाएंगे अयोध्या प्रभुराम के पावन जन भूमी है यह तो हम सब जान रहे हैं उत्तर भारत को सबसे उर्वरा भूमी बनाने का स्रे हम मा गंगा को देते हैं और गंगा को इस उत्तर भारत में लाने वाले कौन थे भागिरत वे भी अयोध्या में थे महराज दलीब भी वहीं पैदा हुए थे महराज अज भी वहीं पैदा हुए थे मानधाता भी वहीं पैदा हुए थे एक लंबी परंपरा है जैन परंपरा के तिर्थंकरों को आप देखेंगे ये परंपरा भी वहीं से निकलती हुए दिखाई देती है जड़ भरत हो या फिर उसके बाद की परंपरा है ये सब वहीं से निकलती है और अयोध्या के इस महित्यों को कमतर आखने का प्रियास जो विश्व के इत्यास की भूमी है जिसे सम्मान बहुत पहले मिलना चाहिए था आज प्रधान मंतरी मोदी जी के करण वह सम्मान अयोध्या को प्राप्त हो रहा है और हम लोगों को इस बात को मनना चाहिए कि हमें अयोध्या के इस महित्यों के माद्यम से भारत की यानि एक ग्लोबल ब्रांडिंग का एक उसर मिला है हम लोगों को ले के आए देखे हम लोग उसके महित्यों को अभी भी वो बहुत वो कर रहे है अंडरस्टिमेट कर रहे है 2017 में हम लोगों ने अयोध्या में दिपोत्सों के आयोजन को किया था 2018 में अधने प्रधान मंत्री जी की पिर्णा से यह हुआ कि भी अयोध्या के साथ उन देशों को जोड़ो जिन देशों से भारत की सांस्कृतिक समंदर रहे हैं या हैं आज भी हैं जो अपने सुत्र को जोड़ते हैं तो साथ कोरिया की फस्स लेड़ी हमारे आयोजन का चीप गेस्ट बनी थी उनका पराएक डेलीकेशन आया था यहां पे और उन्होंने इस बात को कहा कि अयोध्या की राजकुमारी कि हम वनसज हैं साथ कोरिया में थी और अयोध्या की राजकुमारी कैसे वहां गई? जल मार्ग से. हमारी सरकार ने अयोध्या के लिए दिस से जल मार्ग को हम प्रारंब कर सकें. इसके लिए इनलैंड वाटर वे अथर्टी का गठन भी कर दिया है. यहां से हम लोग लेके जा रहे हैं हल्दिया तक जोडने के लिए फिर वहां से आगे बढ़ने के लिए और अयोध्या की राजकुमारी रत्ना जल मार्ग से सौथ कोरिया पहुची थी. आज की वहां की जो परंपरा है एक बड़ी परंपरा वहां पर उन्हें अपनी दादी म मां की रूप में संबोधित करके सम्मान देती है और उन्हें की स्मृति में किम हो जो पार्क है अयोध्या का वह हम लोगों ने वहां पर स्तापित किया है. ऐसे ही थाइलेंड में आप देखें. राजा राम है मां की परंपरा अपने आपर राम से जोड़ती है. वहां के जो निशनल हाइवेज हैं वे सब राम के नाम पर रामा वन रामा टू राम के नाम पर हैं. राजा ने अपना जो पैलेस था ग्रेंड पैलेस उसको उन्होंने रामेंड को दान किया है. थाइ रामेंड के सभी चित्रों को उस पर उकेर करके उन्हें राम को सम्मान दिया ये थाइलेंड का है थाइलेंड की जो पुरानी रासधानी थी जो बात में मैंनमार के साथ युद्ध के दोरान च्छतिगरस्त हो गई थे वह अजुद्या थी आज भी उनों ने सम्मान दिया यह अपनी परंपरा को कहां से लोग जोड रहे हैं राम के साथ आप इंड इस दुनिया के सरवाधिक मसल्मान रहते हैं लेकिन उंडॉनेसीया में वह लोग आज भी रामएन के साथ जुड़े है रहा हमने इंडॉनेसीया की रामलबाय को भी आमान्तित किया है इस दोरान अयुतिया में अब उनके पात्रों से बात करिए न वेस será को अपना आदर् मित कर देता है और जिन लोगों ने भारत को भारत के बारे में कभी जानने का इमानदारी से प्रियास नहीं किया वह लोग भारतियता पर भारत की प्रमपरा पर भारत की महापुरसों पर भारत की अरहदे देवों पर प्रस्न खड़ा करते हैं इनको वास्तों में समझना चाह एयोद्या क्यों आयोद्या नहीं है अयोद्या तो विष्व की सांसकृतिक रासदानी है और उस सांसकृतिक रासदानी की रुप में उसकोई प्रुनISHतापना आपने थी कहा की राम लद्ला हमाएंगे मंदिर उहीं बनाएंगे आप लोगों का नारा था संग परिवार का एक और नारा है काशी मतुरा भी बाकी है उस पर आपके क्या विचार है देखिए जो विसे न्यायले में है तो न्यायले को उस पर काम करने देना चाहिए हमने राम लाला के लिए 500 वर्सों तक संघर्ष किया और मर्यादित तरीके से उसमें न्याय और सत्ते की विजए प्राप्त की है यहां के मामले भी अपर यह सब जूडिस है न्यायले में न्यायले के सामने अपने परमान प्रस्तुत करेंगे समय आने पे सारी तत्ये सामने आएंगे दोत का दोत पाने का पाने सब के सामने बाकी दुनों जगे पर को आप लोग को तारीक देने वाले हैं सभी चीजों के लिए समय आएगा और देखे हो हैं वही जो राम रसी राखा प्रभू को अपनी लिला को पित रसने दीजिए पर खुशी आपके चिपती नहीं है चेहरे पर वह आते ही बात खुशी दिख रही आपके चेहरे हैं हम तो निमित्त मात्र हैं प्रभू अपनी लिला को स्वेम करेंगे चुनावी पॉलिटिक्स पे आने से पहले अगर एक विपक्षियों को अगर एक संदेश आपको देना हो हां राम बंदिर से जुड़ी एक और चीज मैं आपसे जानना चाहती हूं यह मुख्य यजमान की बात क्या है योगी जैगा तीरत चेतर ने सिराम जन भूमी तीरत चेतर नैस ने यजमान बनाये हैं प्रधान मंतरी मैं सकता हूं जिसको भी उनको उचित लगता है उनको अपने यजमान बना करके उन्होंने इस पूरे कारिक्रम को आगे बढ़ाया है पर ये कहा गया कि मुख्य यजमान कोई और होगा अगर जो अनुष्थान में बैट करके इस पूरे को संपन करेगा अच्छा इस सभी कारिक्रम उसका अपने सास्त्रोक तो पद्दति के इन सारी सारी कारिक्रम हो रहा है कारिक्रम के बारे में कुछ जानकारी आप दे कास भी रहेगा उससे पहले अन्यक कारिक्रम चलने हैं जैसे चौदा से लेकर के किस तक सचता का एक बिसे सभीहान चलना है अंदी पावली के पहले भी इस प्रकार का कारिक्रम करते हैं या अन्य आउईचनों में करते हैं या दपी पहले के तुलना में सुच भारत के पूरु तक अखंडर आमेड़ पाध्य राम नाम संकृतन के कारिक्रम होंगे. अब प्राहन में मध्यान में बारा बजे के बाद प्रधान मंत्री जी का और अन्य महान वहाओं का मुख्य मंदिर में प्रवेश होगा पोजा पहले से चल लए होगी उसके बाद कारिक्रम उष्ठान होंगे और लगभग एक बजे तक अंदर का कारिक्रम संपन्न हो करके एक बजे वहाँ पे संबोधन की देश से जो मंच बना होगा उस मंच पे आकर के फिर ये कारिक्रम आके चलेगा आप भी बोलेंगे पीम भी बोलेंगे तो ये कारिक्रम वहाँ के संपन्न होंगे संपन्न होने के बाद जो भी तीर चेतर जो भी तै करेगा उसके उनसरे कारिक कि यह कारिक्रम फिर अनवरत आगे विवस्था की दिस्थे क्योंकि हर राम भक्त युद्याना चाहता है तो उनके लिए भी फिर विवस्था वहाँ पर आगे कि बहुत जादा लाखों लाख की तादाद में लोग पहुंच सकते हैं तो किस तरह की तैयरी हैं पर 23 तारीक से पूरा प्रशासन समझ रहा होगा कि कितनी बड़ी संख्या में लोग कि अस्थाने अस्तर पर जो बिवस्था बनाई जा रही है हर राज्य में हर जन्पद में वे अगर उसकी बिवस्था के तता आएंगे तो किसी को भी कष्ट नहीं होगा अपने तरीके से पैदल न निकले क्योंकि उत्तर भारत में इसमें भी संख्या सी तलहरी चल लई है और भीड़ भाड़ होगी इसलिए लोग मेरा बिनम्बरन रोद होगा कि पैदल कोई न चले अपने बाहन स्वेम बुक न करें जो बिवस्ता अस्थाने अस्तर पर बनाई जा रही है वहाँ पे नियाज से जुड़े वे लोगों के द्वारा या अन्य संगटनों के द्वारा एक बिवस्ता बनाई जा रही है वहाँ से अपना कारिकरम भेज करके जब उनको वहाँ से कहा जा रहा तब ही वे लोग आएं रेलवे कुछ स्पेशल टेंस भी चलाएगी उन स्पेशल टेंस में भी आप अपना रिजर्वेशन करवा करके अज़ध्या आ सकते हैं तो वहाँ पे हम उनको बहतर सुगधा दे पाएंगे और आसानी से दर्शन करा पाएंगे क्योंकि क्यों अज़ध्या आना भर नहीं है जिस उद्देशे से आ रहे हैं कि रामदा का दर्शन कर सकें उस उद्देशे की पूर्ती भी होनी चाहिए तो इसके लिए वहाँ पे दर्शन के लिए प्रियाप्त ब्युस्ता की जा रही है वेरिकेटिंग दे जा रहे हैं अन्य कारिकरम हो रहे हैं तो कितना भी कोई करेगा तब ही दर्शन करने में एक ब्यक्तिको एक दिन में एक देव विग्रह का दर्शन करने में बहुत मेहनत करेंगे डJames लाग दो लाग तक लोग दर्शन कर पाएंगे जबकि आने के चुक्शों को लोग बहुत होँगे तो एक प्रियास धीरे धीरे करके जब भी उसर आएगा तो लोगों को हम लोग उस प्रकार की भी वस्ता देंगे देखें युद्ध्या के प्रतियाकरशन का क्या हो जैसे राम नौमी में अमूमन सत्रह के पहले हजारों में लोग आते थे पचास हजार साथ हजार तक लोग आते थे दर्शन करके असनान करके चले जाते थे देपत्सो के बाद कारिकरम में संख्या बढ़ती गई युद्ध्या में सुबिधा भी मिलती गई लोगों को लगा कि अब तो ठीक होगा इस वर से राम नौमी के उसर पर 35 लाक लोग आये थे इतनी बड़ी संख्या का युद्ध्या में आगमन इस बात को दिखाता है कि लोग हर सरधालो हर राम भक्त युद्ध्या आना चाहता है और उसके लिए उस प्रकार की सुविधा और बिवस्ता हम लोग देंगे एक और सवाल मन में आया आपने कहा कि प्रधान मंतरी लगभग 12 बजे के आसपास वहां पहुंच रहें तो क्या हमाने जो मुख्य गर्ब ग्रे है उसमें पहले से ही मूर्ती राम लला की 5 साल वाली भी जो अरूर योगी राज बना रहे है और छोटी वाली भी राम लला ज जन होगा उस एक घंटे के अविजन के अंदर उस सारे कुछ समपन हो जाएंगे योगी जी अब कुछ राजनीतिक प्रश्णू की ओर आना चाहते हूं मायवत्ती जी ने हाल ही में ये घोशना की कि वो अकेले चुनाव लड़ेंगी लोग सभा चुनाव में वो इंडिया आलायंस के साथ नहीं जाने वाली है उन पर भी बड़े प्रहार हुए कहा गया कि वो तो भार्तिय जनता पार्टी का फाइदा करने वाली है देखे हर राजनीतिक दल को अपनी रणिती तैक करने का अधिकार है और हम कैसे किसी राजनीतिक दल के बारे में बात कर सकते हैं क यह भारतिय जनता पार्टी की रड़नीती ही अपने आप तैक कर देगे हम लोग तो तब भी लड़े थे जब 17 में लोग अलग लड़े थे 14 में भी अलग लड़े थे 14 में दो नौ योकों की जोड़ी लड़ी थी 17 में भी फिर यह लोग लड़ने का प्रियास किये थे बीजे 17 में इन लोगों ने प्रदेश में एक महागड़बंदन भी बनाया था तो भारतिय जनता पार्टी प्रधान मंतरी मोधी जी के नित्रतों में तब भी लड़ी थी और अच्छे बहुमत के साथ भारतिय जनता पार्टी आगे बढ़ी थी जीती थी लेकिन हर पार्टी को अपना एजेंडा सेट करने और अपने रणिती को बनाने का पुरा दिका रहे हैं बीते दिन मायवती जी ने प्रेस कॉंफरेंस करके कहा कि वो अलग लड़ेंगी और मायवती ने गिरगिट कह दी आखिलेश आदव को अब आज अखिलेश आदव आये उन्हों का कि हम तो सप्टा देख रहे थे कि मायवती जी को पी-म बनाएंगे लेकिन वो किसी के दबाव में मेरे खिलाब बोल रही है और माना जा रहा है वो दबाव आप ही का है केंदर सरकार का सी बी आए अखलेश जी को इस वात के लिए धन्यवाद देता हूं कि कमसे का उन्होंने मेरा दवाव माना तो आपका असर वाला मान रहे है वो लेकिन अखलेश जी गेस्टाहोस कांड को समभतों भूल गये होंगे अखिर माया वतीजी के साथ तो उन्होंने ही किया था ना या इस मारकों के प्रती जिस परकार की सबदावली का प्रयोग उन्होंने उस समय किया था जब बारा में मुख्यमंत्री बने थे ये किसी से छुपा हुआ है क्या और ये बार बार तो कभी कॉंग्रेस के साथ जाते हैं कभी बियस पी के साथ जाते हैं कभी किसी और के साथ जाते हैं तो ये तो बार बार अपने आप वही चेंज करते हैं वही बदलते रहते हैं अपमा तो मायवती जी ने जो बोला है क्या बोला है मैंने पुरा बयान पढ़ा नहीं कुछ सुना नहीं लेकिन मुझे लगता है कि उनको जो अच्छा लगता होगा उनकी पालिटी के हित्मिस प्रकार कभी लड़ाई से आपको फायदा होगा ना सर अगर बीजेपी बीजेपी मोधी जी के नित्रतों में उत्तरपदेश के अंदर बहत्रीन प्रदर्शन करेगी किपनी सीट है सी में से हम तो असी में से सी लाने के पक्सदर है कि असी में से सी बीजेपी के पक्सदर है जब समाजबादी पार्टी और बहुजन समाज पार्ट मैंसे 64 सीट हम लोग तब भी जीते थे पर सही सही बताइए कि 80 सीटों वाला उत्तर प्रदेश जिसके लिए सबसे ज्यादा मेहनत सारे दल करते हैं वहाँ पर अगर वाकई बीएसपी, एसपी, कॉंग्रेस वगेरा सब मिल जाते एक साथ तो ये 50 की लड़ाई हो जाती प्रतिशत की देखे गठवंदन 19 में इन्होंने गठवंदन किया था परणाम क्या हुआ परणाम क्या था? उस समय नोंने दुस्परचार की सारी सीमाओं को लांग दिया था कॉंग्रेस ने और जनता के सामने सब दूद का दूद पानी का पानी हुआ आज ऐसा तो नहीं है कि कॉंग्रेस जो है इन सभी चीजों से जो है देश की जनता इसको देख नहीं रही है आज तो 19 से भी कभी कहीं आगे निकल चुके हैं आज दस वर्ष का प्रधान मंतरी मोदी जी के नेत्रतों में आज हर बेक्तिस विकार करता है कि आज 20 मंच पर भारत की प्रतिस्टा बढ़ी है आज हर बेक्तिस बात को मानता है देश के अंदर अच्छा यानि वर्ड क्लास जो है इंफरस्ट्रक्चर भारत के अंदर बना है पिछले 10 वर्ष के अंदर हर 31 पात को मानता है कि देश सरक्सित हुआ है और देश मोदी जी के निट्रतों में सरक्सित है और हर 31 पात को मानता है कि बिना भर्वाओ के welfare scheme काला आप फर गरीब को, हर गाउं को, हर किसान, हर नौज़मान और हर महला तक पहुचाने का कारे हुआ है किसने रोका था कॉंग्रेस को या अन्य दलों को इस परकार की वैलफेर स्कीम को चलाने से कल आपने देखा होगा कि नीती आयोग की जो रिपोर्ट आई है गरीवी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले लोगों के जीवन अस्तर में पिसले दस वर्स में किता अंतराया है 24 करोड से अधिक लोग गरीवी रेखा से मुक्तु हुए हैं भारत के अंदर बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ आज तक पर जुड़ने के लिए और तमाम सवालों के जवाब यह हम कह सकते हैं कि 22 जन्वरी से पहले नमस्कार आपके साथ मैं हूँ अंजना उमकश्यप और हमारे साथ राम मंदिर में 22 जन्वरी की तारीख जब प्रान प्रतिष्ठा होगी उस पर चर्चा करने के लिए उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित तिनात जी यहां पर जुड़ रहे हैं स्वागत है सर आपका आज तक बर बिरहा के सो परवत पिघले तब रगराई तुम घर आए बेला तो आ गई है आपके जीवन के लिए प्रभु राम की प्राण प्रतिष्ठा राम मंदिर का बनना क्या माहिने रखता है और आपकी सरकार के लिए क्या माहिने रखता है केंद्र सरकार के लिए, मोधी सरकार के लिए क्या मायने रखता है। का दंस को जहल लई थे, आज उससे मुक्त हो करके। हमारे बेदों ने अयुद्या को जिस सब्त पुरियों में से प्रथम पुरी के रूप में समानित किया। आज उसी आभा के साथ प्रणरस थापित हो रही है। 22 जनवरी को राम लला की प्रांट प्रतिष्ठा का ये समारो। मेरा मानना है प्रभूर तो सरोब्यापी हैं। सर्वत्र हैं, प्रम्पिता प्रमेश्वर हैं। लेकिन यह भारत और विश्वमानोता की लोक आस्ता और जन विश्वास की पुनर प्रतिष्ठा का भी ये आयूजन है। ब्यक्तिकत रूप से भी और इस जन आस्ता इस लोक आस्ता और जन विश्वास की प्रति लोक तंत्र का एक सामने नागरिक होने के नाते। हम सब का ये मनना है कि यह कार्य होना चाहिए था, पहले होना चाहिए था। लोगों ने राम की ताकत को नहीं स्विकारा, वही गलती की जो सास्त्रों में गलती करने वाले भुगत चुके हैं। और आज राम नाम से जिस भारत की कलपना नहीं किज़ा सकती है, बगवान राम की उस महत्वा को स्विकार करने के बाद, नयाय और सत्य की विजए अयोध्या के लिए हुआ है, और उस नयाय और सत्य की पनुरस्थापना का कारिक्रम, 22 जनवरी के कारिक्रम के माद्यम से हमें वहाँ देखने को मिलेगा। जन आस्ता का सम्मान किसी भी लोक तांत्रिक सरकार का कारे होना चाहिए और जन विश्वास पर खरा उतरना, अगर जन आस्ता, लोक आस्ता का आप सम्मान नहीं कर सकते हैं तो जन विश्वास पर खरा नहीं उतर सकते, एक दोसरे के पुरक हैं, और प्रधान मंत्री मोदी जी के नित्रतों में आज उनके मार्ग दर्सन में उनके नित्रतों में उस लोक आस्ता और जन्विश्वास की पुनर प्रतिष्टा हो रही है योगी जी पहले गलतियां की होंगी अब आपनों को सुझाव भी बहुत सारे मिल रहे हैं यहां पर हमने पूरा संपूर वो राम मंदिर का मॉटल भी लगाया है अलों कि बहुत अब लोग प्रिया हो रहा है लोग इसे योध्या नगरी से ही ले जा रहे है लेकिन यह बताएए कि अगर शिखर नहीं बन रहा है और उससे पहले प्राण पुतिष्ठा हो रही है तो क् पूर्ण नहीं है क्या गर्भ ग्रे का बनना पूर्ण नहीं माना जाता है मंदिर को देखे राम लला का प्रकटी करण हम जिस विग्रह को वहां स्थापित कर रहे हैं अनुष्ठान उस विग्रह का होता है और ऐसा नहीं कि ये पहली बार हो रहा है अयोध्या में जो कुछ भी कारिक्रम हो रहे हैं इस सनातन धर्म के सास्त्रोक्त पद्दती के अंसारी हो रहे हैं और सास्त्र परंप्राओं से भी चलते हैं तुसरा लोग हित में जन हित में परंप्राओं बनाई भी जाती हैं उन सास्त्रोक्त पद्दतियों का पालन करते हुए इन सभी चीज़ों को जो पोरों में भी हुए हैं और आगे भी होंगे उसी के अनुरूपे कारिक्रम भी और युद्ध्या का सिराम जन्भों में तीरचित न्यास के द्वारा प्रारंब किया गया है विपक्ष का तो कहना है कि अब चुनाव करीब है इसलिए आप लोग जल्दबाजी में कर रहे हैं अभी मंदिर का निर्मार पूरा नहीं हुआ है लेकिन दो तीन महीने बाद चुनाव है और इसे में शशी थरूर को मैं कोट करना चाहूंगी कॉंग्रस के नेता वो यह कह करके हम गुजरात मॉडल देश में लाएंगे विकास का फिर वो 19 में आये पुल्वामा की वज़े से अब वो राम मंदिर में प्राड़ प्रतिष्ठा करके बनना चाहते हैं हिंदय हृदू हिंदू हृदय समराथ और उससे वो चुनाव जीतना चाहते है तो इसलिए आप कि कॉंग्रेश ने 1989 में अपने चुनाव परचार अभ्यान का सुभारंब अयोध्या से किया था और क्या ये सच नहीं है कि कॉंग्रेश एक तरफ हिंदों को बेकूब बनाती थी और दूसरी तरफ मुस्लिम वोड बैंक से भी मों नहीं छोड़ पा रही थे बोड बैंक की राजनिती इसमें विपक्स ने किया है कॉंग्रेश जैसे दलों ने किया है बारतिय जनता पार्टी ने इसमें राजनिती नहीं कि हमने तो बार-बार कहा ना कि जो देश की आस्ता थी उस देश की आस्ता का हम लोगों ने सम्मान किया हम उसके पक्सदर थे आज भी है और जो भी लोग आस्ता का सम्मान करेगा वो जन विश्वास पर खरा उतरेगा के रहें कि बीजेपी संग का इवेंट हो गया है सर पांच लोग अंदर रहेंगे गर्ब ग्रे में हिंदू पंचांग से नहीं निकाली है आपने तित्इ आपने निकाला है countdown लोगसभाई election का देख कर देखे हिंदू परंपरा में सनातन धर्म की परंपरा में मकर संक्रांती के बाद सूर्य नारेण के उत्रैन में आने के उपरांत सुब मोहरत आते हैं कारिकरमों के और उसी को मान करके सास्त्रोक तो पद्दती से यह कारिकरम किया गया कॉंग्रेस को इस में तो आफर मिला था नक लेकिन आत करिये जब सोमनाद के मंदर की पुर्णस्तापना का कारिकरम हुआ कॉंग्रेस ने तो सायुजन का विरोत किया उस समय के प्रधान मंत्री उस कारिकरम मैं स्वयम तो नहीं गए लेकिन तद्कालिन राष्टपती को भी उन्होंने जाने से रोकने का प्रियास किया था आप नहरू जी की बात कर रहे है और राजिंदर प्रसाद जी की मैं कह रहा हूँ तक्टर राजिंदर प्रसाद जी उस कारिकरम में गए लेकिन ताथकालिन पृधान मंत्री नहरू जी ने प्रियास तो किया था सोयम तो नहीं गए लेकिन लोगे उनको भी रोकने का प्रियास किया कॉंग्रेस ने लंबे समय तक देश में सासन किया आखिर देश की सुतंतरता कैसी है मान बिंदों की पनरस्थापना का कारिकरम और फिर इसमें तो न्याय और सत्य की बात हमने हमें एक अस्थान के लिए प्रमाण देने पड़े जिसमें भारत की आस्था कहती थी कि यही राम जनम भूमी है लेकिन प्रभुराम ने चूंकि हमें मर्यादा का पार्ट पढ़ाया था इसलिए हमने मर्यादी ताचन करते भी वे सारे प्रमाण प्रस्तुत करते रहे हम लोग लड़े लोवर कोट में लड़े हाई कोट में लड़े सुप्रेम कोट में लड़े और अंदता सुप्रेम कोर्ट में पांच जज़ेश की एक पूर्ण पीठ ने अयोध्या की मामले को लेकर के एक सरो मसम्मत थैसला दिया तो ये नयाय और सत्ते की स्थापना का भी अभिहान है और उसी अभिहान के करम में आज अयोध्या का कारिकरम हो रहा है इसमें तो किसी को आपतीपती भी नहीं होने चीए अगर कहते हैं कि हम वहाँ जाकर क्या करेंगे ताली बजाएंगे तो इसके पीछे की सोच क्या है पॉंग्रिस कहती है कि आप लोग अपमान कर रहे हैं देखे हमने हर धर्माचारे को और हर अचारे को तीर्थ छेत्र ने उन्हें आमंत्र भेजा है और मुझे लगता है कि यह आउसर स्रे और प्रे का नहीं है यह आउसर मान अपमान का नहीं है चाए मैं हूँ एक सामने नागरिक है या इस देश का बड़ा सा बड़ा धर्मा चारे कोई भी प्रभुराम से बड़ा नहीं है हम सब राम पर आस्रित हैं राम हम पर आस्रित नहीं है हम इस बात को ध्यान में रखना होगा और राम से बढ़कर के कोई नहीं हम सब की विवस्ता राम के विगर नहीं चल सकती लेकिन राम तब भी तराम थे जब ये परंपराई नहीं थी उनके विरोत के पीछे आपको क्या वज़ा समझ में आती है देखे हर वेक्ति को अपनी बात बोलने का दिकार है लेकिन हम तो आज भी अंडोत करेंगे बिनम्र अंडोत करेंगे सभी पूजय संतों से जिनको तीर्चेत ने आमंतरन किया है या जो इस समय नहीं आपा रहे हैं वे कभी पदा रहे हैं हम सुनी सुनाई बातों बे बिस्वास न करें देखें पहले की अयुद्ध्या आज की अयुद्ध्या हम देखें कैसे अयुद्ध्या आज अपनी पुरातन वैवाओ के लिए पुनरस्ता पित हुई है ऐसा नहीं कि लोगों का उसर न मिलाओ 75 साल तो सभी लोगों को मिले थे 70 साल मिले थे, 60 साल मिले थे, 50 साल मिले थे क्यों नहीं लोगों ने किया लोग तो अयुद्ध्या का नाम लेने से डरते थे ये भी मैं आपसे समझना चाहती हूँ क्योंकि हम अंदोलन से जुड़े अलग-अलग लोगों से बात करते रहे आप अपने तरीके से अलग से जुड़े योगी जे एक तो आपका अपना जो आपकी गुरुजी का भी जुड़ा हो रहा आपका जुड़ा हो रहा लेकिन आयोध्या नगरी के तरफ कोई राजनेता जाने की हिम्मत नहीं करता था सब दूर रहते थे कि पता नहीं क्या दिक्कत हो जाए कोट का आदेश आया नहीं था लेकिन योगी आदित्यनाथ ने वहां पर दीपोच्छव का आयोजन शुरू कर दिया था यह जानते हुए कि यह सवाल पूछा जा सकता है कि मंदिर कब बिश्वास था अधोड़ी विश्वास था हुआ हम अगाराम सेयतों का निर्माण हो सकता है तो राम मंदिर का निर्माण भी होगा और इसने इसके पहले प्रभू के आगमन के पहले दिपोच्छव तो होने चाहिए आखिर दिपावली का आयुजन तेसे लिए होता है और सरकार आई ये मेरा सोभाग्य है क्यादणी प्रधान मंत्री जी की पेंड़ना से हम लोगों ने दिपाथ सो क्यायुजन के साथ साथ वहां की वन्यादी सुग्धाओं में सुधार करना प्रारंब कर दिया था चायवार रामजी की पेड़ी हो गुपतार घाड से लेकर के रामजी की पेड़ी नए घाड तक के निर्मान का कारिकरम हो वहां की सच्छता का कारिकरम हो वहां की फसाट की बियुस्था हो यहांने सभी कारिक्रमों को हमने इस किया और आज यही आयुद्ध्या है ना सिंगल लेन की सड़के थी आज आयुद्ध्या के अंदर फोर लेन की सड़क कलपना थी ना आज से दस साल पहले कोई इसकी कलपना ही नहीं करता था लड़के लटकते वे जूलते वे तारों के गुच्छे थे अभिवस्था थी गंदगी थी पिसली सरकारों ने तो बिजली के लिए वहां के लोगों को तरसाया तीन गंटे चार गंटे गंदगी मेट के धेर में वहां के लोगों को रुक रहने के लिए मजबूर किया कोई सुद्धाई वहां के लिए नहीं थी घाटों में गंदगी कमबार रहता था आज अंदर की फोर लेन की कनेक्टिविटी है बाहर हर और से आप लखनों से जाएं गोरकपुर से आएं वारानसी से आएं प्रियागरास से आएं फोर लेन की कनेक्टिविटी से वह भी जुड़ चुका है और यहीं नहीं अयोधिया मीटर गेज से जुड़ा बता चोटी लाइन रेल की जाती थी बाद में ब्रॉड गेज बनी अब रेलवे की डवल लाइन से जुड़ चुका है इंटरनेशनल एरपोर्ड बन गया है और अयोधिया में सर्यू जी में उस लोग गोली चलाते थे आज सर्यू जी में कुरुफ चलना है कोई कल बना कर सकता था आज ये भी हो रहा है और इतना सब कुछ होने के बाब जोद एक चीज आप अन्वह किये होंगे देखिए आप लोग तो पबलिक के बीच में जाते हैं सीधे आप लोगों का कनेक्ट है इतने लोग घटाए गए होंगे उनका पुनरवा स्वा होगा अक्सर होता है कि छोड़ी छोड़ी बातों को लेके लोगों में अन्रेस्ट होता है अयोध्या में इतने बड़े इतना इंफ्रास्ट्रॉक्चर का कारे हुआ लेकिन कहीं कोई अन्रेस्ट नहीं है हर वेक्ति में संतुस्ती है क्योंकि हर वेक्ति अयोद्ध्या के लिए और प्रभुराम के लिए ही जीता है और सब के मन में है कि यह काम जो काम पहले होना छहीए था ओड़ काम आज हुआ है तो स्वभाई कृप से आज अजन्मानस की जो आज की जो मानसिक्ता में प्रिवर्टन आया है अयोध्या के यहाँ इसलिए संभव हो पाया क्योंकि डबल इंजन के सरकार के नेते भी साब थी और नेत भी साब थी अब तो दिन बहुत करीब आ रहा है दो सवाल पूछ रहे हैं उसका जवाब दे दीजेगा यह किसका इडिया था कि राजनितिक महमानों को हमें बुलाना चाहिए आप से चर्चा तो ही होगी आप मुख्यमंत्रिय किसका इडिया था कि उनको बुलाना चाहिए दूसरा, राहूल गांदी ने कहा है कि ये पुलिटिकल इवेंट है बाइस जन्वरी को, वो कह रहे हैं कि जो लोग गर्वग्रे में होंगे, उसमें प्रधान मंत्री होंगे, योगी जी होंगे, मोहन भागवत संग प्रमुख हैं, जो गवर्नर सब बीजेपी से जुड़े ह तो कि ये पुलिटिकल इवेंट है, दोनों प्रश्णों पर आपका जाएं, उनको पॉलिटिकल इवेंट बनाने से किस ने रोका था, आकर कॉंग्रेस ने उनिसो सेंटालिस से लेकर के और एक लंबे समय तक सासन किया, राहुल जी स्वयम भी 2004 से लेकर के, 2014 तक, इस देश की सत्ता के सिर्मौर के रूप में, बैक डॉर से कमांटो संचालित करते ही थे, किसी से छुपा हुआ है क्या, हाँ वालग विस्या है कि उन्होंने कुछ इवेंट संसद में किये कि संसद की आउमाना करते हुए, बिल्की परतियों को वहाँ फाड़ने का काम जरूर किया था, क्या ये इवेंट ही था, ये कॉंग्रेस का इवेंट है, वे संविधान का अपमान करते हैं, संविधानिक संस्ताओं का अपमान करते हैं, भारत की लोकास्ता का अपमान करते हैं, भारत की जन्बिश्वास पर कुठारा घात करते हैं, मैंने पहले भी कहा प्रभुराम का रामलला की रूप में अपनी जन भूई में पुनर प्रतिष्ठा का कारिकरम होना ये प्रान प्रतिष्ठा का ये समारो भारत के लिए और सनातन धर्माबलंबियों के लिए तो गौरब का भी सहही देश और दुनिया के अंदर जितने भी कुछली सबिता और संस्कृति के अन्याई होंगे उन सब के लिए भी आसा की एक नई करण है राजनितिक महमानों वाला सवाल का जवाब आपने नहीं दिया आपने उनको तलवार की नोक पर चड़ा दिया कि आए तब भी उनको एक तरह से ये मानना पड़ेगा कि राम सब के हैं दिश्टिकों लोगों के अलग-अलग हो सकते हैं जाकी रही भावना जैसी प्रभु मूरत देखी तिन्य तैसी राम हमारी आस्ता के प्रतीक हैं तो हम उनको परमपिता परमेश्वर के रूप में मानते हैं हमने उनके महत्तों को समझा जाना है इसलिए जीवन भ समझ पाए क्योंकि उनको सत्ता प्यारी है और सत्ता के अतर सोच भी नहीं सकते हैं लोग आस्ता क्या होती है और जन विस्वास क्या होता है या अगर कॉंग्रेस ने समझने का प्रियास क्या होता ना ये दुर्गत ही नहीं जेलते हैं और इसलिए हर उस ब्यक्तिकों उस का कारेकरम में आमंत्रन होना चाहिए और ये से राम जन्मों में तीर्थ छेत्र का आयोजन है। उन्होंने अपना निमंत्रन दे करके अपने कर्तब्यों का निर्भान किया है। अलग-अलग समय में लोग आएंगे, हम लोग भी अंडोत कर रहे हैं, ये प्रान प्रतिष्टा समारों के बाद सभी लोगों को आउसर मिले आउद्या में राम जन्भूमी का दर्शन करने के लिए, और वहां की विवस्ता से राम जन्भूमी तिर्चितर नियास देख रहा ह हाँ, उतरप्रदेश में कोई आएगा, अच्छी नियत से आएगा, प्रभू के दर्शन करने की नियत से आएगा, उनके दर्शन करने में और वहां तक पहुचाने में हम लोग एक सहभागी हो पाएंगे, उनको कहीं भी कोई समस्या ना आने पाए, ये जिम्मेदारी हम ल लेता आए, वहां पर दर्शन के लिए आए, पर आपने सवाल का जवाब देते हुए योगी जी, सवाल ये था कि कॉंग्रेस कह रही है कि ये एक राजनीतिक आयोजन है, आपने कहा वो भी कर सकते थे राजनीतिक आयोजन, आपने खंडन नहीं किया, ये मैंने कहा ना, कि उनका दरिश्टिकूर्ण राजनीतिक सत्ता पर है, हमारा दरिश्टिकूर्ण लोक आस्ता को सम्मान देने का है, और जन विश्वास का सम्मान करने का है, तो हम लोग उस अभिहान के साथ इस रूप में जुड़े हैं, माने उच्छतम नयाले के आदेस पर से राम जन भू उमित तीरत छेतर नयास का गठन हुआ है, अंदर के सारी विवस्ता यह ट्रस्ट ही करेगा, और ट्रस्ट आमंतर्ण करने के लिए स्वतनतर है, ट्रस्ट ने जिन्हें आमंतित किया है, वे सब हमारे अथिति होंगे, क्योंकि हमारे राज्य में आएंगे, क्योंकि राम के प्रतीष एक हमारी आस्ता, दूसरा उत्तर प्रदेश के अंदर, उत्तर प्रदेश के अंदर किसी भी रूप में, अगर उत्तर प्रदेश को आगे बढ़ने के लिए कोई रास्ता कहीं से निकलता है, तो हमें उस औसर से बंचित नहीं रहना चाहिए, और अईध्या का लेकिन आप सबको हुमिलिटी के साथ कह रहें कि आप लोग जब मौका लगे जरूर आई एक और बात बहुत सोचल मीडिया के जरीए भी फैल रही है और संजय राउट जो की सांसद है शिव सेना उधव ठाकरेगोट के उन्होंने भी उठाए वो कह रहें कि जहां पर स्थान जो गुंबत के नीचे जगर थी जहां पर है वहां पर गर्भग्रे नहीं बन रहा है आप लोग गर्भग्रे दूर बना रहे हैं मंदिर के ऐसा क्यों हो रहा है उसा प्रशन उठा रहें अगर आप जानकारी दे सकें तो दर्शन करने के लिए आये थे संजे राओत भी आये थे रोधोजी भी आये थे और उस समय आकर कि उन्होंने वहां पर तमाम गोशनाएं भी की थी उस समय अपने अमुले सुझाव देव होते हैं देखे अंगुर खटे हैं अब ये आभ तो कोई वहीं बोल सकता है मैंने का अभी ब्भाटी की सुतंतरता सब को है इसके बारे में कोई कटना ही नहीं है हमारी पूरी लडाई वही थी राम लला हम आएंगे मंदिर वही बनाएंगे और मंदिर वहीं पर बन रहा है पर फिर वही है ना सर कोट का फैसला है मैंने का ना फैसला तो कोट का है वो कह रहे है कि बीजेपी क्रेडिट ले रहे है यह पूरा कोट के फैसले को पहले भी करवाये जा सकता था पेंडिंग क्यों डाला गया था क्यों नहीं आप पहले भी कर रहे थे मतलब किसी और पार्टी की सरकार होती तो जरूरी नहीं है कि निर्ने में बाधान नहीं डाला जाता था ही देरी का काराण नियाले नहीं पार्टियां थी वैं चाती नहीं थी कि इसका निर्ने हो इसका फायदा मिले गा 24 में 24 के चुनाओ में पाइदे और नुक्सान का नहीं पर मिलेगा जो देश की आस्ता का सम्मान करेगा वह जन विश्वास पर खरा उतरेगा अच्छा एक हो गया आंदोलन से जुड़े हुए लोग जिनको श्रे दिया जाता है दूसरा क्या आप भारतिय जनता पार्टी आप ये कह रहे हैं कि पार्टी को भी श्रे है देखे रामजन भूमी का आंदोलन एक ऐसा आंदोलन है 1528 से ले करके 2019 तक जब तक मनिय उच्छतम ने आईले ने फैसला नहीं दे दिया तब तक इस आंदोलन के लिए निजनतर आबरेज च्छे से साथ वर्स के अंतराल में एक बड़ा आंदोलन होता था एबरेज अगर आप देखेंगे च्छेतर बार बड़े आंदोलन होएं बड़े संघर्स होएं हैं 1528 से ले करके इन लगभग 590 वर्स के अंदर 490 वर्स के अंदर इतने बड़े आंदोलन औभियान चलते रहे ये चीज़ें दिखाती हैं कि एक लंबे समय तीन लाग से धिक राम भक्त सईद हुए इसमें संत भी थे राजे रजवारे भी थे सामाने भक्त भी थे महलाएं भी थी पुरुस भी थे जो राम जनम भूमी के लिए अपने आपको उन्होंने बलदान कर दिया दुनिया के अंदर इस परकार कोधान देखने को नहीं मिलेगा जो अयुद्ध्या की दिस से हम सब को देखने को मिला हाँ आंदुलन कभी विपरीत परस्तितियां थी कई सम परस्तितियां थी लेकिन निर्ड़े और निर्ड़े के बीच में फसा वा था 1885 के बिटिस कालखंड में नियाले के अदिश को आप पढ़े न कोट स्विकार कर रहा है केस्तान हिंदों का है बिटिस कावर्मेंट है लेकिन एक लंबा समय हो गया है अब इसमें कोई निर्ड़े हम देंगे तो उसको फिट छोड़ते हैं लेकिन इसके बाद जो चीज़ें आगे आएं और लोगों को भी तो मौका मिला था क्यों नहीं उन्होंने अपने समय में इसको किया उनको भी आगया आना चाहिए था आज दो सार उपन करने से नहीं काम चलने वाला है आज जब देश एक अच्छी दिसामे जा रहा है सारे लोग उस दिसामे एक सकारत्मक भाव के साथ आगे बढ़ रहे है मुझे नहीं लगता है किसमें किसी भी प्रकार की कोई कंट्रोवर्सी पैदा करने का कोई उसर होना चाहिए योगी जी अब आपकी भूमिका पर आते है ऐसा लोग मानते हैं कि आप बीजेपी के पूरे क्यारेक्टर को पूरा सूट करते हैं वो इसलिए क्योंकि आपका रहने का धंग भगवा रंग जो आप धारन करके रखते हैं चारों तरफ से आपका बुल्डोजर चलाना आपका उत्तरप्रदेश क्या देश भर को राममय करना जिससे आपको लगता है इस लहर से फिर हिंदू वोटर भी और प्रभावित होकर नहीं जाएगा दो हजार चौबिस तक तो आप एक तरह से बीजेपी के पूरे क्यारेक्टर को पूरा सूट करते हैं और उस कड़ी में अगर हम राममंदिर को देखें तो आपने भी पूरी ताकत जोग दी है इसी के जरीए आप बीजेपी को जितना लाब चौबीस के लिए दिलाना सकते हैं वो आप दिलाने की कोशश कर रहे हैं क्या मैं सही नहीं हूँ देखें मैं तो इस पूरे अभिहान का एक सिपाई हूँ और सिपाई की रूप में हम लोग राजनीती में आये हैं मुल्यों और आदर्सों के साथ राजनीती हमारा पेसा नहीं है उन मुल्यों और सिद्दान्तों के साथ आए हैं उन्हीं मुल्यों और सिद्दान्तों के साथ कारे कर रहे हैं कारे करते रहेंगे पर आप में कैसा क्या है जो बाकी मुख्यमंत्रियों में नहीं है आपको हर जगा प्रचार के लिए ले जा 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 रहा है सभी मुख्यमंत्री सभी मुख्यमंत्री एक दोसे राज्य में परचार के लिए जाते हैं और हर एक के सयोग के लिए एक दोसे के राज्यों में जाते हैं हमारी राज्य में चुना होते हैं, हमारी राज्य में भी अन्ने राज्यों के मान्ने मुख्यमंत्री गणाते हैं, केंद्रिय ननेता गणाते हैं ऐसे ही अन्य राज्यों में होता है तो हम लोगों का उसर मिलता हम लोग भी जाते हैं तो ऐसा नहीं है सभी लोग एक दोस्य के स्वयोग करने के लिए जाते हैं हाँ कुछ चीजें तो अगर भगवा कलर में इतना अकर्षन है तो मैं चाहूंगा पुरा देशी भगवा में होना चाहिए तो अगर उसे हम देखें ऐसा लगता है कि योगी आदितनाथ बाइस जन्वरी के लिए या फिर एक साल के लिए दो साल के लिए नहीं सोच रहे हैं आपने जिस तरह के प्रोजेक्ट की शुरुवात की है ये क्या पचास वर्ष का प्रोजेक्ट है मतलब आप अयोध्या नगरी को पचास वर्ष आगे कैसा देख रहे हैं लिएकि अयोध्या को अभी भी हम लोगों ने अयोध्या को वास्तों में के लिए एक छोटे से नगर की रूप में जाना है इमानदारी से अगर इस पर लोग सोध करें तो यह विश्वकी सांसकर्तिक राज़दानी है विश्वकी मनुष्य पहला मनुष्य और मनुष्य की परंपरा की सुरुवात यहीं से सुरू भी होती है अयोध्या उसकी प्रतम भूमी है अधार भूमी है मनों से मानो और फिर वहीं से परंपरा आगे बढ़ी है मनों के किते पुत्र थे उसके अनसार अगर आप देखेंगे तो अलग-अलग द्वीप उन्हें के उस पर माने गए हैं आप भारत के प्राचीन इत्यास को ठाके देखें तो आप कोई सारी चीजें जनकरी में आ जाएंगे अयोध्या प्रभुराम कि पावन जन भूमी है यह तो हम सब जान रहे हैं उत्तर भारत को सबसे उर्वरा भूमी बनाने का स्रे हम मा गंगा को देते हैं और गंगा को इस उत्तर भारत में लाने वाले कौन थे भागिरत वे भी अयोध्या में थे महराज दलीब भी वहीं पैदा हुए थे महराज अज भी वहीं पैदा हुए थे मानधाता भी वहीं पैदा हुए थे एक लंबी परंपरा है जैन परंपरा के तिर्थंकरों को आप देखेंगे यह परंपरा भी वहीं से निकलती भी दिखाई देती है जड़ भरत हो या फिर उसके बाद की परमप्राएं इस सब वहीं से निकलती है और अयुद्या के इस महित्यों को कमतर आखने का प्रियास जो विश्व के इत्यास की मुमी है जिसे सम्मान बहुत पहले मिलना चाहिए था आज प्रधान मंतरी मोदी जी के करण वह सम्मान अयुद्या को प्राप्त हो रहा है और हम लोगों को इस बात को मनना चाहिए कि हमें अयुद्या के इस महित्यों के माद्यम से भारत की यानि एक ग्लोबल ब्रांडिंग का एक आउसर मिला है हम लोगों को लेके आएं देखे हम लोग उसके महत्यों को अभी भी वो बहुत कर रहे हैं अंडरस्टिमेट कर रहे हैं 2017 में हम लोगों ने आयुद्या में दिपोत्सों के आयुजन को किया था 2018 में अधने प्रधान मंतरी जी की प्रिणा से यह हुआ कि अयुद्या के साथ उन देशों को जोड़ो जिन देशों से भारत की सांस्कृतिक समंदर रहे हैं या हैं आज भी हैं जो अपने सुत्र को जोड़ते हैं तो साउथ कोरिया की फस्ट लेडी हमारे आयुजन का चीप गेस्ट बनी थी उनका पर एक डेलिकेसन आया था यहां पे और उन्होंने इस बात को कहा कि अयुद्या की राजकुमारी कि हम वनसज हैं साउथ कोरिया में और अयुद्या की राजकुमारी कैसे वहां गई जल मार्ग से हमारी सरकार ने अयोध्या के लिए दिस से जल मार्ग को हम प्रारंब कर सकें इसके लिए इनलैंड वाटर वे अथोर्टी का गठन भी कर दिया है हम लोग लेके जा रहे हैं हल्दिया तक जोडने के लिए फिर वहां से आगे बढ़ने के लिए और अयोध्या की राजकुमारी रतना जल मार्ग से साउत कोरिया पहुची थी आज की वहां की जो परंपरा है बड़ी परंपरा वहां पर उन्हें अपनी दादी मा के रूप में संबोधित करके सम्मान देती है और उन्ही की स्मिर्थी में किम हो जो पार्क है अयुद्या का वो हम लोगों ने वहाँ पे स्तापित किया है ऐसे ही थाइलेंड में आप देखें राजा राम है महां के परमपर अपने आपको राम से जोड़ती है वहां के जो निशनल हाइवेज है वे सब राम के नाम पर है रामा वन रामा टू राम के नाम पर है राजा ने अपना जो पैलिस था ग्रेंड पैलिस उसको उन्होंने रामेंड को दान किया थाई रामेंड के सभी चित्रों को उस पर उकेर करके उन्हें राम को सम्मान दिया ये थाई लेंड का है थाई लेंड की जो पुरानी रासधानी थी जो बाद में मैंनमार के साथ युद्ध के दोरान च्छतिग्रस्त हो गई थे वह अजुद्या थी आज भी उन्होंने सम्मान दिया यह अपनी परंपरा को कहां से लोग जोड रहे हैं राम के साथ आप इंडोनेसिया में देखे इंडोनेसिया में दुनिया के सरवाधिक मुसल्मान रहते हैं लेकिन उंडोनेशिया में वे लोग आज भी राम एड़ के साथ जुड़े हैं, हमने उंडोनेशिया की राम लिल्ला को भी आमंतित किया है इस दोरान आयुद्या में, आब उनके पात्रों से बात करिये न, वे सभी राम को अपना दर्स मानते है, समस्या यह है कि जो है, जो अतकचड़ा ग्यान होता है ना वो बेक्तिय को भरमित कर देता है और जिन लोगों ने भारत को भारत के बारे में कभी जानने का इमानदरी से प्रियास नहीं किया वही लोग भारतियता पर भारत की प्रमप्रा पर भारत की महपुरसों पर भारत की अरहदे देवों पर प्रस सreu करथिक राजदानी है। और उस सांस्कर्तीक राजदानी की रूप में उसकी पुनरस्थापना होनी ही है। आपने भी कहा कि राम लाला हम आैंगे मंदिर वहीं बनाएंगे आप लोगों का नारा था। संग परिवार को और नारा है। काशी मत 요ाइघ या उस पर और मर्यादित तरीके से उसमें न्याए और सत्ते की विजए प्राप्त की है यहां के मामले भी अब इस सब जूडिस हैं न्याले में आप न्याले के सामने अपने परमाण प्रस्तुत करेंगे कि आपी के राज्य की बात है बाकी दोनों जगे पर आप लोग कोई तारीक देने वाले हैं और देखे वह हैं वही जो राम रसी राखा प्रभो को अपनी लेला को बितर रसने दीजिए पर खुशी आपके शिपती नहीं है चेहरे पर आते ही बात प्रभो अपनी लीला को स्वेम करेंगे चुनावी पॉलिटिक्स पहले अगर एक विपक्षियों को अगर एक संदेश आपको दिना हो राम मंदिर से जुड़ी एक और चीज मैं आपसे जानना चाहती हूँ यह यजमान और मुख्य यजमान की बात क्या है योगी जै तीरत चेतर ने सिराम जनभो में तीरत चेतर नैस ने यजमान बनाए हैं प्रधान मंतरी मैं सकता हूँ जिसको भी उनको चित लगता है उनको अपने यजमान बना करके उन्होंने इस पूरे कारिक्रम को आगे बढ़ाया है कर दें के उनको चूरे कारिक्रम के बारे में कुछ जानकारी आप दे पाएंगे 12 बजे शुरू हो रहा है 12 बार बीस में प्रांट प्रतिष्टा का काम होगा अगर थोड़ा बहुत जानकारी जो दरशक उस दिन इंतजार करेंगे टीवी के सामने आपने चुटी की घोशन करी दी है देखे उत्तर प्रदेश में उस दिन जो है सारजनिक आउकास भी रहेगा उससे पहले अनेक कारिक्रम चलना है जैसे चौदा से लेकर कि एक इस तक सच्छता का एक बिसे सभिहान चलना है अंदिपावली के पहले भी इस प्रकार का कारिक्रम करते हैं या ने आउज से सोला जनवरी से लेकर के बाइस जनवरी के माध्यान के पूर तक अखंडर आमेड पाढ़ राम नाम संक्रतन के कारिक्रम होंगे अपराहन में मध्यान में बारा बज़े के बाद प्रधान मंत्री जी का और अन्य महनुहाओं का मुख्या मंदिर में परिवेश होगा पोजा पहले से चल ले होगी, उसके बाद एक कारिक्रम उष्ठान होगे, और लगबग एक बज़े तक अंदर का कारिक्रम संपन्न हो करके, एक बज़े वहाँ पे संबोधन की देश से जो मंच बना होगा, उस मंच पे आकर के फिर एक कारिक्रम आके चलेगा. आप भी बोलेंगे, पी-म भी बोलेंगे. तो ये कारिक्रम उष्ठान होगे, उसके उनसारी कारिक्रम होगे. और उसके बाद फिर दो बज़े के बाद से जो आगत, पुझे संतजन है, अथितिगण है, दर्शन करेंगे, उन्दर जाकर के दर्शन करते वे निकलते जाएंग उनका प्रस्तान होगा. ये सभी कारिक्रम उष्ठान होगे. ये कारिक्रम फिर अनवरत आगे बिवस्था की दिश्थे, क्योंकि हर राम भक्त युद्याना चाहता है. तो उनके लिए भी फिर बिवस्था वहाँ पर आगे. क्योंकि बहुत जादा, लाको लाक की तादाद में लोग पहुँच सकते हैं, तो किस तरह की तारी है? और भीड़ भाड़ होगी. इसलिए लोग मेरा बिनम्बरंडोद होगा कि पैदल कोई न चले, अपने बाहन स्वेम बुक न करें. जो बिवस्था अस्थाने अस्थर पर बनाई जा रही है. वहाँ पे न्याज से जुड़े वे लोगों के द्वारा या अन्य संगटनों के द्वारा एक बिवस्था बनाई जा रही है. वहाँ से अपना कारिकरम भेज करके जब उनको वहाँ से कहा जा रहा तब ही वे लोग आएं. रेलवे कुछ स्पेशल टेंस भी चलाएगी. उन स्पेशल टेंस में भी आप अपना रिजर्वेशन करवा करके आयुद्या आ सकते हैं. तो वहाँ पे हम उनको बहतर सुब्धा दे पाएंगे और आसानी से द्रसन करा पाएंगे. क्योंकि क्यों आयुद्या आना भर नहीं है. जिस उदेसे से आ रहे हैं कि रामला का द्रसन कर सकें. उस उदेसे की पूरती भी होनी चाहिए. तो इसके लिए वहाँ पे द्रसन के लिए प्रयाप्त विवस्ता की जा रही है. वेरिकेटिंग दे जा रहे हैं. अन्य कारिकरम हो रहे हैं. तो कितना भी कोई करेगा तब भी द्रसन करने में एक बेक्तिको एक दिन में ए तहिरे दहिरे करके जब भी उसर आएगा तो लोगों को हम लोग उस परकार की भी वस्ता देंगे। देखे युद्ध्या के पृते आकरशन का क्या हो जैसे राम नौमी में अमूमन सत्रह के पहले हजारों में लोग आते थे। पचास हजार साथ हजार तक लोग आते थे दर्शन करके असनान करके चले जाते थे। देपत्सो के बाद कारिकरम में संख्या बढ़ती गई आयुद्ध्या में सुबधा भी मिलती गई लोगों को लगा कि नहीं अब तो ठीक होगा। इस वर्स राम नौमी के उसर पर पैंतिस लाक लोग आये थे। इतनी बड़ी संख्या का युद्ध्या में आगमन इस बात को दिखाता है कि लोग हर सरधालो हर राम भक्त युद्ध्या आना चाहता है और उसके लिए उस प्रकार की सुविधा और पिवस्ता हम लोग देंगे। एक और सवाल मन में आया आपने कहा कि प्रधान मंतरी लगभग 12 बजे के आसपास वहां पहुँच रहे हैं तो क्या हमाने जो मुख्य गर्ब ग्रे हैं उसमें पहले से ही मूर्ती राम लला की 5 साल वाली जो अरूर योगी राज बना रहे हैं और छोटी वाली भी राम लला के अंदर उस सारी कुछ संपन हो जाएंगे योगी जी अब कुछ राजनीतिक प्रश्णों की ओराना चाहती हूं मायवती जी ने हाल ही में ये घोशना की कि वो अकेले चुनाव लड़ेंगी लोग सभा चुनाव में वो इंडिया अलाइंस के साथ नहीं जाने वाली हैं उ और हम कैसे किसी राजनीतिक दल के बारे में बात कर सकते हैं किस सदिकार से हम बोल सकते हैं अब को फायदा होगा बीजेपी को फायदा होना है क्या नुकसान होना है या भारतिय जंता पार्टी की रणनीती ही अपने आप तैक कर देगे हम लोग तो तब भी लड़े थे चौदा में भी अलग-लग लड़े थे, चौदा में दो नौ योकों की जोड़ी लड़ी थी, सत्रा में भी फिर ये लोग लड़ने का प्रियास किये थी बीजेपी से, उन्नीस में इन लोगों ने प्रदेश में एक महागड़बंदन भी बनाया था, तो भारतिये जनता पार्टी प्रधानमंतरी मोधी जी के नित्रतों में तब भी लड़ी थी, और अच्छे बहुमत के साथ भारतिये जनता पार्टी आगे बढ़ी जीती थी, लेकिन हर पार्टी को अपना एजेंडा सेट करने और अपने रणनी ते को बनाने का पुरा दिका बीते दिन मायवती जी ने प्रेस कॉंफरेंस करके कहा कि वो अलग लड़ेंगी और मायवती ने गिरगिट कह दी आखिलेश आदव को अब आज अखिलेश आदव आए उन्हों का कि हम तो सप्टा देख रहे थे कि मायवती जी को पी-म बनाएंगे लेकिन वो किसी के दबाव में मेरे खिलाब बोल रही है और माना जा रहा है वो दबाव आप ही का है केंदर सरकार का सी बी आए अखिलेश जी को इस वात के लिए धन्यवाद देता हूं कि कम से को उन्होंने मेरा दवाव माना तो आपका असर वाला मान रहे हैं वो लेकिन अखिलेश जी गेस्ट होस कांड को समभा तो भूल गए होंगे अखिर मायावतीजी के साथ तो उन्होंने ही किया था ना या इस मारकों के प्रती जिस परकार की सबदावली का प्रयोग उन्होंने उस समय किया था जब बारा में मुख्यमंतरी बने थे ये किसी से छुपा हुआ है क्या और ये बार बार तो कभी कॉंग्रेस के साथ जाते हैं कभी बी-एस-पी के साथ जाते हैं कभी किसी और के साथ जाते हैं तो ये तो बार बार अपने आप वही चेंज करते हैं वही बदलते रहते हैं अपना तो मायवती जी ने जो बोला है क्या बोला है मैंने पुरा बयान पढ़ा नहीं कुछ सुना नहीं लेकिन मुझे लगता है कि उनको जो अच्छा लगता होगा उनकी पार्टी के इत्म उस प्रकार के लिए अगर बीजेपी access वान कंडिडेट विजेपी बीजेपी बिजेपी मोदी जी के नेत्रतों में उत्तर देषगेंदर बहत्रीन प्रदर्शन करेंगा इसेसे हम तो eternity sati मैं से aaşि लाने के पक्सदर है कि essa से सी जीवीजेपी के पक्सदरें 80 में से 64 सीट हम लोग तब भी जीते थे पर सही सही बताइए कि 80 सीटों वाला उत्तर प्रदेश जिसके लिए सबसे ज़्यादा मेहनत सारे दल करते हैं वहाँ पर अगर वाकई BSP, SP, कॉंग्रेस वगेरा सब मिल जाते एक साथ तो ये 50 की लड़ाई हो जाती प्रतिशत देखे गठवन्दन 19 में इन्होंने गठवन्दन किया था परणाम क्या हुआ परणाम क्या था उस समय इन्होंने दुस्परचार की सारी सीमाओं को लांग दिया था कॉंग्रेस ने और जनता के सामने सब दूद का दूद पानी का पानी हुआ है अज ऐसा तो नहीं है कि कॉंग्रेस जो है इन सभी चीजों से जो है देश की जनता इसको देख नहीं रही है आज तो उननीस से भी हम कभी कही आगे निकल चुके हैं आज दस वर्स का प्रधान मंतरी मोदी जी के नेत्रतों में आज हर बेक्तिस विकार करता है कि आज बैस्विक मंच पर भारत की प्रतिष्ठा बढ़ी है आज हर बेक्तिस बात को मानता है देश के अंदर अच्छा यानि वर्ल्ड क्लास जो है इंफरस्ट्रक्चर भारत के अंदर बना है पिछले दस वर्स के अंदर हर 32 बात को मानता है कि देश सुरक्सित हुआ है और देश मोधी जी के नित्रतों में सुरक्सित है और हर 32 बात को मानता है कि बिना भाव के वैलफेर स्कीम कालाब हर गरीब को, हर गाउं को, हर किसान, हर नौजवान और हर मेला तक पहुचाने का कारे हुआ है किसने रोका था कॉंग्रेस को या अन्य दलों को इस परकार की वैलफेर स्कीम को चलाने से कल आपने देखा होगा कि नीती आयोग की जो रिपोर्ट आई है गरीवी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले लोगों के जीवन अस्तर में पिसले दस वर्स में कितना अंतराया है 24 करोड से अधिक लोग गरीवी रेखा से मुक्तु हुए हैं भारत के अंदर बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ आज तक पर जुड़ने के लिए और तमाम सवालों के जवाद यह हम कह सकते हैं कि 22 जन्वरी से पहले नमस्कार आपके साथ मैं हूँ अंजना उमकश्यप और हमारे साथ राम मंदिर में 22 जन्वरी की तारीख जब प्राण प्रतिष्ठा होगी उस पर चर्चा करने के लिए उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित तिनाप जी यहाँ पर जुड़ रहे हैं स्वागत है सर आपका आज तक पर बिरहा के सब परवत पिघले तब रगराई तुम घर आए बेला तो आ गई है आपके जीवन के लिए प्रभु राम की प्राण प्रतिष्ठा राम मंदिर का बन्ना क्या माइने रखता है और आपकी सरकार के लिए क्या माइने रखता है केंद्र सरकार के लिए मोधी सरकार के लिए क्या माइने रखता है देखिए अयोध्या जिसे कुछ लोगों ने अपने बेक्तिकद द्वेस और संकिंडता का सिकार बनाने का प्रयास किया था जिस उपेक्सा का दंस को जहल लई थे आज उससे मुक्त हो करके हमारे बेदों ने अयोध्या को जिस सब्त पुरियों में से प्रथम पुरी के रोप में सम्मानित किया आज उसी आभा के साथ पनरस्थापित हो रही है 22 जनवरी को राम लला की प्राण प्रतिष्ठा का ये समारो मेरा मानना है प्रभूर तो सरोब्यापी हैं सर्वत्र हैं परम्पिता परमेश्वर हैं लेकिन यहाब भारत और विश्वमानोता की लोक आस्ता और जन विश्वास की पुनर्प्रतिष्ठा का भी ये आयूजन है ब्यक्तिकत रूप से भी और इस जन आस्ता इस लोक आस्ता और जन विश्वास की परतिष्ठा का एक सामन्ने नागरिक होने के नाते हम सब का ये मनना है की यह कारिया होना चाहिए था पहले होना चाहिए था लोगों ने राम की ताकत को नहीं स्विकारा वही गलती की जो सास्तरों में गलती करने वाले भूकट चुके हैं और आज राम नाम से जिस भारत की कलपना नहीं किजा सकती है वगवान राम की उस महित्वा को श्विकार करने के बाद नियाय और सत्य की विजाय अयुद्या के लिए हुआ है और प्रधान मंत्री मोदी जी के नेत्रतों में आज उनके मार्क दर्शन में उनके नेत्रतों में उस लोक आस्ता और जन्विश्वास की पुनर्प्रतिष्टा हो रही है योगी जी पहले गल्तियां की होंगी अब आपनों को सुझाव भी बहुत सारे मिल रहे हैं यहां पर हमने पूरा संपूर वो राम मंदिर का मॉडल भी लगाया है अलों कि बहुत अब लोग प्रियव हो रहा है लोग इसे योध्या नगरी से ही ले जा रहे हैं लेकिन यह बताएए कि अगर शिघर नहीं बन रहा है और उससे पहले प्राण पुतिष्ठा हो रही है तो क्या यह पूर्ण नहीं है क्या गर्ब ग्रे का बनना पूर्ण नहीं माना जाता है मंदिर को देखे रामलला का प्रकटी करण हम जिस विग्रह को वहां स्थापित कर रहे हैं अनुष्ठान उस विग्रह का होता है और ऐसा नहीं कि यह पहली बार हो रहा है अयोध्या में जो कुछ भी कारिक्रम हो रहे है इस सनातन धर्म के सास्त्रोक्त पद्दती के अमसारी हो रहे है और सास्त्र परंप्राओं से भी चलते है तुसरा लोग हित में जन हित में परंप्राओं बनाई भी जाती है उन सास्त्रोक्त पद्दतियों का पालन करते वे इन सभी चीजों को जो पोरों में भी हुए हैं और आगे भी होंगे उसी के अनुरूप ए कारेक्रम भी अध्या का सिराम जन्भों में तीरचित न्यास के दौरा प्रारंब किया गया है विपक्षका तो कहना है कि अब चुनाव करीब है इसलिए आप लोग जल्दबाजी में कर रहे हैं अभी मंदिर का निर्मार पूरा नहीं हुआ है लेकिन दो तीन महीने बाद चुनाव है और ऐसे में शशी थरूर को मैं कोट करना चाहूंगी कॉंग्रस के नेता वो ये कहते हिंदय हृदू हिंदू हृदय समराथ और उससे वो चुनाव जीतना चाहते हैं तो इसलिए आप लोग करा आप मुझे रताई ये कॉंग्रेस को किसने इस कारेक्रम्प में आने से मना किया था कैस नहीं कि कॉंग्रेस ने 1989 में अपने चुनाव परचार अभ्यान का सुभारंब अयोध्या से किया था और क्या ये सच नहीं है कि कॉंग्रेस एक तरफ हिंदों को बेकूब बनाती थी और दूसरी तरफ मुस्लिम वोड बैंक से भी मोह नहीं छोड़ पा रही थी वोड बैंक की राजनिती इसमें विपक्स ने किया है कॉंग्रेस जैसे दलो ने किया है बारतिय जनता पार्टी ने इसमें राजनिती नहीं की हमने तो बार बार कहा न कि जो देश की आस्ता थी उस देश की आस्ता का हम लोगों ने सम्मान किया हम उसके पक्स दर थे आज और जो भी लोग आस्ता का सम्मान करेगा वो जन विश्वास पर ख़रा उतरेगा तो कह रहें कि बीजेपी संग का इवेंट हो गया है सर पांच लोग अंदर रहेंगे गर्ग्रे में हिंदू पंचांग से नहीं निकाली है आपने तिथी आपने निकाला है काउंडाउन सूर्य नारेंड के उत्रेंड में आने के उपरान थे सूब मोहरता आते हैं कारिकरमों के और उसी को मान करके सास्ट्रोक तो पद्दती से यह कारिकरम किया गया कॉंग्रेस को इसमें तो औसर मिला था ना लेकिन याद करिए जब सोमनाद के मंदिर कि प्रणरस्थापना का कारिकरम हुआ कॉंग्रेस ने तो सायुजन का विरोत किया उस समय के प्रधान मंत्री उस कारिकरम में स्वयम तो नहीं गए लेकिन ततकालिन राश्टपती को भी उन्होंने जाने से रोकने का प्रियास किया था आप नहरू जी की बात कर रहे है और राजेंदर प्रशाज जी की मैं कह रहा हूँ नहीं तक्टर राजेंदर प्रशाज जी उस कारिकरम में गए लेकिन तातकालिन प्रधान मंत्री नहरू जी ने प्रियास तो किया था सोयम तो नहीं गए लेकिन उन्होंने उनको भी रोकने का प्रियास किया कॉंग्रेस ने लंबे समय तक देश में सासन किया आखिर देश की सुतंतरता कैसी है मान बिंदों की पनरस्थापना का कारिकरम और फिर इसमें तो नयाय और सत्य की बात हमें एक अस्थान के लिए प्रमान देने पड़े जिसमें भारत की आस्था कहती थी कि यही राम जनम भूमी है लेकिन प्रवराम ने चूंकि हमें मर्यादा का पार्ट पढ़ाया था इसलिए हमने मर्यादित आचन करते भी वे सारे प्रमान प्रस्तुत करते रहे हम लोग लड़े लोवर कोट में लड़े हाई कोट में लड़े सुप्रेम कोट में लड़े और अंदता सुप्रेम कोट में पांच जजेश की एक पूर्ण पीठ ने अयोध्या के मामले को लेकर के एक सरोमसम्मत थैसला दिया तो ये नयाय और सत्य की स्थापना का भी अभियान है और उसी अभियान के करम में आज अयोध्या का कारिकरम हो रहा है इसमें तो किसी को आपतीपती भी नहीं होने चीए शंकराचारी अगर कहते हैं कि हम वहाँ जाकर क्या करेंगे ताली बजाएंगे तो इसके पीछे की सोच क्या है दिखेंगरेस कहती है कि आप लोग अपमान कर रहे हैं चाए मैं हूँ एक सामने नागरिक है या इस देश का बड़ा सा बड़ा धर्माचारे कोई भी प्रभुराम से बड़ा नहीं है हम सब राम पर आस्रित हैं राम हम पर आस्रित नहीं है हम इस बात को ध्यान में रखना होगा और राम से बढ़कर के कोई नहीं हम सब की विवस्ता राम के विगर नहीं चल सकती लेकिन राम तब भी तराम थे जब ये परंपराई नहीं थी उनके विरोध के पीछे आपको क्या वज़ा समझ में आती है देखे हर वेक्ति को अपनी बात बोलने का दिकार है लेकिन हम तो आज भी अंडोध करेंगे बिनम्रा अंडोध करेंगे सभी पूजय संतों से जिनको तीर्थ छेतने आमंतरन किया है या जो इस समय नहीं आपा रहे हैं वे कभी पढ़ रहे हैं हम सुनी-सुनाई बातों बे बिस्वास न करें देखें पहले की अयोध्या आज की अयोध्या हम देखें कैसे अयोध्या आज अपनी पुरातन वैभाव की लिए पुनरस्ता पित हुई है ऐसा नहीं कि लोगों का उसर ना मिलाओ, 75 साल तो सभी लोगों को मिले थे, 70 साल मिले थे, 50 साल मिले थे, क्यों नहीं लोगों ने किया लोग तो आयोध्या का नाम लेने से डरते थे ये भी मैं आपसे समझना चाहती हूँ क्योंकि हम आंदोलन से जुड़े अलग-अलग लोगों से बात करते रहे आप अपनी तरीके से अलग से जुड़े योगी जे एक तो आपका अपना जो आपके गुरुजी का भी जुड़ा हो रहा आपका जुड़ा हो रहा लेकिन आयो प्षाल पूछा जा सकता है कि मंदिर कब बनेगा हमें प्रभु पे विश्वास था ओटूर्ड विश्वास था कि अगर रामसेतों का निर्मान हो सकता है तो राम मंदिर का निर्मान भी होगा और इस это उन के पहले प्रभूगे आगमन के पहले दिपोट्सों तो होने ही चाहिए आखिर दिपावली का आयुजन तेसे लिए होता है और सरकार आई यह मेरा सवभाग्य है क्यादणी प्रधान मंत्री जी की पेंड़ना से हम लोगों ने दिपोट्सों क्या आयुजन के साथ साथ वहां की सच्चता का कारिकरम हो वहां की फसाट की बियोस्ता हो यहाँ ने सभी कारिकरमों को हमने किया और आज यही आयुजन सिंगल लेन की सडके थी आज आयुजन के अंदर फोर लेन की सडक कलपना थी ना आज से दस साल पहले कोई इसकी कलपना ही नहीं करता था लड़के लटकते वे जूलते वे तारों के गुच्छे थे अभिवस्ता थी गंदगी थी पिसली सरकारों ने तो बिजली के लिए वहां के लोगों को तरसाया तीन घंटे चार घंटे गंदगी मेट के धेर में वहां के लोगों को रहने के लिए मजबूर किया कोई सुधाई वहां के लिए नहीं थी घाटों में गंदगी कमबार रहता था आज अंदर की फोर लेन की कनेक्टिविटी है बाहर हर और से आप लखनों से जाएं गोरकपुर से आएं वारानसी से आएं प्रियागराज से आएं फोर लेन की कनेक्टिविटी से वो भी जुड़ चुका है और यहीं नहीं अयोधिया मीटर गेज से जुड़ा वता चोटी लाइन रेल की जाती थी बाद में ब्रॉड गेज बनी अब रेलवे की डवल लाइन से जुड़ चुका है इंटरनेशनल एरपोर्ड बन गया है और अयोधिया में सर्यूजी में उस लोग गोली चलाते थे आज सर्यूजी में कुरुफ चलना है कोई कल्पना कर सकता था आज ये भी हो रहा है और इतना सब कुछ होने के बाबजूद एक चीज आप अन्वह की होंगे देखिए आप लोग तो पबलिक के बीच में जाते हैं सीधे आप लोगों का कनेक्ट है इतने लोग खटाए गए होंगे उनका पुनर्वास्वा होगा अक्सर होता है कि छोड़ी छोड़ी बातों को लेके लोगों में अन्रेस्ट होता है अयोध्या में इतने बड़े इतना इंफ्रास्ट्रॉक्शर का कारे हुआ है लेकिन कहीं कोई अन्रेस्ट नहीं है हर व्यक्ति में संतुष्टी है क्योंकि हर व्यक्ति अयोध्या के लिए और प्रभुराम के लिए ही जीता है और सब के मन में है कि ये काम जो काम पहले होना चाहिए था काम आज हुआ है तो स्वाभाई कृप से आम जन्मानस की जो आज की जो मानसिक्ता में परिवर्थन आया है अयोध्या के यहाँ इसलिए संभव हो पाया क्योंकि डबल इंजन के सरकार की नेती भी साब थी और नियत भी साब थी अब तो दिन बहुत करीब आ रहा है दो सवाल पूछ रहे हैं उसका जवाब दे दीजेगा इसका इडिया था कि राजनेतिक महमानों को हमें बुलाना चाहिए आप से चर्चा तो ही होगी आप मुख्यमंत्रे इसका इडिया था कि उनको बुलाना चाहिए और दूसरा राह पॉलिटिकल इवेंट है दोनों प्रश्णों पर आपकर रहा है उनको पॉलिटिकल इवेंट बनाने से किस ने रोका था आखर कॉंग्रेस ने 1947 से ले करके और एक लंबे समय तक सासन किया राहूल जी स्वयम भी 2004 से ले करके 2014 तक इस देश की सत्ता के सिर्मौर के रूप में बैक डूर से कमांटो संचालित करते ही थे किसी से छुपा हुआ है क्या हाँ वालग विसे है कि उन्होंने कुछ इवेंट संसत में किये कि संसत किया हुमाना करते हुए बिल की परतियों को वहाँ फाड़ने का काम जरूर किया था क्या ये इवेंट ही था ये कॉंग्रेस का इवेंट है वे संविधान का अपमान करते हैं संविधानिक संसताओं का अपमान करते हैं भारत की लोकास्ता का अपमान करते हैं भारत की जन बिश्वास पर कुठारा घात करते हैं मैंने पहले भी कहा प्रभुराम का रामलला की रूप में अपनी जन भूई में पुनर प्रतिष्ठा का कारिक्रम होना एक प्रान प्रतिष्ठा का इसमारो भारत के लिए और सनातन धर्माबलंबियों के लिए तो गौरब का भी सहही देश और दुनिया के अंदर जितने भी कुछली सब्वेता और संस्कृति के अन्याई होंगे उन सब के लिए भी आसा की एक नई करण है राजनितिक मेहमानों वाला सवाल का जवाब आपने नहीं दिया आपने उनको तलवार की नोक पर चड़ा दिया कि आए तब भी उनको एक तरह से ये मानना पड़ेगा कि रा राम सब के हैं दिश्टिकों लोगों के अलग-अलग हो सकते हैं जाकी रही भावना जैसी प्रभु मूरत देखी तिन तैसी है राम हमारी आस्ता के प्रतीक हैं तो हम उनको परम्पिता परमेश्वर के रुप में मानते हैं हमने उनके महत्तों को समझा जाना है इसलिए जी सता प्यारी है कि फनुख कि घर सकते हैं लोग्त आस्ता जोस्या में किया होता है जाए कर श्राम जन्ब्हों में तीर्थ चेतर का आयो जन है उन्हों ने अपना निमंतन दे करकर वे प्रतव्यों का निर्वहन किया है क्योंकि राम तो सब के हैं सब को आयूजन में बलाना चाहिए ओर ठीक है पुरा देश आना चाहता है दुनिया आना चाहती है हर राम भक्ता आना चाहता है इस पूरे कारिकरम के साथ जुड़े वे आन्दोलन से जुड़े वे एक लंबी सिरंखला है वे भी आना चाहते हैं लेकिन अलग-अलग समय में लोग आएंगे हम लोग भी अन्रोथ कर रहे हैं कि प्रान प्रतिष्टा समारों के बाद सभी लोगों को आउसर मिले आयुद्या में दर्शन करनी की नियत से आएगा उनके दर्शन करनी निमें और वहां तक पहुचाने में हम लोग एक सहभागी हो पाएंगे उनको कहीं भी कोई समस्या ना आने पाए ये जिम्मेदारी हम लोग अपने उपर लेकर फिकारे हैं इन आज ने वहां पर दर्शन के लिए और आपने सवाल का जवाब देते हुए योगी जी सवाल ये था कि कंग्रेस कह रही है कि यह एक राजनीतिक आयोजन है आपने कहा हो भी कर सकते थे राजनीतिक आयोजन आपने खंडन नहीं किया यह मैंने का ना कि उनका दृष्टिकॉंड राजनितिक सत्ता पर है हमारा दृष्टिकॉंड लोक आस्ता को सम्मान देने का है और जन विश्वास का सम्मान करने का है तो हम लोग उस अभिहान के साथ इस रूप में जुड़े हैं माने उच्चतम नैले के आदेस पर सिराम जन्भू में तीरत छेतर न्यास का गठन हुआ है अंदर के सारी विवस्ता यह ट्रस्ट ही करेगा और ट्रस्ट आमंतर्ण करने के लिए स्वतनतर है ट्रस्ट ने जिन्हें आमंतित किया है वे सब हमारे अथिति होंगे क्योंकि हमारे राज्य में आएंगे क्योंकि राम के प्रतिस एक हमारी आस्ता दूसरा उत्तर प्रदेश के अंदर उत्तर प्रदेश के अंदर किसी भी रूप में अगर उत्तरप्रदेश को आगे बढ़ने के लिए कोई रास्ता कहीं से निकलता है तो हमें उस औसर से बंचित नहीं रहना चाहिए और अयोद्या का इवेंट हमारे लिए इस रोप में उत्तरप्रदेश को एक बार फिर से देश के अंदर और दुनिया के अंदर प्रस्तुत करने का भी एक उसर है। ऐसा क्यों हो रहा है। अगर आप जानकारी दे सके। यह तो दर्शन करने के लिए आये थे। संजय राओत भी आये थे, और उस समय आकर के उन्होंने वहां पे तमाम गोशनाई भी की थी। उस समय अपने अमुले सुझाव देव होते हैं। देखें, अंगूर खटे हैं। अब तो कोई भी बोल सकता है। मैंने का ना, अभी व्यक्ति की सुतंतरता सबको है। और व्यक्ति को इसके बारे में बोलने कोई कटना ही नहीं है। हमारी पूरी लडाई वही थी, राम लला हम आएंगे, मंदिर वही बनाएंगे। और मंदिर वही पे बन रहा है। पर फिर वही है न सर, कोट का फैसला है। मैंने का ना, फैसला तो कोट का है, वो क्या रहे है कि बीजेपी क्रेडिट ले रहे हैं। पूरा कोट के फैसले को पहले भी करवाये जा सकता था पेंडिंग क्यों डाला गया था क्यों नहीं आप पहरी भी कर रहे थे मतलब किसी और पार्टी की सरकार होती तो जरूरी नहीं है कि निर्णे में बाधा नहीं डाला जाता था ही देरी का कारण नहीं नहीं सरकारें थी पार्टीयां थी वे चाती नहीं थी किसका निर्णे हो इसका फायदा मिलेगा चौबीस में चौबीस के चुनाओं पाइदे और नुकसान का नहीं पर मिलेगा जो देश की आस्ता का सम्मान करेगा वह जन विश्वास पर ख़रा उतरेगा अच्छा एक हो गया आंदोलन से जुड़े हुए लोग जिनको श्रे दिया जाता है दूसरा क्या आप भारतिय जनता पार्टी आप ये कह रहे हैं कि पार्टी को भी श्रे है देखे राम जन भूमी का आंदोलन एक ऐसा आंदोलन है 1528 से ले करके 2019 तक जब तक मन्य उच्छतम ने आईले ने फैसला नहीं दे दिया तब तक इस आंदोलन के लिए निजनतर आबरेज च्छे से साथ वर्स के अंतराल में एक बड़ा आंदोलन होता था एबरेज अगर आप देखेंगे छेतर बार बड़े आंदोलन होएं बड़े संघर्स होएं हैं 1528 से ले करके इन लगभग 590 वर्स के अंदर 490 वर्स के अंदर इतने बड़े आंदोलन औभ्यान चलते रहे ये चीजें दिखाती हैं कि एक लंबे समय तीन लाग से धिक रामभक्व सईद हुए इसमें संत भी थे राजे रजवारे भी थे सामाने भक्व भी थे महलाएं भी थी पुरुस भी थे जो राम जनम भूमी के लिए अपने आपको उन्होंने बलदान कर दिया दुनिया के अंदर इस परकार कौधान देखने को नहीं मिलेगा जो अयुद्ध्या की दिश से हम सब को देखने को मिला हाँ आंदूलन कभी विप्रित परस्तितियां थी कई सम परस्तितियां थी लेकिन निर्णे और निर्णे के बीच में फसा वा था 1885 के बिटिस कालखंड में नियाले के अदिश को आप पढ़े ना कोट स्विकार कर रहा है केस्तान हिंदों का है बिटिस कावर्मेंट है लेकिन एक लंबा समय हो गया है अब इसमें कोई निर्णे हम देंगे तो उसको फिर छोड़ते हैं लेकिन इसके बाद जो चीज़ें आगे आएं और लोगों को भी तो मौका मिला था क्यों नहीं उन्होंने अपने समय में इसको किया उनको भी आगे आना चाहिए था आज दो सारुपन करने से नहीं काम चलने वाला है आज जब देश एक अच्छी दिसा में जा रहा है सारे लोग उस दिसा में एक सकारत्मक भाव के साथ आगे बढ़ रहे है मुझे नहीं लगता है किसमें किसी भी प्रकार की कोई कंट्रोवर्सी पैदा करने का कोई आउसर होना चाहिए योगी जी अब आपकी भूमिका पर आते है ऐसा लोग मानते हैं कि आप बीजेपी के पूरे क्यारेक्टर को पूरा सूट करते हैं वो इसलिए क्योंकि आपका रहने का धंग भगवा रंग जो आप धारन करके रखते हैं चारों तरफ से आपका बुल्डोजर चलाना आपका उत्तरप्रदेश क्या देश भर को राममय करना जिससे आपको लगता है इस लहर से फिर हिंदू वोटर भी प्रभावित होकर नहीं जाएगा दो हजार चौबिस तक तो आप एक तरह से बीजेपी के पूरे क्यारेक्टर को पूरा सूट करते हैं और उस कड़ी में अगर हम राममंदिर को देखें तो आपने भी पूरी ताकत जोग दिये इसी के जरीए आप बीजेपी को जितना लाब चौबीस के लिए दिलाना सकते हैं वो आप दिलाने की कोशश कर रहे हैं क्या मैं सही नहीं हूँ देखें मैं तो इस पूरे अभिहान का एक सिपाई हूँ और सिपाई की रूप में हम लोग राजनीती में आये हैं मुल्यों और आदर्सों के साथ राजनीती हमारा पेसा नहीं है उन मुल्यों और सिद्धानतों के साथ आए हैं उन्हीं मुल्यों और सिद्धानतों के साथ कारे कर रहे हैं कारे करते रहेंगे पर आप में ऐसा क्या ऐसा जो बाकी मुख्यमंत्रियों में नहीं आपको हर जगा प्रचार के लिए ले जा जा रहा है सभी मुख्यमंत्री एक दोसे राज्यमें परचार के लिए जाते हैं और हर एक के सयोग के लिए एक दोसे के राज्यों में जाते हैं हमारी राज्य में चुना होते हैं, हमारी राज्य में भी अन्ने राज्यों के मन्ने मुख्य मंत्री गणाते हैं, केंद्रिय ननेता गणाते हैं ऐसे ही अन्ने राज्यों में होता है तो हम लोगों को उसर मिलता हम लोग भी जाते हैं तो ऐसा नहीं है, सभी लोग एक दोस्य के सवयोग करने के लिए जाते हैं, हाँ, कुछ चीजें, तो अगर भगवा कलर में इतना अकर्षन है, तो मैं चाहूंगा फुरा देशी भगवा में होना चाहिए, क्यों नहीं होना चाहिए, एक और चीज है, वो ये कि योध्या नग की शुरुआत की है, ये क्या पचास वर्ष का प्रोजेक्ट है, मतलब आप अयोध्या नगरी को पचास वर्ष आगे कैसा देख रहे हैं, ये कि अयोध्या, को अभी भी हम लोग ने अयोध्या को वास्तों में क्यों एक छोटे से नगर की रूप में जाना है, इमान्दारी से अगर इस पर लोग सोध करें, तो यह विश्व की सांस्करतिक राजद्दानी है, विश्व की, हां, मनुस्या, पहला मनुस्या और मनुस्या की stopping की सुरूआत यहीं से सुरूआत भी होती है, अयोध्या, उसकी प्रतम भूमी है, अधार भूमी है, मनों से मानो, और फिर वहीं से परंपरा आगे बढ़ी है मनों के कितने पुत्र थे उसके अनसार अगर आप देखेंगे तो अलग-अलग द्वीप उन्हीं के उस पर माने गए हैं आप भारत के प्राचीन इत्यास को ठाके देखें तो आपको इस सारी चीजें जनकरी में आ जाएंगे अयोध्या प्रभुराम की पावन जन भूमी है यह तो हम सब जान रहे हैं उत्तर भारत को सबसे उर्वरा भूमी बनाने का स्रे हम मा गंगा को देते हैं और गंगा को इस उत्तर भारत में लाने वाले कौन थे भागिरत वे भी अयोध्या में थे महराज दलीब भी वहीं पैदा हुए थे महराज अज भी वहीं पैदा हुए थे मानधाता भी वहीं पैदा हुए थे एक लंबी परंपरा है जैन परंपरा के तिर्थंकरों को आप देखेंगे यह परंपरा भी वहीं से निकलती भी दिखाई देती है जड़ भरत हो या फिर उसके बाद की परंपराई यह सब वहीं से निकलती है और अयोध्या के इस महित्यों को कम तर आखने का प्रियास जो विशव कि इत्यास की मूँए है जिसे सम्मान बहुत पहले मिलना चाहिए था आज प्रदान मंतरी मोदी जी के करन वह सम्मान अयुद्ध्या को प्राप्त हो रहा है और हम लोगों को इस बात को मनना चाहिए कि हमें अयोद्या कि इस महिट्यव के मादम से भारत की यानि एक ग्लोबल ब्रांडिंग का अउस्सर मिला है हम लोगों को लेकी आएं देखे हम लोग उसके महिट्यव को अभी भी वो बहुत वो कर रहे ہیں अंडरेस्टिमेट कर रहे हैं 2017 में हम लोग ने आयोध्या में दिपोट्सों के आयोजन को किया था 2018 में अधने प्रधान मंत्री जी की पिर्णा से यह हुआ कि भई आयोध्या के साथ उन देशों को जोड़ो जिन देशों से भारत के सांस्कृतिक समंदर रहे हैं या हैं आज भी हैं जो अपने सुत्र को जोड़ते हैं तो साथ कोरिया की फस लेड़ी हमारे आयोजन का चीप केस्ट बनी थी उनका पर एक डेलिकेशन आया था यहां पे और उन्होंने इस बात को कहा कि अयोध्या की राजकुमारी के हम वनसज हैं साथ कोरिया में और अयोध्या की राजकुमारी कैसे वहां गई जल मार्ग से हमारी सरकार ने अयोध्या के लिए दिस से जल मार्ग को हम प्रारंब कर सकें इसके लिए इनलैंड वाटर वे अथोर्टी का गठन भी कर दिया है हम लोग लेके जा रहे हैं हल्दिया तक जोडने के लिए फिर वहां से आगे बढ़ने के लिए और अयोध्या की राजकुमारी रतना जल मार्ग से साउत कोरिया पहुची थी आज की वहां की जो परंपरा है बड़ी परंपरा वहां पर उन्हें अपनी दादी मा के रूप में संबोधित करके सम्मान देती है और उन्ही की स्मिर्थी में किम हो जो पार्क है अयुद्या का वो हम लोगों ने वहाँ पे स्तापित किया है ऐसे ही थाइलेंड में आप देखें राजा राम है महां के परमपर अपने आपको राम से जोड़ती है वहाँ के जो निशनल हाईवेज है वे सब राम के नाम पर है रामा वन रामा टू राम के नाम पर है राजा ने अपना जो पैलेस था ग्रेंड पैलेस उसको उन्होंने रामेंड को दान किया थाई रामेंड के सभी चित्रों को उस पे उकेर करके उन्हें राम को सम्मान दिया ये थाई लेंड का है थाई लेंड की जो फुरानी रासधानी थी जो बात में मैंनमार के साथ युद्ध के दोरान छतिगरस्त हो गई थे वह अजुद्ध्या थी आज भी उन्होंने सम्मान दिया यह अपनी परंपरा को कहां से लोग जोड रहे हैं राम के साथ आप इंडोनेसिया में देखे इंडोनेसिया तो बहुत दुनिया के सरवाधिक मुसल्मान रहते हैं लेकिन इंडोनेसिया में वे लोग आज भी रामेंड के साथ जुड़े हैं रमने अईडोनेसिया की रामला को भी आमन्तित किया है इस दोरान अयुद्या में अब उनके पात्रों से बात करिये न वे सभी राम को अपना अधर समानते है समस्या ये है कि जो है जो अधकछडा ग्यान होता है न वे बेक्ते को भरमित कर देता है और जिन लोगों ने भारत को भारत के बारे में कभी जानने का इमानदारी से प्रियास नहीं किया वह लोग भारतियता पर भारत की प्रमप्रा पर भारत की महापुरसों पर बारत की आरहदे देवों पर प्रस्न खड़ा करते हैं इनको वास्तों में समझना चाहिए अयुद्या के बहुत आयुद्या नहीं है अयुद्या तो बिश्व की सांस्कृतिक राजदानी है और उस सांस्कृतिक राजदानी की रूप में उसकी पुनरस्थापना होनी ही है आपने अभी कहा कि राम लला हम आएंगे मंदिर वहीं बनाएंगे आप लोगों का नारा था संग परिवार का एक और नारा है काशी मतुरा भी बाकी है उस पर आपके क्या विचार है देखे जो विसे न्यायले में है तो न्यायले को उस पर काम करने देना चाहिए हमने राम लला के लिए पांसो वर्सों तक संगर्स किया और मर्यादित तरीके से उसमें न्याय और सत्य की विज़े प्राप्त की है यहां के मामले भी अब यह सब जुडिस हैं न्याय न्यायले के सामने अपने परुमाण प्रस्तुत करेंगे एक समय आने पर सारी तथ्य समने आएंगे दोथ-कदोथ-पाने का-पाने सब के सामने आएगए यहांनी लढ़ाई लड़ी जाएगी पर अधालती यहां कानुन आज फ्रकरिया का का यहुझा सब्सक्राइब करने लाल जी को भी आप लोग कोई तारीक देने वाले हैं मैंने का रहना सभी चीज़ों के लिए समय आएगा और देखे हो हैं वही जो राम रसी राखा प्रभो को अपनी लिला को पितर रसने दीजिए पर खुशी आपके शिपती नहीं है चेहरे पर वह आत राम मंदर से जुड़ी एक और चीज़ मैं आपसे जानना चाहती हूं यह यजमान और मुख्य यजमान की बात क्या है योगी जी तीरत चेतर ने सिराम जनभू में तीरत चेतर नैस ने यजमान बनाये हैं प्रधान मंत्री को मैं सकता हूं जिसको भी उनको उचित लगता ह है उनको अपने यजमान बना करके उन्होंने इस पूरे कारिक्रम को आगे बढ़ाया है पर ये कहा गया कि मुख्य यजमान कोई और होगा जो अनुष्थान में बैट करके इस पूरे को संपन करेगा अच्छा इस सभी कारिक्रम उसका अपने सास्त्रोक्त पद्द्द्द् यहां तेकि उत्तर प्रदेश में उस दिन जो है सारजनी कावकास भी रहेगा उससे पहले अन्यक कारिक्रम चलना है जैसे 14 से लेकर कि एक किस तक सच्चता का एक बिसे सभिहान चला है अंदिपावली के पहले भी इस प्रकार का कारिकरम करते हैं यान्य आउजिनों में करते हैं या दपी पहले के तुलना में सुचभारत प्रिशन के बाद काफी सच्चता आई है लेकिन फिर भी लोगों में एक जाग रुखता के लिए आज से 16 जनवरी से लेकर के 22 जनवरी के माद्ध्यान के पूरु तक अखंडर आमेड पाधे राम नाम संकृतन के कारिकरम होंगे अब प्राहन में माद्ध्यान में बारा बज़े के बाद प्रदाहन मंत्री जी का और अन्यमहन वहाओं का मुख्या मंद्र में परिवेश होगा पोजा पहले से चल ले होगे उसके बाद एक कारिकरम उष्ठान होंगे और लगबग एक बज़े तक अंदर का कारिकरम संपन हो करके एक बज़े वहाँ पे संबोधन की दिश से जो मंच बना होगा उस मंच पे आकर के फिर ये कारिकरम आके चलेगा आप भी बोलेंगे पीएम भी बोलेंगे तो ये कारिकरम होंगे संपन होने के बाद जो भी तीर चेतर जो भी तैय करेंगे उसके उनसारे कारिकरम होंगे और उसके बाद फिर दो बज़े के बाद से जो आगत पुजे संतजन है अथिति गण है दर्शन करेंगे वो अंदर जाकर के दर्शन करते वे निकलते जाएंगे उनका प्रस्तान होगा यह सभी कारिक्रम वहाँ पर होंगे ये कारिकरम फिर अनवरत आगे बिवस्था की दिस्थे क्योंकि हर राम भक्त युद्याना चाहता है तो उनके लिए भी फिर बिवस्था वहाँ पर आगे क्योंकि बहुत जादा लाखो लाख की तादाद में लोग पहुँच सकते हैं तो किस तरह की तारी है पर 23 तारीक से पूरा प्रशासन समझ रहा होगा कि कितनी बड़ी संख्याव लोगा 23 के बाद से हम लोग वही अन्रोद कर रहे हैं कि अस्थानी अस्तर पर जो बिवस्था बनाई जा रही है हर राज्य में हर जन्पद में वह अगर उसकी बिवस्था के तता आएंगे तो किसी को भी कश्ट नहीं होगा अपने तरीके से पैदल न निकले क्योंकि उत्तर भारत में इसमें भीसन सी तलहरी चल लई है और भीड़ भार होगी इसलिए लोग मेरा बिनम्बरंडोद होगा कि पैदल कोई न चले अपने बाहन स्वें बुक न करें जो बिवस्ता अस्थाने अस्तर पर बनाई जा रही है वहाँ पे न्याज से जुड़े वे लोगों के द्वारा या अन्य संगटनों के द्वारा एक बिवस्ता बनाई जा रही है वहाँ से अपना कारेकरम भेज करके जब उनको वहाँ से कहा जा रहा तभी वे लोग आएं रेलवे कुछ स्पेशल टेंस भी चलाएगी उन स्पेशल टेंस में भी आप अपना रिजर्वेशन करवा करके अजद्धिया आ सकते हैं तो वहाँ पर हम उनको बहतर सुब्धा दे पाएंगे और आसनी से दर्सन करा पाएंगे क्योंकि क्यों अजद्धिया आना भर नहीं है जिस उद्धे से आ रहे हैं कि राम लागा दर्सन कर सके उस उद्धे की पूरती भी होनी चाहिए तो इसके लिए वहाँ पर दर्सन के लिए प्रियाप्त विवस्ता की जा रही है वेरिकेटिंग दे जा रहे हैं अन्य कारिकरम हो रहे हैं तो कितना भी कोई करेगा तब भी दर्सन करने में एक बेक्तिको एक दिन में एक देव विक्रह का दर्शन करने में बहुत मेहनत करेंगे डेड़ लाग दो लाग तक लोग दर्शन कर पाएंगे जबकि आने के चुक लोग बहुत होंगे तो एक प्रयास धीरे धीरे करके जब भी उसर आएगा तो लोगों को हम लोग उस परकार की भी वस्ता देंगे देखें युद्धा के परते आकर्शन का क्या हूँ जैसे राम नौमी में अमूमन सत्रह के पहले हजारों में लोग आते थे पचास हजार साथ हजार तक लोग आते थे दर्शन करके असनान करके चले जाते थे लिपत्सो के बाद कारिकरम में संख्या बढ़ती गई है युद्धा में सुविधा भी मिलती गई लोगों को लगा कि नहीं अब तो ठीक होगा इस वर्स राम नौमी के उसर पर 35 लाक लोग आए थे इतनी बड़ी संख्या का युद्धा में आगमन इस बात को दिखाता है कि लोग हर सरधालो हर राम भक्ता युद्धा आना चाहता है और उसके लिए उस परकार की सुविधा और बिवस्ता हम लोग देंगे एक और सवाल मन में आया आपने कहा कि प्रधान मंतरी लगभग 12 बजे के आसपास वहां पहुँच रहें तो क्या हमाने जो मुख्य गर्ब ग्रे है उसमें पहले से ही मूर्ती राम लला की पांच साल वाली भी जो अरूर योगी राज बना रहे और छोटी वाली भी राम ल जन के अंदर उस सारे कुछ संपन हो जाएंगे योगी जैब कुछ राजनीतिक प्रश्णों की ओराना चाहती हूं मायवत्ती जी ने हाल ही में ये घोशना की कि वो अकेले चुनाव लड़ेंगी लोग सभा चुनाव में वो इंडिया आलाइंस के साथ नहीं जाने वाली है उन पर भी बड़े प्रहार हुआ है कहा गया कि वो तो भारतिय जनता पार्टी का फाइदा करने वाली है। अपने अपताइक कर देगे हम लोग तो तब भी लड़े थे जब सत्रा में लोग अलग लड़े थे चोदा में भी अलग लग लड़े थे। चौदा में दो नौ योकों की जोड़ी लड़ी थी सत्रा में भी फिर ये लोग लड़ने का प्रियास किये थी बीजेपी से उन्नीस में इन लोगों ने प्रदेश में एक महागड़बंदन भी बनाया था तो बारतीय जनता पार्टी प्रधान मंतरी मोदी जी के नित्रतों में तब भी लड़ी थी और अच्छे बहुमत के साथ बारतीय जनता पार्टी आगे बढ़ी जीती थी लेकिन हर पार्टी को अपना एजेंडा सेट करने और अपने रणनी ती को बनाने का पुरा दिका रहे हैं बीते दिन मायवती जी ने प्रेस कांफरेंस करके कहा कि वो अलग लड़ेंगी और मायवती ने गिरगिट कह दिया अखिलेश आदव को अब आज अखिलेश आदव आए उन्हों का कि हम तो सप्टा देख रहे थे कि मायवती जी को पी-म बनाएंगे लेकिन वो किसी के दबाव में मेरे खिलाब बोल रही है और माना जा रहा है वो दबाव आप ही का है केंदर सरकार का CBI अखिलेश जी को इस बात के लिए धन्यवाद देता हूं कि कमसे का उन्होंने मेरा दवाव माना तो हूँ आपका अफर वाला मान रहे है वो लेकिन अखिलेश जी गेस्टाहोस कांड को समभा तो भूल गए होंगे अखिर मायावतीजी के साथ तो उन्होंने किया था न या इस मारकों के प्रती जिस परकार की सबदावली का प्रयोग उन्होंने उस समय किया था जब बारा में मुख्यमंत्री बने थे ये किसी से छुपा हुआ है क्या और ये बार बार तो कभी कॉंग्रेस के साथ जाते हैं कभी बियस पी के साथ जाते हैं कभी किसी और के साथ जाते हैं तो ये तो बार बार अपने आप वही चेंज करते हैं वही बदलते रहते हैं अपना तो मायवती जी ने जो बोला है, क्या बोला है, मैंने पुरा बयान पढ़ा नहीं, कुछ सुना नहीं, लेकिन मुझे लगता है कि उनको जो अच्छा लगता होगा, उनकी पार्टी के हित्मुस परकर कभी तरिकोडिया लड़ाई से आपको फायदा होगा ना सर, अगर बीजे पी, मोधी जी के नेत्रतों में, उत्तरपदेश के अंदर बेहतरीन प्रदर्शन करीगी, किपनी सीट है असी में से, हम तो असी में से असी लाने के पक्सदर है, कि असी में से असी बीजेपी के पक्सदर है, योगी जी, जब समाजबादी पार्टी और बहुजन समाजबा कि असी सीटों वाला उत्तर प्रदेश जिसके लिए सबसे ज़्यादा मेहनत सारे दल करते हैं वहाँ पर अगर वाकई बीएसपी एसपी कॉंग्रेस वगेरा सब मिल जाते एक साथ तो यह 50 की लड़ाई हो जाती प्रतिशत देखें गठवंदन 19 में इन्होंने गड़वंदन किया था परिणाम क्या हुआ परिणाम क्या था उस समय इन्होंने दुस्परचार की सारी सीमाओं को लांग दिया था कॉंग्रेस ने और जनता के सामने सब दूद का दूद पानी का पानी हुआ अज ऐसा तो नहीं है कि कॉंग्रेस जो है इन सभी चीजों से जो है देश की जनता इसको देख नहीं रही है आज तो उननीस से भी हैं कभी कहीं आगे निकल चुके हैं आज दस वर्स का प्रधानमंत्री मोदी जी के नेत्रतों में आज हर बेक्तिस विकार करता है कि आज बैस्विक मंचपर भारत की प्रतिस्टा बढ़ी है आज हर बेक्तिस वाद को मानता है देश के अंदर अच्छा यानि वर्ड क्लास जो है इंफरस्ट्रक्चर भारत के अंदर बना है पिछले दस वर्स के अंदर हर 31 बात को मानता है कि देश सुरक्सित हुआ है और देश मौधी जी के नित्रतों में सुरक्सित है और हर 31 बात को मानता है कि बिना भहाव के welfare scheme कालाब हर गरीब को, हर गाउं को, हर किसान, हर नवजवान और हर मेला तक पहुंचाने का कारे हुआ है किसने रोका था कॉंग्रेस को या अन्य दलों को इस परकार की वैलफेर स्कीम को चलाने से कल आपने देखा होगा कि नीती आयोग की जो रिपोर्ट आई है गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले लोगों के जीवन अस्तर में पिछले दस वर्स में किता अंतराया है 24 करोड से अधिक लोग गरीबी रेखा से मुक्तु हैं भारत के अंदर बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ आज तक पर जुड़ने के लिए और तमाम सवालों के जवाब यह हम कह सकते हैं कि 22 जन्वरी से पहले नमस्कार आपके साथ मैं हूँ अंजना उमकश्यप और हमारे साथ राम मंदिर में 22 जन्वरी की तारीख जब प्रान प्रतिष्ठा होगी उस पर चर्चा करने के लिए उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित तिनात जी यहाँ पर जुड़ रहे हैं स्वागत है सरा आपका आज तक पार हैं बिर्हा के सब परवत पिघले तब रगरई तुम घर आए बेला तो आ गई है आपके जीवन के लिए प्रभु राम की प्राण प्रतिष्ठा राममंदिर का बंद्ना क्या माइने रखता है और आपकी सरकार के लिए क्या माइने देखिए अयोध्या जिसे कुछ लोगों ने अपने बेक्तिकत द्वेस और संकिंडता का सिकार बनाने का प्रियास किया था जिस उपेक्सा का दंस को जहल लई थे आज उससे मुक्त हो करके हमारे बेदों ने अयोध्या को जिस सब्त पुरियों में से प्रथम पुरी के रूप में सम्मानित किया आज उसी आभा के साथ पनरस्थापित हो रही है 22 जनवरी को राम लला की प्राण प्रतिष्ठा का यह समारो मेरा मानना है प्रभूर तो सरोब्यापी हैं सर्वत्र हैं परंपिता प्रमेश्वर हैं लेकिन यह भारत और विश्वमानोता की लोक आस्ता और जन विश्वास की पुनर प्रतिष्ठा का भी यह आयूजन है ब्यक्तिकत रूप से भी और इस जन आस्ता इस लोक आस्ता और जन विश्वास की प्रतिए मोक तंत्र का एक नागरिक होने के नाते हम सब का यह मानना है कि यह कारिया होना चाहिए था पहले होना चाहिए था लोगों ने राम की ताकत को नहीं स्विकारा वही गलती की जो सास्तरों में गलती करने वाले भूकत चुके हैं और आज राम नाम से जिस भारत की कलपना नहीं किज़ सकती है बगवान राम की उस महतवा को स्विकार करने के बाद नियाए और सत्ते की विजय अयोध्या के लिए हुआ है और उस नियाए और सत्ते की पनुरस्थापना का कारिक्रम 22 जनवरी के कारिक्रम के माद्यम से हमें वहाँ देखने को मिलेगा जनास्ता का सम्मान किसी भी लोक तांत्रिक सरकार का कारे होना चाहिए और जन बिश्वास पर खरा उतरना अगर जन आस्ता लोक आस्ता का आप सम्मान नहीं कर सकते हैं तो जन बिश्वास पर आप खरा नहीं उतर सकते एक दोसरे के पूरक है और प्रधान मंत्री मोदी जी के नित्रतों में आज उनके मार्ग दर्शन में उनके नेत्रितों में उस लोक आस्ता और जन्विश्वास की पुनरप्रतिष्टा हो रही है योगी जी पहले गल्तियां की होंगी अब आपनों को सुझाव भी बहुत सारे मिल रहे हैं यहां पर हमने पूरा संपूर वो राम मंदिर का मॉटल भी लगाया है हालों कि बहुत अब लोग प्रियव हो रहा है लोग इसे योध्या नगरी से ही ले जा रहे है लेकिन यह बताएए कि अगर शिघर नहीं बन रहा है और उससे पहले प्राण पूर्टिष्ठा हो रही है तो क्या यह पूर्ण नहीं है क्या गर्बग्रे का बनना पूर्ण नहीं माना जाता है मंदिर को देखे रामलला का प्रकटी करण हम जिस विग्रह को वहां स्थापित कर रहे हैं अनुष्ठान उस विग्रह का होता है और ऐसा नहीं कि यह पहली बार हो रहा है अयोध्या में जो कुछ भी कारिक्रम हो रहे है इस सनातन धर्म के सास्त्रोक्त पद्दती के अंसारी हो रहे है और सास्त्र परंप्राओं से भी चलते है तुसरा लोग हित में जन हित में परंप्राओं बनाई भी जाती है उन सास्त्रोक्त पद्दतियों का पालन करते हुए इन सभी चीज़ों को जो पोरों में भी हुए हैं और आगे भी होंगे उसी के अनुरूपे कारिक्रम भी अध्या का सिराम जन्भों में तीरचित न्यास के दौरा प्रारंब किया गया है विपक्ष का तो कहना है कि अब चुनाव करीब है इसलिए आप लोग जल्दबाजी में कर रहे हैं अभी मंदिर का निर्मार पूरा नहीं हुआ है लेकिन दो-तीन महीने बाद चुनाव है और ऐसे में शशी थरूर को मैं कोट करना चाहूंगी कॉंग्रस के नेता वो यह कहते हिंदय हृदू हिंदू हृदय समराथ और उससे वह चुनाव जीतना चाहते हैं तो इसलिए आप लोग करा आप मुझे रताई यह कॉंग्रेस को किस ने इस कारेकरम्प में आने से मना किया था क्या यह सच नहीं कि कॉंग्रेस ने 1989 में अपने चुनाव परचार अभ्यान का सुभारंब अयोध्या से किया था और क्या यह सच नहीं है कि कॉंग्रेस एक तरफ हिंदों को बेकूब बनाती थी और दूसरी तरफ मुस्लिम वोड बैंक से भी मों नहीं छोड़ पा रही थी वोड बैंक की राजनिती इसमें विपक्स ने किया है कॉंग्रेस जैसे दलो ने किया है बारतिय जनता पार्टी ने इसमें राजनिती नहीं की हमने तो बार बार कहा ना कि जो देश की आस्ता थी उस देश की आस्ता का हम लोगों ने सम्मान किया हम उसके पक्स दर थे आज भी है और जो भी लोग आस्ता का सम्मान करेगा वो जन विश्वास पर ख़रा उतरेगा तो कह रहें कि बीजेपी संग का इवेंट हो गया है सर पांच लोग अंदर रहेंगे गर्ब ग्रे में लोग की हिंदू पंचांग से नहीं निकाली है आपने तिथी आपने निकाला है क दाउन डाउन लोग सभाई एलेक्शन का देख कर देखे हिंदू परंपरा में सनातन धर्म की परंपरा में मकर संक्रांती के बाद सूर्य नारेण के उत्रेण में आने के उपरांत सुब मोहरत आते हैं कारिक्रमों के और उसी को मान करके सास्ट्रोक तो पद्दती से यह कारिक्रम किया गया कॉंग्रेस को इसमें तो औसर मिला था ना लेकिन याद करिए जब सोमनाद के मंदिर कि पुनरस्थापना का कारिक्रम हुआ कॉंग्रेस ने तो सायुजन का बिरोध किया उस समय के प्रधान मंत्री उस कारिक्रम में स्वयम तो नहीं गये लेकिन ततकालिन राश्टपती को भी उन्होंने जाने से रोकने का प्रियास किया था आप नहरू जी की बात कर रहे है और राजेंदर प्रशाज जी की मैं कहरो नहीं तक्टर राजेंदर प्रशाज जी उस कारिक्रम में गये लेकिन तातकालिन प्रधान मंत्री नहरू जी ने प्रियास तो किया था सोयम तो नहीं गए लेकिन उनको भी रोकने का प्रियास किया कॉंग्रेश ने लंबे समय तक देश में सासन किया आखिर देश की सुतंतरता कैसी है मान बिंदों की पनरस्थापना का कारिकरम और फिर इसमें तो नयाय और सत्य की बात हमने हमें एक अस्थान के लिए प्रमान देने पड़े जिसमें भारत की आस्था कहती थी कि यही राम जनम भूमी है लेकिन प्रवराम ने चूंकि हमें मर्यादा का पार्ट पढ़ाया था इसलिए हमने मर्यादी ताचन करते भी वे सारे प्रमान परस्तुत करते रहे हम लोग लड़े, लोवर कोर्ट में लड़े, हाई कोर्ट में लड़े, सुप्रेम कोर्ट में लड़े और अंदता सुप्रेम कोर्ट में पांच जजेश की एक पूर्ण पीठ ने अयोध्या की मामले को लेकर के एक सरोमसम्मत थैसला दिया तो ये न्याय और सत्ते की स्थापना का भी अभियान है और उसी अभियान के करम में आज अजोध्या का कारिकरम हो रहा है इसमें तो किसी को आपतीप्ती भी निए होनी ही दो ने पर शंक्राचारी है अगर कहते हैं कि हम वहां जाकर क्या करेंगे ताली बजाएंगे तो इसके पीछे की सोच क्या है गोंगरेस कहती है कि आप लोग अपमान कर रहे हैं देखे हमने हर धर्माचारे को और हर अचारे को तीर्थ छेत्र ने उन्हें आमंत्रन भेजा है और मुझे लगता है कि यहाँ आउसर स्रे और प्रे का नहीं है यह आउसर मान अपमान का नहीं है चाए मैं हूँ एक सामने नागरिक है या इस देश का बड़ा सा बड़ा धर्माचारे कोई भी प्रभुराम से बड़ा नहीं है हम सब राम पर आस्रित हैं राम हम पर आस्रित नहीं है हम इस बात को ध्यान में रखना होगा और राम से बढ़कर के कोई नहीं हम सब की विवस्ता राम के वेगर नहीं चल सकती लेकिन राम तब भी तनाम थे जब यह परंपराई नहीं थी उनके विरोत के पीछे आपको क्या वज़ा समझ में आते हैं देखे हर बैक्ति को अपनी बात बोलने का दिकार है लेकिन हम तो आज भी अंडोत करेंगे बिनम्र अंडोत करेंगे सभी पूजय संतों से जिनको तीर्थ छेत ने आमंतरन किया है या जो इस समय नहीं आपा रहे है वे कभी पधा रहे हैं हम सुनी सुनाई बातों पर बिस्वास न करें देखें पहले की अयुद्या आज की अयुद्या हम देखें कैसे अयुद्या आज अपनी पुरातन वैवाओ के लिए पुनरस्ता पित हुई है ऐसा नहीं कि लोगों का उसर ना मिलाओ, 75 साल तो सभी लोगों को मिले थे, 70 साल मिले थे, 60 साल मिले थे, 50 साल मिले थे, क्यों नहीं लोगों नहीं किया लोग तो आयोध्या का नाम लेने से डरते थे लेकिन आयोध्या नगरी के तरफ कोई राजनेता जाने की हिम्मत नहीं करता था सब दूर रहते थे कि पर पता नहीं क्या दिक्कत हो जाए कोट का आदेश आया नहीं था लेकिन योगी आदेत्यनाथ ने वहाँ पर दीपोटसव का आयोजन शुरू कर दिया था योगी जानते हुए कि यह सवाल पूछा जा सकता है कि मंदिर कब बणेगा हमें प्रभुवे विशुवास था अठोड विशुवास था यगर राम सेटों का निर्मान हो सकता है तो राम मंदिर का निर्मान भी होगा और इसलिए उसके पहले प्रभूगे आगमन के पहले दिपोत्सो तो होने ही चाहिए आखिर दिपावली का आयुजन तेसलिए होता है और सरकार आई यह मेरा सौभाग्य है क्यादणी प्रधान मंत्री जी की पेंड़ना से हम लोगों ने दिपोत्सो क्यायुजन के साथ साथ वहां की वनियादी सुग्धाओं में सुधार करना प्रारंब कर दिया था चाहिवार रामजी की पेड़ी हो गुपतार घाड से लेकर के रामजी की पेड़ी नए घाड तक के निर्मान का कारिकरम हो वहां की स्वच्चता कारिकरम हो वहां की फसाड की बियुस्था हो या अन्ने सभी कारिकरमों को हमने इस किया और आज यही आयुद्ध्या है ना सिंगल लेन की सडके थी आज आयुद्ध्या के अंदर फोर लेन की सडक कल्पना थी ना आज से दस साल पहले तो कोई इसकी कलपना ही नहीं करता था लड़के लटकते वे जूलते वे तारों के गुच्छे थे अबिवस्ता थी गंदगी थी पिसली सरकारों ने तो बिजली के लिए वहां के लोगों को तरसाया तीन घंटे चार घंटे गंदगी मेट के धेर में वहां के लोगों को रहने के लिए मजबूर किया कोई सुद्धाई वहां के लिए नहीं थी घाटों में गंदगी कमबार रहता था आज अंदर की फोर लेन की कनेक्टिविटी है बाहर हरो और से आप लखनों से जाएं गोरकपुर से आएं वारानसी से आएं प्रियागराश से आएं फोर लेन की कनेक्टिविटी से वह भी जुड़ चुका है और यहीं नहीं अयोध्या मीटर गेज से जुड़ा बता चोटी लाइन रेल की जाती थी आज सर्योजियों में कुरुफ चलना है कोई कल्बना कर सकता था आज ये भी हो रहा है और इतना सब कुछ होने के बाबजोद एक चीज आप अनुभो किये होंगे देखिए आप लोग तो पबलिक के बीच में जाते हैं सीधे आप लोगों का कनेक्ट है इतने लोग खटाए गए होंगे उनका पुनर्वास्वा होगा अक्सर होता है कि छोड़ी छोड़ी बातों को लेके लोगों में अन्रेस्ट होता है अयोध्या में इतने बड़े इतना इंफ्रास्ट्रक्चर का कारे हुआ लेकिन कहीं कोई अन्रेस्ट नहीं है हर व्यक्ति में संतुष्टी है क्योंकि हर व्यक्ति आयोद्या के लिए और प्रभुराम के लिए ही जीता है और सब के मन में है कि ये काम जो काम पहले होना चाहिए था काम आज हुआ है तो सौभाई कुरुप से आम जन्मानस की जो आज की जो मानसिक्ता में परिवर्थन आया है अयोध्या की यहाँ इसलिए संभव हो पाया क्योंकि डबल इंजन के सरकार की नेती भी साप थी और नियत भी साप थी अब तो दिन बहुत करीब आ रहा है दो सवाल पूछ रहे हैं उसका जवाब दे दीजेगा यह किसका इडिया था कि राजनितिक महमानों को हमें बुलाना चाहिए आप से चर्चा तो ही होगी आप मुख्यमंत्रिय किसका इडिया था कि उनको बुलाना चाहिए और दूसरा र पॉलिटिकल इवेंट है दोनों प्रश्णों पर आपकर उनको पॉलिटिकल इवेंट बनाने से किस ने रोका था आखर कॉंग्रेस ने उनिस सो सेन्टालिस से लेकर के और एक लंबे समय तक सासन किया राहुल जी स्वयम भी 2004 से लेकर के 2014 तक इस देश की सत्ता के सिर्मौर के रूप में बैक डूर से कमांटो संचलित करते ही थे किसी से छुपा हुआ है क्या हाँ वालग विस्या है कि उन्होंने कुछ इवेंट संसद में किये कि संसद की आउमाना करते हुए बिल्की परतियों को वहाँ फाड़ने का काम जरूर किया था क्या ये इवेंट ही था ये कॉंग्रेस का इवेंट है वे संविधान का अपमान करते हैं संविधानिक संस्ताओं का अपमान करते हैं भारत की लोकास्ता का अपमान करते हैं भारत की जन्बिश्वास पर कुठारा घात करते हैं मैंने पहले भी कहा प्रभुराम का रामलला की रूप में अपनी जन भूई में पुनर प्रतिष्ठा का कारिक्रम होना प्रान प्रतिष्ठा का इस हमारो भारत के लिए और सनातन धर्माबलंबियों के लिए तो गौरब का भी सहही देश और दुनिया के अंदर जितने भी सब के लिए भी आसा की एक नई करण है राजनितिक मेहमानों वाला सवाल का जवाब आपने नहीं दिया आपने उनको तलवार की नोक पर चड़ा दिया कि आए तब भी उनको एक तरह से ये मानना पड़ेगा कि राम मंदिर प्रान प्रतिष्ठा बीजेपी कर रहे हम उसमे कि राम सब के हैं दिश्टिकों लोगों के अलग-अलग हो सकते हैं जाकी रही भावना जैसी प्रभु मुरत देखी तिन तैसी है राम हमारी आस्ता के प्रतीक हैं तो हम उनको परम्पिता परमेश्वर के रुप में मानते हैं हमने उनके महतों को समझा जाना है इसलिए जी क्योंकि उनको सत्ता प्यारी है और सत्ता के अतर सोच भी नहीं सकते हैं लोग आस्ता क्या होती है और जन विश्वास क्या होता है या अगर कॉंग्रेस ने समझने का प्रियास क्या होता ना ये दुर्गत ही नहीं जेलते हैं और इसलिए हर उस ब्यक्तिकों उस कारिकरम में आमंतन होना चाहिए और ये से राम जन्भू में तीर्थ छेतर का आयोजन है उन्होंने अपना निमंतन दे करके अपने करतब्यों का निर्भान किया है क्योंकि राम तो सब के हैं, सब को आयूजनम बुलाना चाहिए, ओठीक है, पुरा देश आना चाहता है, दुनिया आना चाहती है, हर राम भकता आना चाहता है, इस पूरे कारिकरम के साथ जुड़े वे, आन दोलन से जुड़े वे, एक लंबी सिरंखला है, वे भी आना चाह लेके लिए और वहां की विवस्ता इसे राम जन्भों में तिर छित्र नियास देख रहा है। हाँ, उत्तर प्रदेश में कोई आएगा, अच्छी नियत से आएगा, प्रभुक के दरसन करने की नियत से आएगा। उनके दरसन करने में और और वहां तक पहुंचाने में हम लो नित्रतों को भी समझाएं अपने नित्रतों को भी उनको समझाना चाहिए तो कॉंग्रेस के निता है वहाँ पर दर्शन के लिया है पर आपने सवाल का जवाब देते हुए योगी जी सवाल ये था कि कॉंग्रेस कह रही है कि ये एक राजनीतिक आयोजन है आपने कहा वो भी आस्ता को सम्मान देने का है और जन विश्वास का सम्मान करने का है तो हम लोग उस अभिहान के साथ इस रूप में जुड़े हैं माने उच्चतम नैले के आदेस पर सिराम जन भूमित तीरत छेतर नियास का गठन हुआ है अंदर के सारी विवस्ता यह ट्रस्ट ही करेगा और ट्रस्ट आमंतर्ण करने के लिए स्वतनतर है ट्रस्ट ने जिन्हें आमंतित किया है वे सब हमारे अथिती होंगे क्योंकि हमारे राज्य में आएंगे क्योंकि राम के प्रतिस एक हमारी आस्ता दूसरा उत्तर प्रदेश के अंदर उत्तर प्रदेश के अंदर किसी भी में उत्रप्रदेश को एक बार फिर से देश के अंदर और दुनिया के अंदर प्रस्तुत करने का भी एक उसर है बहुत सारे सवाल अब इर्दगेत हो रहे हैं आपने शंकराचार पर सीधा कि भगवान राम से बड़ा कोई नहीं हो सकता है लेकिन आप सबको हुमिलिटी के सा करें कि आप लोग जब मौका लगे जरूर आई एक और बात बहुत सोचल मीडिया के जरिये भी फैल रही है और संजय राओ जो की सांसद है शिव सेना उधव ठाकरेगोट के उन्होंने भी उठाए कि जहां पर स्थान था जो गुंबत के नीचे जगा थी जहां पर है वहा और उस समय आकर कि उन्होंने वहाँ पर तमाम गोशनाएं भी की थी उस समय अपने अमूले सुझाव देव होते हैं देखें अंगूर खटे हैं अब तो कोई भी बोल सकता है मैंने का ना अभी व्यक्ति की सुतंतरता सब को है अर व्यक्ति को इसके बारे में बोलने में नहीं बनाएंगे और मंदिर वहीं पर बन रहा है पर फिर वही है ना सर कोट का फैसला है मैंने का ना फैसला तो कोट का है वो कह रहे हैं कि बीजेपी क्रेडिट ले रहे हैं यह पूरा कोट के फैसले को पहले भी करवाए जा सकता था पैंडिंग क्यों डाला गया था क्यों नहीं आप पेरवी कर रहे थे मतलब किसी और पार्टी की सरकार होती तो जरूरी नहीं है कि निर्णे में बाधा नहीं डाला जाता थाई देरी का कारण नेले नहीं सरकारें थी पार्टीयां थी वे चाती नहीं थी किसका निर्णे हो इसका फायदा मिलेगा चौबीस में, चौबीस के चुनाओने, फायदे और नुकसान का नहीं, पर मिलेगा, जो देश की आस्ता का सम्मान करेगा, वह जन विश्वास पर ख़रा उतरेगा, अच्छा, एक हो गया आंदोलन से जुड़े हुए लोग, जिनको श्रे दिया जाता है, दूसरा, क्या आप भारतिय जनता पार्टी, आप ये कह रहे हैं कि पार्टी को भी श्रे है? देखे, राम जन भूमी का अंदोलन एक ऐसा अंदोलन है, 1528 से लेकर के, 2019 तक, जब तक मन्य उच्छतम ने आले ने फैसला नहीं दे दिया, तब तक, इस आंदोलन के लिए निजनतर, एबरेज, 6-7 वर्स के अंतराल में, एक बड़ा आंदोलन होता था, एबरेज अगर आप देखेंगे, छेतर बार बड़े आंदोलन हुए हैं, बड़े संघर्स हुए हैं, 1528 से लेकर के, इन लगभग 590 वर्स के अंदर, 490 वर्स के अंदर इतने बड़े आंदोलन और भ्यान चलते रहे, ये चीजें दिखाती हैं कि एक लंबे समय, तीन लाग से धिक राम भक्त सईद वे, इसमें संत भी थे, राजे रजवारे भी थे, सामाने भक्त भी थे, महलाएं भी थी, पुरुस भी थे, जो राम जनम भूमी के लिए, अपने आपको उन्होंने बैलदान कर दिया, दुनिया के अंदर इस परकार कौधान देखने को नहीं मिलेगा, जो अयुद्ध्या की दिश से हम सब को देखने को मिला, हाँ, आंदुलन, कभी विपरीत परस्तितियां थी, कई सम परस्तितियां थी, लेकिन, निर्णे और निर्णे के बीच में फंसा हुआ था, 1885 के बिटिस काल खंड में, नियाले के अदिश को आप पढ़ें न, कोट्स विकार कर रहा है, केस्तान हिंदों का है, बिटिस कावर्मेंट है, लेकिन एक लंबा समय हो गया है, अब इसमें कोई निर्णे हम देंगे तो उसको फिर छोड़ते हैं, लेकिन इसके बाद जो चीज़ें आगे आएंगे और लोगों को भी तो मौका मिला था, क्यों नहीं उन्होंने अपने समय में इसको किया, उनको भी आगे आना चाहिए था, आज दो सारूपन करने से नहीं काम चलने वाला है, आज जब देश एक अच्छी दिसा में जा रहा है, सारे लोग उस दिसा में एक सकारत्मक भाव के साथ आगे बढ़ रहे हैं, मुझे नहीं लगता है कि इसमें किसी भी प्रकार की कोई कंट्रोवर्सी पैदा करने का कोई उसर होना चाहिए, योगी जी अब आपकी भूमिका पर आते हैं, ऐसा लोग मानते हैं कि आप बीजेपी के पूरे क्यारेक्टर को पूरा सूट करते हैं, वो इसलिए क्योंकि आपका रहने का धंग, भगवा रंग जो आप धारन करके रखते हैं चारों तरफ से, आपका बुल्डोजर चलाना, आपका उत्तरप्रदेश क्या देश भर को राममय करना, जिससे आपको लगता है इस लहर से फिर हिंदू वोटर भी और प्रभावित होकर नहीं जाएगा दो हजार चौबिस तक, तो आप एक तरह से बीजेपी के पूरे क्यारक्टर को पूरा सूट करते हैं और उस कड़ी में अगर हम राममंदिर को देखें तो आपने भी पूरी ताकत जोग दी है, इसी के जरीए आप बीजेपी को जितना लाब चौबिस के लिए दिलाना सकते हैं, वो आप दिलाने की कोशश कर रहे हैं, क्या मैं सही नहीं हूँ? देखे, मैं तो इस पूरे अभिहान का एक सिपाई हूँ, और सिपाई की रूप में, हम लोग राजनीती में आये हैं, मुल्यों और आदर्सों के साथ, राजनीती हमारा पेसा नहीं है, उन मुल्यों और सिद्दानतों के साथ आये हैं, और उन्हीं मुल्यों और सिद्दानतों के साथ कारे कर रहे हैं, कारे करते रहेंगे. पर आप में कैसा कैसा जो बाकी मुख्यमंत्रियों में नहीं, आपको हर जगा प्रचार के लिए ले जा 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 रहा है। ऐसे ही अन्य राज्यों में होता है, तो हम लोगों का उसर मिलता है, हम लोग पी जाते हैं। तो ऐसा नहीं है, सभी लोग एक दोस्य के सयोग करने के लिए जाते हैं। हाँ, कुछ चीजें अगर भगवा कलर में इतना अकर्शन है, तो मैं चाहूंगा पुरा देशी भगवा मैं होना चाहिए, क्यों नहीं होना चाहिए। एक और चीज है, वो यह कि अयोध्या नगरी को जैसे हम सिर्फ एक अंजना ने भी मॉडल शब्द का इस्तमाल किया, तो अगर उसे हम देखें, ऐसा लगता है कि योगी आदितनाथ 22 जन्वरी के लिए या फिर एक साल के जुआत की है, यह क्या पचास वर्ष का प्रोजेक्ट है, मतलब आप अयोध्या नगरी को पचास वर्ष आगे कैसा देख रहे हैं। मनुष्या पहला मनुष्या और मनुष्या की परंपरा की सुरूआत यहीं से सुरूआत भी होती है। उस पर माने गए हैं आप भारत के प्राचीन इत्यास को ठाके देखें तो आपको इस सारी चीजें जनकरी में आ जाएंगे अयोध्या प्रभुराम की पावन जन भूमी है यह तो हम सब जान रहे हैं उत्तर भारत को सबसे उर्भरा भूमी बनाने का स्रे हम मा गंगा को देते हैं और गंगा को इस उत्तर भारत में लाने वाले कौन थे भागिरत भागिरत वे भी अयोध्या में थे महराज दलीब भी वहीं पैदा हुए थे, महराज अज भी वहीं पैदा हुए थे, मान धाता भी वहीं पैदा हुए थे, एक लंबी परंपरा है, जैन परंपरा के तिर्थंकरों को आप देखेंगे, ये परंपरा भी वहीं से निकलती वे दिखाई देती है, जड़ भरत हो या फिर उसके बाद की परमप्राएं इस सब वहीं से निकलती है और अयोध्या के इस महित्यों को कमतर आखने का प्रियास जो विश्व के इत्यास की मुमी है जिसे सम्मान बहुत पहले मिलना चाहिए था आज प्रधान मंतरी मोदी जी के करण वह सम्मान अयोध्या को प्राप्त हो रहा है और हम लोगों को इस बात को मनना चाहिए कि हमें अयोध्या के इस महित्यों के माद्यम से भारत की यानि एक ग्लोबल ब्रांडिंग का एक आउसर मिला है हम लोगों को लेके आए देखे हम लोग उसके महित्यों को अभी भी वो बहुत कर रहे हैं अंडरस्टिमेट कर रहे हैं 2017 में हम लोग ने आयोध्या में दिपोट्सों के आयोजन को किया था 2018 में अधने प्रधान मंतरी जी की प्रिणा से यह हुआ कि भी अयोध्या के साथ उन देशों को जोड़ो जिन देशों से भारत की सांस्कृतिक समंदर रहे हैं या हैं आज भी हैं जो अपने सुत्र को जोड़ते हैं तो साउथ कोरिया की फस्ट लेडी हमारे आयोजन का चीप गेस्ट बनी थी उनका फरे एक डेलीकेसन आया था यहां पर और उनोंने इस बात को कहा कि अयोध्या की राजकुमारी कि हम व descendants हैं सौत कोरिया में और आयोध्या की राजकुमारी कैसे महा गई जल मार्ग से हमारी सरकार ने अयोध्या के देश से जल मार्ग को हम प्रारंब कर सकें इसके लिए इनलैंड वाटर वे अथर्टी का गठन भी कर दिया है हम लोग लेके जा रहे हैं हल्दिया तक जोडने के लिए फिर वहां से आगे बढ़ने के लिए और अयोध्या की राजकुमारी रतना जल मार्ग से साथ कोरिया पोंची थी आज की वहां की जो परंपरा है एक बड़ी परंपरा वहां पर उन्हें अपने दादी मा की रूप में संबोधित करके सम्मान देती है और उन्ही की स्मृति में किम हो जो पार्ग है अयोध्या का वो हम लोगों ने वहाँ पे स्तापित किया है ऐसे ही थाइलेंड में आप देखें राजा राम है महाँ के परमपर अपने आपको राम से जोड़ती है वहाँ के जो निशनल हाइवेज है वे सब राम के नाम पर रामा वन रामा टू राम के नाम पर है राजा ने अपना जो पैलिस था ग्रैंड पैलिस उसको उन्होंने रामेंड को दान किया थाई रामेंड के सभी चित्रों को उस पर उकेर करको उन्हें राम को सम्मान दिया यह थाईलेंड का है थाईलेंड की जो पुरानी रासधानी थी जो बात में मैंनमार के साथ युद्ध के दोरान च्छतिगरस्त हो गई थे वह अजुद्या थी आज भी उन्होंने सम्मान दिया यह अपनी परंपरा को कहां से लोग जोड रहे हैं राम के साथ आप इंडोनेस से लोगों ने भारत को भारत के बारे में कभी जानने का इमानदारी से परियास नहीं वह लोग भारतियता पर भारत की परंपरा पर भारत के महापुरसों पर भारत की अरहदे देवों पर प्रस्न खड़ा करते हैं इनको वास्तों में समझना चाहिए अयुद्या क्यों आयुद्या नहीं है अयुद्या तो बिस्वा की सांस्कृतिक राजधानी है और उस सांस आप लोगों का नारा था संग परिवार का एक और नारा है काशी मतुरा अभी बाकी है उस पर आपके क्या विचार है दिखिए जो भीसे नियायले में है तो नियायले को उस पर काम करने देना चाहिए हमने राम लाला के लिए 500 वर्सों तक संघर्ष किया और मर्यादित तरीके से उसमें नियाय और सत्ते की विजए प्राप्त की है यहां के मामले भी अपर यह सब जूडिस है नियाले में नियाले के सामने अपने परमाण प्रस्तुत करेंगे समय आने पे सारी तत्ते सामने आएंगे दोत का दोत पानी का पानी सब के सामने आएग कि पर अदालिती कानूनन कानून उस प्रक्रिया कि आपी के राज्य की बात है बाकी दोनों जगे हाँ कोई बात है कि आप लोग कोई तारीक देने वाले मैं का रहना सभी चीजों के लिए समय आएगा और देखे यह सब्सक्राइब जब तो निमित तमात्र हैं प्रभू अपनी लिला को स्यम करेंगे अच्छा चुनावी पॉलिटिक्स पहले अगर शेंडेश आपको देना हो हाँ राम बंदिर से जुड़ी एक और चीज़ मैं आप से जानना चाहती हूँ, ये यजमान और मुख्य यजमान की बात क्या है योगी जैगा, तीरत चेतर ने, सिराम जन भूमी तीरत चेतर नैस ने यजमान बनाए है, प्रधान मंतरी, मैं सकता हूँ, जिसको भी उनको उचित है, उनको अपने यजमान बना करके, उन्होंने इस पूरे कारिकरम को आगे बढ़ाया है, पर ये कहा गया कि मुख्य यजमान कोई और होगा, जो अनुष्थान में बैट करके, इस पूरे को संपन करेगा, अच्छा, इस सभी कारिकरम उसका अपने सास्त्रोक तो पद्दत जो है सारजिनिक आवकास भी रहेगा, उससे पहले अन्या कारिकरम चलने हैं, जैसे चोडा से लेकर के, किस तक सचता का एक बिसे सभ्यान चला है अंधिपावली के पहले भी इस प्रकार का कारिक्रम करते हैं याने आऊजिजनों में करते हैं या दपी पहले के तुल्ला में सुचभारत प्रिशन के बाद काफी सचता आई है लेकिन फिर भी लोगों में एक जाग रुखता के मद्यान में 12 बज़े के बाद प्रधान मंत्री जी का और अन्य महन वहाओं का मुख्य मंदिर में प्रवेश होगा पोजा पहले से चल ले होगी इसके बाद कारिकन उच्ठान होंगे और लगबग एक बज़े तक अंदर का कारिकन संपन्न हो करके एक बज़े वहाँ पे संबोधन की दिश से जो मंच बना होगा उस मंच पे आकर के फिर ये कारिक्रम आके चलेगा आप भी बोलेंगे पीम भी बोलेंगे तो ये कारिक्रम वहाँ के संपन होंगे संपन होने के बाद जो भी तीर छेतर जो भी तै करेंगे उसके इनसरे कारिक्रम होंगे और उसके बाद फिर दो बजे के बाद से जो आगत पुज्य संत जन हैं अथिती गण हैं दर्शन करेंगे वो अंदर जाकर के दर्शन करते वे निकलते जाएंगे, उनका प्रस्तान होगा, यह सभी कारिक्रम वहाँ पर होंगे, यह कारिक्रम फिर अन्वरत आगे बिवस्था की दिस्थे, क्योंकि हर राम भक्त युद्याना चाहता है, तो उनके लिए भी फिर बिवस्था वहाँ प कि इसके बाद से हम लोग वही अन्रोद कर रहे हैं कि अस्थाने अस्तर पर जो बिवस्था बनाई जा रही है, हर राज्य में, हर जन्पद में, वे अगर उसकी बिवस्था के तत आएंगे, तो किसी को भी कष्ट नहीं होगा, अपने तरीके से पैदल न निकले, क्योंकि उत्तर भारत में इसमें भीसंड सी तलहरी चल लई है, और भीड़ भाड होगी, इसलिए लोग मेरा बिनम्रंडोद होगा कि पैदल कोई न चले, अपने बाहन स्वें बुक न करें, जो बिवस्था अस्ताने अस्तर पर बनाई जा रही है, वहाँ पे न्याज से जुड़े वे लोगों के द्वारा या अन्य संगठनों के द्वारा एक बिवस्था बनाई जा रही है, वहाँ से अपना कारिकरम भेज करके जब उनको वहाँ से कहा जा रहा तब ही वे लोग आएं, रेलवे कुछ स्पेशल टेंस भी चलाएगी, उन स्पेशल टेंस में भी आप अप अलागा दर्शन कर सकें, उस उद्देसे की पूरती भी होनी चाहिए, तो इसके लिए वहाँ पे दर्शन के लिए प्रियाप्त विवस्था की जा रही है, वेरिकेटिंग दे जा रहे हैं, अन्य कारिकरम हो रहे हैं, तो कितना भी कोई करेगा, तब भी दर्शन करने में, एक देव विग्रह का दर्शन करने में, बहुत मेहनत करेंगे, डेड़ लाग दो लाग तक लोग दर्शन कर पाएंगे, जबकि आने के चुप लोग बहुत होंगे, तो प्रियास धीरे धीरे करके जब भी उसर आएगा, तो लोगों को हम लोग उस परकार की भी वस्ता दे देखेंगे, युद्ध्या के परते आकर्शन का क्या हो, जैसे राम नौमी में अमूमन सत्रह के पहले हजारों में लोग आते थे, पचास हजार, साथ हजार तक लोग आते थे, दर्शन करके, असनान करके चले जाते थे, लिपत्सो के बाद कारिकरम में संख्या बढ़ती गई युद्ध्या में, स्विध्धा भी मिलती गई, लोगों को लगा कि अब तो ठीक होगा, इस वर्स राम नौमी के उसर पर, 35 लाक लोग आए थे, इतनी बड़ी संख्या का युद्ध्या में आगमन, इस बात को दिखाता है, कि लोग हर सरधालो, हर राम भकत रहें, तो क्या हमाने जो मुख्य गर्ब ग्रे है, उसमें पहले से ही मूर्ती, राम लला की 5 साल वाली भी, जो अरूर योगी राज बना रहे है, और छोटी वाली भी राम लला जी की मूर्ती, पहले से स्थापित हो जाएगा, तो अन्त मैं मूर्ती की प्रान परतिस्था क कारिकरम का एक आयोजन होगा, उस एक घंटे के आयोजन के अंदर उस सारे कुछ संपन हो जाएंगे. हम कैसे किसी राज़नितिक दल के बारे में बात कर सकते हैं, किस सदिकार से हम बोल सकते हैं, बर आपको फाइदा होगा, बीजेपी को फाइदा होगा है, बीजेपी को क्या फाइदा होना है, क्या नुकसान होना है, यह भारतिय जनता पार्टी की रणनीती ही, अपने आप देगे हम लोग तो तब भी लड़े थे जब सत्रा में लोग अलग लड़े थे चौदा में भी अलग लड़े थे तो बारतिय जंता पार्टी प्रदान मंत्री मोधी जी के नित्रतों में तब भी लड़ी थी और अच्छे बहुमत के साथ बारतिय जंता पार्टी आगे बढ़ी जीती थी लेकिन हर पार्टी को अपना एजेंडा सेट करने और अपने रणिती को बनाने का पुरा दिखा रहे हैं बीते दिन मायवती जी ने प्रेस कॉंफरेंस करके कहा कि वो अलग लड़ेंगी और मायवती ने गिरगिट कह दी अखिलेश आदव को अब आज अखिलेश आदव आए उन्हों का कि हम तो सप्टा देख रहे थे कि मायवती जी को पी-म बनाएंगे लेकिन वो किसी के दबाव में मेरे खिलाब बोल रही है और माना जा रहा है वो दबाव आप ही का है केंद्र सरकार का सीबी आए अखलेश जी को इस वात के लिए धन्यवाद देता हूं कि कम से का उन्होंने मेरा दवाव माना तो है आपका असर वाला मान रहे हैं वो लेकिन अखलेश जी गेस्टाहोस कांड को समभा तो भूल गये होंगे अखिर मायावतीजी के साथ तो उन्होंने ही किया था न या इस मारकों के प्रती जिस परकार की सबदावली का प्रयोग उन्होंने उस समय किया था जब बारा में मुख्यमंत्री बने थे ये किसी से छुपा हुआ है क्या और ये बार बार तो कभी कॉंग्रेस के साथ जाते हैं कभी बीएसपी के साथ जाते हैं कभी किसी और के साथ जाते हैं तो ये तो बार बार अपने आप वही चेंज करते हैं वही बदलते रहते हैं अपना तो मायवती जी ने जो बोला है क्या बोला है मैंने पुरा बयान पढ़ा नहीं कुछ सुना नहीं लेकिन मुझे लगता है कि उनको जो अच्छा लगता होगा उनकी पालिटी के हित्म उस प्रकार करें कोडिया लडाई से आपको फायदा होगा ना सर अगर बीजेपी वससे वान कैंडिड़ेट बीजेपी बीजेपी मोधी जी के नित्रतों में उत्तरपदेश के अंदर बहत्रीन प्रदर्शन करेंगे कि इतनी सीट यह मैं से हम तो अस्च मैं से असी लाने के पकसदर के असी मैं से एसी बीजेपी के पकस दर योगी जिए जब समाजबादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी एक साहथ आये थे तो उन्होंने कई समीकरण बिगाडे भी था यह बात अलग थी कि कारेकरताओं के दिलों के मिलें हम तब भी 64 सीट, 80 में से 64 सीट जीते थे 80 में से 64 सीट हम लोग तब भी जीते थे पर सही सही बताइए कि 80 सीटों वाला उत्तर प्रदेश जिसके लिए सबसे ज़्यादा मेहनत सारे दल करते हैं वहाँ पर अगर वाकई BSP, SP, कॉंग्रेस वगेरा सब मिल जाते एक साथ तो ये 50 की लड़ाई हो जाती प्रतिशत देखे, गठवंदन 19 में इन्होंने गठवंदन किया था परणाम क्या हुआ परणाम क्या था उस समय नोंने दुस्परचार की सारी सीमाओं को लांग दिया था कॉंग्रेस ने और जनता के सामने सब दूद का दूद पानी का पानी हुआ अज ऐसा तो नहीं है कि कॉंग्रेस जो है इन सभी चीजों से जो है देश की जनता इसको देख नहीं रही है आज तो उननीस से भी हैं कभी कही आगे निकल चुके हैं आज दस वर्ष का परणामंत्री मोदी जी के नेत्रतों में आज हर बेक्तिस विकार करता है कि आज बैस्विक मंचपर भारत की प्रतिस्टा बढ़ी है आज हर बेक्तिस बात को मानता है देश के अंदर अच्छा यानि वर्ड क्लास जो है इंफरस्ट्रक्चर भारत के अंदर बना है पिछले दस वर्ष के अंदर हर बेक्तिस बात को मानता है कि देश सुरक्सित हुआ है और देश मोधी जी के नित्रतों में सुरक्सित है और हर बेक्ति इस बात को मनता है कि बिना भेद भाव के वैलफेर स्कीम कालाब हर गरीब को, हर गाउं को, हर किसान, हर नौजवान और हर महला तक पहुचाने का कारे हुआ है किसने रोका था कॉंग्रेस को या अन्य दलों को इस परकार की वैलफेर स्कीम को चलाने से कल आपने देखा होगा कि नीती आयोग की जो रिपोर्ट आई है गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले लोगों के जीवन अस्तर में पिसले दस वर्स में किता अंतराया है 24 करोड से अधिक लोग गरीबी रेखा से मुक्तु हैं भारत के अंदर बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ आज तक पर जुड़ने के लिए और तमाम सवालों के जवाब यह हम कह सकते हैं कि 22 जन्वरी से पहले नमस्कार आपके साथ मैं हूँ अंजना उमकश्यप और हमारे साथ राम मंदिर में 22 जन्वरी की तारीख जब प्रान प्रतिष्ठा होगी उस पर चर्चा करने के लिए उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित तिनाप जी यहाँ पर जुड़ रहे हैं असवागत है सर आपका आज तक पर बिरहा के सब परवत पिगले तब रगराई तुम घर आए बेला तो आ गई है आपके जीवन के लिए प्रभु राम की प्रान प्रतिष्ठा राम मंदिर का बन्ना क्याम आइने रखता है और आपकी सरकार के लिए क्या माइने रखता जिसे कुछ लोगों ने अपने बेक्तिकद द्वेस और संकिंड ता का सिकार बनाने का प्रियास किया था जिस उपेक्सा का दंस को जहल लई थे आज उससे मुक्त हो करके हमारे बेदों ने अयुद्या को जिस सब्त पुरियों में से प्रथम पुरी के रोप में सम्मानित किया आज उसी आभा के साथ प्रणरस थापित हो रही है 22 जनवरी को रामलला की प्रांट प्रतिष्ठा का ये समारो मेरा मानना है प्रभूर तो सरोब्यापी है सर्वत्र है प्रम्पिता प्रमेश्वर है लेकिन यह भारत और विश्वमानोता की लोक आस्ता और जन विश्वास की पुनर प्रतिष्ठा का भी ये आयुजन है ब्यक्तिगत रूप से भी और इस जन आस्ता इस लोक आस्ता और जन विश्वास की प्रति लोक तंत्र का एक सामने नागरिक होने के नाते हैं हम सब का ये मनना है कि यह कार्य होना चाहिए था पहले होना चाहिए था लोगोंने राम की ताकत को नहीं स्विकारा वही गलती की जो सास्त्रों में गलती करने वाले भुगत चुके हैं और आज राम नाम से जिस भारत की कल्पना नहीं किजा सकती है बगवान राम की उस महत्वा को श्विकार करने के बाद न्याय और सत्त्य की विजए अयोध्या के लिए हुआ है और उस न्याय और सत्त्य की पनुरस्थापना का कारिकरम 22 जनवरी के कारेकर्म के माध्यम से हमें वहाँ देखने को मिलेगा जनास्ता का सम्मान किसी भी लोकतांत्रिक सरकार का कारे होना चाहिए और जन बिश्वास पर खरा उतरना अगर जनास्ता लोक आस्ता का आप सम्मान नहीं कर सकते हैं तो जन विश्वास पर आप खरा नहीं उतर सकते हैं एक दोसरे के पूरक हैं और प्रधान मंत्री मोदी जी के नेत्रतों में आज उनके मार्ग दर्शन में उनके नेत्रतों में उस लोक आस्ता और जन विश्वास की पुनर प्रतिष्टा हो रही है योगी जी पहले गलतियां की होंगी अब आप लोगों को सुझाव भी बहुत सारे मिल रहे हैं यहाँ पर हमने पूरा संपूर वो राम मंदर का मॉटल भी लगाया है अलों कि बहुत अब लोग प्रियव हो रहा है लोग इसे योध्या नगरी से ही ले जा रहे हैं लेकिन यह बताएए कि अगर शिघर नहीं बन रहा है और उससे पहले प्राण पुतिष्ठा हो रही है तो क्या यह पूर नहीं है क्या गर्ब ग्रे का बनना पूर नहीं माना जाता है मंदर को देखे रामलला का प्रकटी करण हम जिस विग्रह को वहां स्थापित कर रहे हैं और नुष्ठान उस विग्रह का होता है और ऐसा नहीं कि यह पहली बार हो रहा है अयोध्या में जो कुछ भी कारिकरम हो रहे हैं इस सनातन धर्म के सास्त्रोक्त पद्दती के अंसारी हो रहे हैं और सास्त्र परंपणाओं से भी चलते हैं तुसरा लोग हित में जन हित में परंपणाई बनाई भी जाती हैं उन सास्त्रोक्त पद्दतियों का पालन करते वे इन सभी चीज़ों को जो पोरों में भी हुए हैं और आगे भी होंगे उसी के अनुरूपे कारिक्रम भी अध्या का सिराम जन्भों में तीर छित न्यास के दौरा प्रारंब किया गया है विपक्षका तो कहना है कि अब चुनाव करीब है इसलिए आप लोग जल्दबाजी में कर रहे हैं अभी मंदिर का निर्मार पूरा नहीं हुआ है लेकिन दो तीन महीने बाद चुनाव है और ऐसे में शशी थरूर को मैं कोट करना चाहूंगी कॉंग्रस के नेता वो यह कहते कॉंग्रेस को किस ने इस कारेक्रम्प में आने से मना किया था क्या यह सच नहीं कि कॉंग्रेस ने 1989 में अपने चुनाव परचार अभ्यान का सुभारंब अयोध्या से किया था और क्या यह सच नहीं है कि कॉंग्रेस एक तरफ हिंदों को बेकूब बनाती थी और दूसरी तरफ मुस्लिम वोड बैंक से भी मोग नहीं छोड़ पा रही थी बोड बैंक की राजनिती इसमें विपक्स नहीं किया है कॉंग्रेस जैसे दलो नहीं किया है बारतिय जनता पार्टी ने इसमें राजनिती नहीं कि अधिश्वास पर खरा उतरह गा कि बीजेपी संग का इवेंट हो गया है सर पाँच लोग अंदर रहेंगे गर्ग्रे में अब कि हिंदू पंचांग से नहीं निकाली है आपने तिथी आपने निकाला है काउंड़ाउन लोगसभाई एलेक्षन का देख कर देखे हिंदू परंप्रा में सनातन धर्म की परंप्रा में मकर संक्रांती के बाद सुर्य नारेण के उत्रेण में आने के उपरांत सुब मोहरत आते हैं कारिकरमों के और उसी को मान करके सास्ट्रोक तो पद्दती से यह कारिकरम किया गया कॉंग्रेस को इसमें तो औसर मिला था न लेकिन याद करिए जब सुमनाद के मंदिर की पुनरस्थापना का कारिकरम हुआ कॉंग्रेस ने तो सायुजन का विरोध किया उस समय के प्रधान मंत्री उसकारिकरम में स्वयम तो नहीं गये लेकिन ततकालिन राष्टपती को भी उन्होंने जाने से रोकने का प्रियास किया था आप नहरू जी की बात कर रहे है और राजिंदर प्रसाद जी की मैं के रहे हैं तक्टर राजिंदर प्रसाद जी उसकारिकरम में गये लेकिन ततकालिन प्रधान मंत्री नहरू जी ने प्रियास तो किया था स्वयम तो नहीं गये लेकिन उनको भी रोकने का प्रियास किया कॉंग्रेश ने लंबे समय तक देश में सासन किया आखिर देश की सुतंतरता कैसी है मान बिंदों की पनरस्थापना का कारिकरम और फिर इसमें तो न्याय और सत्य की बात हमने हमें एक स्थान के लिए प्रमान देने पड़े जिसमें भारत की आस्ता कहती थी कि यहीं राम जनम भूमी है लेकिन प्रवराम ने क्योंकि हमें मर्यादा का पाट पढ़ाया था इसलिए हमने मर्यादित आचान करते भी वे सारे प्रमान प्रस्तुत करते हैं हम लोग लड़े, लोवर कोट में लड़े, हाई कोट में लड़े, सुप्रेम कोट में लड़े और अंदता सुप्रेम कोट में पांच जजेश की एक पूर्ण पीट ने अयोध्या की मामले को लेकर के एक सरोमसम्मत थैसला दिया तो ये नयाय और सथ्ट्य की स्थापना का भी अभियान है और उसी अभियान के करम में आज अयोद्या का कार dejar हूरा है इसमेन तो किसी को आपतीती नहीं होना। अगर कहते हैं कि हम वहाँ जाकर क्या करेंगे ताली बजाएंगे तो इसके पीछे की सोच क्या है पॉंग्रेस कहती है कि आप लोग अपमान कर रहे हैं देखे हमने हर धर्माचारे को और हर अचारे को तीर्थ छेतर ने उन्हें आमंत्रन भेजा है और मुझे लगता है कि यहाँ आउसर स्रे और प्रे का नहीं है यह आउसर मानपमान का नहीं है चाए मैं हूँ एक सामाने नागरिक है या इस देश का बड़ा सा बड़ा धर्माचारे कोई भी प्रभुराम से बड़ा नहीं है हम सब राम पर आसृत हैं राम हम पर आस्रित नहीं है हम इस बात को ध्यान वे रखना होगा और राम से बढ़कर के कोई नही हम सब की विवस्ता राम के वेगर नहीं चल सकती लेकिन राम तब भी तनाम थे जब ये परंपराई नहीं ठी उनके विरोध के पीछे आपको क्या वज़ा समझ में आते हैं लेकिए हर बैक्ति को अपनी बात बोलने का दिकार है लेकिन हम तो आज भी अंडोध करेंगे बिनम्र अंडोध करेंगे सभी पूजय संतों से जिनको तीर्थ छेतने आमंतरन किया है या जो इस समय नहीं आपा रहे हैं वे कभी पधा रहे हैं हम सुनी सुनाई बातों पे विस्वास न करें देखें पहले की अयोध्या आज की अयोध्या हम देखें कैसे अयोध्या आज अपनी पुरातन वैवाओ के लिए पुनरस्ता पित हुई है ऐसा नहीं कि लोगों का उसर ना मिलाओ, पिच्छतर साल तो सभी लोगों को मिले थे ना, सतर साल मिले थे, साड़ साल मिले थे, पचास साल मिले थे, क्यों नहीं लोगों ने किया लोग तो आयोध्या का नाम लेने से डरते थे लेकिन आयोध्या नगरी के तरफ कोई राजनेता जाने की हिम्मत नहीं करता था सब दूर रहते थे कि पता नहीं क्या दिक्कत हो जाए कोट का आदेश आया नहीं था लेकिन योगी आदेत्यनाथ ने वहाँ पर दीपोटसव का आयोजन शुरू कर दिया था यह जानते हुए कि यह सवाल पूछा जा सकता है कि मंदिर कब बनेगा हमें प्रभू पे विश्वास था अठोड विश्वास था कि अगर राम सेतों का निर्मान हो सकता है तो राम मंदिर का निर्मान भी होगा और इसलिए उसके पहले प्रभूगे आगमन के पहले दिपोटसो तो होने ही चाहिए आखिर दिपावली का आयुजन तेसलिए होता है और सरकार आई यह मेरा सौभाग्य है क्यादणी प्रधान मंद्री जी की पेड़ना से हम लोगों ने दिपोटसो क्यायुजन के साथ साथ वहां की वन्यादी सुग्धाओं में सुधार करना प्रारंब कर दिया था चाहिवार राम जी की पेड़ी हो गुपतार घाड से लेकर कि रामची की पेड़ी नए घाड तक के निर्माण के कारिकरम हो वहां की स्वच्छता का कारिकरम हो वहां की फसाड की ब्योस्था हो यहांने सभी कारिकरमों को हमने किया और आज यही आयुद्ध है ना सिंगल लेन की सडके थी आज अयुद्धा के अंदर फोरलेन की सड़क कल्पना थी ना आज से दस साल पहले कोई इसकी कल्पना ही नहीं करता था लड़के लटकते वे जूलते वे तारों के गुच्छे थे अभिवस्ता थी गंदगी थी पिसली सरकारों ने तो बिजली के लिए वहां के लोगों को तरसाया तीन घंटे चार घंटे गंदगी मैट के धेर में वहां के लोगों को रहने के लिए मजबूर किया कोई सुद्धाई वहां के लिए नहीं थी घाटों में गंदगी कमबार रहता था आज अंदर की फोर लेन की connectivity है बाहर हर और से आप लखनों से जाएं गोरकपुर से आएं वारानसी से आएं प्रियागराज से आएं फोर लेन की connectivity से वो भी जुड़ चुका है और यहीं नहीं अयोद्या मीटर गेज से जुड़ा वता चोटी लाइन रेल की जाती थी बाद में ब्रोड गेज बनी अब रेलवे की डवल लाइन से जुड़ चुका है इंटरनेशनल एरपोर्ट बन गया है और अयोद्या में सर्यू जी में उस लोग गोली चलाते थे आज सर्यू जी में कुर्फ चलना है कोई कल ना कर सकता था आज ये भी हो रहा है और इतना सब कुछ होने के बाब जोद एक चीज़ आप अन्वह किये होंगे देखिए आप लोग तो पब्लिक के बीच में जाते हैं सीधे आप लोगों का कनेक्ट है इतने लोग खटाए गए होंगे उनका पुनर्वास्वा होगा अक्सर होता है कि छोड़ी छोड़ी बातों को लेके लोगों में अन्रेस्ट होता है अयोध्या में इतने बड़े इतना इंफ्रास्ट्रक्शर का कारे हुआ है लेकिन कहीं कोई अन्रेस्ट नहीं है हर व्यक्ति में संतुस्टी है क्योंकि हर व्यक्ति अयोध्या के लिए और प्रभुराम के लिए ही जीता है और सब के मन में है कि ये काम जो काम पहले होना चाहिए था काम आज हुआ है तो स्वाभाई करूप से आम जन्मानस की जो आज की जो मानसिक्ता में परिवर्थन आया है अयोध्या के यहाँ इसलिए संभव हो पाया क्योंकि डबल इंजन के सरकार की नीती भी साब थी और न कि राजनितिक महमानों को हमें बुलाना चाहिए आपसे चर्चा तो ही होगी आप मुख्यमंत्रिय किसका आइडिया था कि उनको बुलाना चाहिए और दूसरा राहूल गांदी ने कहा है कि यह पुलिटिकल इवेंट है बाइस जन्वरी को वो कह रहे हैं कि जो लोग प्रधान मंत्री होंगे योगी जी होंगे मोहन भागवत संग प्रमुख है जो गवर्ना सब बीजेपी से जुड़े हुए लोग है तो कि यह पुलिटिकल इवेंट है दोनों प्रश्णों पर आपका रहा है उनको पॉलिटिकल इवेंट बनाने से किस ने रोका था आकर कॉंग्रेस ने उनिस सो सैंटालिस से ले करके और एक लंबे समय तक सासन किया राहुल जी स्वयम भी 2004 से ले करके 2014 तक इस देश की सत्ता के सिर्मौर के रूप में बैक डोर से कमान्टो संचालित करते ही थे किसी से छुपा हुआ है क्या हाँ वालग विस्या है कि उन्होंने कुछ इवेंट संसत में किये कि संसत की आउमाना करते हुए बिल की परतियों को वहाँ फाड़ने का काम जरूर किया था क्या ये इवेंट ही था ये कॉंग्रेस का इवेंट है वे संविधान का अपमान करते हैं संविधानिक संसताओं का अपमान करते हैं भारत की लोकास्ता का अपमान करते हैं भारत की जन्बिश्वास पर कुठारा घात करते हैं मैंने पहले भी कहा प्रभुराम का रामलला की रुप में अपनी जन भूई में पुनर प्रतिष्ठा का कारिकरम होना ये प्रान प्रतिष्ठा का इसमारो भारत के लिए और सनातन धर्माबलंबियों के लिए तो गौरब का भी सही देश और दुनिया के अंदर जितने भी सब के लिए भी आसा की एक नई करण है राजनितिक महमानों वाला सवाल का जवाब आपने नहीं दिया आपने उनको तलवार की नोक पर चड़ा दिया कि आए तब भी उनको एक तरह से ये मानना पड़ेगा कि राम मंदिर प्रान प्रतिष्ठा बीजे पी कर रहे हम उसमें शामिल हो रहे हैं और अगर वो इंकार कर दें तो आप कहेंगे कि देखो ये तो आए ही नहीं हम लोग इस बात को मानते हैं कि राम सब के हैं दिश्टिकों लोगों के अलग-अलग हो सकते हैं जाकी रही भावना जैसी प्रभु मूरत देखी तिन्न तैसी राम हमारी आस्ता के प्रतीक हैं तो हम उनको परम्पिता परमेश्वर के रुप में मानते हैं हमने उनके महत्तों को समझा जाना है इसलिए जीवन भी समर्पित कर दिया राम के महत्तों को वे लोग नहीं समझ पाए क्योंकि उनको सत्ता प्यारी है और सत्ता के एतर सोच भी नहीं सकते लोक आस्ता क्या होती है और जन्बिस्वास क्या होता है या अगर कॉंग्रेस ने समझने का प्रियास क्या होता ना ये दुर्गती नहीं जेलते और इसलिए हर उस अब्यक्ति को उस कारिकरम में आमंतर्ण होना चाहिए और ये सिराम जन्भू में तीर्थ छेतर का आयोजन है उन्होंने अपना निमंतन दे करके अपने कर्तब्यों का निर्वान किया है क्योंकि राम तो सब के हैं सब को आयू जोने में बलाना चाहिए ओर ठीक है पुरा देश आना चाहता है दुनिया आना चाहती है हर राम भक्त आना चाहता है इस पूरे कारिक्रम के साथ जुड़े वे आन्दोलन से जुड़े वे एक लंबी स्रंखला है वे भी आना चाहते हैं लेकिन अलग-अलग समय में लोग आएंगे हम लोग भी अंडोध कर रहे है कि प्रान प्रतिष्टा समारों के बाद सभी लोगों को आउसर मिले आएद्या में राम जन्भूमी का दर्सन करने के लिए और वहां की विवस्ता से राम जन्भूमी तिर्चित्र नियास देख रहा है हाँ उत्तरप्रदेश में कोई आएगा अच्छी नियत से आएगा प्रभू के दर्शन करने की नियत से आएगा उनके दर्शन करने में और वहां तक पहुचाने में हम लोग एक सहभागी हो पाएंगे उनको कहीं भी कोई समस्या ना आने पाए ये जिम्मेदारी हम लोग कई भी दर्शन में भी और बाहर भी क्यूंकि आए थे कल कोंग्रिस के निता आए थे दर्शन विद्शक पर ला फार समझाना चाहिए घार है आप Ridge पर आपने सवाल का जवाब देते वойти सवाल ये था कि ऑ कॉंग्रेस कह रही है कि ये एक राजनीतिक आयोजन है आपने कहा वो भी कर सकते थे राजनीतिक आयोजन आपने खंडन नहीं किया यह मैंने का न, कि उनका दृष्टिकॉंड राजनितिक सत्ता पर है, हमारा दृष्टिकॉंड लोक आस्ता को सम्मान देने का है, और जन विश्वास का सम्मान करने का है, तो हम लोग उस अभिहान के साथ इस रूप में जुड़े हैं, माने उच्चितम नैले के आदेस पर से नाम जन भूमित तीरत छेतर न्यास का गठन हुआ है, अंदर के सारी विवस्ता यह ट्रस्ट ही करेगा, और ट्रस्ट आमंतर्ण करने के लिए स्वतनतर है, ट्रस्ट ने जिन्हें आमंतित किया है, वे सब हमारे अथिति होंगे, क्योंकि हमारे राज्य में आएंगे, क्यो कोई रास्ता कहीं से निकलता है, तो हमें उस औसर से बंचित नहीं रहना चाहिए, और अयोध्या का इवेंट हमारे लिए इस रोप में उत्रप्देश को एक बार फिर से देश के अंदर और दुनिया के अंदर प्रस्तुत करने का भी एक उसर है, बहुत सारे सवाल अब इ जहां पर स्थान था, जो गुंबत के नीचे जगह थी जहां पर है, वहां पर गर्भग्रे नहीं बन रहा है, आप लोग गर्भग्रे दूर बना रहे हैं मंदिर के, ऐसा क्यों हो रहा है, अगर आप जानकारी दे सके तो यह तो दर्शन करने के लिए आये थे, संजे राओत भी आये थे, रोधोजी भी आये थे, और उस समय आकर के उन्होंने वहां पर तमाम गोशनाएं भी की थी, उस समय अपने अमुले सुझाव देव होते, देखें अंगूर खटे हैं, अब तो कोई भी बोल सकता है, मैंने का ना अभी व्यक्ति की सुतंतरता सब को है, अर व्यक्ति को इसके बारे में बोलने में कोई कटना ही नहीं है, हमारी पूरी लड़ाई वही थी, राम लला हम आएंगे, मंदिर वहीं बनाएंगे, और मंदिर वहीं पर बन रहा है, पर फिर वही है ना सर, कोट का फैसला है, मैंने का ना, फैसला तो कोट का है, वो क्यों नहीं आप पेरवी कर रहे थे मतलब किसी और पार्टी की सरकार होती तो जरूरी नहीं है कि निर्णे में बाधान नहीं डाला जाता था ही देरी का कारण नेले नहीं सरकारें थी पार्टीयां थी वे चाती नहीं थी किसका निर्णे हो इसका फायदा मिलेगा 24 में फायदे और नुकसान का नहीं पर मिलेगा जो देश की आस्ता का सम्मान करेगा वह जन विश्वास पर खरा उतरेगा अच्छा एक हो गया आंदूलन से जुड़े हुए लोग जिनको श्रे दिया जाता है दूसरा क्या आप भारतिय जनता पार्टी आप ये कह रहे हैं कि पार्टी को भी श्रे है देखे राम जन भूमी का अंदूलन एक ऐसा अंदूलन है 1528 से ले करके 2019 तक जब तक मन्य उच्छतम नियाले ने फैसला नहीं दे दिया तब तक इस आंदूलन के लिए निजनतर एबरेज 6 से 7 वर्स के अंतराल में एक बड़ा आंदूलन होता था एबरेज अगर आप देखेंगे 6 तर बार बड़े आंदूलन होई हैं बड़े संघर्स होई हैं 1528 से ले करके इन लगभग 590 वर्स के अंदर 490 वर्स के अंदर इतने बड़े आंदूलन औभ्यान चलते रहें ये चीजें दिखाती हैं कि एक लंबे समय तीन लाग से धिक राम भक्त सईद वे इसमें संत भी थे राजे रजवारे भी थे सामान भक्त भी थे महलाएं भी थी पुरुस भी थे जो राम जनम भूमी के लिए अपने आपको उन्होंने बेलदान कर दिया दुनिया के अंदर इस परकार कोधान देखने को नहीं मिलेगा जो अयुद्ध्या की जिस्से हम सब को देखने को मिला हाँ आंदूलन कभी विपरित परस्थितिआ थी कई संपर स्थितितिया थी नेकिन निर्णे और निर्णे के बीच में फंसा हुआ था 1885 के प्रिटिस काल खंड में नियाले क्यादिस को आप पढ़ें ना कोट स्विकार कर रहा है केस्तान हिंदों का है प्रिटिस कावर्मेंट है लेकिन एक लंबा समय हो गया है अब इसमें कोई निर्णे हम देंगे तो उसको फिर छोड़ते है लेकिन इसके बाद जो चीज़ें आगे आएं और लोगों को भी तो मौका मिला था क्यों नहीं उन्होंने अपने समय में इसको किया उनको भी आगे आना चाहिए था आज दोसार उपन करने से नहीं काम चलने वाला है आज जब देश एक अच्छी दिसा में जा रहा है सारे लोग उस दिसा में एक सकारत्मक भाव के साथ आगे बढ़ रहे हैं मुझे नहीं लगता है किसमें किसी भी प्रकार की कोई कंट्रोवर्सी पैदा करने का कोई उसर होना चाहिए योगी जी अब आपकी भूमिका पर आते हैं ऐसा लोग मानते हैं कि आप बीजेपी के पूरे क्यारेक्टर को पूरा सूट करते हैं वो इसलिए क्योंकि आपका रहने का धंग भगवा रंग जो आप धारन करके रखते हैं चारों तरफ से आपका बुल्डोजर चलाना आपका उत्तर प्रदेश क्या देश भर को राममय करना जिससे आपको लगता है इस लहर से फिर हिंदू वोटर भी प्रभावित होकर नहीं जाएगा दो हजार चॉबिस तक तो आप एक तरह से बीजेपी की पूरे क्यारेक्टर को पूरा सूट करते हैं और उस कड़ी में अगर हम राममंदिर को देखें तो आपने भी पूरी ताकत जोग दिये इसी के जरीए आप बीजेपी को जितरा लाब चौबीस के लिए दिलाना सकते हैं वो आप दिलाने की कोशश कर रहे हैं क्या मैं सही नहीं हूँ देखें मैं तो इस पूरे अभिहान का एक सिपाई हूँ और सिपाई की रूप में हम लोग राजनीती में आये हैं मुल्यों और आदर्सों के साथ राजनीती हमारा पेसा नहीं है उन मुल्यों और सिद्दान्तों के साथ आए हैं और उन्हीं मुल्यों और सिद्दान्तों के साथ कारे कर रहे हैं कारे करते रहेंगे पर आप में कैसा क्या है जो बाकी मुख्यमंत्रियों में नहीं आपको हर जगा प्रचार के लिए ले जा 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 रहा है सभी मुख्यमंत्री एक दोसे राज्य में परचार के लिए जाते हैं और हर एक के सयोग के लिए एक दोसे के राज्यों में जाते हैं हमारी राज्य में चुना होते हैं, हमारी राज्य में भी अन्ने राज्यों के मन्ने मुख्य मंत्री गणाते हैं, केंद्रिय ननेता गणाते हैं, ऐसे ही अन्ने राज्यों में होता है, तो हम लोगों को उसर मिलता है, हम लोग पी जाते हैं, तो ऐसा नहीं है, सभी लोग एक दुस्य के सयोग करने के लिए जाते हैं हाँ कुछ चीजें तो अगर भगवा कलर में इतना अकर्षन है तो मैं चाहूंगा पुरा देशी भगवा में होना चाहिए क्यों नहीं होना चाहिए अगर उसे हम देखें ऐसा लगता है कि योगी आदितनाथ 22 जनवरी के लिए या फिर एक साल के लिए दो साल के लिए नहीं सोच रहे है आपने जिस तरह के प्रोजेक्ट की शुरुआत की है यह क्या पचास वर्ष का प्रोजेक्ट है बतलब आप अयोध्या नगरी को पचास वर्ष आगे कैसा देख रहे हैं लेकि अधिया को अभी भी हम लोगों ने अधिया को वास्तों में क्यों एक छोटे से नगर की रूप में जाना है इमानदारी से अगर इस पर लोग सोध करें तो यह विश्वकी सांसकर्तिक राजधानी है विश्वकी हाँ मनुष्य पहला मनुष्य और मनुष्य की परंपरा की सुरुवात यहीं से सुरुवात भी यहीं से सुरू भी होती है अयोध्या उसकी प्रतम भूमी है अधार भूमी है मनों से मानो और फिर वहीं से परंपरा आगे बढ़ी है मनों के किते पुत्र थे उसके अनुसार अगर आप देखेंगे तो अलग-अलग द्वीप उन्हें के उस पर माने गए हैं आप भारत के प्राचीन इत्यास को ठाके देखें तो आप कोई सारी चीजें जनकारी में आ जाएंगे अयोध्या प्रभुराम कि पावन जन भूमी है यह तो हम सब जान रहे हैं उत्तर भारत को सबसे उर्वरा भूमी बनाने का स्रे हम मा गंगा को देते हैं और गंगा को इस उत्तर भारत में लाने वाले कौन थे भागिरत वे भी अयोध्या में थे महराज दलीब भी वहीं पैदा हुए थे महराज अज भी वहीं पैदा हुए थे मान धाता भी वहीं पैदा हुए थे एक लंबी परंपरा है जैन परंपरा के तिर्थंकरों को आप देखेंगे यह परंपरा भी वहीं से निकलती भी दिखाई देती है जड़ भरत हो या फिर उसके बाद की परमप्राएं इस सब वहीं से निकलती है और अयोध्या के इस महित्यों को कमतर आखने का प्रियास जो विश्व के इत्यास की भूमी है जिसे सम्मान बहुत पहले मिलना चाहिए था आज प्रधान मंतरी मोदी जी के करण वह सम्मान अयोध्या को प्राप्त हो रहा है और हम लोगों को इस बात को मनना चाहिए कि हमें अयोध्या के इस महित्यों के माद्यम से भारत की यानि एक ग्लोबल ब्रांडिंग का एक उसर मिला है हम लोगों को लेके आएं देखे हम लोग उसके महित्यों को अभी भी वह बहुत कर रहे हैं अंडरस्टिमेट कर रहे हैं 2017 में हम लोग ने आयोध्या में दिपोत्सों के आयोजन को किया था 2018 में अधने प्रधान मंतरी जी की पिर्णा से यह हुआ कि भी अयोध्या के साथ उन देशों को जोड़ो जिन देशों से भारत की सांस्कृतिक समंदर रहे हैं या हैं आज भी हैं जो अपने सुत्र को जोड़ते हैं तो साउथ कोरिया की फस्ट लेड़ी हमारे आयोजन का चीप गेस्ट बनी थी उनका पराएक डेली के सन आया था यहां पे और उन्होंने इस बात को कहा कि अयोध्या की राजकुमारी कि हम वो अनसज हैं साउथ कोरिया में थी और अयोध्या की राजकुमारी कैसे वहां गई जल मार्ग से हमारी सरकार ने अयोध्या के दिश से जल मार्ग को हम प्रारंब कर सकें इसके लिए इन लैंड वाटर वे अथोर्टी का गठन भी कर दिया है हम लोग लेके जा रहे हैं हल्दिया तक जोडने के लिए फिर वहां से आगे बढ़ने के लिए और अयोध्या की राजकुमारी रतना जल मार्ग से सौथ कोरिया पहुची थी आज की वहां की जो परमप्रा है एक बड़ी परमप्रा वहाँ पर उन्हें अपनी दादी मा के रूप में संबोधित करके सम्मान देती है और उनी की स्मृति में किम हो जो पार्क है अयुद्या का वो हम लोगों ने वहाँ पे स्तापित किया है ऐसे ही थाइलेंड में आप देखें राजा राम है वहाँ की परमपर अपने आपको राम से जोड़ती है वहाँ के जो निशनल हाईवेज है वे सब राम के नाम पर है रामा वन रामा टू राम के नाम पर है राजा ने अपना जो पैलिस था ग्रेंड पैलिस उसको उन्होंने रामेंड को दान किया ठाइ रामैंड के सभी चित्रों को उस पे उकेर करके उने राम को सम्मान दिया यह थाइलेंड का है थाइलेंड की जो पुरानी राजधानी थी जो बाद में मैनमार के साथ युद्ध के दोरान छतिगरस्त ओगई थे वह अजुद्या थी आज भी उन्होंने सम्मान दिया यह अपनी परंपरा को कहा से लोग जोड रहे हैं राम के साथ आप इंडोनेसिया में देखे इंडोनेसिया तो मैं दुनिया के सरवाधिक मुसल्मान रहते हैं लेकिन उंडोनेसिया में वे लोग आज भी रामप्ण के साथ जुड़े है रही है. हमने उंडोनेसिया की रामला को भी आमंतित किया है इस दोरान अयोत्या में. अब उने के पात्रों से बात करें. वे सभी रामकों अपना धर्स मांते हैं. समस्या ये है कि जो है जो ग्यान होता है न वो बेक्तिय को भरमित कर देता है और जिन लोगों ने भारत को भारत के बारे में कभी जानने का इमानदारी से प्रियास नहीं किया वह लोग भारतियता पर भारत की परंपरा पर भारत की महापुरसों पर भारत की अरहदे देवों पर प्रस्न खड़ा करते हैं इनको वास्तों में समझना चाहिए अयphonie क्यों नहीं है एक बिस्वा की सांस्कृतिक राजदानी है और सांस्कृतिक राजदानी की रुप में परनारस्थापना होनी ही है आपने अपी कहा कि रामलला हम आएंगे मंदिर वहीं बनाएंगे आप लोगों का नारा था संग परिवार का एक और नारा है काशी मतुरा भी बाकी है उस पर आपके क्या विचार है देखे जो विसे नियायले में हैं तो नियायले को उस पर काम करने देना चाहिए हमने रामलला के लिए 500 वरसों तक संघरस किया और मर्यादित तरीके से उसमें नियाय और सत्त्य की विज़े प्राप्त की है यहां के मामले भी अपर इस सब जूड़िस हैं नियाले में नियाले के सामने अपने परमान प्रस्तुत करेंगे कि आपी के राज्य की बात है बाकी दोनों जगे पर बात कोई तारीक देने वाले हैं और देखे वह हैं वही जो राम रसी राखा प्रभो को अपनी लेला को पित रसने दीचे पर खुशी आपके चिपती नहीं है चेहरे पर आते ही बात हम तो निमित्त मात्र हैं प्रभो अपनी लीला को स्वेम करेंगे चुनावी पॉलिटिक्स प्याने से पहले अगर एक विपक्षियों को अगर एक संदेश आपको देना हो राम मंदर से जुड़ी एक और चीज़ मैं आपसे जानना चाहती हूँ यह यजमान और मुख्य यजमान की बात क्या है योगी जैगा प्रधान मंतरी मैं सकता हूँ जिसको भी उनको उचित लगता है उनको अपने यजमान बना करके उन्होंने इस पूरे कारिक्रम को आगे बढ़ाया है पर यह कहा गया कि मुख्य यह अजमान कोई और होगा अगर जो अनुष्थान में बैट करके इस पूरे को संपन करेगा अच्छा इस सभी कारिक्रम उसका अपने सास्त्रोक तो पद्दति के इन सारी सारी कारिक्रम हो रहा है कारिक्रम के बारे में कुछ जानकारी आप दे पाएंगे बारे बजे शुरू हो रहा है बारे बीस में प्राण प्रतिष्ठा का काम होगा अगर थोड़ा बहुत जानकारी जो दर्शक उस दिन इंतजार करेंगे टीवी के सामने आपने छुट्टी की घोशना करी दी है देखे उत्तर प्रदेश में उस दिन जो है सारजनिक आउकास भी रहेगा उससे पहले अने एक कारिक्रम चलने हैं जैसे चौदा से लेकर के किस तक सच्चता का एक बिसे सभिहान चलना है अंदीपावली के पहले भी इस परकार का कारिक्रम करते हैं याने आउजिनों में करते हैं या देपी पहले के तुलना में सच्चवारत प्रिशन के बाद काफी सच्चता आई है लेकिन फिर भी लोगों में एक जाग रुखता के लिए आज से शुला जनवरी से लेकर के बाइश जनवरी के मद्ध्यान के पूरु तक अखंड रामेड पाठे राम नाम संक्रतन के कारिक्रम होंगे अप्राहन में मध्यान में बारा बजे के बाद प्रधान मंत्री जी का और अन्य महान वहाओं का मुख्य मंदिर में प्रिवेश होगा पोजा पहले से चल ले होगी उसके बाद एक कारिकर नुष्टान होंगे और लगबग एक बजे तक अंदर का कारिकर असंपण हो इन बजे वहां पर संबोधन की देश्चे जो मंच बना होगा उसा मंच पर आ करके फिर कारिकरम आकर चलेगा आप भी बोलेंगे पीएम भी ब करेंगे दर्शन करेंगे उनका प्रस्तान होगा यह कारेक्रम पर होंगे कि यह कारेक्रम पिर अनवरत आगे ब्योस्था की दिश्थे क्योंकि हर रामभक्त युद्याना चाहता है तो उनके लिए भी फिर ये विवस्ता महाँ पर आके क्योंकि बहुत जादा है लाखो लाख की तादाद में लोग पहुँच सकते हैं 22 तारीक को तो हो जाए पर 23 तारीक से पूरा प्रशासन समझ रहा होगा कि कितनी बड़ी संख्या में लोग से हम लोग वही अंडोद कर रहे हैं कि अस्थानी अस्तर पर जो ब्यवस्ता बनाई जा रही है हर राज्य में हर जन्पद में वे अगर उसकी ब्यवस्ता के तत आएंगे तो किसी को भी कष्ट नहीं होगा अपने तरीके से पैदल न निकले क्योंकि उत्तर भारत में इसमें भीसन सी तलहरी चल लई है और भीड़ भाड होगी इसलिए लोग मेरा बिनम्बरंडोद होगा कि पैदल कोई न चले अपने बाहन स्वेम बुक न करें जो बिवस्ता अस्तान अस्तर पर बनाई जा रही है वहाँ पे नियाज से जुड़े वे लोगों के द्वारा या अन्य संगटनों के द्वारा एक बिवस्ता बनाई जा रही है वहाँ से अपना कारिकरम भेज करके जब उनको वहाँ से कहा जा रहा तब ही वे लोग आएं रेलवे कुछ स्पेशल टेंस भी चलाएगी उन स्पेशल टेंस में भी आप अपना रिजर्वेशन करवा करके अजद्ध्या आ सकते हैं तो वहाँ पे हम उनको बहतर सुग्धा दे पाएंगे और आसानी से दर्षन करा पाएंगे क्योंकि क्यों अजद्ध्या आना भर नहीं है जिस उद्ध्या से आ रहे हैं कि रामला का दर्षन कर सकें उस उद्ध्या से की पूर्ती भी होनी चाहिए तो इसके लिए वहाँ पे दर्षन के लिए प्रियाप्त विवस्ता की जा रही है वेरिकेटिंग दे जा रहे हैं अन्य कारिकरम हो रहे हैं तो कितना भी कोई करेगा तब भी दर्षन करने में एक बेक्तिको एक दिन में एक देव विग्रह का दर्षन करने में बहुत मेहनत करेंगे डेड़ लाग दो लाग तक लोग दर्षन कर पाएंगे जबकि आने के चुब लोग बहुत होंगे तो एक प्रियास धीरे धीरे करके जब भी उसर आएगा तो लोगों को हम लोग उस प्रकार की भी वस्ता देंगे देखें युद्ध्या के परत्याकरशन का क्या हो जैसे राम नौमी में अमूमन सत्रह के पहले हजारों में लोग आते थे पचास हजार साथ हजार तक लोग आते थे दर्शन करके असनान करके चले जाते थे देपत्सो के बाद कारिकरम में संख्या बढ़ती गई युद्ध्या में सुबिधा भी मिलती गई लोगों को लगा कि नहीं अब तो ठीक होगा इस वर से राम नौमी के उसर पर 35 लाक लोग आए थे इतनी बड़ी संख्या का युद्ध्या में आगमन इस बात को दिखाता है कि लोग हर सरधालो हर राम भक्त युद्ध्या आना चाहता है और उसके लिए उस प्रकार की सुविधा और बिवस्ता हम लोग देंगे एक और सवाल मन में आया आपने कहा कि प्रधान मंतरी लगभग 12 बजे के आसपास वहां पहुँच रहे हैं तो क्या हमाने जो मुख्य गर्ब ग्रे है उसमें पहले से ही मूर्ती राम लला की 5 साल वाली भी जो अरूर योगी राज बना रहे है और चोटी वाली भी राम लल चन के अंदर उस सारे कुछ संपन हो जाएंगे योगी जी अब कुछ राजनीतिक प्रश्णू की ओर आना चाहती हूं मायवती जी ने हाल ही में ये घोशना की कि वो अकेले चुनाव लड़ेंगी लोग सभा चुनाव में वो इंडिया आलाइंस के साथ नहीं जाने वाली ह उन पर बिभड़े प्रहार हुएं कहा गया कि वो तो भरतिये जननता पार्टी का फायदा करने वाली है देखे हर राजन्तिक दल को अपना अपने राणनीती तैय करने का अदिकार है और हम कैसे किसी राजन्तिक दल के बारे में बात कर सकते हैं किससे अदिकार से हम बोल सक पर आपको फाइदा होगा बीजेपी को फाइदा होगा है। 17 में भी फिर ये लोग लड़ने का प्रियास किये थी BJP से 19 में इन लोगों ने प्रदेश में एक महागड़बंदन भी बनाया था तो भारतिये जनता पार्टी प्रधान मंतरी मोधी जी के नित्रतों में तब भी लड़ी थी और अच्छे बहुमत के साथ भारतिये जनता पार्टी आगे बढ़ी जीती थी लेकिन हर पार्टी को अपना एजेंडा सेट करने और अपने रणिती को बनाने का पुरा दिकार है बीते दिन मायवती जी ने प्रेस कॉंफरेंस करके कहा कि वो अलग लड़ेंगी और मायवती ने गिरगिट कह दी आखिलेश आदव को अब आज आखिलेश आदव आए उन्हों का कि हम तो सप्टा देख रहे थे कि मायवती जी को पी-म बनाएंगे लेकिन वो किसी के दबाव में मेरे खिलाब बोल रही है और माना जा रहा है वो दबाव आप ही का है हमारा कौन चले मैं धन्यवाद को के लिए धन्यवाद देता हूँ कि कमसे का उन्होंने मेरा दबाव माना तो आपका असर वाला मान रहे हैं वो लेकिन अखलेश जी गेस्टाहोस कांड को समभतों भूल गए होंगे फिर माया वतीजी के साथ तो उन्होंने ही किया था न या इस मारकों के प्रति जिस परकार की सबदावली का प्रयोग उन्होंने उस समय किया था जब बारा में मुख्यमंत्री बने थे ये किसी से छुपा हुआ है क्या और ये बार बार तो कभी कॉंग्रेस के साथ जाते हैं कभी बियस पी के साथ जाते हैं कभी किसी और के साथ जाते हैं तो ये तो बार बार अपने आप वही चेंज करते हैं वही बदलते रहते हैं अपमा तो मायवती जी ने जो बोला है क्या बोला है मैंने पुरा बयान पढ़ा नहीं कुछ सुना नहीं लेकिन मुझे लगता है कि उनको जो अच्छा लगता होगा उनकी पालिटी के हित्म उस प्रकार के लगता है ब मुझे जी झांड़ और उत्तर अधर में उंदर उत्तर रधबदेश के अंदर इंदर वहत्रीन प्रदर्शन करेंगे ठ्धी समाजबाबी पार्टि उल्हों के बह群त्य में नहीं सेकड़ साथ 12 ूछा थी 64 seat 80 में से 64 seat जीते थे 80 में से 64 seat हम लोग तब भी जीते थे पर सही सही बताइए कि 80 seat वाला उत्तर प्रदेश जिसके लिए सबसे ज्यादा मेहनत सारे दल करते हैं वहाँ पर अगर वाकई BSP, SP, Congress वगेरा सब मिल जाते एक साथ तो ये 50 की लड़ाई हो जाती प्रतिशत की देखे गठवंदन 19 में इन्होंने गठवंदन किया था प्रणाम क्या हुआ प्रणाम क्या था उस समय इन्होंने दुस्परचार की सारी सीमाओं को लांग दिया था Congress ने और जनता के सामने सब दूद का दूद पानी का पानी हुआ आज ऐसा तो नहीं है कि Congress जो है इन सभी चीजों से जो है देश की जनता इसको देख नहीं रही है आज तो 19 से भी है कभी कही आगे निकल चुके हैं आज दस वर्स का प्रधानमंत्री मोदी जी के नित्रतों में आज हर बेक्तिस विकार करता है कि आज बैस्विक मंचपर भारत की प्रतिस्टा बढ़ी है आज हर बेक्तिस बात को मानता है देश के अंदर अच्छा यानि वर्ल्ड क्लास जो है इंफरस्ट्रक्चर भारत के अंदर बना है पिछले दस वर्स के अंदर हर बेक्तिस बात को मानता है कि देश सुरक्सित हुआ है और देश मोदी जी के नित्रतों में सुरक्सित है और हर बेक्ति इस बात को मनता है कि बिना भेद भाव के वैलफेर स्कीम कालाब हर गरीब को, हर गाउं को, हर किसान, हर नौजवान और हर महला तक पहुचाने का कारे हुआ है किसने रोका था कॉंग्रेस को या अन्य दलों को इस परकार की वैलफेर स्कीम को चलाने से कल आपने देखा होगा कि नीती आयोग की जो रिपोर्ट आई है गरीवी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले लोगों के जीवन अस्तर में पिसले दस वर्स में किता अंतराया है 24 करोड से अधिक लोग गरीवी रेखा से मुक्तु हुए हैं भारत के अंदर बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ आज तक पर जुड़ने के लिए और तमाम सवालों के जवाद यह हम कह सकते हैं कि 22 जन्वरी से पहले नमस्कार आपके साथ मैं हूँ अंजना उमकश्यप और हमारे साथ राम मंदिर में 22 जन्वरी की तारीख जब प्रान प्रतिष्ठा होगी उस पर चर्चा करने के लिए उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित तिनाथ जी यहां पर जुड़ रहे हैं स्वागत है सर् आपका आज तक है बिर्यां के सब परवत्पिगले तब रगराई तुम घर आए बेला तो आ गई है आपके जीवन के लिए प्रभू राम की प्राहिँ प्रतिष्ठा राम का बनना क्या माइने रखता है और आपकी सरकार के लिए क्या माइने रखता है केंद्र सरकार के लिए मोधी सरकार के लिए क्या माइने रखता है देखिए अयोद्धिया जिसे कुछ लोगों ने अपने बेक्तिकत द्वेस और संकिंडता का सिकार बनाने का प्रियास किया था जिस उपेक्सा का दंस को जहल लई थे आज उससे मुक्त हो करके हमारे बेदों ने अयोद्धिया को जिस सब्त पुरियों में से प्रथम पुरी के रूप में सम्मानित किया आज उसी आभा के साथ पनरस्थापित हो रही है 22 जनवरी को राम लला की प्राण प्रतिष्ठा का ये समारो मेरा मानना है प्रभूर तो सरोब्यापी हैं सर्वत्र हैं परम्पिता परमेश्वर हैं लेकिन यह भारत और विश्वमानोता की लोक आस्था और जन विश्वास की पुनर प्रतिष्ठा का भी ये आयूजन है ब्यक्तिकत रूप से भी और इस जन आस्था इस लोक आस्था और जन विश्वास की प्रतिष्ठा का एक सामने नागरिक होने के नाते हम सब का ये मानना है कि यह कारिया होना चाहिए था पहले होना चाहिए था लोगोंने राम की ताकत को नहीं स्विकारा वही गलती की जो सास्तरों में गलती करने वाले भुगत चुके हैं और आज राम नाम से जिस भारत की कलपना नहीं किजा सकती है बगवान राम की उस महत्वा को स्विकार करने के बाद नियाय और सत्य की विजय अयोध्या के लिए हुआ है और उस नियाय और सत्य की पुरूस्थापना का कारिक्रम 22 जनवरी के कारिक्रम के माद्यम से हमें वहां देखने को मिलेगा जनास्ता का सम्मान किसी भी लोक तांत्रिक सरकार का कारे होना चाहिए और जन विश्वास पर खरा उतरना अगर जन आस्ता लोक आस्ता का आप सम्मान नहीं कर सकते हैं तो जन विश्वास पर आप खरा नहीं उतर सकते एक दोसरे के पुरक हैं और प्रधान मंत्री मोदी जी के नित्रतों में आज उनके मार्ग दर्शन में उनके नेत्रितों में उस लोक आस्ता और जन्विश्वास की पुनर्प्रतिष्टा हो रही है योगी जी पहले गल्तियां की होंगी अब आपनों को सुझाव भी बहुत सारे मिल रहे हैं यहां पर हमने पूरा संपूर वो राम मंदिर का मॉडल भी लगाया है हालों कि बहुत अब लोग प्रियव हो रहा है लोग इसे योध्या नगरी से ही ले जा रहे है लेकिन यह बताएए कि अगर शिघर नहीं बन रहा है और उससे पहले प्राण पुतिष्ठा हो रही है तो क्या यह पूर्ण नहीं है क्या गर्ब ग्रे का बनना पूर्ण नहीं माना जाता है मंदिर को देखे राम लला का प्रकटी करण हम जिस विग्रह को वहां स्थापित कर रहे हैं अनुष्ठान उस विग्रह का होता है और ऐसा नहीं कि यह पहली बार हो रहा है अयोध्या में जो कुछ भी कारिक्रम हो रहे हैं इस सनातन धर्म के सास्त्रोक्त पद्दती के अमसारी हो रहे है और सास्त्र परंप्राओं से भी चलते हैं तुसरा लोग हित में जण हित में परंप्राओं बनाई भी जाती है उन सास्त्रोक्त पद्दतियों का पालन करते भी इन सभी चीजूं को जो पोरों में भी होय हैं और आगे भी होंगे उसी के अन्रोपे करेक्रम भी अध्या का सिराम जन्भों में तीरचित न्यास के दौरा प्रारंब किया गया है। अब वो राम मंदिर में प्रार प्रतिष्ठा करके बनना चाहते हैं हिंदु हृदय समराट और उससे वो चुनाव जीतना चाहते हैं। तो इसलिए आप लोग कराएं। युद्ध्या से किया था। कि हम उसके पक्सदर थे आज भी हैं। और जो भी लोग आस्ता का सम्मान करेगा वो जन विश्वास पर खरा उतरेगा। तो कह रहे हैं कि बीजेपी संग का इवेंट हो गया है। सर पांच लोग अंदर रहेंगे गर्ग्रेवे। हिंदु पंचांग से नहीं निकाली है आपने ति थी आपने निकाला है काउंटडाउन लोगसभाई इलेक्शन का देखकर। देखे, हिंदु परंपरा में, सनातन धर्म की परंपरा में, मकर संक्रांती के बाद, सूर्य नारेण के उत्रैन में आने के उपरांत, सुब मोहरत आते हैं कारिकरमों के। और उसी को मान करके, सास्त्रोक तो पद्दती से, यह कारिकरम किया गया, कॉंग्रेस को इसमें तो औसर मिला था ना, लेकिन याद करिए, जब सोमनात के मंदिर, की पुनरस्थापना का कारिकरम हुआ, कॉंग्रेस ने तो सायुजन का विरोथ किया, उस समय के प्रधान मंत्री उस कारिकरम में स्वयम तो नहीं गये, लेकिन तत्कालिन राष्टपती को भी उन्होंने जाने से रोकने का प्रियास किया था। नहरू जी की बात कर रहे है और राजिंदर प्रशाज जी की। मान बिंदों की पनरस्थापना का कारिकरम और फिर इसमें तो न्याय और सत्य की बात है। हमें एक अस्थान के लिए प्रमाण देने पड़े जिसमें भारत की आस्था कहती थी कि यही राम जनम भूमी है। लेकिन प्रवराम ने चूंकि हमें मर्यादा का पार्ट पढ़ाया था इसलिए हमने मर्यादी ताचन करते भी वे सारे प्रमाण प्रस्तुत करते रहे। हम लोग लड़े, लोवर कोट में लड़े, हाई कोट में लड़े, सुप्रेम कोट में लड़े और अंदता सुप्रेम कोट में पांच जजजेश की एक पूर्ण पीठ ने अयोध्या की मामले को लेकर के एक सरोमसम्मत हैसला दिया। तो ये नयाय और सत्य की स्थापना का भी अभियान है और उसी अभियान के करम में आज अयोध्या का कारिकरम हो रहा है इसमें तो किसी को आपतीपती भी नहीं होने चाहिए शंक्राचारी अगर कहते हैं कि हम वहां जाकर क्या करेंगे ताली बजाएंगे तो इसके पीछे की सोच क्या है दिखें कहती है कि आप लोग अपमान कर रहे हैं देखें हमने हर धर्माचारे को और हर अचारे को तीर्थ छेतर ने उन्हें आमंत्र भेजा है और मुझे लगता है कि यह आउसर स्रेय और प्रेय का नहीं है यह आउसर मान अपमान का नहीं है चाए मैं हूँ एक सामान नागरिक है या इस देख का बड़ा सा बड़ा धर्माचारे कोई भी प्रभुराम से बड़ा नहीं है हम सब राम पर आस्रित हैं हम इस बात को ध्यान में रखना होगा और राम से बढ़कर के कोई ही नहीं हम सब की विवस्टार राम के बेगर नहीं चल सकती लेकिन राम तब भी तनाम थे जब ये परंपराएं नहीं थी उनके विरोध के पीछे आपको क्या वज़ा समझ में आती है देखे हर बैक्ति को अपनी बात बोलने का दिकार है लेकिन हम तो आज भी अंडोध करेंगे बिनम्र अंडोध करेंगे सभी पूजय संतों से जिनको तीर्थ छेत ने आमंतरन किया है या जो इस समय नहीं आपा रहे हैं वे कभी पदा रहे हैं हम सुनी सुनाई बातों पे विस्वास न करें देखें पहले की अयुद्या आज की अयुद्या हम देखें कैसे अयुद्या आज अपनी पुरातन वैवाओ के लिए पुनरस्ता पित हुई है ऐसा नहीं कि लोगों का उसर न मिलाओ, 75 साल तो सभी लोगों को मिले थे, 70 साल मिले थे, 50 साल मिले थे, क्यों नहीं लोगों ने किया लोग तो अयोध्या का नाम लेने से डरते थे ये भी मैं आपसे समझना चाहती हूँ क्योंकि हम आंदोलन से जुड़े अलग-अलग लोगों से बात करते रहे आप अपनी तरीके से अलग से जुड़े योगी जे एक तो आपका अपना जो आपके गुरुजी का भी जुड़ा हो रहा आपका जुड़ा हो रहा लेकिन आयो हमें प्रभु पर विश्वास था के ओड़र विश्वास था के अगर राम सेटों का निर्माण हो सकता है तो राममंदिर का निर्माण भी होगा और इसलिए उसके पहले प्रभूगे आगमन के पहले दिपोच्छो तो होने ही चाहिए आखिर दिपावली का आयुजन तेसी लिए होता है और सरकार आई यह मेरा सोभाग्य है क्यादणी प्रधान मंत्री जी की पेंड़ना से हम लोगों ने दिपोच्छो क्या आयुजन के साथ साथ वहां की वन्यादी सुग्धाओं में सुधार करना प्रारंब कर दिया था चायवार रामजी की पेड़ी हो गुपतार घाड से लेकर के रामजी की पेड़ी नए घाड तक के निर्मान के कारिकरम हो वहां की सच्छता के कारिकरम हो वहां की फसाट की बियोस्था हो यहांने सभी कार पुर्लेन की सड़क कलपना थी ना आज से दस साल पहले कोई इसकी कलपना ही नहीं करता था लड़के लटकते वे जूलते वे तारों के गुच्छे थे अभिवस्ता थी गंदगी थी पिसली सरकारों ने तो बिजली के लिए वहां के लोगों को तरसाया तीन गंटे चार गंदगी मेट के धेर में वहां के लोगों को रुक रहने के लिए मजबूर किया कोई सुधाई वहां के लिए नहीं थी घाटों में गंदगी कमबार रहता था आज अंदर की फोर लेन की कनेक्टिविटी है बाहर हर और से आप लखनों से जाएं गोरकपुर से आएं वारा से आएं प्रियागरा से आएं फोर लेन की कनेक्टिविटी से वह भी जुड़ चुका है और यहीं नहीं अयोद्या मीटर के से जुड़ा बता चोटी लाइन रेल की जाती थी बाद में ब्रॉड गैज बनी अब रेलवे की डवल लाइन से जुड़ चुका है इंटरनेशन कर सकता था आज ये भी हो रहा है और इतना सब कुछ होने के बाब जोद एक चीज आप अन्वह किये होंगे देखिए आप लोग तो पब्लिक के बीच में जाते हैं सीधे आप लोगों का कनेक्ट है इतने लोग खटाए गए होंगे उनका पुनर्वास्वा होगा अक्सर होता है कि छोड़ी छोड़ी बातों को लेके लोगों में अन्रेस्ट होता है अयोध्या में इतने बड़े इतना इंफ्रास्ट्रक्शर का कारे हुआ है लेकिन कहीं कोई अन्रेस्ट नहीं है हर वेक्ति में संतुस्ती है क्योंकि हर वेक्ति अयोध्या के लिए और प्रभुराम के लिए ही जीता है और सब के मन में है कि ये काम जो काम पहले होना चाहिए था काम आज हुआ है तो स्वाभाई कुरुप से आम जन्मानस की जो आज की जो मानसिक्ता में परिवर्थन आया है अयोध्या के यहाँ इसलिए संभव हो पाया क्योंकि डबल इंजन के सरकार के नीते भी साब थी और नियत भी साथ थी उनको पॉलिटिकल इवेंट बनाने से किस ने रोका था आकर कॉंग्रेस ने 1947 से लेकर के और एक लंबे समय तक सासन किया राहुल जी स्वयम भी 2004 से लेकर के 2014 तक इस देश की सत्ता के सिर्मौर के रूप में बैक डूर से कमांटो संचालित करते ही थे किसी से छुपा हुआ है क्या हाँ वालग विसे है कि उन्होंने कुछ इवेंट संसत में किये कि संसत की आउमाना करते हुए बिल की परतियों को वहाँ फाड़ने का काम जरूर किया था क्या ये इवेंट ही था ये कॉंग्रेस का इवेंट है वे संविधान का अपमान करते हैं संविधानिक संसताओं का अपमान करते हैं भारत की लोकास्ता का अपमान करते हैं। भारत की जन बिस्वास पर कुठारा घात करते हैं। मैंने पहले भी कहा प्रभुराम का रामलला की रूप में अपनी जन भूई में पुनर प्रतिष्ठा का कारिकरम होना ये प्रान प्रतिष्ठा का ये समारो भारत के लिए और सनातन धर्माबलंबियों के लिए तो गौरब का भी सहही देश और दुनिया के अंदर जितने भी कुछली सबिता और संस्कृति के अन्याई होंगे उन सब के लिए भी आसा की एक नई करण है राजनितिक महमानों वाला सवाल का जवाब आपने नहीं दिया आपने उनको तलवार की नोक पर चड़ा दिया कि आए तब भी उनको एक तरह से ये मानना पड़ेगा कि राम सब के हैं दिश्टिकों लोगों के अलग-अलग हो सकते हैं जाकी रही भावना जैसी प्रभु मूरत देखी तिन्न तैसी राम हमारी आस्ता के प्रतीक हैं तो हम उनको परमपिता परमेश्वर के रूप में मानते हैं हमने उनके महत्तों को समझा जाना है इसलिए जीवन भ मच पाए क्योंकि उनको सत्ता प्यारी है और सत्ता के तर्ष सोच भी नहीं सकते लोग आस्ता क्या होती है और जन विश्वास क्या होता है या अगर कॉंग्रेस ने समझने का प्रियास क्या होता ना ये दुर्गत ही नहीं जहलते और इसलिए हर उस ब्यक्तिक को उस कारिकरम में आमंतर्ण होना चाहिए और ये से राम जन्भू में तीर्थ छेतर का आयोजन है उन्होंने अपना निमंतर्ण दे करके अपने करतब्यों का निर्वान किया है क्योंकि राम तो सब के हैं सब को आई जनम बूलाना चाहिए उँर ठीक है? पुरा देस आना चाहता है दुनिया आना चाहती है हर राम भक्त आना चाहता है इस पूरे कारख़्ार्म के साथ जुड़े वे आनदोलन से जुड़े वे एक लंबी स्रंखला है वे भी आना चाहते हैं लेकिन अलग-अलग समय में लोग आएंगे हम लोग भी अंडोध कर रहे हैं कि प्रान प्रतिष्टा समारों के बाद सभी लोगों को आउसर मिले आउद्या में राम जन्भुमी का दर्शन करने के लिए और वहां की विवस्ता से राम जन्भुमी तिर्चितर न्यास देख रहा है हाँ उतरप्रदेश में कोई आएगा अच्छी नियत से आएगा प्रभुक के दर्शन करने की नियत से आएगा उनके दर्शन करने में और वहां तक पहुँचाने में हम लोग एक सहभागी हो पाएंगे अपने नित्रतों को भी उनको समझाना चाहिए तो कॉंग्रेस के निता है महापर दर्शन के लिया है पर आपने सवाल का जवाब देते हुए योगी जी सवाल ये था कि कॉंग्रेस कह रही है कि ये एक राजनीतिक आयोजन है आपने कहा वो भी कर सकते थे राजनीतिक आयोजन आपने खंडन नहीं किया ये मैंने कहा ना कि उनका दरिश्टिकोंड राजनीतिक सत्ता पर है हमारा दरिश्टिकोंड लोक आस्ता को सम्मान देने का है और जन विश्वास का सम्मान करने का है तो हम लोग उस अभिहान के साथ इस रूप में जुड़े हैं माने उच्चतम नैले के आदेस पर से राम जन भूमित तीरत छेतर नियास का गठन हुआ है अंदर के सारी बिवस्ता यह ट्रस्ट ही करेगा और ट्रस्ट आमंतर्ण करने के लिए स्वतनतर है ट्रस्ट ने जिन्हें आमंतित किया है वे सब हमारे अथिति होंगे क्योंकि हमारे राज्य में आएंगे क्योंकि राम के प्रतिस एक हमारी आस्ता दूसरा उत्तर प्रदेश के अंदर उत्तर प्रदेश के अंदर किसी भी रूप में अगर उत्तर प्रदेश को आगे बढ़ने के लिए कोई रास्ता कहीं से निकलता है तो हमें उस उसर से बंचित नहीं रहना चाहिए और अयोध्या का इवेंट हमारे लिए इस रोप में उत्तरप्देश को एक बार फिर से देश के अंदर और दुनिया के अंदर प्रस्तुत करने का भी एक उसर है बहुत सारे सवाल अब इर्दगेत हो रहे हैं आपने शक्राचार पर सीधा कहा कि भगवान राम से बड़ा कोई नहीं हो सकता है लेकिन आप सबको हुमिलिटी के साथ कह रहे हैं कि आप लोग जब मौका लगे जरूर आईए एक और बात बहुत सोशल मीडिया के जरिये भी फ तो दर्शन करने के लिए आये थे संजय रावत भी आये थे और उस समय आकर कि उन्होंने वहां पर तमाम गोशनाएं भी की थी उस समय अपने अमुले सुझाव देव होते हैं देखें अंगूर खट्टे हैं अब तो कोई भी बॉल सकता है मैं अने का अभी व्यक्षदि की सफटंतरता सब को है अर्यक्षदी को इसके बारे में बोलने में ज़िए कटना ही नहीं है हमारी पूरी लड़ाई वही थी राम लला हम आएंगे मंदिर वही बनाएंगे और मंदिर वही पे बन रहा है पर फिर वही है ना सर कोट का फैसला है मैंने का ना फैसला तो कोट का है वो कह रहे हैं कि बीजेपी क्रेडिट ले रही है ये पूरा कोट के फैसले को पहले भी करवाये जा सकता था पेंडिंग क्यों डाला गया था क्यों लेनी आप पैरवी कर रहे थे मतलब किसी और पार्टी की सरकार होती तो ज़रूरी नहीं है कि निर्णे मैं बाधा नहीं डाला जाता था ही देरी का कारान नेले नहीं सरकारें थी पार्टियां थी वे चाती नहीं थी कि इसका दिन्ने हो इसका फायदा मिलेगा चौबीस में चौबीस के चुनाओं में फायदे और नुकसान का नहीं पर मिलेगा जो देश की आस्ता का सम्मान करेगा वह जन विश्वास पर खरा उतरेगा अच्छा एक हो गया आंदोलन से जुड़े हुए लोग जिनको श्रे दिया जाता है दूसरा क्या आप भारतिय जनता पार्टी आप ये कह रहे हैं कि पार्टी को भी श्रे है देखे रामजन भूमी का आंदोलन एक ऐसा आंदोलन है 1528 से ले करके 2019 तक जब तक मनिय उच्छतम ने आईले ने फैसला नहीं दे दिया तब तक इस आंदोलन के लिए निजनतर आबरेज 6 से 7 वर्स के अंतराल में एक बड़ा आंदोलन होता था आबरेज अगर आब देखेंगे 6 बार बड़े आंदोलन होएं बड़े संघर्स होएं हैं 1528 से ले करके इन लगभग 590 वर्स के अंदर 490 वर्स के अंदर इतने बड़े आंदोलन औभियान चलते रहे ये चीज़ें दिखाती हैं कि एक लंबे समय तीन लाग से धिक राम भक्त सईद हुए इसमें संत भी थे राजे रजवारे भी थे सामाने भक्त भी थे महलाएं भी थी पुरुस भी थे जो राम जिनम भूमी के लिए अपने आपको उन्हें बैलदान कर दिया दुनिया के अंदर इस प्रकार को धान देखने को नहीं मिलेगा जो अउध्या की दिशसे हम सब को देखने को मिला हाँ आंदोलन कभी विपरीत प्रस्स्थितिया थी कई संप्रस्थितिया थी लेकिन निर्णे और निर्णे के बीच में फंसावा था 1885 के बिर्टिस काल खंड में नियाले क्यादिस को आप पढ़े न कोर्ट स्विकार कर रहा है केस्तान हिंदों का है बिर्टिस कावर्मेंट है लेकिन एक लंबा समय हो गया है अब इसमें कोई निर्णे हम देंगे तो उसको फिर छोड़ते है लेकिन इसके बाद जो चीज़ें आगे आएं और लोगों को भी तो मौका मिला था क्यों नहीं उन्होंने अपने समय में इसको किया उनको भी आगे आना चाहिए था आज दोसार उपन करने से नहीं काम चलने वाला है आज जब देश एक अच्छी दिसा में जा रहा है सारे लोग उस दिसा में एक सकारत्मक भाव के साथ आगे बढ़ रहे हैं मुझे नहीं लगता है किसमें किसी भी प्रकार की कोई कंट्रोवर्सी पैदा करने का कोई उसर होना चाहिए योगी जी अब आपकी भूमिका पर आते हैं ऐसा लोग मानते हैं कि आप बीजेपी के पूरे क्यारेक्टर को पूरा सूट करते हैं वो इसलिए क्योंकि आपका रहने का धंग भगवा रंग जो आप धारन करके रखते हैं चारों तरफ से आपका बुल्डोजर चलाना आपका उत्तर प्रदेश के अदेश भर को राममय करना जिससे आपको लगता है इस लहर से फिर हिंदू वोटर भी और प्रभावित होकर नहीं जाएगा दो हजार चौबिस तक तो आप एक तरह से बीजेपी के पूरे क्यारेक्टर को पूरा सूट करते हैं और उस कड़ी में अगर हम राममंदिर को देखें तो आपने भी पूरी ताकत जोग दी है इसी के जरीए आप बीजेपी को जितना लाब चौबीस के लिए दिलाना सकते हैं वो आप दिलाने की कोशश कर रहे हैं क्या मैं सही नहीं हूँ देखें मैं तो इस पूरे अभिहान का एक सिपाई हूँ और सिपाई की रूप में हम लोग राजनीती में आये हैं मुल्यों और आदर्सों के साथ राजनीती हमारा पेसा नहीं है उन मुल्यों और सिद्दानतों के साथ आए है और उन्हीं मुल्यों और सिद्दानतों के साथ कारे कर रहे हैं कारे करते रहेंगे पर आप में कैसा क्या जो बाकी मुख्यमंत्रियों में नहीं है आपको हर जगा प्रचार के लिए ले जा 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 रहा है। एसे ही अन्य राजियों में होता है तो हम लोगों को असर मिलता हम लोग भी जाते हैं तो ऐसा नहीं है सभी लोग एक दोश्य के सयोग करने के लिए जाते हैं हाँ कुछी चीजे अगर भगवा कलर में अतना अकरसंड ए तो मैं चाहूंगा फुरा देशी भगवा में होना चा तो अगर उसे हम देखें, ऐसा लगता है कि योगी आदितनाथ 22 जन्वरी के लिए या फिर एक साल के लिए दो साल के लिए नहीं सोच रहे हैं, आपने जिस तरह के प्रोजेक्ट की शुरुआत की है, यह क्या 50 वर्ष का प्रोजेक्ट है, मतलब आप अयोध्या नगरी को 50 व और एक छोटे से नगर की रूप में जाना है, इमानदारी से अगर इस पर लोग सोध करें, तो यह विश्वकी सांसकर्तिक राजधानी है, विश्वकी, हाँ, मनुस्य, पहला मनुस्य और मनुस्य की परंपरा की सुरुआत, यहीं से सुरुआत भी, यहीं से सुरू भी होत अधार भूमी है, मनों से मानो, और फिर वहीं से परंपरा आगे बढ़ी है, मनों के कितने पुत्र थे, उसके अनसार अगर आप देखेंगे तो अलग-अलग द्वीप उनहीं के उस पर माने गए हैं, आप भारत के प्राचीन इत्यास को ठाकर देखें, तो आप कोई सारी चीजें जनकरी में आ जाएंगे, अयोध्या प्रभुराम की पावन जन भूमी है, यह तो हम सब जान रहे हैं, उत्तर भारत को सबसे उर्वरा भूमी बनाने का स्रे हम मा गंगा को देते हैं, और गंगा को इस उत्तर भारत में लाने वाले कौन थे? भागीरत, वह भी अयोध्या में थे, महराज दलीब भी वही पैदा हुए थे, मान धाता भी वही पैदा हुए थे, एक लंबी परंपरा है, जैन परंपरा के तिर्थंकरों को आप देखेंगे, यह परंपरा भी वहीं से निकलती भी दिखाई देती है, जड़ भरत हो या फिर उसके बाद की परंपराएं, इस सब वहीं से निकलती है, और अयोध्या के इस महित्तों को कम तर आखने का प्रियास, जो विश्व के इत्यास की मुमी है, जिसे सम्मान बहुत पहले मिलना चाहिए था, आज प्रधान मंतरी मोदी जी के करण वह सम्मान अयोध्या को प्राप्त हो रहा है, और हम लोगों को इस बात को मनना चाहिए, कि हमें अयोध्या के इस महित्तों के माद्यम से भारत की, यानि एक ग्लोबल ब्रांडिंग का एक आउसर मिला है, हम लोगों को लेके आएं, द अंडरस्टिमेट कर रहे हैं, दोहजार सत्रह में हम लोगों ने अयोध्या में दिपोत्सों के आयोध्या को किया था, दोजार अठारह में अधने प्रधान मंतरी जी की प्रिणा से यह हुआ कि भाई, अयोध्या के साथ उन देशों को जोड़ो, जिन देशों से भारत की स सांस्कृतिक समंदर रहे हैं, या हैं आज भी हैं, जो अपने सुत्र को जोड़ते हैं, तो साथ कोरिया की फस्स लेड़ी, हमारे आयोध्या का चीप गेस्ट बनी थी, उनका पर एक डेलिकेसन आया था यहां पे, और उन्होंने इस बात को कहा, कि अयोध्या की राजकुमा कि हम वनसज हैं, साथ कोरिया में, और अयोध्या की राजकुमारी कैसे वहां गई? जल मार्ग से, हमारी सरकार ने अयोध्या के लिए दिस से जल मार्ग को हम प्रारंब कर सकें, इसके लिए इनलैंड वाटर वे अथॉर्टी का गठन भी कर दिया है, हम लोग लेके जा रहे हल्दिया तक जोडने के लिए, फिर वहां से आगे बढ़ने के लिए, और अयोध्या की राजकुमारी रतना, जल मार्ग से साथ कोरिया पहुची थी, आज की वहां की जो परंपरा है, बड़ी परंपरा वहां पर उन्हें अपनी दादी मा के रूप में संबोधित करके सम् राजा राम है मा के परंपरा अपने पर राम से जोड़ती है, वहां के जो निशनल हाइवेज हैं, वे सब राम के नाम पर हैं, रामा वन, रामा टू, राम के नाम पर हैं, राजा ने अपना जो पैलिस था, ग्रैंड पैलिस, उसको उन्होंने रामेंड को दान किया, थाई ताइलेंड का है थाइलेंड की जो पुरानी रासधानी थी जो बात में मैनमार के साथ युद्ध के दोरान च्छतिग्रस्त हो गई थे वह अजुद्या थी आज भी उनोंने सम्मान दिया यह अपनी परंपरा को कहां से लोग जोड रहे हैं राम के साथ आप इंडोनेसिया मे दुनिया के सरवाथिक मुसल्मान रहते हैं लेकिन उन्डोनेसिया में वे लोग आज भी रामेंड के साथ जुड़े हैं रहमने उन्डोनेसिया के रामिल्ला को भी आमांतित किया है इस दोरान आयुद्या में अब उनके पात्रों से बात करिए न वे सभी राम को अपना द पर्मित कर देता है और जिन लोगों ने भारत को भारत के बारे में कभी जानने का इमांदरी से प्रियास नहीं किया वे लोग भारतियता पर भारत की प्रंपरा पर भारत की महपुरसों पर भारत की अरहदे देवों पर प्रस्न खड़ा करते हैं इनको वास्तों में समझना चाहिए अयोध्या क्यों आयोध्या नहीं है अयोध्या तो विश्व की सांस्कृतिक राजधानी है और उस सांस्कृतिक राजधानी की रूप में पुनरस्थापना होनी ही है आपने अभी कहा कि राम लला हम आएंगे मंदिर वहीं बनाएंगे आप लोगों का नारा था संग परिवार का एक और नारा है काशी मतुरा अभी बाकी है उस पर आपके क्या विचार है देखे जो विसे नियाले में है तो नियाले को उस पर काम करने देना चाहिए हमने राम लला के लिए पांसो वर्सों तक संगर्स किया और मर्यादित तरीके से उसमें नियाए और सत्ते की विजए प्राप्त की है यहां के मामले भी अपर इस सब जूडिस हैं नियाले में आप नियाले के सामने अपने परमाण प्रस्तुत करेंगे समय आने पर सारी तर्थे सामने आएंगे दोद का दोद पानी का पानी सब के सामने आए यानि लड़ाई लड़ी जाएगी पर अदालिती कानूनन अकानून उस पर करिया कि आपी के राज्य की बात है बाकी दोनों जगे हां कोई बात देश में नियालाल जी को भी आप लो प्रभापनी लीला को स्वेम करेंगे चुनावी पॉलिटिक्स पहले अगर एक विपक्षियों को अगर एक संदेश आपको दिना हो हां राम मंदिर से जुड़ी एक और चीज मैं आपसे जानना चाहती हूं यह यजमान और मुख्य यजमान की बात क्या है योगी जी तीर् जन भूमी तीर्थ छेत्र नैस ने यजमान बनाये हैं प्रधान मंतरी मैं सकता हूं जिसको भी उनको चित लगता है उनको अपने यजमान बना करके उन्होंने इस पूरे कारिक्रम को आगे बढ़ाया है पर यह कहा गया कि मुख्य यजमान कोई और होगा गर जो में प्राण प्रतिष्ठा का काम होगा अगर थोड़ा बहुत जानकारी जो दर्शक उस दिन इंतजार करेंगे टीवी के सामने आपने चुट्टी की घोशना करी दी है देखिए उत्तर प्रदेश में उस दिन जो है सारजनिक अवकास भी रहेगा उससे पहले अने कारिकरम चलने हैं जैसे 14 से लेकर कि किस तक सच्चता का एक बिसे सभिहान चलना है अन्दी पावली के पहले भी इस परकार का कारिकरम करते हैं यान्ने आविजिनों में करते है या दर भी पहले कि तो लिए में सुच जनवरी से लेकर के 22 जनवरी के मद्ध्यान के पूरु तक अखंडर आमेड पाढ़े राम नाम संकृतन के कारिक्रम होंगे अप राहन में मद्ध्यान में बारा बजे के बाद प्रदान मंत्री ची का और अन्य महनुहाओं का मुख्य मंदिर में प्रिवेश होगा पुजा पहले से चले होगे उसके बाद इक कारिक्रम उष्ठान होंगे और लगभग एक बजे तक अंदर का कारिक्रम संपन्न हो करके एक बज़े वहाँ पे संबोधन की देश से जो मंच बना होगा उस मंच पे आकर के फिर ये कारिक्रम आके चलेगा आप भी बोलेंगे पीम भी बोलेंगे तो ये कारिक्रम वहाँ के संपन होंगे संपन होने के बाद जो भी तीर छेतर जो भी तै करेगा उसके उनसारी कारिक्रम होंगे और उसके बाद फिर दो बजे के बाद से जो आगत पुझे संतजन हैं अथिती गण हैं दर्शन करेंगे वो अंदर जाकर के दर्शन करते वे निकलते जाएंगे, उनका प्रस्तान होगा, यह सभी कारिक्रम वहाँ पर होंगे, यह कारिक्रम फिर अनवरत आगे बिवस्था की दिस्थे, क्योंकि हर राम भक्त युद्ध्याना चाहता है, तो उनके लिए भी फिर बिवस्था वहाँ पर आके, क्योंकि बहुत जादा है, लाखो लाख की तादाद में लोग पहुँच सकते हैं, तो किस तरह की तारी है, पर तेईस तारीक से पूरा प्रशासन समझ रहा होगा, कि कितनी बड़ी संख्याने लोग तेईस के बाद से हम लोग वही अन्रोद कर रहे हैं, कि अस्तर भारत में इस समय भीषन सी तलहरी चल लई है, और भीड़ भाड होगी, इसलिए लोग मेरा बिनम्बरंडोद होगा कि पैदल कोई न चले, अपने बाहन स्वेम बुक न करें, जो बिवस्ता अस्ताने अस्तर पर बनाई जा रही है, वहाँ पे न्याज से जुड़े वे लोगों के दोरा या अन्य संगटनों के दोरा एक बिवस्ता बनाई जा रही है, वहाँ से अपना कारिकरम भेज करके जब उनको वहाँ से कहा जा रहा तब ही वे लोग आएं, रेलवे कुछ स्पेशल टेंस भी चलाएगी, उन स्पेशल टेंस में भी आप अपना रिज अर्षन कर सके उस उद्देसे की पूर्ती भी होनी चाहिए, तो इसके लिए वहाँ पर दर्षन के लिए प्र्याप्त बिवस्ता की जारी है, वेरिकेटिंग दे जारे हैं, अन्य कारिकरम हो रहे हैं, तो कितना भी कोई करेगा, तब भी दर्षन करने में, एक बेक्तिको ए प्रियास धीरे धीरे करके जब भी औसर आएगा तो लोगों को हम लोग उस प्रकार की विवस्ता देंगे देखे आईद्ध्या के परते आकरशन का क्या हो जैसे राम नौमी में अमूमन सत्रह के पहले हजारों में लोग आते थे पचास हजार साथ हजार तक लोग आते थे दर्सन करके असनान करके चले जाते थे देपत्सो के बाद कारिकरम में संख्या बढ़ती गई आईद्ध्या में सुबधा भी मिलती गई लोगों को लगा कि अब तो ठीक होगा इस वर्स राम नौमी के उसर पर 35 लाक लोग आये थे इतनी बड़ी संख्या का युद्ध्या में आगमन इस बात को दिखाता है कि लोग हर सरधालो हर राम भक्त युद्ध्या आना चाहता है और उसके लिए उस प्रकार की सुविधा और पिवस्ता हम लोग देंगे एक और सवाल मन में आया आपने कहा कि प्रधान मंतरी लगभग 12 बजे के आसपास वहां पहुँच रहें तो क्या हमाने जो मुख्य गर्ब ग्रे है उसमें पहले से ही मूर्ती राम लला की 5 साल वाली भी जो अरूर योगी राज बना रहे है और छोटी वाली भी राम लला पहले से स्थापिद हो जाएगा तो अंत में मूर्ती की प्रान परतिस्था का कारिक्रम का एक आयोजन होगा उस एक घंटे के आयोजन के अंदर उस सारी कुछ संपन हो जाएगा योगी जी अब कुछ राजनीतिक प्रश्णों की ओराना चाहते हूं मायवती जी ने हाली में ये घोशना की कि वो अकेले चुनाव लड़ेंगी लोग सभा चुनाव में वो इंडिया आलाइंस के साथ नहीं जाने वाली है उन पर भी बड़े प्रहार हुए कहा गया कि वो सद्कार से मैं बोल सकते हैं अब आपको फायदा होगा बीजापी को फायदा होगा is यह भारतिय जनता पार्टी की रड़नीती ही अपने आप तैक कर देगे हम लोग तो तब भी लड़े थे जब 17 में ये लोग अलग लड़े थे 14 में भी अलग लड़े थे 14 में दो नौ योकों की जोड़ी लड़ी थी 17 में भी फिर ये लोग लड़ने का प्रियास किये थे BJP से 19 में इन लोगों ने प्रदेश में एक महागड़बंदन भी बनाया था तो भारतिय जनता पार्टी प्रधान मंतरी मोधी जी के नित्रतों में तब भी लड़ी थी और अच्छे बहुमत के साथ भारतिय जनता पार्टी आगे बढ़ी थी जीती थी लेकिन हर पार्टी को अपना एजेंडा सेट करने और अपने रणिती को बनाने का पुरा दिकार है बीते दिन मायवती जी ने प्रेस कॉंफरेंस करके कहा कि वो अलग लड़ेंगी और मायवती ने गिरगिट कह दिया अखिलेश आदव को अब आज अखिलेश आदव आए उन्हों का कि हम तो सप्टा देख रहे थे कि मायवती जी को पी-म बनाएंगे लेकिन वो किसी के दबाव में मेरे खिलाब बोल रही है और माना जा रहा है वो दबाव आप ही का है हमारा कौन चले मैं धन्यवाद को अखिलेश जी को इस बात के लिए धन्यवाद देता हूँ कि कमसे का उन्होंने मेरा दबाव माना तो आपका असर वाला मान रहे हैं वो लेकिन अखिलेश जी गेस्टाहोस कांड को समवतों भूल गए होंगे अखिर माया वतिज है के साथ तो उन्होंने किया था ना या इस मारकों की प्रती जिस परकार की सब्धा वली का प्रयोग उन्होंने उस समय किया था जब बारह मैं मुख्यमंटरी बने थे ये किसी से चुपा वाय गया और ये बार-बार तो कभी Congress के साथ जाते हैं कभी BSP के साथ जाते हैं कभी किसी और के साथ जाते हैं तो ये तो बार-बार वही change करते हैं वही बदलते रहते हैं तो मायोती जी ने जो बोला है क्या बोला है मैंने पुरा बयान पढ़ा नहीं कुछ सुना नहीं, लेकिन मुझे लगता है कि उनको जो अच्छा लगता होगा उनकी पालिटी के हित्म में उस प्रकार करेंगे। कई समय करण बिगाड़े भी थे, ये बात अलग थी कि कारिकरताओं के दिलों के मिलें। इन्होंने गड़वंदन किया था, पेरिणाम क्या हुआ, पेरिणाम क्या था, उस समय इन्होंने दुस्परचार की सारी सीमाओं को लांग दिया था कॉंग्रेस ने। और जनता के सामने सब दूद का दूद पानी का पानी हुआ। आज ऐसा तो नहीं है कि कॉंग्रेस जो है, इन सभी चीजों से जो है, देश की जनता इसको देख नहीं रही है। आज तो उननीस से भी हम कभी कही आगे निकल चुके हैं, आज दस वर्स का प्रधान मंतरी मोदी जी के नेत्रक्तों में, आज हर बेक्तिस विकार करता है कि आज बैस्विक मंचपर भारत की परतिस्टा बढ़ी है। आज हर बेक्तिस वात को मानता है देश के अंदर अच्छा, यानि वर्ल्ड क्लास जो है इंफरस्ट्रक्चर भारत के अंदर बना है, पिछले दस वर्स के अंदर, हर बेक्तिस वात को मानता है कि देश सुरक्सित हुआ है, और देश मोदी जी के नित्रतों में सुरक्सित है और हर बेक्तिस बात को मनता है कि बिना भेद भाव के वैलफेर स्कीम का लाब हर गरीब को, हर गाउं को, हर किसान, हर नौजवान और हर महला तक पहुचाने का कारे हुआ है किसने रोका था कॉंग्रेस को या अन्ने दलों को इस परकार की वैलफेर स्कीम को चलाने से कल आपने देखा होगा कि नीती आयोग की जो रिपोर्ट आई है गरीवी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले लोगों की जीवन अस्तर में पिसले 10 वर्स में कितना अंतराया है 24 करोड से अधिक लोग गरीवी रेखा से मुक्तु हुए हैं भारत के अंदर बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ आज तक पर जुड़ने के लिए और तमाम सवालों के जवाद बहुत स्वागत है सर आपका आज तक पर बिरहा के सब परवत पिघले तब रगराई तुम घर आए बेला तो आ गई है आपके जीवन के लिए प्रभु राम की प्राण प्रतिष्ठा राम मंदिर का बन्ना क्या माहिने रखता है और आपकी सरकार के लिए क्या माहिने रख देखिए अयोध्या जिसे कुछ लोगों ने अपने बेक्तिकद द्वेस और संकिंडता का सिकार बनाने का प्रियास किया था जिस उपेक्सा का दंस को जहल लई थे आज उससे मुक्त हो करके हमारे बेदों ने अयोध्या को जिस सब्त पुरियों में से प्रथम पुरी के रोप में सम्मानित किया आज उसी आभा के साथ पनरस्थापित हो रही है 22 जनवरी को राम लला की प्राण प्रतिष्ठा का ये समारो मेरा मानना है प्रभूर तो सरोब्यापी हैं सर्वत्र हैं परंपिता प्रमेश्वर हैं लेकिन यह भारत और विश्वमानोता की लोक आस्ता और जन विश्वास की पुनर प्रतिष्ठा का भी ये आयूजन है ब्यक्तिकत रूप से भी और इस जन आस्ता इस लोक आस्ता और जन विश्वास की प्रतिष्ठा का एक सामने नागरिक होने के नाते हम सब का ये मनना है कि यह कारिया होना चाहिए था पहले होना चाहिए था लोगोंने राम की ताकत को नहीं स्विकारा वही गलती की जो सास्त्रों में गलती करने वाले भूकट चुके हैं और आज राम नाम से जिस भारत की कल्पना नहीं किजा सकती है वगवान राम की उस महत्वा को स्विकार करने के बाद नियाय और सत्य की विजय अयोध्या के लिए हुआ है और उस नियाय और सत्य की पुनुरस्थापना का कारिकरम 22 जनवरी के कारिकरम के माद्यम से हमें वहां देखने को मिलेगा जनास्ता का सम्मान किसी भी लोकतांत्रिक सरकार का कारे होना चाहिए और जन विश्वास पर ख़रा उतरना अगर जन आस्ता लोक आस्ता का आप सम्मान नहीं कर सकते हैं तो जन विश्वास पर आप ख़रा नहीं उतर सकते एक दोसरे के पुरक है और प्रधान मंत्री मोदी जी के नित्रतों में आज उनके मार्ग दर्सन में उनके नेत्रित्तों में उस लोक आस्ता और जन्विश्वास की पुनर प्रतिष्टा हो रही है योगी जी पहले गल्तियां की होंगी अब आप लोगों को सुझाव भी बहुत सारे मिल रहे हैं यहां पर हमने पूरा संपूर वो राम मंदिर का मॉडल भी लगाया है अलों कि बहुत अब लोग प्रिया हो रहा है लोग इसे योध्या नगरी से ही ले जा रहे हैं लेकिन यह बताएए कि अगर शिघर नहीं बन रहा है और उससे पहले प्राण पुतिष्ठा हो रही है तो क्या यह पूर नहीं है क्या गर्भ ग्रे का बनना पूर नहीं माना जाता है मंदिर को देखे राम लला का प्रकटी करण हम जिस विग्रह को वहां स्थापित कर रहे हैं अनुष्ठान उस विग्रह का होता है और ऐसा नहीं कि यह पहली बार हो रहा है अयोध्या में जो कुछ भी कारिक्रम हो रहे हैं इस सनातन धर्म के सास्त्रोक्त पद्दती के अंसारी हो रहे हैं और सास्त्र परंप्राओं से भी चलते हैं तुसरा लोग हित में जन हित में परंप्राओं बनाई भी जाती हैं उन सास्त्रोक्त पद्दतियों का पालन करते वे इन सभी चीजों को जो पोरों में भी हुए हैं और आगे भी होंगे उसी के अनुरूपे कारेक्रम भी और उध्या का सिराम जन्भों में तीरचित न्यास के दौरा प्रारंब किया गया है विपक्ष का तो कहना है कि अब चुनाव करीब है इसलिए आप लोग जल्दबाजी में कर रहे हैं अभी मंदिर का निर्मार पूरा नहीं हुआ है लेकिन दो तीन महीने बाद चुनाव है और ऐसे में शशी थरूर को मैं कोट करना चाहूंगी कॉंग्रस के नेता वो ये कहते हिंदय हृदू हिंदू हृदय समराथ और उससे वो चुनाव जीतना चाहते हैं तो इसलिए आप लोग करा आप मुझे रताई ये कॉंग्रेस को किसने इस कारेक्रम्प में आने से मना किया था कैस नहीं कि कॉंग्रेस ने 1989 में अपने चुनाव परचार अभ्यान का सुभारंब अयोध्या से किया था और क्या ये सच नहीं है कि कॉंग्रेस एक तरफ हिंदों को बेकूब बनाती थी और दूसरी तरफ मुस्लिम वोड बैंक से भी मोह नहीं छोड़ पा रही थी वोड बैंक की राजनिती इसमें विपक्स ने किया है कॉंग्रेस जैसे दलो ने किया है बारतिय जनता पार्टी ने इसमें राजनिती नहीं की हमने तो बार बार कहा ना कि जो देश की आस्ता थी उस देश की आस्ता का हम लोगों ने सम्मान किया हम उसके पक्स दर थे आज और जो भी लोग आस्ता का सम्मान करेगा वो जन विश्वास पर ख़रा उतरेगा तो कह रहें कि बीजेपी संग का इवेंट हो गया है सर्थ पांच लोग अंदर रहेंगे गर्ग्रे में लोग की हिंदू पंचांग से नहीं निकाली है आपने तिथी आपने निकाला है काउं डाउन लोग सभाई इलेक्शन का देख कर देखे हिंदू परंपरा में सनातन धर्म की परंपरा में मकर संक्रांती के बाद सूर्य नारेण के उत्रैण में आने के उपरांत सूब मोहरता आते हैं कारिकरमों के और उसी को मान करके सास्ट्रोक तो पद्दती से यह कारिकरम किया गया कॉंग्रेस को इसमें तो औसर मिला था ना लेकिन याद करिए जब सोमनाद के मंदिर कि पनरस्थापना का कारिकरम हुआ कॉंग्रेस ने तो सायुजन का बिरोत किया उस समय के प्रधान मंत्री उस कारिकरम में स्वेयम तो नहीं गये लेकिन तद्कालिन राश्टपती को भी उन्होंने जाने से रोकने का प्रियास किया था आप नहरूजी की बात कर रहे है और राजिंडर प्रशाजी की नहीं मैं कहने प्रियास तो किया था आफिर नहीं जए लेकिन उन्होंने प्रॉकने का प्रियास किया प्रीयास का कॉंग्रेस ने लंबे समय तो देस में सासन किया आखिर देश की सुतंतरता कैसी है मान बिंदों की पनरस्थापना का कारिकरम और फिर इसमें तो नयाय और सत्य की बात है हमें एक अस्थान के लिए प्रमान देने पड़े जिसमें भारत की आस्था कहती थी कि यही राम जनम भूमी है लेकिन प्रवुराम ने चुए कि हमें मर्यादा का पार्ट पढ़ाया था इसलिए हमने मर्यादीत आचण करते भी वे सारे प्रमान परस्तृत करते रहे हम लोग लड़े, लोवर कोट में लड़े, हाई कोट में लड़े, सुप्रेम कोट में लड़े और अंदता सुप्रेम कोर्ट में पांच जज़ेश की एक पूर्ण पीठ ने अयोध्या की मामले को लेकर के एक सरोमसम्मत थैसला दिया तो ये नयाय और सत्त्य की स्थापना का भी अभिहान है और उसी अभिहान के करम में आज अयोध्या का कारिकरम हो रहा है इस में तो किसी को आपतीपती नहीं होना है देखे परशंकराचारी अगर कहते हैं कि हम वहां जाकर क्या करेंगे ताली बजाएंगे तो इसके बीटर हैं कि अपलोग अपमान कर रहे हैं दीखे हमने हर धर्माचारे को हर अचारे को तीर्थ छेतर ने उन्हें आमंत्रन भेजा है और मुझे लगता है कि यह आउसर स्रेय और प्रेय का नहीं है यह आउसर मान अप्मान का नहीं है चाए मैं हूँ एक सामाने नागरिक है या इस देश का बड़ा सा बड़ा धर्माचारे कोई भी प्रभुराम से बड़ा नहीं है हम सब राम पर आसरित है हम इस बात को ध्यान में रखना होगा और राम से बढ़कर के कोई नहीं हम सब के विवस्ता राम के वेगर नहीं चल सकती लेकिन राम तबी तनाम थे जब यह प्रिमप्राइग नहीं थी उनके विरोध के पीछे आपको क्या वज़ा समझ में आती है देखे हर वेक्ति को अपनी बात बोलने का दिकार है लेकिन हम तो आज भी अंडोध करेंगे बिनम्रा अंडोध करेंगे सभी पूजय संतों से जिनको तीर्थ छेतने आमंतरन किया है या जो इस समय नहीं आपा रहे हैं वे कभी पधा रहे हैं हम सुनी सुनाई बातों पे विस्वास न करें देखें पहले की अयुद्या आज की अयुद्या हम देखें कैसे अयुद्या आज अपनी पुरातन वैवाओ के लिए पुनरस्ता पित हुई है ऐसा नहीं कि लोगों का उसर ना मिलाओ, 75 साल तो सभी लोगों को मिले थे, 70 साल मिले थे, 50 साल मिले थे, क्यों नहीं लोगों ने किया लोग तो आयोध्या का नाम लेने से डरते थे ये भी मैं आपसे समझना चाहती हूँ क्योंकि हम आंदोलन से जुड़े अलग-अलग लोगों से बात करते रहे आप अपनी तरीके से अलग से जुड़े योगी जे एक तो आपका अपना जो आपके गुरुजी का भी जुड़ा हो रहा आपका जुड़ा हो रहा लेकिन आयो है और प्रभु पेर विश्वास था अधे या में तो कि अलग जो शक्ता है तो राम मंदिर का निर्माण भी ग्याद़्णि प्रधानमंद्धी जी की पेंड़न से हम लोगों ने दिपउट सो क्या युजिन केसा साथ-साथ-स क्याए वन्यादी सुगधाओं में सुधार करना प्रारंब कर दिया था चाइवार राम जी की पेड़ी हो गुपतार घाड से लेकर के राम जी की पेड़ी नए घाड तक के निर्मान का कारिकरम हो वहां की स्वच्छता का कारिकरम हो वहां की फसाड की बियोस्था हो यहांने सभी कारिकरमों को हमने किया और आज यही आयुद्ध्या है ना, सिंगल लेन की सड़के थी, आज आयुद्ध्या के अंदर फोर लेन की सड़क, कल्पना थी ना, आज से दस साल पहले कोई इसकी कल्पना ही नहीं करता था, लड़के लटकते वे, जूलते वे, तारों के गुच्छे थे, अभिवस्ता थी, गंदगी थी, पिसली सरकारों ने तो बिजली के लिए वहाँ के लोगों को तरसाया, तीन घंटे, चार घंटे, गंदगी मेट के धेर में वहाँ के लोगों को रुक रहने के लिए मजबूर क कोई सुद्धाई वहां के लिए नहीं थी घाटों में गंदगी कमबार रहता था आज अंदर की फोर लेन की कनेक्टिभीटी है बाहर हरोर से आप लखनौं से जाएं गोरखपुर से आएं वारानशी से आएं प्रियाग राज से आए फोड लेन की कनेक्टिविटी से वो भी जुड चुका है और यही नहीं अयोधिया मीटर गेज से जुड़ा वता चोटी लाइन रेल की जाती थी बाद में ब्रॉड गेज बनी अब रेलवे की डवल लाइन से जुड चुका है इंटरनेशनल एरपोर बन गया है और अयोधिया में सर्यूजी में उस लोग गोली चलाते थे आज सर्यूजी में कुरुफ चलना है कोई कल्बना कर सकता था आज ये भी हो रहा है और इतना सब कुछ होने के बाब जूद एक चीज़ आप अन्वह किये होंगे देखिए आप लोग तो पब्लिक के बीच में जाते हैं सीधे आप लोगों का कनेक्ट है इतने लोग रटाए गए होंगे उनका पुनरवास्वा होगा अकसर होता है कि छोड़ी छोड़ी बातों को लेकि लोगों में अन्रेस्ट होता है और इधिया में इतने बड़े इतना इंफ्रस्ट्रक्चर का कारे हुआ लेकिन कहीं कोई unrest नहीं है हर वैक्ति में संतुष्टी है क्योंकि हर वैक्ति अयोद्धिया के लिए और प्रभुलराम के लिए ही जीता है और सब के मन में है कि ये काम जो काम पहले होना चाहिए था और काम आज हुआ है तो स्वाभाइक रुप से आम जन्मानस की जो आज की जो मानसिक्ता में परिवर्थन आया है अयोध्या की यहाँ इसलिए संभव हो पाया क्योंकि डबल इंजन के सरकार की नेती भी साप थी और नियत भी साप थी अब तो दिन बहुत करीब आ रहा है दो सवाल पूछ रहे हैं उसका जवाब दे दीजेगा यह किसका अइडिया था कि राजनितिक महमानों को हमें बुलाना चाहिए आप से चर्चा तो ही होगी आप मुख्यमंत्रे किसका अइडिया था कि उनको बुलाना चाहिए और दूसर प्रशनों पर आपकर रहा है उनको पॉलिटिकल इवेंट बनाने से किस ने रोका था आकर कॉंग्रेस ने उनिस सो सैंटालिस से ले करके और एक लंबे समय तक सासन किया राहुल जी स्वयम भी 2004 से ले करके 2014 तक इस देश की सत्ता के सिर्मौर के रूप में बैक डूर से कमांटो संचलित करते ही थे किसी से छुपा हुआ है क्या हाँ वालग विस्या है कि उन्होंने कुछ इवेंट संसत में किये कि संसत की आउमाना करते हुए बिल की परतियों को वहाँ फाड़ने का काम जरूर किया था क्या ये इवेंट ही था ये कॉंग्रेस का इवेंट है वे संविधान का अपमान करते हैं संविधानिक संस्ताओं का अपमान करते हैं भारत की लोकास्ता का अपमान करते हैं भारत की जन्बिश्वास पर कुठारा घात करते हैं मैंने पहले भी कहा प्रभुराम का रामलला की रुप में अपनी जन भूई में पुनर प्रतिष्ठा का कारिक्रम होना एक प्रान प्रतिष्ठा का इसमारो भारत के लिए और सनातन धर्माबलंबियों के लिए तो गौरब का भी सहही देश और दुनिया के अंदर जितने भी कुछली सब्वेता और संस्कृति के अन्याई होंगे उन सब के लिए भी आसा की एक नई करण है राजनितिक महमानों वाला सवाल का जवाब आपने नहीं दिया आपने उनको तलवार की नोक पर चड़ा दिया कि आए तब भी उनको एक तरह से ये मानना पड़ेगा कि राम सब के हैं दिश्टिकों लोगों के अलग-अलग हो सकते हैं जाकी रही भावना जैसी प्रभु मूरत देखी तिन्न तैसी राम हमारी आस्ता के प्रतीक हैं तो हम उनको परमपिता परमेश्वर के रुप में मानते हैं हमने उनके महत्तों को समझा जाना है इसलिए जीवन भ समझ पाएं क्योंकि उनको सत्ता प्यारी है और सत्ता की तर सोच भी नहीं सकते हैं लोग आस्ता क्या होती है और जन्विश्वास क्या होता है या अगर कॉंग्रेस ने समझने का प्रियास क्या होता ना ये दुर्गत ही नहीं जेलते हैं और इसलिए हर उस व्यक्तिकों उस कारिकरम में आमंतर्ण होना चाहिए और ये से राम जन्भू में तीर्थ छेतर का आयोजन है उन्होंने अपना निमंतर्ण दे करके अपने करतब्यों का निर्भान किया है क्योंकि राम तो सब के हैं सब को जनम iquलाना चाहिए ओ ठीक है कुरा देश आना चाहता है दुनिया आना चाहती है फर राम भक्त आना चाहता है इस पूरे कारेकरम के साथ जुडएवे आन्दोलन से जुडएवे एक लंभी सिरंखला है वे भी आना चाहते हैं लेकिन अलग- भी अन्डोत कर रहे हैं कि प्रान प्रतिष्टा समारों के बाद सभी लोगों को आउसर मिले आउद्या में राम जन्मभुमी का दर्शन करने के लिए और वहां की विवस्ता से राम जन्मभुमी तिर छितर न्यास देख रहा है हाँ उतर प्रदेश में कोई आएगा अच्छ दर्शन में भी औब बाहर भी तोंकि आएथे कल कॉंघ्रिस के निता आयगा थे दर्शन के लिए टो समझाएं ऑन नितव को यह मैंने का न, कि उनका दृष्टिकॉंड राजनितिक सत्ता पर है हमारा दृष्टिकॉंड लोक आस्ता को सम्मान देने का है और जन विश्वास का सम्मान करने का है तो हम लोग उस अभिहान के साथ इस रूप में जुड़े हैं माने उच्चतम नैले के आदेश पर सिराम जन भूमित तीरत छेतर नियास का गठन हुआ है अंदर के सारी विवस्ता यह ट्रस्ट ही करेगा और ट्रस्ट आमंतर्ण करने के लिए स्वतनतर है ट्रस्ट ने जिन्हें आमंतित किया है वे सब हमारे अथिति होंगे क्योंकि हमारे राज्य में आएंगे क्योंकि राम के प्रतिस एक हमारी आस्ता दूसरा उत्तर प्रदेश के अंदर उत्तर प्रदेश के अंदर किसी भी रूप में अगर उत्तरप्रदेश को आगे बढ़ने के लिए कोई रास्ता कहीं से निकलता है तो हमें उस उसर से बंचित नहीं रहना चाहिए और युद्या का इवेंट हमारे लिए इस रोप में उत्तरप्रदेश को एक बार फिर से देश के अंदर और दुनिया के अंदर प्रस्तुत करने का भी एक उसर है बहुत सारे सवाल अब इर्दगेत हो रहे हैं आपने शंकराचार पर सीधा कहा कि भगवान राम से बड़ा कोई नहीं हो सकता है वहाँ पर गर्भग्रे नहीं बन रहा है आप लोग गर्भग्रे दूर बना रहे हैं मंदिर के ऐसा क्यों हो रहा है उसा प्रशन उठा रहे अगर आप जानकारी दे सकते तो दर्शन करने के लिए आये थे संजे राओत भी आये थे और दोजी भी आये थे और उस समय आकर कि उन्होंने वहाँ पर तमाम गोशनाएं भी की थी उस समय अपने अमुले सुझाव देव होते हैं अंगूर खटे हैं अब तो कोई भी बोल सकता है मैंने कहाँ थी अभी वेक्ति की सतंतरता सबको है अर भेक्ति आब को इसके बारे में बोलने में कोई कटना ही नहीं है हमारी पूरी लडाई वही थी राम लड़ा हम आयेंगे मंदिर वहीं बनाएंगे और मंदिर वहीं पे बन रहा है पर फिर वही है ना सर कोट का फैसला है मैंने का ना फैसला तो कोट का है वो कह रहे हैं कि बीजेपी क्रेडिट ले रहे है ये पूरा कोट के फैसले को पहले भी करवाय जा सकता था पेंडिंग क्यों डाला गया था क्यों नहीं आप पेरवी कर रहे थे मतलब किसी और पार्टी की सरकार होती तो जरूरी नहीं है कि निर्णे में बाधा नहीं डाला जाता थाई देरी का कारण नैले नहीं सरकारें थी पार्टीयां थी वे चाती नहीं थी किसका निर्णे हो इसका फायदा मिलेगा चौबीस में चौबीस के चुनाओं में फायदे और नुकसान का नहीं पर मिलेगा जो देश की आस्ता का सम्मान करेगा वह जन विश्वास पर ख़रा उतरेगा अच्छा एक हो गया आंदोलन से जुड़े हुए लोग जिनको श्रे दिया जाता है दूसरा क्या आप भारतिय जनता पार्टी आप ये कह रहे हैं कि पार्टी को भी श्रे है देखे राम जन भूमी का अंदोलन एक ऐसा अंदोलन है पंदरह सो अठाइस से लेकर के दो हजार उन्नीस तक जब तक मन्य उच्छतम ने आले ने फैसला नहीं दे दिया तब तक एस अंदोलन के लिए निदंतर एबरेज 6 से 7 वर्स के अंतराल में एक बड़ा अंदोलन होता था अबरेज अगर आप देखेंगे 6 बार बड़े अंदोलन होई हैं बड़े संघरस होई हैं 1528 से लेकर के इन लगबग 590 वर्स के अंदर 490 वर्स के अंदर इतने बड़े आंदोलन औभ्यान चलते रहे ये चीजें दिखाती हैं कि एक लंबे समय तीन लाग से धिक राम भक्त सईद वे इसमें संत भी थे, राजे रजवारे भी थे, सामाने भक्त भी थे, महलाएं भी थी, पुरुस भी थे जो राम जिनम भूमी के लिए अपने आपको उन्होंने बेलदान कर दिया दुनिया के अंदर इस परकार का उधान देखने को नहीं मिलेगा जो अयुद्ध्या की दिस्से हम सब को देखने को मिला हाँ, आंदुलन कभी विप्रीत परस्तितियां थी, कई सम परस्तितियां थी, लेकिन निर्णे और निर्णे के बीच में फसा हुआ था 1885 के बिटिस कालखंड में नियाले के अदिश को आप पढ़ें न, कोड़ स्विकार कर रहा है, केस्तान हिंदों का है, बिटिस कावर्मेंट है, लेकिन एक लंबा समय हो गया है, अब इसमें कोई निर्णे हम देंगे तो उसको फिर छोड़ते हैं, लेकिन इसके बाद जो चीजें आगे आएं, और लोगों को भी तो मौका मिला था, क्यों नहीं उन्होंने अपने समय में इसको किया, उनको भी आगे आना चाहिए था, आज दो सा रुपन करने से नहीं काम चलने वाला है, आज जब देश एक अच्छी दिसा में जा रहा है, सारे लोग उस दिसा म एक सकारत्मक भाव के साथ आगे बढ़ रहे हैं, मुझे नहीं लगता है कि इसमें किसी भी प्रकार की कोई कंट्रोवर्सी पैदा करने का कोई उसर होना चाहिए, योगी जी अब आपकी भूमिका पर आते हैं, ऐसा लोग मानते हैं कि आप बीजेपी के पूरे क्यारेक्ट को पूरा सूट करते हैं, वो इसलिए क्योंकि आपका रहने का धंग, भगवा रंग जो आप धारन करके रखते हैं चारों तरफ से, आपका बुल्डोजर चलाना, आपका उत्तर प्रदेश क्या देश भर को राममय करना, जिससे आपको लगता है इस लहर से फिर हिंदू व आपने भी पूरी ताकट जोग दिये, इसी के जरिये आप बीजेपी को जितना लाब चौबीस के लिए दिलाना सकते हैं, वो आप दिलाने की कोशश कर रहे हैं, क्या मैं सही नहीं हूँ? देखे, मैं तो इस पूरे अभिहान का एक सिपाई हूँ, और सिपाई की रूप में हम लोग राजनीती में आये हैं, मुल्यों और आदर्सों के साथ, राजनीती हमारा पेसा नहीं है, उन मुल्यों और सिद्दानतों के साथ आये हैं, उन्हीं मुल्यों और सिद्दानतों क साथ कारे कर रहे हैं कारे करते रहेंगे आपको प्रशार के लिए सभी मुख्यमंत्री एक दोसे राज्य में प्रचार के लिए जाते हैं और एक के सयोग के लिए एक दोसे के राज्यों में जाते हैं हमारी राज्य में चुना होते हैं हमारी राज्य में भी अन्य राज्यों के मन्य मुख्यमंत्री गणाते हैं केंद्रिय ननेता गणाते हैं ऐसे ही अन्य राज्यों में होता है तो हम लोगों को उसर मिलता हम लोग भी जाते हैं तो ऐसा नहीं है सभी लोग एक दोस्य के सवयोग करने के लिए जाते हैं हाँ कुछ चीजें तो अगर भगवा कलर में इतना अकर्षन है तो मैं चाहूंगा पुरा देशी भगवा में होना चाहिए तो अगर उसे हम देखें ऐसा लगता है कि योगी आदितनाथ 22 जन्वरी के लिए या फिर एक साल के लिए दो साल के लिए नहीं सोच रहे हैं आपने जिस तरह के प्रोजेक्ट की शुरुवात की है ये क्या 50 वर्ष का प्रोजेक्ट है मतलब आप अयोध्या नगरी को 50 वर्ष आगे कैसा देख रहे हैं लिए कि अयोध्या को अभी भी हम लोगों ने अयोध्या को वास्तों में के लिए एक छोटे से नगर की रूप में जाना है इमानदारी से अगर इस पर लोग सोध करें तो यह विश्व की सांसकर्टिक राजधानी है विश्व की? हाँ मनुष्या पहला मनुष्या और मनुष्या की परंपरा की सुरुवात यहीं से सुरू भी होती है अयोध्या उसकी प्रत्म भूमी है अधार भूमी है मनो से मानो और फिर वहीं से परंपरा आगे बढ़ी है मनों के कितने पुत्र थे उसके अनसार अगर आप देखेंगे तो अलग अलग द्वीप उन्हीं के उस पर माने गए हैं आप भारत के प्राचीन इत्यास को ठाके देखें तो आपको इस सारी चीजें जनकरी में आ जाएंगे अयोध्या प्रभुराम की पावन जन भूमी है यह तो हम सब जान रहे हैं उत्तर भारत को सबसे उर्वरा भूमी बनाने का सरे हम मा गंगा को देते हैं और गंगा को इस उत्तर भारत में लाने वाले कौन थे महराज दलीब भी वहीं पैदा हुए थे महराज अज भी वहीं पैदा हुए थे मान धाता भी वहीं पैदा हुए थे एक लंबी परंपरा है जैन परंपरा के तिर्थंकरों को आप देखेंगे यह परंपरा भी वहीं से निकलती भी दिखाई देती है जड़ भरत हो या फिर उसके बाद की परमप्राएं इस सब वहीं से निकलती है और अयोध्या के इस महित्यों को कमतर आखने का प्रियास जो विश्व के इत्यास की भूमी है जिसे सम्मान बहुत पहले मिलना चाहिए था आज परदान मंतरी मोधी जी के करण वह सम्मान अयोध्या को प्राप्त हो रहा है और हम लोगों को इस बात को मनना चाहिए कि हमें अयोध्या के इस महित्यों के माद्यम से भारत की यानि एक ग्लोबल ब्रान्डिंग का एक आउस्टर मिला है हम लोगों को लेके आएं देखे हम लोग उसके महत्तों को अभी भी वो बहुत वो कर रहे हैं अंडरस्टिमेट कर रहे हैं 2017 में हम लोगों ने आयोध्या में दिपोट्सों के आयोजन को किया था 2018 में अधने प्रधान मंत्री जी की प्रेणा से यह हुआ कि भी अयोध्या के साथ उन देशों को जोड़ो जिन देशों से भारत की सांस्कृतिक समंदर रहे हैं या हैं आज भी हैं जो अपने सुत्र को जोड़ते हैं तो साउथ कोरिया की फस लेडी हमारे आयोजन का चीप केस्ट बनी थी उनका पड़ाएक डेलिकेसन आया था है याँ पर और उन्होंने इस बात को कहा कि अयोध्या की Рाजकुमारी कि हम वनसज हैं सौथ कोरिया में थी और अयोध्या की राजकुमारी कैसे महा गई जल मार्ग से हमारी सरकार ने अयोध्या के लिए दिस से जल मार्ग को हम प्रारंब कर सकें इसके लिए इनलैंड वाटर वे अथोर्टी का गठन भी कर दिया है हम लोग लेके जा रहे हैं हल्दिया तक जोडने के लिए फिर वहां से आगे बढ़ने के लिए और अयोध्या की राजकुमारी रतना जल मार्ग से सौथ कोरिया पोची थी आज की वहां की जो परंपरा है बड़ी परंपरा उन्हें अपने दादी मा के रुप में संभोधित करके समान देती है और उनِकी स्मिर्थी में किम हो जो पार्ग है अयोध्या का हम लोगों ने वहाँ पर स्तापित किया है ऐसे ही थाइलेंड में आप देखें राजा राम है महां के परमपरा अपने आपको राम से जोड़ती है वहाँ के जो निशनल हाईवेज है वे सब राम के नाम पर है रामा वन रामा टू राम के नाम पर है राजा ने अपना जो पैलेस था ग्रेंड पैलेस उसको उन्होंने रामेंड को दान किया थाई रामेंड के सभी चित्रों को उस पर उकेर करको उन्हें राम को सम्मान दिया ये थाइलेंड का है थाइलेंड की जो फुरानी रासधानी थी जो बात में मैनमार के साथ युद्ध के दोरान छतिगरस्त हो गई थे वह अजुद्ध्या थी आज भी उन्होंने सम्मान दिया यह अपनी परंपरा को कहां से लोग जोड रहे हैं राम के साथ आप इंडोनेसि यह सभी राम को भी आमंतित किया है इस दोरण अयुद्या में अब उनके पात्रों से बात करीए न बेर सभी राम को अपना दर्स मांते हैं झाश यह है कि जो है जो अतकच्छा ग्यान होता है न वे बेक्ति को भरमित कर देता है और जिन लोगों ने भारत को भारत के बारे में कभी जानने का इमानदरी से प्रियास नहीं किया वही लोग भारतियता पर भारत की परमप्रा पर भारत की महपुरसों पर भारत की अरहदे देवों पर प्रस्न खड़ा करते हैं इनको वास्तों में समझना चाहिए अयुद्धिया क्यों अयुद्धिया नहीं है अयुद्धिया तो बिश्व की सांस्कृतिक राजधानी है औ आप लोगों का नारा था संग परिवार का एक और नारा है काशी मतुरा अभी बाकी है उस पर आपके क्या विचार है देखे जो बिसे न्यायले में है तो न्यायले को उस पर काम करने देना चाहिए हमने रामलाला के लिए 500 वर्सों तक संघर्ष किया और मर्यादित तरीके से उसमें न्याय और सत्य की विजए प्राप्त की है यहां के मामले भी अपने प्रमान प्रस्तुत करेंगे समय आने पे सारी तत्य सामने आएंगे दोत का दोत पानी का पानी सब के सामने आएगे लड़ाई लड़ी जाएगी पर अदालिती कानूनन कानून उस प्रक्रिया को कि आपी के राज्य की बात है बाकी दोनों जगे हां कोई बाती राज्य को भी आप लोग कोई तारीक देने वाले हैं बेस्ट के लिए समय आएगा और देखे हैं हो हैं वही जो राम रसी राखा प्रभो को अपनी लला को तो रसने दीजिए पर खुशी आपके चिपती नहीं है चेहरे पर आते ही बात खुशी दिख रही आपके चेहरे हैं थे राम बंदिर से जुड़ी एक और चीज मैं ये यजमान और मुख्य यजमान की बात क्या है योगी जैगा। तो पद्दति तो पद्दति के उन सारी सारी कारिक्रम के बारे में कुछ जानकारी आप दे पाएंगे 12 बजे शुरू हो रहा है 1220 में प्राण प्रतिष्ठा का काम होगा अगर थोड़ा बहुत जानकारी जो दर्शक उस दिन इंतजार करेंगे टी वी के सामने आपने चुट अंदी पावली के पहले भी इस प्रकार का कारिक्रम करते हैं याने आउजिनों में करते हैं या देपी पहले के तुलना में सुच भारत प्रिशन के बाद काफी सुचता आई है लेकिन फिर भी लोगों में एक जाग रुखता के लिए आज से सोला जनवरी से लेकर के बाइस जनवरी के माद्ध्यान के पूरु तक अखंडर आमेड पाढ़ राम नाम संक्रतन के कारिक्रम होंगे अप्राहन में मध्यान में बारा बजे के बाद प्रदाहन मंत्री जी का और अन्य महान वहाओं का मुख्य मंदिर में प्रिवेश होगा पोजा पहले से चल ले होगे उसके बाद एक कारिकन उष्ठान होगे और लगबग एक बजे तक अंदर का कारिकन संपन हो करके एक बजे वहाँ पे संबोधन की देश से जो मंच बना होगा उस मंच पे आकर के फिर ये कारिकन आके चलेगा आप भी बोलेंगे पीम भी बोलेंगे तो ये कारिक्रम वहां के संपन होंगे संपन होने के बाद जो भी तीर छेतर जो भी तैय करेंगे उसके इनसारी कारिक्रम होंगे और उसके बाद फिर दो बजे के बाद से जो आगत पुज्य संतजन है अथितिगन है दर्शन करेंगे वो अंदर जाकर के दर्शन करते वे निकलते जाएंगे, उनका प्रस्तान होगा, यह सभी कारिक्रम वहाँ पर होंगे, यह कारिक्रम फिर अनवरत आगे बिवस्था की दिश्थे, क्योंकि हर राम भक्त युद्याना चाहता है, तो उनके लिए भी फिर बिवस्था वहाँ प 23 के बाद से हम लोग वही अन्रोद कर रहे हैं कि अस्थानी अस्तर पर जो बिवस्था बनाई जा रही है, हर राज्य में, हर जन्पद में, वे अगर उसकी बिवस्था के तता आएंगे तो किसी को भी कष्ट नहीं होगा, अपने तरीके से पैदल न निकले, क्योंकि उत्त स्थान स्थानी अस्तर पर बनाई जा रही है, वहाँ पर न्याज से जुड़े वे लोगों के द्वारा या अन्य संगटनों के द्वारा एक बिवस्था बनाई जा रही है, वहाँ से अपना कारिकरम भेज करके जब उनको वहाँ से कहा जा रहा तब ही वे लोग आएं, रे क्योंकि आना भर नहीं है, जिस उदेसे से आ रहे हैं कि राम ला का दर्शन कर सकें उस उदेसे की पूरती भी होनी चाहिए, तो इसके लिए वहाँ पे दर्शन के लिए प्रयाप्त विवस्ता की जा रही है, वेरिकेटिंग दे जा रहे हैं, अन्य कारिक्रम हो रहे हैं, तो कितना भी कोई करेगा तब भी दर्शन करने में एक बेक्ति को एक दिन में एक देव विग्रह का दर्शन करने में बहुत मेहनत करेंगे डेड़ लाग दो लाग तक लोग दर्शन कर पाएंगे जबकि आने के चुब लोग बहुत होंगे तो एक प्रियास धीरे धीरे करके जब भी उसर आएगा तो लोगों को हम लोग उस प्रकार की भी वस्ता देंगे देखे युद्धा के परते आकरशन का क्या हो जैसे राम नौमी में अमूमन सत्रह के पहले हजारों में लोग आते थे पचास हजार साथ हजार तक लोग आते थे दर्शन करके असनान करके चले जाते थे देपद्सो के बाद कारिकरम में संख्या बढ़ती गई युद्धा में स्विधा भी मिलती गई लोगों को लगा कि नहीं अब तो ठीक होगा इस वर्स राम नौमी के उसर पर 35 लाक लोग आए थे इतनी बड़ी संख्या का युद्धा में आगमन इस बात को दिखाता है कि लोग हर सरधालो हर राम भकता युद्धा आना चाहता है और उसके लिए उस परकार की सुविधा और पिवस्ता हम लोग देंगे एक और सवाल मन में आया आपने कहा कि प्रधान मंतरी लगभग 12 बजे के आसपास वहां पहुंच रहे हैं तो क्या हमाने जो मुख्य गर्ब ग्रे है उसमें पहले से ही मूर्ती रामलला की 5 साल वाली जो अरूर योगी राज बना रहे है और चोटी वाली भी रामलला जी की मूर्ती पहले से स्थापिद हो जाएगा तो अन्त में मूर्ती की प्रान परतिस्था का कारिक्रम का एक आयोजन होगा, उस एक घंटे के आयोजन के अंदर उस सारे कुछ संपन हो जाएंगे। राजनितिक दल को अपने रणनिती तैक करने का अधिकार है और हम कैसे किसी राजनितिक दल के बारे में बात कर सकते हैं, किस अधिकार से हम बोल सकते हैं। जब 17 में ये लोग अलग लड़े थे, 14 में भी अलग लड़े थे, 14 में दो नौ योकों की जोड़ी लड़ी थी, 17 में भी फिर ये लोग लड़ने का प्रियास किये थी बीजेपी से, 19 में इन लोगों ने प्रदेश में एक महागड़ बंदन भी बनाया था, तो भारतिये जनता पार्टी प्रधान मंतरी मोदी जी के नित्रतों में तब भी लड़ी थी, और अच्छे बहुमत के साथ भारतिये जनता पार्टी आगे बढ़ी थी, जीती थी. लेकिन हर पार्टी को अपना एजेंडा सेट करने और अपने रणिती को बनाने का पुरा दिखा रहे हैं. अखलेस जी को इस बात के लिए धन्यवाद देता हूँ कि कमसे का उन्होंने मेरा दवाव माना तो हूँ. आपका असर वाला मान रहे हैं वो. तो के रहे एजेंसी का असर है? लेकिन अखलेस जी गेस्टाहोस कांड को समभतों भूल गये होंगे. अखिर मायावतीजी के साथ तो उन्होंने ही किया था ना. या इस मारकों के प्रती जिस परकार की सबदावली का प्रयोग उन्होंने उस समय किया था जब बारा में मुख्यमंत्री बने थे. ये किसी से छुपा हुआ है क्या? और ये बार-बार तो कभी कॉंग्रेस के साथ जाते हैं, कभी बी-एस-पी के साथ जाते हैं, कभी किसी और के साथ जाते हैं. तो ये तो बार-बार वही चेंज करते हैं. वही बदलते रहते हैं अपना. तो मायवती जी ने जो बोला है क्या बोला है मैंने पुरा बयान पढ़ा नहीं कुछ सुना नहीं लेकिन मुझे लगता है कि उनको जो अच्छा लगता होगा उनकी पाल्टी के हित्म उस प्रकार करें कोडिया लडाई से आपको फायदा होगा नशर अगर बीजेपी वर्स वान कैंडिडिट वॉड़ी बीजेपी मोधी जी के नेत्रतों में उत्तरपदेश के अंदर बहत्रीन प्रदर्शन करें इस एंस इंदर किपनी सीट है अस्जी में से असी में से एंसी लाने के पक्सदर पर योगी जी जब समाजबादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी एक साथ आये थे तो उन्होंने कई समय करण बिगाड़े भी थे ये बात अलग थी कि कारेकरताओं के दिलों के मिले हम तब भी 84 सीट असी में से 84 सीट जीते थे की लड़ाई हो जाती प्रतिशत की देखे गठवंदन उन्नीस में इन्होंने गठवंदन किया था प्रणाम क्या हुआ प्रणाम क्या था उस समय इन्होंने दुस्परचार की सारी सीमाओं को लांग दिया था कॉंग्रेस ने और जन्ता के सामने सब दूद का दूद पानी का पानी हुआ है आज ऐसा तो नहीं है कि कॉंग्रेस जो है इन सभी चीजों से जो है देश की जन्ता इसको देखने ही रही है आज तो उननीस से भी हैं कभी कही आगे निकल चुके हैं आज दस वर्स का प्रधान मंतरी मोदी जी के नेत्रक्तों में आज हर बेक्तिस विकार करता है कि आज बैस्विक मंच पर भारत की परतिस्टा बढ़ी है आज हर बेक्तिस बात को मानता है देश के अंदर अच्छा यानि वर्ल्ड क्लास जो है इंफरस्ट्रक्ट्टर भारत के अंदर बना है पिछले दस वर्स के अंदर हर 32 बात को मानता है कि देश सुरक्सित हुआ है और देश मोधी जी के नित्रतों में सुरक्सित है और हर 32 बात को मानता है कि बिना भेद भाव के वैलफेर स्कीम कालाब हर गरीब को, हर गाउं को, हर किसान, हर नौजवान और हर महला तक पहुचाने का कारे हुआ है होगा कि नीती आयोग की जो रिपोर्ट आई है गरीवी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले लोगों के जीवन अस्तर में पिसले दस वर्स में कित्ता अंतर आया है 24 करोड से अधिक लोग गरीवी रेखा से मुक्तु हुए हैं भारत के अंदर बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ आज तक पर जुड़ने के लिए और तमाम सवालों के जवाब यह हम कह सकते हैं कि 22 जन्वरी से पहले नमस्कार आपके साथ मैं हूँ अंजनाओं कश्यप और हमारे साथ राम मंदिर में 22 जन्वरी की तारीख जब प्रान प्रतिष्ठा होगी उस पर चर्चा करने के लिए उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित तिनात जी यहां पर जुड़ रहे हैं स्वागत है सर आपका आज तक बैड़े बिरहा के सब परवत पिघले तब रगराई तुम घर आए बेला तो आ गई है आपके जीवन के लिए प्रभू राम की प्राण प्रतिष्ठा राम मंदिर का बनना क्या माइने रखता है और आपकी सरकार के लिए क्या माइने रखता देखिए अयोध्या जिसे कुछ लोगों ने अपने बेक्तिकत द्वेस और संकिंडता का सिकार बनाने का प्रियास किया था जिस उपेक्सा का दंस को जहल लई थे आज उससे मुक्त हो करके हमारे बेदों ने अयोध्या को जिस सब्त पुरियों में से प्रथम पुरी के रोप में सम्मानित किया आज उसी आभा के साथ पनरस्थापित हो रही है 22 जनवरी को राम लला की प्राण प्रतिष्ठा का यह समारो मेरा मानना है प्रभूर तो सरोब्यापी है सर्वत्र है परंपिता प्रमेश्वर है लेकिन यह भारत और विश्वमानोता की लोक आस्ता और जन विश्वास की पुनर प्रतिष्ठा का भी यह आयूजन है ब्यक्तिकत रूप से भी और इस जन आस्ता इस लोक आस्ता और जन बिश्वास की प्रतिष्ठा लोक तंत्र का एक सामन नागरिक होने के नाते हम सब का यह मनना है की यह कारिया होना चाहिए था पहले होना चाहिए था लोगों ने राम की ताकत को नहीं स्विकारा वही गलती की जो सास्त्रों में गलती करने वाले भुगत चुके हैं और आज राम नाम से जिस भारत की कल्पना नहीं किजा सकती है बगवान राम की उस महत्वा को स्विकार करने के बाद नियाए और सत्य की विजय अयोध्या के लिए हुआ है और उस नियाए और सत्य की पुरूस्थापना का कारिक्रम 22 जनवरी के कारिक्रम के माद्यम से हमें वहां देखने को मिलेगा जनास्ता का सम्मान किसी भी लोकतांत्रिक सरकार का कारे होना चाहिए और जन बिश्वास पर खरा उतरना अगर जन आस्ता लोक आस्ता का आप सम्मान नहीं कर सकते हैं तो जन बिश्वास पर आप खरा नहीं उतर सकते एक दोसरे के पूरक है और प्रधान मंत्री मोदी जी के नित्रतों में आज उनके मार्ग दर्शन में उनके नेत्रितों में उस लोक आस्ता और जन्विश्वास की पुनर प्रतिष्टा हो रही है योगी जी पहले गलतियां की होंगी अब आपनों को सुझाव भी बहुत सारे मिल रहे हैं यहां पर हमने पूरा संपूर वो राम मंदिर का मॉटल भी लगाया है हालों कि बहुत अब लोग प्रियव हो रहा है लोग इसे युद्या नगरी से ही ले जा रहे है लेकिन यह बताएए कि अगर शिघर नहीं बन रहा है और उससे पहले प्राण पुतिष्ठा हो रही है तो क्या यह पूर्ण नहीं है क्या गर्ब ग्रे का बनना पूर्ण नहीं माना जाता है मंदिर को देखे राम लला का प्रकटी करण हम जिस विग्रह को वहां स्थापित कर रहे हैं अनुष्ठान उस विग्रह का होता है और ऐसा नहीं कि यह पहली बार हो रहा है अयोध्या में जो कुछ भी कारिक्रम हो रहे हैं इस सनातन धर्म के सास्त्रोक्त पद्दती के अंसारी हो रहे हैं और सास्त्र परंप्राओं से भी चलते हैं तुसरा लोग हित में जन हित में परंप्राओं बनाई भी जाती हैं उन सास्त्रोक्त पद्दतियों का पालन करते भी इन सभी चीजों को जो पोरों में भी होए हैं और आगे भी होंगे उसी के अन्रोपे कारेक्रम भी अयुद्ध्या का सिराम जन्भों में तीरचित न्यास के दौरा प्रारंब किया गया है विपक्ष का तो कहना है कि अब चुनाव करीब है इसलिए आप लोग जल्दबाजी में कर रहे हैं अभी मंदिर का निर्मार पूरा नहीं हुआ है लेकिन दो-ती महीने बाद चुनाव है और ऐसे में शशी थरूर को मैं कोट करना चाहूँगी कॉंग्रेस के नेता वो ये कहते हैं कि 2004 में मोदी जीते थे ये कहकर कि हम गुजरात मॉडल देश में लाएंगे विकास का फिर वो 19 में आये पुलवामा की वज़े से अब वो राम मंदिर में प्रार प्रतिष्ठा करके बनना चाहते हैं हिंदु हृदय समराट और उससे वो चुनाव जीतना चाहते हैं तो इसलिए आप लोग करा आप मुझे रताईए कॉंग्रेस को किस ने इस कारेक्रम्प में आने से मना किया था क्या यह सच नहीं कि कॉंग्रेस ने 1989 में अपने चुनाव परचार अभ्यान का सुभारंब अयोध्या से किया था और क्या यह सच नहीं है कि कॉंग्रेस एक तरफ हिंदों को बेकूब बनाती थी और दूसरी तरफ मुस्लिम वोड बैंक से भी मो नहीं छोड़ पा रही थी वोड बैंक की राजनिती इसमें बिपक्स नहीं किया है कॉंग्रेस जैसे दलो नहीं किया है बारतिये जनता पार्टी ने इसमें राजनिती नहीं कि हमने तो बार बार कहा न कि जो देश की आस्ता थी उस देश की आस्ता का हम लोगों ने सम्मान किया हम उसके पक्स दर थे आज भी है और जो भी लोग आस्ता का सम्मान करेगा वो जन विश्वास पर खरा उतरेगा तो कह रहे हैं कि बीजेपी संग का इवेंट हो गया है सर पाँच लोग अंदर रहेंगे गर्ब ग्रेवे हिंदू पंचांग से नहीं निकाली है आपने तिथी आपने निकाला है काउंटडाउन लोगसभा इलेक्शन का देखकर देखे हिंदू परंपरा में सनातन धर्म की परंपरा में मकर संक्रांती के बाद सूर्य नारेण के उत्रैन में आने के उपरांत सुब मोहरत आते हैं कारिकरमों के और उसी को मान करके सास्त्रोक तो पद्दति से यह कारिकरम किया गया कॉंग्रेस को इसमें तो औसर मिला था ना लेकिन याद करिए जब सोमनाद के मंदिर की पुनरस्थापना का कारिकरम हुआ कॉंग्रेस ने तो सायुजन का विरोध किया उस समय के प्रधान मंत्री उस कारिकरम में स्वयम तो नहीं गये लेकिन तद्कालिन राष्टपती को भी उन्होंने जाने से रोकने का प्रियास किया था आप नहरू जी की बात कर रहे है और राजेंद्र प्रशाज जी की मैं कह रहूँ ऑना ठाक्टर राजेंद्र प्रशाज जी उस कारिकरम में गए लेकिन तद्कालिन प्रधान मंत्री नहरू जी ने प्रियास तो किया था सोयम तो नहीं गए लेकिन लोगने उनको भी रोकने का प्रियास किया कॉंग्रेस ने लंबे समय तक देश में सासन किया आखिर देश की सुतंतरता कैसी है मान बिंदों की पनरस्थापना का कारिकरम और फिर इसमें तो नयाय और सत्य की बात हमने हमें एक अस्थान के लिए प्रमाण देने पड़े जिसमें भारत की आस्ता कहेती थी कि यही राम जनम भूमी है लेकिन प्रवराम ने चुँकि हमें मर्यादा का पार्ट पढ़ाया था इसलिए हमने मर्यादी ताचन करते भी वे सारे प्रमाण परस्तुत करते रहे हम लोग लड़े, लोवर कोट में लड़े, हाई कोट में लड़े, सुप्रेम कोट में लड़े और अंदता सुप्रेम कोट में पांच जजेश की एक पूर्ण पीठ ने अयोध्या के मामले को लेकर के एक सरोमसमत थैसला दिया तो ये नयाय और सत्य की इस्थापना का भी अभियान है और उसी अभियान के करम में आज अयोध्या का कारिकरम हो रहा है इसमें तो किसी को आपतीपती भी नहीं होने चाहिए चंकराचारी अगर कहते हैं कि हम वहां जाकर क्या करेंगे ताली बजाएंगे तो इसके पीछे की सोच क्या है कि आप लोग आपमान कर रहे हैं देखे हमने हर धर्माचारे को और हर आचारे को तीर्थ छेत्र ने उन्हें आमंत्र भेजा है और मुझे लगता है कि यह आउसर स काई मैं हूँ एक सामने नाگ्रिक है या इस देश का बड़ा सा बड़ा धिर्माचारे कोई भी प्रभुराम से बड़ा नहीं है हम सब राम पर आस्रित है राम हम पर तब भी तनाम थे जब ये परंपराई नहीं थी उनके विरोध के पीछे आपको क्या वज़ा समझ में आती है देखे हर बैक्ति को अपनी बात बोलने का दिकार है लेकिन हम तो आज भी अंडोध करेंगे बिनम्र अंडोध करेंगे सभी पूजय संतों से जिनको तीर्थ छेत ने आमंतर्ण किया है या जो इस समय नहीं आपा रहे हैं वे कभी पदा रहे हैं हम सुनी सुनाई बातों पर बिस्वास न करें देखें पहले की अयोध्या आज की अयोध्या हम देखें कैसे अयोध्या आज अपनी पुरातन वैवाओ के लिए पुनरस्था पित हुई है ऐसा नहीं कि लोगों का उसर न मिलाओ 75 साल तो सभी लोगों को मिले थे 70 साल मिले थे 60 साल मिले थे 50 साल मिले थे क्यों नहीं लोगों ने किया लोग तो आयोध्या का नाम लेने से डरते थे ये भी मैं आपसे समझना चाहती हूँ क्योंकि हम आंदोलन से जुड़े अलग-अलग लोगों से बात करते रहे आप अपनी तरीके से अलग से जुड़े योगी जे एक तो आपका अपना जो आपके गुरुजी का भी जुड़ा हो रहा आपका जुड़ा हो रहा लेकिन आयो पूछा जा सकता है कि मंदिर कब बनेगा हमें प्रभू पे विश्वास था अठोड विश्वास था एकर राम सेतों का निर्मान हो सकता है तो राम मंदिर का निर्मान भी होगा और इसलिए उसके पहले प्रभू के आगमन के पहले दिपोट्सोत होने ही चाहिए आखिर दि अहानमंद्री जी की पेर्रिणा से hymn लोगों ने डिपःसो कि आयोजिन के साथ साथ भूहाँ भूनियादी bid Behind में सुधार करना प्रारंब कर दिया था चायवार राम जी की पेड़ी हो गुपतार घाड से लेकर के राम जी की पेड़ी नए घाड तक के निर्मान का कारिकरम हो वहां की स्वच्छता का कारिकरम हो वहां की फसाड की बियोस्था हो यहांने सभी कारिकरमों को हमने इस किया और आज यही आयुद्ध्या है ना, सिंगल लेन की सड़के थी, आज आयुद्ध्या के अंदर फोर लेन की सड़क, कल्पना थी ना, आज से दस साल पहले कोई इसकी कल्पना ही नहीं करता था, लड़के लटकते वे जूलते वे तारों के गुच्छे थे, अबिवस्ता थी, गंदगी थी, पिसली सरकारों ने तो बिजली के लिए वहाँ के लोगों को तरसाया, तीन घंटे, चार गंटे, गंदगी मेट के धेर में वहाँ के लोगों को रुक रहने के लिए मजबूर किय कोई सुधाएं उहां के लिए नहीं थी घाटों में गंदगी कमभार रहता था आज अंदर की फोर लेन की कनेक्टिविटी है बाहर हरोर से आप लखनो से जाएं, गौरक पुर से आएं, वाराणसी से आएं, प्रियाग्रास से आएं फोर्ड लेन की कनेक्टिविटी से वो भी जुड़ चुका है और यही नहीं अयोध्या मीटर गेज से जुड़ा बता छोटी लाइन रेल की जाती थी बाद में ब्रॉड गेज बनी अब रेलवे की डवल लाइन से जुड़ चुका है इंटरनेशनल एरपोर्ड बन गया है और अयोध्या में सर्यूजी में उस लोग गोली चलाते थे आज सर्यूजी में कुरुफ चलना है कोई कल्पना कर सकता था आज ये भी हो रहा है और इतना सब कुछ होने के बाबजूद एक चीज आप अन्वह किये होंगे देखिए आप लोग तो पब्लिक के बीच में जाते हैं सीधे आप लोगों का कनेक्ट है इतने लोग घटाए गए होंगे उनका पुनरवास्वा होगा अक्सर होता है कि छोड़ी छोड़ी बातों को लेके लोगों में अन्रेस्ट होता है अयोध्या में इतने बड़े इतना इंफ्रास्ट्रक्चर का कारे हुआ लेकिन कहीं कोई अन्रेस्ट नहीं है हर वेक्ति में संतुस्टी है क्योंकि हर वेक्ति अयोध्या के लिए और प्रभुराम के लिए ही जीता है और सब के मन में है कि ये काम जो काम पहले होना चाहिए था और काम आज हुआ है तो स्वाभाई करूप से आम जन्मानस की जो आज की जो मानसिक्ता में परिवर्टन आया है अयोध्या के यहाँ इसलिए समभा हो पाया क्योंकि डबल इंजन के सरकार के नेते भी साब थी और नेत भी साब थी अब तो दिन बहुत करीब आ रहा है दो सवाल पूछ रहे हैं उसका जवाब दे दीजेगा यह किसका ऐडिया था कि राजणितिक महमानों को हमें बुलाना चाहिए आप से चर्चा तो ही होगी मुक्यमंत्रे किसका ऐडिया था कि उनको बुलाना चाहिए और दूसरा, राहूल गांदी ने कहा है कि यह पॉलिटिकल इवेंट है 20 जन्वरी को वो कह रहे हैं कि जो लोग गर्भग्रे में होंगे उसमें प्रधान मंत्री होंगे, योगी जी होंगे, मोहन भागवत संग प्रमुख हैं, जो गवर्नर सब बीजेपी से जुड़े हुए लोग हैं. तो कह रहे हैं, इस पॉलिटिकल इवेंट हैं, दोनों प्रश्नों पर का था. आकर कॉंग्रेस ने उनिस सो सेंटालिस से लेकर के और एक लंबे समय तक सासन किया है. राहुल जी स्वयम भी 2004 से लेकर के, 2014 तक, इस देश की सत्ता के सिर्मौर के रूप में बैक डॉर से कमांटो संचालित करते ही थे. किसी से छुपा हुआ है क्या? हाँ, वालग विस्या है कि उन्होंने कुछ इवेंट संसद में किये कि संसद की आउमाना करते हुए, बिल्की परतियों को वहाँ फाड़ने का काम जरूर किया था. क्या ये इवेंट ही था? ये कॉंग्रेस का इवेंट है. वे संविधान का अपमान करते हैं, संविधानिक संस्ताओं का अपमान करते हैं, भारत की लोकास्ता का अपमान करते हैं, भारत की जन विश्वास पर कुठारा घात करते हैं. मैंने पहले भी कहा प्रभुराम का रामलला की रूप में अपनी जन भूई में पुनर प्रतिष्ठा का कारिक्रम होना प्रान प्रतिष्ठा का इस हमारो भारत के लिए और सनातन धर्माबलंबियों के लिए तो गौरब का भी सहही देश और दुनिया के अंदर जितने भी आजनितिक मेहमानों वाला सवाल का जवाब आपने नहीं दिया आपने उनको तलवार की नोक पर चड़ा दिया कि आए तब भी उनको एक तरह से ये मानना पड़ेगा कि राम मंदिर प्रान प्रतिष्ठा बीजेपी कर रहे हम उसमें शामिल हो रहे हैं और अगर वो इंकार कर दें तो आप कहेंगे कि देखो ये तो आए ही नहीं हम लोग इस बात को मानते हैं कि राम सब के है दिश्टिकों लोगों के अलग-अलग हो सकते हैं जाकी रही भावना जैसी प्रभु मुरत देखी तिन तैसी है राम हमारी आस्ता के प्रतीक हैं तो हम उनको परम्पिता प्रमेश्वर की रूप में मानते हैं हमने उनके महत्तों को समझा जाना है इसलिए जीवन भी समर्पित कर दिया राम के महत्तों को वे लोग नहीं समझ पाए क्योंकि उनको सत्ता प्यारी है और सत्ता की एतर सोच भी नहीं सकते लोग आस्ता क्या होती है और जन विश्वा पर उस अब्यक्ति को उस कारिक्रम में आमंतर्ण होना चाहिए और ये से राम जन्भू में तीर्थ छेतर का आयोजन है उन्होंने अपना निमंतर्ण दे करके अपने करतब्यों का निर्वान किया है क्योंकि राम तो सब के हैं सब को आयूजन में बलाना चाहिए ओर ठीक है पुरा देश आना चाहता है दुनिया आना चाहती है फर राम भकता आना चाहता है इस पूरे कारिकरम के साथ जुड़े वे आन दोलन से जुड़े वे एक लंबी सरंखला है वे भी आना चाहते हैं ले गलक समय में लोग आएंगे हम लोग भी अंडोत कर रहे हैं कि प्रान प्रतिष्टा समारों के बाद सभी लोगों को आउसर मिले आउद्या में राम जन्भुमी का दर्सन करने के लिए और वहां की विवस्ता से राम जन्भुमी तिर्चित्र नियास देख रहा है हाँ उत्तर यह जम्यदारी हम लोग अपने लिए और दर्शन के लिए आए पर आपने सवाल का जवाब देते हुए योगी जी सवाल यह था कि कॉंग्रेस कह रही है कि यह एक राजनीतिक आयोजन है आपने कहा वो भी कर सकते थे राजनीतिक आयोजन आपने खंडन नहीं किया यह मैंने का न कि उनका दरिश्टिकोंड राजनीतिक सत्ता पर है हमारा दरिश्टिकोंड लोग आस्ता को सम्मान देने का है और जन विश्वास का सम्मान करने का है तो हम लोग उस अभिहान के साथ इस रूप में चुड़े हैं माने उच्चितम नैले के आदेस पर सेराम जन भो में तीरत छेतर नियास का गठन हुआ है अंदर की सारी ब्यवस्ता यह ट्रस्ट ही करेगा और ट्रस्ट आमँंत्रण करने के लिए सवतंत्र है ट्रस्ट ने जिनικά आमंतित किया है वे थे सब हमारी अथिति होंगे क्योंकि हमारी राज्या में आएंगे क्योंकि राम के पर्देश एक हमारी आस्ता, दूसरा उत्तरप्रदेश के अंदर, किसी भी रूप में, अगर उत्तरप्रदेश को आगे बढ़ने के लिए कोई रास्ता कहीं से निकलता है, तो हमें उस उसर से बंचित नहीं रहना चाहिए और अयोध्या का इवेंट हमारे ल हो रहे हैं आपने शंकराचार पर सीधा का कि भगवान राम से बड़ा कोई नहीं हो सकता है लेकिन आप सबको हुमिलिटी के साथ कह रहे हैं कि आप लोग जब मौका लगे जरूर आई एक और बात बहुत सोचल मीडिया के जरीए भी फैल रही है और संजय राउत जो की उठारें अगर आप जानकारी दे सके तो दर्शन करने के लिए आये थे संजय राउत भी आये थे और उस समय आकर कि उन्होंने वहां पर तमाम गोशनाएं भी की थी उस समय अपने अमुले सुजहाव देव होते हैं देखें अंगूर खटे हैं अब तो कोई भी बोल सकता है मैंने का अभी व्यक्ति की स्वतंतरता सबको है और व्यक्ति को इसके बारे में बोलने में कोई कटना ही नहीं है हमारी पूरी लडाई वही थी राम लला हम आएंगे मंदिर वहीं बनाएंगे और मंदिर वहीं पर बन रहा है पर फिर वही है ना सर कोट का फैसला है वो कह रहा है कि बीजेपी क्रेडिट ले रही है ये पूरा कोट के फैसले को पहली भी करवाय जा सकता था पैंडिंग क्यों डाला गया था क्यों नहीं आप पेरवी कर रहे थे मतलब किसी और पार्टी की सरकार होती तो जरूरी नहीं है कि निर्णे में बाधान नहीं डाला जाता था ही देरी का कारण नेले नहीं सरकारें थी पार्टीयां थी वे चाती नहीं थी किसका निर्णे हो इसका फायदा मिलेगा चौबीस में, चौबीस के चुनाओं में. फायदे और नुकसान का नहीं. पर मिलेगा. जो देश की आस्ता का सम्मान करेगा, वह जन विश्वास पर खरा उतरेगा. अच्छा, एक हो गया आंदोलन से जुड़े हुए लोग जिनको श्रे दिया जाता है. दूसरा, क्या आप भारतिय जनता पार्टी, आप ये कह रहे हैं कि पार्टी को भी श्रे है? देखे, राम जन भूमी का अंदोलन एक ऐसा अंदोलन है. 1528 से लेकर के, 2019 तक, जब तक मन्य उच्चतम ने आले ने फैसला नहीं दे दिया, तब तक एस अंदोलन के लिए निदंतर, एबरेज, छे से साथ वर्स के अंतराल में, एक बड़ा अंदोलन होता था, एबरेज अगर आप देखेंगे, छेतर बार बड़े अंदोलन हुए हैं, बड़े संघर्स हुए हैं, 1528 से ले करके, इन लगभग 590 वर्स के अंदर, 490 वर्स के अंदर इतने बड़े आंदोलन औभ्यान चलते रहें, ये चीजें दिखाती हैं कि एक लंबे समथ, तीन लाक से धिक राम भक्त सईद हुए, इसमें संत भी थे, राजे रजवारे भी थे, सामाने भक्त भी थे, महलाएं भी थी, पुरुस भी थे, जो राम जनम भूमी के लिए, अपने आपको उन्होंने बलदान कर दिया, दुनिया के अंदर इस परकार का उधान देखने को नहीं मिलेगा, जो अयुद्ध्या की दिख से हम सब को देखने को मिला, हाँ, आंदूलन, कभी विपरीत परस्तितियां थी, कई संपरस्तितियां थी, लेकिन, निर्ड़े और निर्ड़े के बीच में फंसा वा था, 1885 के बिटिस काल खंड में नियाले के अदिश को आप पढ़ें न, कोर्ट स्विकार कर रहा है, केस्तान हिंदों का है, बिटिस कावर्मेंट है, लेकिन एक लंबा समय हो गया है, अब इसमें कोई निर्ड़े हम देंगे तो उसको फिर छोड़ते हैं, लेकिन इसके बाद जो चीज़ें आगे आएं, और लोगों को भी तो मौका मिला था, क्यों नहीं उन्हों ने अपने समय में इसको किया, उनको भी आगे आना चाहिए था, आज दोसार उपन करने से नहीं काम चलने वाला है, आज जब देश एक अच्छी दिसा में जा रहा है, सारे लोग उस दिसा में एक सकारत्मक भाव के साथ आगे बढ़ रहे हैं, मुझे नहीं लगता है कि इसमें किसी भी प्रकार की कोई कंट्रोवर्सी पैदा करने का कोई उसर होना चाहिए, योगी जी अब आपकी भूमिका पर आते हैं, ऐसा लोग मानते हैं कि आप बीजेपी के पूरे क्यारेक्टर को पूरा सूट करते हैं, वो इसलिए क्योंकि आपका रहने का धंग, भगवा रंग जो आप धारन करके रखते हैं चारों तरफ से, आपका बुल्डोजर चलाना आपका उत्तर प्रदेश क्या देश भर को राममय करना, जिससे आपको लगता है इस लहर से फिर हिंदू वोटर भी अप्रभावित होकर नहीं जाएगा दो हजार चौबिस तक, तो आप एक तरह से बीजेपी की पूरे क्यारेक्टर को पूरा सूट करते हैं, और उस कड़ में अगर हम राम मंदिर को देखें, तो आपने भी पूरी ताकत जोग दिये, इसी के जरीए आप बीजेपी को जितना लाब चौबीस के लिए दिलाना सकते हैं, वो आप दिलाने की कोशश कर रहे हैं, क्या मैं सही नहीं हूँ? देखें, मैं तो इस पूरे अभिहान का एक सिपाई हूँ, और सिपाई की रूप में, हम लोग राजनीती में आये हैं, मुल्यों और आदर्सों के साथ, राजनीती हमारा पेसा नहीं है, उन मुल्यों और सिद्धानतों के साथ आये हैं, उन्हीं मुल्यों और सिद्धानतो मुख्य मंत्री कि dzi sitten 3-2 राज्यमें परचार कि लीए जाते और अरे के सयोग के लिए है कि एक दोसे के राज्यों में जाते हैं हमारी राज्य में में हमारे राज्य में भी अन्य राज्यों के मान्य मुख्य मंत्री गणाते हैं, केंद्रिय ननेता गणाते हैं, ऐसे ही अन्य राज्यों में होता है, तो हम लोगों का उसर मिलता हम लोग भी जाते हैं, तो ऐसा नहीं है, सभी लोग एक दोस्य के सयोग करने के लिए जाते हैं, हा सिर्फ एक अंजना ने भी model शब्द का इस्तमाल किया तो अगर उसे हम देखें ऐसा लगता है कि योगी आदितनाथ 22 जन्वरी के लिए या फिर एक साल के लिए दो साल के लिए नहीं सोच रहे हैं आपने जिस तरह के प्रोजेक्ट की शुरुवात की है यह क्या पचास वर्ष का प्रोजेक्ट है मतलब आप अयोध्या नगरी को पचास वर्ष आगे कैसा देख रहे हैं लिएकि अयोध्या को अभी भी हम लोगों ने अयोध्या को वास्तों में के लिए एक छोटे से नगर की रूप में जाना है इमानदारी से अगर इस पर लोग सोध करें तो यह विश्व की सांसकर्तिक राजधानी है विश्व की हाँ मनुस्या पहला मनुस्या और मनुस्या की परंपरा की सुरुवात यहीं से सुरू भी होती है अयोध्या उसकी प्रतम भूमी है अधार भूमी है मनों से मानो और फिर वहीं से परंपरा आगे बढ़ी है मनों के किते पुत्र थे उसके अनसार अगर आप देखेंगे तो अलग-अलग द्वीप उन्हें के उस पर माने गए हैं आप भारत के प्राचीन इत्यास को ठाके देखें तो आपको इस सारी चीजें जनकारी में आ जाएंगे अयोध्या प्रभुराम के पावन जन भूमी है यह तो हम सब जान रहे हैं उत्तर भारत को सबसे उर्वरा भूमी बनाने का सरे हम मा गंगा को देते हैं और गंगा को इस उत्तर भारत में लाने वाले कौन थे महराज दलीब भी वहीं पैदा हुए थे महराज अज भी वहीं पैदा हुए थे मान धाता भी वहीं पैदा हुए थे एक लंबी परंपरा है जैन परंपरा के तिर्थंकरों को आप देखेंगे यह परंपरा भी वहीं से निकलती भी दिखाई देती है जड़ भरत हो या फिर उसके बाद की परमप्राएं इस सब वहीं से निकलती है और अयोध्या के इस महित्यों को कम तर आखने का प्रियास जो विश्व के इत्यास की भूमी है जिसे सम्मान बहुत पहले मिलना चाहिए था आज प्रधान मंत्री मोदी जी के करण वह सम्मान अयोध्या को प्राप्त हो रहा है और हम लोगों को इस बात को मनना चाहिए कि हमें अयोध्या के इस महित्यों के माद्यम से भारत की यानि एक ग्लोबल ब्रांडिंग का एक आउसर मिला है हम लोगों को लेके आएं देखे हम लोग उसके महित्यों को अभी भी बहुत वो कर रहे हैं अंडरस्टिमेट कर रहे हैं 2017 में हम लोगों ने आउध्या में डिपोत्सों के आयोजन को किया था 2018 में अधने प्रधान मंत्री जी की प्रेना से यह हुआ कि अयोध्या के साथ उन देशों को जोड़ो जिन देशों से भारत की सांस्कृतिक समंदर रहे हैं या हैं आज भी हैं जो अपने सुत्र को जोड़ते हैं तो साउथ कोरिया की फस लेडी हमारे आयोचन का चीप गेस्ट बनी थी उनका पर एक डेलिकेसन आया था यहां पे और उन्होंने इस बात को कहा कि अयोध्या की राजकुमारी के हम वनसज हैं साउथ कोरिया में थी और अयोध्या की राजकुमारी कैसे वहाँ गई जल मार्ग से हमारी सरकार ने अयोध्या के लिए दिस से जल मार्ग को हम प्रारंब कर सकें इसके लिए इनलेंड वाटर वे अथौर्टी का गठन भी कर दिया है हम लोग लेके जा रहे हैं हल्दिया तक जोड़ने के लिए फिर वहाँ से आगे बढ़ने के लिए और अयोध्या की राजकुमारी रत्ना जल मार्ग से साउथ कोरिया पहुची थी आज की वहाँ की जो परमप्रा एक बड़ी परमप्रा वहाँ पर उन्हें अपनी दादी माँ की रूप में संबाधिन करके सम्वान देती है और उन्हीं की स्मृति में किम हो जो पार्क है अयोध्या का वो हम लोगों ने वहाँ पर सतापित किया है ऐसे ही थाइलेंड में आप देखें राजा राम है वहां के परमपर अपने आपको राम से जोड़ती है वहां के जो निशनल हाइवेज है वे सब राम के नाम पर है रामा वन रामा टू राम के नाम पर है राजा ने अपना जो पैलिस था ग्रैंड पैलिस उसको उन्होंने रामेंड को दान किया थाई रामेंड के सभी चित्रों को उस पर उकेर करको उन्हें राम को सम्मान दिया ये थाइलेंड का है थाइलेंड की जो फुरानी रासधानी थी जो बात में मैनमार के साथ युद्ध के दोरान छतिगरस्त हो गई थे वह अजुद्ध्या थी आज भी उन्होंने सम्मान दिया यह अपनी परंपरा को कहां से लोग जोड रहे हैं राम के साथ आप इंडोनेसि समस्या कि राम लिल्ला को भी आमन दित किया है इस दोरान अयुद्धिया में अब उनके पात्रों से बात करें न वे सभी राम को अपना अदर्स मानते हैं समस्या यह है कि जो है जो अधकछड़ा ग्यान होता है बेक्तियों को भरमित कर देता है और जिन लोगों ने भारत क भारत के बारे में कभी जानने का इमान दरी से प्रियास नहीं किया वह लोग भारतियता पर भारत की परमप्रा पर भारत की महपुरसों पर भारत की अरहदे देवों पर प्रस्न खड़ा करते हैं इनको वास्तों में समझना चाहिए अयुद्धिया क्यों अयुद्धिया न नरस्थापना होनी ही है आपने अभी कहा कि राम लला हम आएंगे मंदिर वहीं बनाएंगे आप लोगों का नारा था संग परिवार का एक और नारा है काशी मतुरा भी बाकी है उस पर आपके क्या विचार है देखे जो बिसे न्यायले में है तो न्यायले को उस पर काम करने देना चाहिए हमने राम लला के लिए 500 वर्सों तक संगरस किया और मर्यादित तरीके से उसमें न्याय और सत्य की विजए प्राप्त की है यहां के मामले भी अब यह सब जुडिस है न्यायले में आत न्यायले के सामने अपने परमान प्रस्तुत करेंगे समयाने पे सारी त पानी का पानी सबके समय यहांनी लड़ाई लड़ी जाएगी पर अदालिती कानूनन अप्रक्रिया की राज्य की बात है बाकी दोनों जगे पर कोई बात निया लाल जी को भी आप लोग को तारीक देने वाले हैं मैं रहना सभी चीजों के लिए समय आएगा और देखे प्रभापनी लीला को स्यम करेंगे चुनावी पॉलिटिक्स पाने से पहले अगर एक विपक्षियों को अगर एक संदेश आपको देना हो हां राम मंदिर से जुड़ी एक और चीज मैं आपसे जानना चाहती हूं यह यजमान और मुख्य यजमान की बात क्या है योगी जै प्रधान मंत्री मैं सकता हूं जिसको भी उनको चित लगता है उनको अपने यजमान बना करके उन्होंने इस पूरे कारिक्रम को आगे बढ़ाया है पर यह कहा गया कि मुख्य यजमान कोई और होगा अगर जो अनुस्थान में बैट करके इस पूरे को संपन करेगा यारबीस में प्राण प्रतिष्ठा का काम होगा अगर थोड़ा बहुत जानकारी जो दर्शक उस दिन इंतजार करेंगे टीवी के सामने आपने चुट्टी की घोशना करी दी है देखिए उत्तर प्रदेश में उस दिन जो है सारजनी कावकास भी रहेगा उससे पहले अन्यक कारेकरम चलने हैं जैसे चौदा से लेकर कि एक किस तक सच्चता का एक बिसे सभिहान चलना है अन्दिपावली के पहले भी इस प्रकार का कारेकरम करते हैं यान्य आउईजिनों में करते हैं या देपी पहले कि तुल जन्वरी से लेकर के 22 जन्वरी के मद्ध्यान के पूरू तक अखंड रामेड पाथ है राम नाम संकृतन के कारिकरम होंगे अब प्राहन में मद्ध्यान में बारा बजे के बाद प्रधान मंत्री जी का और अन्य महनुहाओं का मुख्य मंदिर में प्रिवेश होगा पूजा पहले से चल ले होगे उसके बाद एक कारिकरम उष्ठान होंगे और लगबग एक बजे तक अंदर का कारिकरम संपन्न हो करके एक बज़े वहाँ पर संबोधन की दिश्चे जो मंच बना होगा उस मंच पर आकर के पिर एक कारिकरम आके चलेगा आप भी बोलेंगे पी-म भी बोलेंगे तो ये कारिकरम वहाँ के संपन्न होंगे संपन्न होने के बाद जो भी तीर चेतर जो भी तैय करेगा उसके उनसारी कारिकरम होंगे और उसके बाद फिर दो बज़े के बाद से जो आगत पुझे संतजन हैं अथिती गण हैं दर्शन करेंगे वो अंदर जाकर के दर्शन करते वे निकलते जाएंगे उनका प्रस्तान होगा ये सभी कारिकरम वहाँ पर होंगे ये कारिकरम फिर अनवरत आगे बिवस्था की दिस्थे क्योंकि हर राम भक्त युद्ध्याना चाहता है तो उनके लिए भी फिर बिवस्था वहाँ पर आगे क्योंकि बहुत जादा है लाखो लाख की तादाद में लोग पहुँच सकते हैं तो किस तरह की तारी है पर तेईस तारीक से पूरा प्रशासन समझ रहा होगा कि कितनी बड़ी संख्या वे लोग तेईस के बाद से हम लोग वही अन्रोद कर रहे हैं कि अस्थाने अस्तर प इसनमें भीषण सी तलहरी चल लई है और भीड़ भाड होगी इसलिए लोग मेरा बिनम्बरंडोद होगा कि पैदल कोई न चले अपने बाहन स्वें बुक न करें जो बिवस्था अस्ताने अस्तर पर बनाई जा रही है वहाँ पे न्याज से जुड़े हुए लोगों के द रेलवे कुछ स्पेशल टेंस भी चलाएगी उन स्पेशल टेंस में भी आप अपना रिजर्वेशन करवा करके आयुद्या आ सकते हैं तो वहाँ पे हम उनको बहतर सुब्धा दे पाएंगे और आसानी से दरसन करा पाएंगे क्योंकि क्योल आयुद्याव आना भर नहीं है जिस उदेसे से आ रहे हैं कि रामला का दरसन कर सकें उस उदेसे की पूरती भी होनी चाहिए तो इसके लिए वहाँ पे दरसन के लिए प्रियाप्त विवस्ता की जा रही है वेरिकेटिंग दे जा रहे हैं अन्य कारिकरम हो र दर्शन करने में बहुत मेहनत करेंगे डेड़ लाग दो लाग तक लोग दर्शन कर पाएंगे जबकि आने के चुक लोग बहुत होंगे तो प्रियास धीरे धीरे करके जब भी उसर आएगा तो लोगों को हम लोग उस परकार की भी वस्ता देंगे देखे एखिया युद्ध्या के परते आकरशन का क्या हो जैसे राम नौमी में अमुमन सत्रा के पहले हजारों में लोग आते थे पशास हजार साठ हजार तक लोग आते थे दर्शन करके असनान करके चले जाते थे दिपत्सो के बाद कारिकरम में संख्या बढ़ती गई है युद्ध्या में सुविधा भी मिलती गई लोगों को लगा कि नहीं अब तो ठीक होगा इस वर्स राम नौमी के उसर पर 35 लाक लोग आए थे इतनी बड़ी संख्या का युद्ध्या में आगमन इस बात को दिखाता है कि लोग हर सरधालो हर राम भक्त युद्ध्या आना चाहता है और उसके लिए उस परकार की सुविधा और बिवस्ता हम लोग देंगे एक और सवाल मन में आया आपने कहा कि प्रधान मंतरी लग भग बारे बजे के आसपास वहां पहुँच रहें तो क्या हमाने जो मुख्य गर्ब ग्रे है उसमें पहले से ही मूर्ती राम लला की पांच साल वाली भी जो अरूर योगी राज बना रहे और चोटी वाली भी राम लला जी की मूर्ती पहले से स्थापित हो जाएगा योगी जी अब कुछ राजनीतिक प्रश्णू की ओराना चाहती हूँ मायवत्ती जी ने हाल ही में ये घोशना की कि वो अकेले चुनाव लड़ेंगी लोग सभा चुनाव में वो इंडिया अलाइंस के साथ नहीं जाने वाली हैं उन पर भी बड़े प्रहार हुए कहा गया कि वो तो भारतिय जनता पार्टी का फाइदा करने वाली है तेखे हर राजनीतिक दल को अपना अपनी रणनीती तैक करने का अधिकार है और हम कैसे किसी राजनीतिक दल के बारे में बात कर सकते हैं कि सद्कार से हम बोल सकते है पर आपको फाइदा होगा बीजेपी को पाइदा होगा इस जनता पार्टी की रणनीती ही, अपने आप तैक कर देगे, हम लोग तो तब भी लड़े थे, जब 17 में लोग अलग लड़े थे, 14 में भी अलग लड़े थे, 14 में दो नव योकों की जोड़ी लड़ी थी, 17 में भी फिर ये लोग लड़ने का प्रियास किये थे, बीजेपी से उनीस में इन लोगों ने प्रदेश में एक महागड़बंदन भी बनाया था तो बारतिये जनता पार्टी प्रधानमंत्री मोधी जी के नित्रतों में तब भी लड़ी थी और अच्छे बहुमत के साथ बारतिये जनता पार्टी आगे बढ़ी जीती थी लेकिन हर पार्टी को अपना एजेंडा सेट करने और अपने रणनी को बनाने का पुरा दिकारे बीते दिन मायवती जी ने प्रेस कांफरेंस करके कहा कि वो अलग लड़ेंगी और मायवती ने गिरगिट कह दिया अखिलेश आदव को अब आज अखिलेश आदव आए उन्हों का कि हम तो सप्टा देख रहे थे कि मायवती जी को पीम बनाएंगे लेकिन वो किसी के दबाव में मेरे खिलाब बोल रही है और माना जा रहा है वो दबाव आप ही का है केंद्र सरकार का सीबी आए अखिलेश जी को इस बात के लिए धन्यवाद देता हूं कि कमसे का उन्होंने मेरा दवाव माना तो आपका असर वाला मान रहे हैं वो लेकिन अखिलेश जी गेस्ट होस कांड को समभतों भूल गये होंगे अखिर मायवतीजी के साथ उन्हों नहीं किया था ना या इस मारकों के प्रती जिस परकार की सबदावली का प्रयोग उन्होंने उस समय किया था जब बारा में मुख्यमंत्री बने थे एक किसी से छुपा हुआ गया और ये बार-बार तो कभी Congress के साथ जाते हैं कभी BSP के साथ जाते हैं कभी किसी और के साथ जाते हैं तो ये तो बार-बार वही चेंज करते हैं वही बदलते रहते हैं तो मायोती जी ने जो बोला है क्या बोला है मैंने पुरा बयान पढ़ा नहीं कुछ सुना नहीं लेकिन मुझे लगता है कि उनको जो अच्छा लगता होगा उनकी पाल्टी के हित्म सपर करकर दोड़ाई से आपको फायदा होगा ना सर अगर बीजेपी वसस वान कंडिडेट होगा बीजेपी मोदी जी के नित्रतों में उत्तरपदेश के अंदर ब कई समी करण बिगाड़े भी थे ये बात अलग थी कि कारिकरताओं के दिलों के मिले हम तब भी 64 सीट असी में से 64 सीट जीते थे इन्होंने गड़वंदन किया था प्रणाम क्या हुआ प्रणाम क्या था उस समय इन्होंने दुस्परचार की सारी सीमाओं को लांग दिया था कॉंग्रेस ने और जनता के सामने सब दूद का दूद पानी का पानी हुआ है अज ऐसा तो नहीं है कि कॉंग्रेस जो है इन सभी चीजों से जो है देश की जनता इसको देख नहीं रही है आज तो 19 से भी हम कभी कही आगे निकल चुके हैं आज 10 वर्स का प्रधानमंत्री मोदी जी के नित्रतों में आज हर 32 सुएकार करता है कि आज 22 मंचपर भारत की परतिष्टा बढ़ी है आज हर 32 बात को मानता है देश के अंदर और देश मोदी जी के नित्रतों में सुरक्सित है और हर 30 बात को मनता है कि बिना भाव के वैलफेर स्कीम का लाब हर गरीब को, हर गाउं को, हर किसान, हर नौजवान और हर महला तक पहुचाने का कारे हुआ है किसने रोका था कॉंग्रेस को या अन्य दलों को इस परकार की वैलफेर स्कीम को चलाने से कल आपने देखा होगा कि नीती आयोक की जो रिपोर्ट आई है गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले लोगों की जीवन अस्तर में पिछले दस वर्स में किता अंतराया है चौबीस करोड से अधिक लोग गरीबी रेखा से मुक्तु हुए हैं भारत के अंदर बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ आज तक पर जुड़ने के लिए और तमाम सवालों के जवाद यह हम कह सकते हैं कि 22 जनवरी से पहले नमस्कार आपके साथ मैं हूँ अंजना उमकश्यप और हमारे साथ राम मंदिर में 22 जनवरी की तारीख जब प्रान प्रतिष्ठा होगी उस पर चर्चा करने के लिए उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित तिनात जी यह प्रतिकी सरकार के लिए क्या माइने रखता है केंद्र सरकार के लिए मोदी सरकार के लिए क्या माइने रखता है देखे अधिया जिसे कुछ लोगों ने अपने ब्यक्तिकद द्वेस और संकिंड ताका सेकार बनाने का प्रियास किया था जिस उपेक्सा का दंस को जहल लई थे आज उससे मुक्त हो करके हमारे बेदों ने अयुद्या को जिस सब्त पुरियों में से प्रथम पुरी के रूप में सम्मानित किया आज उसी आभा के साथ पनरस्थापित हो रही है 22 जनवरी को राम लला की प्राण प्रतिष्ठा का ये समारो मेरा मानना है प्रभूर तो सरोब्यापी है सर्वत्र है परंपिता प्रमेश्वर है लेकिन यह भारत और विश्व मानुता की लोक आस्ता और जन बिश्वास की पुनर प्रतिष्ठा का भी ये आयूजन है ब्यक्तिकत रूप से भी और इस जन आस्ता इस लोक आस्ता और जन बिश्वास की प्रतिष्ठा का एक सामने नागरिक होने के नाते हम सब का ये मनना है कि यह कारिया होना चाहिए था पहले होना चाहिए था लोगोंने राम की ताकत को नहीं स्विकारा वही गलती की जो सास्त्रों में गलती करने वाले भुगत चुके हैं और आज राम नाम से जिस भारत की कल्पना नहीं किज़ा सकती है बगवान राम की उस महत्वा को स्विकार करने के बाद न्याय और सत्त्य की विजय अयोध्या के लिए हुआ है और उस न्याय और सत्त्य की पनुरस्थापना का कारिक्रम 22 जनवरी के कारिक्रम के माद्यम से हमें वहाँ देखने को मिलेगा जनास्ता का सम्मान किसी भी लोक तांत्रिक सरकार का कारे होना चाहिए और जनविश्वास पर खरा उतरना अगर जनास्ता लोक आस्ता का आप सम्मान नहीं कर सकते हैं तो जनविश्वास पर आप खरा नहीं उतर सकते हैं एक दोसरे के पूरक हैं और प्रधान मंत्री मोदी जी के नहत्रतों में आज उनके मार्क दर्शन में उनके नहत्रतों में उस लोक आस्ता और जनविश्वास की पुनरप्रतिष्टा हो रही है योगी जी पहले गलतियां की होंगी अब आपनों को सुझाव भी बहुत सारे मिल रहे हैं यहां पर हमने पूरा संपूर वो राम मंदिर का मॉडल भी लगाया है अलों कि बहुत अब लोग प्रियव हो रहा है लोग इसे योध्या नगरी से ही ले जा रहे है लेकिन यह बताएए कि अगर शिखर नहीं बन रहा है और उससे पहले प्राण पुतिष्टा हो रही है त कि राम लला का प्रकटी करण हम जिस विग्रह को वहां स्थापित कर रहे हैं अनुष्ठान उस विग्रह का होता है और ऐसा नहीं कि यह पहली बार हो रहा है अयोध्या में जो कुछ भी कारिक्रम हो रहे हैं इस सनातन धर्म के सास्त्रोक्त पद्दती के अंसारी हो रहे हैं और सास्त्र परमप्राओं से बी चलते हैं तुसरा लोग हिद में जनहिद में परमप्राओं बनाई भी जाती हैं उन सास्त्रोक्त पद्दतियों का पालन करते वह इन सभी चीज़ों को जो पोरों में भी होए हैं और आगे भी होंगे उसी के अन्रोपे कारेक्रम भी और उध्या का सिराम जन्भों में तिर्चित न्यास के दौरा प्रारंब किया गया है विपक्ष का तो कहना है कि अब चुनाव करीब है इसलिए आप लोग जल्दबाजी में कर रहे हैं अभी मंदिर का निर्मार पूरा नहीं हुआ है लेकिन दो तीन महीने बाद चुनाव है और ऐसे में शशी थरूर को मैं कोट करना चाहूंगी कॉंग्रस के नेता वो यह कहते हिंदय हृदू हिंदू हृदय समराथ और उससे वो चुनाव जीतना चाहते हैं तो इसलिए आप लोग करा आप मुझे रताई यह कॉंग्रेश को किसने इस कारेकरम्प में आने से मना किया था कैस नहीं कि कॉंग्रेश ने 1989 में अपने चुनाव परचार अभ्यान का सुभारंब अयोध्या से किया था और क्या यह सच नहीं है कि कॉंग्रेश एक तरफ हिंदों को बेकूब बनाती थी और दूसरी तरफ मुस्लिम वोर्ट बैंक से भी मोह नहीं छोड़ पा रही थी बोर्ट बैंक की राजनिती इसमें विपक्स नहीं किया है कॉंग्रेश जैसे दलो ने किया है बारतिय जनता पार्टी ने इसमें राजनिती नहीं की हमने तो बार बार कहा ना कि जो देश की आस्ता थी उस देश की आस्ता का हम लोगों ने सम्मान किया हम उसके पक्स दर थ आपने निकाला है countdown लोगसभा इलेक्शन का देखकर देखे हिंदू परंपरा में सनातन धर्म की परंपरा में मकर संक्रांती के बाद सूर्य नारेण के उत्रैन में आने के उपरांत सुब मोहरत आते हैं कारिकरमों के और उसी को मान करके सास्त्रोक तो पद्दती से यह कारिकरम किया गया कॉंग्रेस को इसमें तो औसर मिला था ना लेकिन याद करिए जब सोमनाद के मंदिर की पुनरस्थापना का कारिकरम हुआ कॉंग्रेस ने तो सायुजन का विरोध किया उस समय के प्रधान मंत्री उसकारिकरम में स्वयम तो नहीं गए लेकिन ततकलिन राष्ट पती को भी उन्होंने जाने से रोकने का प्रियास किया था टक्टर आजिंदर प्रसाज्जी उस कारिकरम में गए लेकिन तातकालिन परधान मंतरी नहरूची ने परियास तो किया था सोयम तो नहीं गए लेकिन उनको भी रोकने का परियास किया कॉंग्रेस ने लंबे समय तक देश में सासन किया आखिर देश की सुतंतरता कैसी है मान बिंदों की पनरस्थापना का कारिकरम और फिर इसमें तो नयाय और सत्य की बात है हमने हमें एक अस्थान के लिए प्रमान देने पड़े जिसमें भारत की आस्ता कहती थी कि यही राम जनम भूमी है लेकिन प्रवराम ने चूंकि हमें मर्यादा का पार्ट पढ़ाया था इसलिए हमने मर्यादी ताचन करते भी वे सारे प्रमान प्रस्तुत करते रहे हम लोग लड़े, लोवर कोट में लड़े, हाई कोट में लड़े, सुप्रेम कोट में लड़े और अंदता सुप्रेम कोट में पांच जजेश की एक पूर्ण पीठने अयोध्या के मामले को लेकरके एक सरोमसम्मत थैसला दिया तो ये नयाय और सत्य की अस्थापना का भी अभियान है और उसी अभियान के करम में आज अयोध्या का कारिकरम हो रहा है इसमें तो किसी को आपतीपती भी नहीं होना है अगर कहते हैं कि हम वहां जाकर क्या करेंगे ताली बजाएंगे तो इसके पीछे की सोच क्या है। वोंग्रिस कहती है कि आप अपमान कर रहे हैं देखे हमने हर धर्मा चारे को तीर्थ छेतर ने उन्हें आमंत्र भेजा है और मुझे लगता है कि यह आउसर स्रेय और प्रेय का नहीं है यह आउसर मान अपमान का नहीं है चाहे मैं हूँ एक सामन नागरिक है या इस देश का बड़ा सा बड़ा धर्मा चारे कोई भी प्रभराम से बड़ा नहीं है हम सब राम पर आश्रित नहीं है हम इस बात को ध्यान वे रखना होगा और राम से बढ़कर के कोई नहीं है हम सब की विवस्ता राम के वेगर नहीं चल सकती है लेकिन राम तब भी तराम थे जब ये परंपराई नहीं थी उनके विरोध के पीछे आपको क्या वज़ा समझ में आती है देखे हर वेक्ति को अपनी बात बोलने का दिकार है लेकिन हम तो आज भी अंडोध करेंगे बिनम्र अंडोध करेंगे सभी पूजय संतों से जिनको तीर्चेत ने आमंतरन किया है या जो इस समय नहीं आपा रहे हैं वे कभी पदा रहे हैं हम सुनी सुनाई बातों बे विस्वास न करें देखें पहले की अयोध्या आज की अयोध्या हम देखें कैसे अयोध्या आज अपनी पुरातन वैवाव के लिए पुनरस्ता पित हुई है ऐसा नहीं कि लोगों का उसर न मिलाओ 75 साल तो सभी लोगों को मिले थे 70 साल मिले थे, 60 साल मिले थे, 50 साल मिले थे यो नहीं लोगों नहीं किया, लोग तो आयोध्या का नाम लेने से डरते थे, ये भी मैं आपसे समझना चाहती हूँ, क्योंकि हम आंदोलन से जुड़े अलग अलग लोगों से बात करते रहे, आप अपनी तरीके से अलग से जुड़े योगी जे, एक तो आपका अपना जो कि गुरुजी का भी जुड़ाओ रहा, आपका जुड़ाओ रहा, लेकिन आयोध्या नगरी के तरफ कोई राजनेता जाने की हिम्मत नहीं करता था, सब दूर रहते थे कि पता नहीं क्या दिक्कत हो जाए, कोट का आदेश आया नहीं था, लेकिन योगी आदित्यनाथ ने वहाँ पर दिपोट्सव का आयोजन शुरू कर दिया था, ये जानते हुए कि ये सवाल पूछा जा सकता है कि मंदिर कब बनेगा, हमें प्रभु पे विश्वास था, अठोड विश्वास था, कि अगर राम सेतों का निर्मान हो सकता है, तो राम मंदिर का निर्मान भी और इसलिए उसके पहले प्रभुगे आगमन के पहले दिपोट्सो तो होने ही चाहिए, आखिर दिपावली का आयोजन तेसलिए होता है, और सरकार आई, ये मेरा सोभाग्य है, क्यादणी प्रधान मंदिर जी की पेंड़ना से हम लोगों ने दिपोट्सो के आयोजन के दिया था, चायवार रामजी की पेड़ी हो, गुपतार घाड से लेकर के रामजी की पेड़ी नए घाड तक के निर्मान के कारिकरम हो, वहाँ की स्वच्छता के कारिकरम हो, वहाँ की फसाट की बियोस्था हो, यहांने सभी कारिकरमों को हमने इस किया, और आज यही कि अंदर फोरलेन की सड़क कलपना थी ना आज से दस साल पहले कोई इसकी कलपना ही नहीं करता था लड़के लटकते वे जूलते वे तारों के गुच्छे थे अभिवस्ता थी गंदगी थी पिसली सरकारों ने तो बिजली के लिए वहां के लोगों को तरसाया तीन घंटे च आज अंदर की फोरलेन की किनेक्टिविटी है बाहर हर और से आप लखनों से जाए गोरक पुर से आए वारानसी से आए प्रियाग राज से आए फोर्ड लेन की कनेक्टिविटी से वो भी जुड़ चुका है और यही नहीं अयोध्या मीटर गेज से जुड़ा बता छोटी लाइन ट्रेल की जाती थी बाद में ब्रॉड गेज बनी अब रेलवे की डवल लाइन से जुड़ चुका है और इतना सब कुछ होने के बाब जोद एक चीज आप अन्वह किये होंगे देखिए आप लोग तो पब्लिक के बीच में जाते हैं सीधे आप लोगों का कनेक्ट है इतने लोग खटाए गए होंगे उनका पुनरवा स्वा होगा अक्सर होता है कि छोड़ी छोड़ी बातों को लेके लोगों में अन्रेस्ट होता है अयोध्या में इतने बड़े इतना इंफ्रास्ट्रॉक्चर का कारे हुआ लेकिन कहीं कोई अन्रेस्ट नहीं है हर वेक्ति में संतुस्ती है क्योंकि हर वेक्ति अयोध्या के लिए और रभुर्वराम के लिए ही जीता है और सब के मन में है कि ये काम जो काम पहले होना चाहिए था और काम आज हुआ है तो स्वाभाई कृफ से आम जन मानस की जो आज की जो मानसिक्ता में परिवठ़न आया है अयोध्या के यहाँ इसलिए सम्भा हो पाया क्योंकि डबल इंजन के सरकार के नेते भी साप थी और नेत भी साथ थी अब तो दिन बहुत करीब आ रहा है दो सवाल पूछ रहे हैं उसका जवाब दे दीजेगा यह किसका आडिया था कि राजनितिक महमानों को हमें बुलाना चाहिए आप से चर्चा तो ही होगी आप मुख्य मंतरिये किसका आडिया था कि उनको बुलाना चाहिए और दूसरा राहूल गांदी ने कहा है कि यह पुलिटिकल इवेंट है 22 जन्वरी को वो कह रहे हैं कि जो लोग गर्वग्रे में होंगे उसमें प्रधान मंत्री होंगे योगी जी होंगे, मोहन भागवत संग प्रमुख हैं जो गवनर सब बीजेपी से जुड़े हुए लोग है तो के रहे हैं यह पुलिटिकल इवेंट है दोनों प्रश्णों पर आपका जाएं उनको पॉलिटिकल इवेंट बनाने से किस ने रोका था आकर कॉंग्रेस ने 1947 से ले करके और एक लंबे समय तक सासन किया है राहुल जी स्वयम भी 2004 से ले करके 2014 तक इस देश की सत्ता के सिर्मौर के रूप में बैक डूर से कमांटो संचालित करते ही थे किसी से छुपा हुआ है क्या हाँ वालग विसे है कि उन्होंने कुछ इवेंट संसत में किये कि संसत की आउमाना करते हुए बिल्की प्रतियों को वहाँ फाड़ने का काम जरूर किया था क्या ये इवेंट नहीं था ये कॉंग्रेस का इवेंट है वे संविधान का अपमान करते हैं प्रभुराम का रामलला की रूप में अपनी जन भूई में पुनर प्रतिष्ठा का कारिकरम होना ये प्रान प्रतिष्ठा का ये समारो भारत के लिए और सनातन धर्माबलंबियों के लिए तो गौरब का भी सहही देश और दुनिया के अंदर जितने भी दभी कुछली प्रासा की एक नई करण है राजनितिक महमानों वाला सवाल का जवाब आपने नहीं दिया आपने उनको तलवार की नोक पर चड़ा दिया कि आए तब भी उनको एक तरह से ये मानना पड़ेगा कि राम मंदिर प्रान प्रतिष्ठा बीजेपी कर रहे हम उसमें शामिल हो र प्रिष्टिकों लोगों के अलग-अलग हो सकते हैं जाकी रही भावना जैसी प्रभु मूरत देखी तिन्न तैसी है राम हमारी आस्ता के प्रतीक हैं तो हम उनको परमपिता प्रमेश्वर के रूप में मानते हैं हमने उनके महत्तों को समझा जाना है इसलिए जीवन भी सम मज़ पाए क्योंकि उनको सत्ता प्यारी है और सत्ता के तर सोच भी नहीं सकते हैं लोग आस्ता क्या होती है और जन विस्वास क्या होता है या अगर कॉंग्रेस ने समझने का प्रियास क्या होता ना यह दुर्गत ही नहीं जेलते हैं और इसलिए हर उस ब्यक्तिकों उस का करिक्रम में आमंतर्ण होना चाहिए और ये से राम जन्भू में तीर्थ छेत्र का आयोजन है उन्होंने अपना निमंतर्ण दे करके अपने करतब्यों का निर्वान किया है क्योंकि राम तो सब के हैं सब को आई जनम बलाना चाहिए ओर ठीक है पुरा देश आना चाहता है दुनिया आना चाहती है फर राम भक्त आना चाहता है इस पूरे कारिकरम के साथ जुड़े वे आन दोलन से जुड़े वे एक लंबी स्रंखला है वे भी आना चाहते हैं लेकि अलग-अलग समय में लोग आएंगे हम लोग भी अंडोत कर रहे हैं ये प्रान प्रतिष्टा समारों के बाद सभी लोगों को आउसर मिले आउद्या में राम जन्भूमी का दर्शन करने के लिए और वहां की बिवस्ता से राम जन्भूमी तिर्चितर न्यास देख रहा है हाँ उतरप्रदेश में कोई आएगा अच्छी नियत से आएगा प्रभू के दर्शन करने की नियत से आएगा उनके दर्शन करनीने में और वहां तक पहुचाने में हम लोग एक सहभागी हो पाएंगे, उनको कहीं भी कोई समस्या ना आने पाए, ये जिम्मेदारी हम लोग अपने उपर लेकर लेकर करें। दर्शन में भी और बाहर भी, क्योंकि आये थे कल, कॉंग्रेस के निता आये थे, सद्बुद्धी आये, अपने नितरतों को भी समझाएं, अपने नितरतों को भी उनको समझाना चाहिए। कॉंग्रेस के निता है महाँ पर दर्शन के लिया है पर आपने सवाल का जवाब देते हुए योगी जी सवाल ये था कि कॉंग्रेस कह रही है कि ये एक राजनीतिक आयोजन है आपने कहा वो भी कर сकते थे राजनीतिक आयोजन आपने खंडन नहीं किया यह मैंने का ना कि उनका दृष्टिकॉंड राजनितिक सत्ता पर है हमारा दृष्टिकॉंड लोक आस्ता को सम्मान देने का है और जन विश्वास का सम्मान करने का है तो हम लोग उस अभिहान के साथ इस रूप में जुड़े हैं माने उच्चतम नैले के आदेस पर से राम जन भूमित तीरत छेतर न्यास का गठन हुआ है अंदर के सारी विवस्ता यह ट्रस्ट ही करेगा और ट्रस्ट आमंतर्ण करने के लिए स्वतनतर है ट्रस्ट ने जिन्हें आमंतित किया है वे सब हमारे अथिति होंगे क्योंकि हमारे राज्य में आएंगे क्योंकि राम के प्रतिस एक हमारी आस्ता दूसरा उत्तर प्रदेश के अंदर उत्तर प्रदेश के अंदर किसी भी रूप में अगर उत्टरप्डेश को आगे बढ़ने के लिए कोई रास्ता कहीं से निकलता है तो हमें उस औसर से बंचित नहीं रहना चाहिए और अयोध्या का इवेंट हमारे लिए इस रोप में उत्तरप्देश को एक बार फिर से देश के अंदर और दुनिया के अंदर प्रस्तुत करने का भी एक उसर है बहुत सारे सवाल अब इर्दगेत हो रहे हैं आपने शक्राचार पर सीधा कहा कि भगवान राम से बड़ा कोई नहीं हो सकता है लेकिन आप सबको हुमिलिटी के साथ कह रहे हैं कि आप लोग जब मौका लगे जरूर आईए एक और बात बहुत सोशल मीडिया के जरिये भी फ तो यह तो दर्शन करने के लिए आये थे संजयराओत भी आये थे और उस समय आकर कि उन्होंने वहां पर तमाम गोशनाएं भी की थी उस समय अपने अमुले सुझाव देव होते हैं देखे अंगुर खटे हैं अब तो कोई भी बोल सकता है मैंने का ना अभी व्यक्ति की सोतंतरता सब को है और व्यक्ति को इसके बारे में बोलने कोई कटना यह नहीं है हमारी पूरी लड़ाई वही थी राम लला हम आएंगे मंदिर वही बनाएंगे और मंदिर वही पे बन रहा है पर फिर वही है ना सर कोट का फैसला है मैंने का ना फैसला तो कोट का है वो कह रहे हैं कि बीजेपी क्रेडिट ले रही है ये पूरा कोट के फैसले को पहले भी करवाये जा सकता था पेंडिंग क्यों डाला गया था क्यों शुनु आप पहरी भी कर रहे थे मतलब किसी और पार्टी की सरकार होती तो जरूरी नहीं नहीं है कि निरणे में बाधान नहीं डाला जाता था ही देरी का कारां नेले नहीं सरकारें थी पार्टियां थी वे चाती नहीं थी कि इसका निर्णे हो इसका फायदा मिलेगा चौबीस में चौबीस के चुनाओने फायदे और नुकसान का नहीं पर मिलेगा जो देश की आस्ता का सम्मान करेगा वह जन विश्वास पर खरा उतरेगा अच्छा एक हो गया आंदोलन से जुड़े हुए लोग जिनको श्रे दिया जाता है दूसरा क्या आप भारतिय जनता पार्टी आप ये कह रहे हैं कि पार्टी को भी श्रे है देखे राम जन भूमी का अंदोलन एक ऐसा अंदोलन है पंदरसो औठाइस से ले करके दो हजार उननीस तक जब तक मन्य उच्छतम ने आले ने फैसला नहीं दे दिया तब तक एस अंदोलन के लिए निदन तर एबरेच छैसे साथ वर्स के अंतराल में एक बड़ा अंदोलन होता था एबरेज अगर आप देखेंगे छैतर बार बड़े अंदोलन हुए हैं बड़े संघर्स हुए हैं 1528 से ले करके इन लगभग 590 वर्स के अंदर 490 वर्स के अंदर इतने बड़े आंदुलन औ अभियान चलते रहे ये चीजें दिखाती हैं कि एक लंबे समय तीन लाग से दिक राम भक्व सईद हुए इसमें संत भी थे, राजे रजवाडे भी थे, सामाने भक्त भी थे, महलाएं भी थी, पुरुस भी थे जो राम जिनम भूमी के लिए अपने आपको उन्होंने बलदान कर दिया दुनिया के अंदर इस प्रकार का उधान देखने को नहीं मिलेगा जो अयुद्या की दिश से हम सब को देखने को मिला, हाँ आंदुलन कभी विपरीत परस्तितियां थी, कई संप परस्तितियां थी, लेकिन निर्ड़े और निर्ड़े के बीच में फंसावा था 1885 के बिटिस काल खंड में नियाले के अदिश को आप पढ़ें न, कोर्ट स्विकार कर रहा है केस्तान हिंदों का है, बिटिस कावर्मेंट है, लेकिन एक लंबा समय हो गया है अब इसमें कोई निर्ड़े हम देंगे तो उसको फिर छोड़ते हैं लेकिन इसके बाद जो चीज़ें आगे आएं और लोगों को भी तो मौका मिला था, क्यों नहीं उन्होंने अपने समय में इसको किया उनको भी आगे आना चाहिए था आज दो सारूपन करने से नहीं काम चलने वाला है आज जब देश एक अच्छी दिसामे जा रहा है सारे लोग उस दिसामे एक सकारत्मक भाव के साथ आगे बढ़ रहे हैं मुझे नहीं लगता है कि इसमें किसी भी प्रकार की कोई कंट्रोवर्सी पैदा करने का कोई उसर होना चाहिए योगी जी अब आपकी भूमिका पर आते हैं ऐसा लोग मानते हैं कि आप बीजेपी के पूरे क्यारक्टर को पूरा सूट करते हैं वो इसलिए क्योंकि आपका रहने का धंग भगवा रंग जो आप धारन करके रखते हैं चारों तरफ से आपका बुल्डोजर चलाना आपका उत्तर प्रदेश क्या देश भर को राममय करना जिससे आपको लगता है इस लहर से फिर हिंदू वोटर भी और प्रभावित होकर नहीं जाएगा दो हजार चौपिस तक तो आप एक तरह से बीजेपी के पूरे कारक्टर को पूरा सूट करते हैं और उस कड़ी में अगर हम राममंदिर को देखें तो आपने भी पूरी ताकत जोग दिये इसी के जरीए आप बीजेपी को जितरा लाब चौबीस के लिए दिलाना सकते हैं वो आप दिलाने की और आधर्सों के साथ राजनीती हमारा पेसा नहीं है उनले और सिद्धान्तों के साथ कारे करते रहेंगे पर आपमें कैसा क्या जो बाकी मुख्यमंत्रियों में नहीं आपको हर जगा प्रचार के लिए ले जा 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 रहा है। एसे ही अन्य राज्यों में होता है तो हम लोगों का उसर मिलता हम लोग भी जाते हैं। ऐसा नहीं है। सभी लोग एक दुस्य के सयोग करने के लिए जाते हैं। हाँ कुछ चीजें तो अगर भगवा कलर में इतना अकर्शन है तो मैं चाहूंगा फुरा देशी भगवा में ह होना चाहिए, क्यों नहीं होना चाहिए। एक और चीज है वो यह कि आयोध्या नगरी को जैसे हम सिर्फ एक अजना ने भी मॉडल शब्द का इस्तमाल किया। तो अगर उसे हम देखें। ऐसा लगता है कि योगी आदितनाथ बाइस जन्वरी के लिए या फिर एक साल के ल को अभी भी हम लोगों ने आयोध्या को वास्तों में क्यों एक छोटे से नगर की रूप में जाना है। इमानदारी से अगर इस पर लोग सोध करें तो यह विश्वकी सांसकर्तिक राजधानी है। विश्वकी। हाँ पहला मनुस्य और मनुस्य की परंपरा की सुरुआत यहीं से सुरू भी होती है। अयोध्या उसकी प्रतम भूमी है। अधार भूमी है। मनों से मानों और फिर वहीं से परंपरा आगे बढ़ी है। मनों के किते पुत्र थे। उसके अनुसार अगर आप देखेंगे तो अलग-अलग द्वीप उन्हीं के उस पर माने गए है। आप भारत के प्राचीन इत्यास को ठाके देखें तो आपको इस सारी चीजें जनकरी में आ जाएंगे। उत्तर भारत को सबसे उर्वरा भूमी बनाने का सरे हम मा गंगा को देते हैं। और गंगा को इस उत्तर भारत में लाने वाले कौन थे। भागिरत। वे भी अयोध्या में थे। महराज दलीब भी वहीं पैदा हुए थे। महराज अज भी वहीं पैदा हुए थे। मानधाता भी वहीं पैदा हुए थे। एक लंबी परंपरा है जैन परंपरा के तिर्थंकरों को आप देखेंगे ये परंपरा भी वहीं से निकलती भी दिखाई देती है जड़ भरत हो या फिर उसके बाद की परंपरा है इस सब वहीं से निकलती है और अयोध्या के इस महित्यों को कमतर आखने का प्रियास जो वि जिसे सम्मान बहुत पहले मिलना चाहिए था आज प्रधान मंतरी मोदी जी के करण वह सम्मान अयुद्ध्या को प्राप्त हो रहा है और हम लोगों को इस बात को मनना चाहिए कि हमें अयुद्ध्या के इस महत्व के मात्यम से भारत की यानि एक ग्लोबल ब्रांडिंग का एक आउसर मिला है हम लोगों को लेके आए हैं देखे हम लोग उसके महत्व को अभी भी बहुत वो कर रहे हैं अंडरस्टिमेट कर रहे हैं 2017 में हम लोगों ने अयुद्ध्या में दिपोट्सों के आयुजन को किया था 2018 में अधने प्रधान मंत्री जी की प्रिणा से यह हुआ कि भी अयुद्ध्या के साथ उन देशों को जोड़ो जिन देशों से भारत के सांस्कृतिक समंदर रहे हैं या हैं आज भी हैं जो अपने सुत्र को जोड़ते हैं तो साथ कोरिया की फस लेड़ी हमारे आयुजन का चीप गेस्ट बनी थी उनका फ़रा एक डेलिकेसन आया था यहां पे और उन्होंने इस बात को कहा कि अयुद्ध्या की राजकुमारी कि हम वनसज हैं साथ कोरिया में और अयुद्ध्या की राजकुमारी कैसे वहाँ गई जल मार्ग से हमारी सरकार ने अयुद्ध्या के लिए दिस से जल मार्ग को हम प्रारंब कर सकें इसके लिए इनलैंड वाटर वे अथर्टी का गठन भी कर दिया है यहां से हम लोग लेके जा रहे हैं हल्दिया तक जोडने के लिए फिर वहां से आगे बढ़ने के लिए और अयुद्ध्या की राजकुमारी रतना जल मार्ग से साथ कोरिया पोहँची थी आज की वहां की जो परमपरा है एक बड़ी परमपरा वहाँ पर उन्हें अपने दादी मा की रूप में संबोधित करके सम्मान देती है और उन्ही की स्मृत्य में किम हो जो पार्क है अयुद्या का वह हम लोगों ने वहां पे सतापित किया है ऐसे ही थाइलेंड में आप देखें राजा राम है वाहां की पौरे परमपर अपनी कुर राम से जोड़ती है वहां के जो निशनल हाइवेज है वे जो सब राम के नम परießen रामा वन, रामा टू, राम के नम पर है राजा ने अपना जो पैलेस था ग्रैंड पैलेस उसको उन्होंने रामैन को दान किया थाइ रामैन के सभी चित्रों को उस पर O pentru करकल उन्होंने राम को सम्मान दिया यह थाइलेंड का है थाइलेंड की जो फुरानी रासधानी थी जो बात में मैनमार के साथ युद्ध के दोरान छतिग्रस्त हो गई थे वह अजुद्ध्या थी आज भी उनोंने सम्मान दिया यह अपनी परंपरा को कहां से लोग जोड रहे हैं राम के साथ आप इंडोनेसिया में देखे इंडोनेसिया तो मैं दुनिया के सरवाधिक मुसल्मान रहते हैं लेकिन इंडोनेसिया में वे लोग आज भी रामेंड के साथ जुड़े हैं अब उनके पात्रों से बात करिये ना वे सभी राम को अपना दर्स मानते हैं समस्या ये है कि जो है जो अधकछडा ग्यान होता है वे बेक्तिय को भर्मित कर देता है और जिन लोगों ने भारत को भारत के बारे में कभी जानने का इमानदरी से प्रियास नहीं किया वे लोग भारतियता पर भारत की परंपरा पर भारत के महपुरसों पर भारत की अरहदे देवों पर प्रस्न खड़ा करते हैं इनको वास्तों में समझना चाहिए अयुद्या क्यों आयुद्या नहीं है अयुद्या तो बिस्वा की सांस्कृतिक राजधानी है और उस का नारा था संग परिवार का एक और नारा है काशी मतुरा अभी बाकी है उस पर आपके क्या विचार है देखे जो बिसे न्यायले में हैं तो न्यायले को उस पर काम करने देना चाहिए हमने राम लाला के लिए 500 वर्सों तक संघर्ष किया और मर्यादित तरीके से उसमें न्याय और सत्ते की विजए प्राप्त की है यहां के मामले भी इस सब जूडिस है न्यायले में आप न्यायले के सामने अपने परमान प्रस्तुत करेंगे समय आने पे सारी तत्ये सामने आएंगे दोत का दोत पानी का पानी सब के सामने आएग कि पर अदालिती कानूनन कानून उस परक्रिया के बात है बाकी दोनों जगे हां कोई बात इसमें का निया लाल जी को भी आप लोग कोई तारीक देने वाले मैं का रहनों सभी चीज़ों के लिए समय आएगा और देखे पर खुशी आपके चिपती नहीं है चेहरे पर आते ही बात हुशी दिख रही आपके चेहरे हैं प्रभू अपनी लीला को स्वयम करेंगे चुनावी पॉलिटिक्स पर आने से पहले अगर एक विपक्षियों को अगर एक संदेश आपको दिना हो राम मंदर से जुड़ी एक और चीज मैं आपसे जानना चाहती हूँ यह यजमान और मुख्य यजमान की बात क्या है योगी जैया तीरत चेत्र ने सिराम जनभू में तीरत चेत्र नैस ने यजमान बनाए है प्रधान मंतरी को मैं सकता हूँ जिसको भी उनको उचित लगत है उनको अपने यजमान बना करके उन्होंने इस पूरे कारिक्रम को आगे बढ़ाया है पर ये कहा गया कि मुख्य यजमान कोई और होगा अगर जो अनुष्थान में बैट करके इस पूरे को संपन करेगा अच्छा इस सभी कारिक्रम उसका अपने सास्त्रुक्त पद्दत जो है सारजनिक आउकास भी रहेगा उससे पहले अन्य कारिक्रम चलते हैं जैसे 14 से लेकर के किस तक सचता का इक बिसे सभीहान चल ला है अंद्दी पावली के पहले बिस प्रकार का कारिक्रम करते हैं या निया औईजनों में करते है या लग भी लोगों मैं एक जाग रुकता के लिए आज से 16 जनवरी से लेकर के 22 जनवरी के माद्ध्यान के पूरु तक अखंडर आमेड पाठे राम नाम संकृतन के कारिकरम होंगे अपराहन में माद्ध्यान में 12 बजे के बाद प्रदाहन मंत्रीची का और अन्य महान वहाओं का मुख्या मंदिर में प्रिवेश होगा पूजा पहले से चल ले होगी उसके बाद एक कारिकरम उष्ठान होंगे और लगबग एक बजे तक अंदर का कारिकरम संपन हो करके एक बजे वहाँ पे संबोधन की दिश से जो मंच बना होगा उस मंच पे आकर के फिर ये कारिकरम आके चलेगा आप भी बोलेंगे पीम भी बोलेंगे तो ये कारिकरम वहां के संपन होंगे संपन होने के बाद जो भी तीर छेतर जो भी तैय करेगा उसके उनसारे कारिकरम होंगे और उसके बाद फिर दो बजे के बाद से आगे बिवस्था की दिस्थे क्योंकि हर राम भक्त युद्याना चाहता है तो उनके लिए भी फिर बिवस्था वहाँ पर आगे क्योंकि बहुत जादा है लाको लाक की तादाद में लोग पहुंच सकते हैं तो किस तरह की तारी है पर तेईस तारीक से पूरा प्रशासन के तादाद आएंगे तो किसी को भी कष्ट नहीं होगा अपने तरीके से पैदल न निकले क्योंकि उत्तर भारत में इस समय भीषन सी तलहरी चल लई है और भीड़ भाड़ होगी इसलिए लोग मेरा बिनम्बरंडोद होगा कि पैदल कोई न चले अपने बाहन स्वें बु लोगों के दोरा या अन्य संगटनों के दोरा एक बिवस्ता बनाई जारी है वहां से अपना कारिकरम भेज करके जब उनको वहां से कहा जा रहा तभी वे लोग आएं रेलवे कुछ स्पेशल टेंस भी चलाएगी उन स्पेशल टेंस में भी आप अपना रिजर्वेशन लहतर सुब्धा दे पाएंगे और आसानी से दर्शन करा पाएंगे क्योंकि क्योल अयद्याव आना भर नहीं है जिस उदेसे से आ रहे हैं कि रामला का दर्शन कर सके उस उदेसे की पूरती भी होनी चाहिए तो इसके लिए वहाँ पे दर्शन के लिए प्रियाप्त विवस्ता की जा रही है वेरिकेटिंग दे जा रहे हैं अन्य कारिकरम हो रहे हैं तो कितना भी कोई करेगा तब भी दर्शन करने में एक बेक्ति को एक दिन में एक देव विक्रह का दर्शन करने में बहुत मेहनत करेंगे डेर लाग दो लाग तक लोग दर्शन कर पाएंगे जबकि आने के चुब लोग बहुत होंगे तो एक प्रियास धीरे धीरे करके जब भी उसर आएगा तो लोगों को हम लोग उस प्रकार की भी वस्ता देंगे देखे युद्धा के परते आकरशन का क्या हो जैसे राम नौमी में अमूमन 17 के पहले हजारों में लोग आते थे पचास हजार, साथ हजार तक लोग आते थे दर्शन करके, अस्नान करके चले जाते थे बीपत्सो के बाद कारिकरम में संक्या बढ़ती गई एयुद्धा में सुविधा भी मिलती गई लोगों को लगा कि नहीं अब तो ठीक होगा इस वर्स राम नौमी के उसर पर 35 लाक लोग आए थे इतनी बड़ी संख्या का युद्या में आगमन इस बात को दिखाता है कि लोग हर सरधालो हर राम भक्त युद्या आना चाहता है और उसके लिए उस प्रकार की सुविधा और विवस्ता हम लोग देंगे एक और सवाल मन में आया आपने कहा कि प्रधान मंतरी लगभग 12 बजे के आसपास वहां पहुँच रहे तो क्या हमाने जो मुख्य गर्ब ग्रे है उसमें पहले से ही मूर्ती रामलला की 5 साल वाली जो अरूर योगी राज बना रहे और छोटी वाली भी रामलला जी पहले से स्थापित हो जाएगा तो अन्त में मूर्ती की प्रान परतिस्था का कारिकरम का एक आयोजन होगा, उस एक घंटे के आयोजन के अंदर उस सारे कुछ संपन हो जाएंगे. योगी जी अब कुछ राजनितिक प्रशनों की ओराना चाहती हूँ, मायवती जी ने हाल ही में ये घोशना की, कि वो अकेले चुनाव लड़ेंगी. लोग सभा चुनाव में वो इंडिया अलाइंस के साथ नहीं जाने वाली हैं, उन पर भी बड़े प्रहार हुए, कहा गया क कि वो तो भारतिय जनता पार्टी का फाइदा करने वाली है? देखे, हर राजनितिक दल को अपने रणिती तैक करने का अधिकार है, और हम कैसे किसी राजनितिक दल के बारे में बात कर सकते हैं, किस अधिकार से हम बोल सकते हैं. अब आपको फाइदा होगा? बीजेपी को को क्या फाइदा होना है, क्या नुकसान होना है? या भारतिय जनता पार्टी की रणिती है, अपने आप तैक कर देगे. हम लोग तो तब भी लड़े थे, जब सत्रा में ये लोग अलग लड़े थे, चौदा में भी अलग लड़े थे, चौदा में दो नौयोकों की लड़ी थी, सत्रा में भी फिर ये लोग लड़ने का प्रियास किये थे बीजेपी से, उनीस में इन लोगों ने प्रदेश में एक महागड़बंदन भी बनाया था, तो भारतिय जनता पार्टी प्रधानमंतरी मोधी जी के नित्रतों में तब भी लड़ी थी, और अच्छ मायवती जी ने प्रेस कॉंफरेंस करके कहा कि वो अलग लड़ेंगी, और मायवती ने गिरगिट कह दिया अखिलेश आदव को, अब आज अखिलेश आदव आए उन्हों का कि हम तो सपना देख रहे थे कि मायवती जी को PM बनाएंगे, लेकिन वो किसी के दबाव में मेरे खिलाब बोल रही है, और माना जा रहा है वो दवाव आप ही का है, हमारा कौन, चले मैं धन्यवाद के लिए धन्यवाद देता हूँ कि कमसे का उन्होंने मेरा दवाव माना तो, आपका असर मान रहे हैं वो, लेकिन, अखिलेश जी, गेस्ट होस कांड को समभतों भूल हों गए, खिर मायावतीजी के साथ तो उन्होंने ही किया था ना, या इस मारकों के परतीज इस परकार की सब्दावली का प्रयोग उन्होंने उस समय किया था जब बारा में मुख्यमंतरी बने थे, एक किसी से छुपा हुआ गया, और ये बार बार तो कभी कॉंग्रेस के स साथ जाते हैं, कभी किसी और के साथ जाते हैं, तो ये तो बार बार अपने वही चेंज करते हैं, वही बदलते रहते हैं, तो मायावतीजी ने जो बोला है, क्या बोला है, मैंने पुरा बयान पढ़ा नहीं, कुछ सुना नहीं, लेकिन मुझे लगता है कि उनको जो लाने के पक्सदर हैं किसी मैं से बीजेपी के पक्सदर जब समाजबादी पार्टी एक साथ आए थे तो उन्होंने कई समय करन्ड बिगाड़े वी थे यह बात अलग थी कि कारेकर्टाओं के दिलों के मिलें हम तब भी 84 सीट, 80 में से 84 सीट जीते थे 80 में से 84 सीट हम लोग तब भी जीते थे पर सही सही बताइए कि 80 सीटों वाला उत्तर प्रदेश जिसके लिए सबसे ज्यादा मेहनत सारे दल करते हैं वहाँ पर अगर वाकई BSP, SP, कॉंग्रेस वगेरा सब मिल जाते एक साथ तो ये 50 की लड़ाई हो जाती प्रतिशत देखे गठवंदन 19 में इन्होंने गठवंदन किया था परणाम क्या हुआ परणाम क्या था? उस समय नोंने दुस्परचार की सारी सीमाओं को लांग दिया था कॉंग्रेस ने और जनता के सामने सब दूद का दूद पानी का पानी हुआ आज ऐसा तो नहीं है कि कॉंग्रेस जो है इन सभी चीजों से जो है देश की जनता इसको देख नहीं रही है आज तो उननीस से भी हम कभी कही आगे निकल चुके हैं आज दस वर्स का प्रणामंत्री मोदी जी के नेत्रतों में आज हर बेक्तिस विकार करता है कि आज बेस्विक मंचपर भारत की प्रतिष्टा बढ़ी है आज हर बेक्तिस बात को मानता है देश के अंदर अच्छा यानि वर्ल्ड क्लास जो है इंफरस्ट्रक्चर भारत के अंदर बना है पिसले दस वर्स के अंदर हर 31 बद को मानता है कि देस सुरकसित हुआ है और देस मोधी जी के न्टटों में सुरकसित है और हर 32 बद को मानता है कि בिना भाव के वेलफेर स्कीम कालाब हर गरीब को, हर गाउं को, हर किसां, हर नौज़ूान और हर महला तक पहुचाने का कारे हुआ है किसने रोका था कॉंग्रेस को या अन्य दलों को इस परकार की वैलफेर स्कीम को चलाने से कल आपने देखा होगा कि नीती आयोग की जो रिपोर्ट आई है गरीवी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले लोगों के जीवन अस्तर में पिसले दस वर्स में किता अंतराया है 24 करोड से अधिक लोग गरीवी रेखा से मुक्तु हुए हैं भारत के अंदर बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ आज तक पर जुड़ने के लिए और तमाम सवालों के जवाब यह हम कह सकते हैं कि 22 जन्वरी से पहले नमस्कार आपके साथ मैं हूँ अंजना उमकश्यप और हमारे साथ राम मंदिर में 22 जन्वरी की तारीख जब प्रान प्रतिष्ठा होगी उस पर चर्चा करने के लिए उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित तिनाप जी यहाँ पर जुड़ रहे हैं स्वागत है सर आपका आज तो बहलने वाज जैब विर्फा के सौप परवत पिढे तब रग्राई तुम घर आए ये पेला तो आ गई है आपके जीवन के लिए प्रभु राम की प्रान प्रतिष्ठा राम मंदिर का बन्ना च्या मAnncciones रखता है और आपकी सरकार के लिए क्या माइने रखता है केंद्र सरकार के लिए मोदी सरकार के लिए क्या माइने रखता है कि देखे कि अधिया कि जिसे कुछ लोगों ने कि अपने ब्यक्तिकाद द्वेस और संकिंडता का सिकार बनाने का प्रियास किया था जिस उपेक्सा का दंस को जहल लई थे आज उससे मुक्त हो करके हमारे बेदों ने अयुद्या को जिस सब्त पुरियों में से प्रथम पुरी के रोप में सम्मानित किया आज उसी आभा के साथ प्रनरस थापित हो रही है 22 जनवरी को राम लला की प्रान प्रतिष्ठा का ये समारो मेरा मानना है प्रभूर तो सरो ब्यापी है सर्वत्र है परम्पिता प्रमेश्वर है लेकिन यह भारत और विश्व मानुता की लोक आस्ता और जन विश्वास की पुनर प्रतिष्ठा का भी ये आयुजन है ब्यक्तिगत रूप से भी और इस जन आस्ता इस लोक आस्ता और जन विश्वास की प्रति लोक तंत्र का एक सामने नागरिक होने के नाते हैं हम सब का ये मनना है कि यह कार्य होना चाहिए था पहले होना चाहिए था लोगों ने राम की ताकत को नहीं स्विकारा वही गलती की जो सास्त्रों में गलती करने वाले भुगत चुके हैं और आज राम नाम से जिस भारत की कल्पना नहीं किजा सकती है वगवान राम की उस महत्वा को श्विकार करने के बाद न्याय और सत्य की विजय अयोध्या के लिए हुआ है और उस न्याय और सत्य की परस्थापना का कारिकरम 22 जनवरी के कारिकरम के माद्यम से हमें वहाँ देखने को मिलेगा जनास्ता का सम्मान किसी भी लोक तांत्रिक सरकार का कारे होना चाहिए और जन विश्वास पर खरा उतरना अगर जनास्ता लोक आस्ता का आप सम्मान नहीं कर सकते हैं तो जन विश्वास पर आप खरा नहीं उतर सकते एक दोसरे के पुरक हैं और प्रधान मंत्री मोदी जी के नित्रतों में आज उनके मार्ग दर्शन में उनके नित्रतों में उस लोक आस्ता और जन्विश्वास की पुनड़ प्रतिष्टा हो रही है योगी जी पहले गलतियां की होंगी अब आपनों को सुझाव भी बहुत सारे मिल रहे हैं यहाँ पर हमने पूरा संपूर वो राम मंदिर का मॉटल भी लगाया है अलों कि बहुत अब लोग प्रियव हो रहा है लोग इसे योध्या नगरी से ही ले जा रहे हैं लेकिन यह बत हम जिस विग्रह को वहां स्थापित कर रहे हैं अनुष्ठान उस विग्रह का होता है और ऐसा नहीं कि यह पहली बार हो रहा हूँ अयोध्या में जो कुछ भी कारिक्रम हो रहे हैं इस सनातन धर्म के सास्त्रोक्त पद्दती के अनुसारी हो रहे हैं और सास्त्र परंप्राओं से भी चलते हैं तुसरा लोग हित में जन हित में परंप्राओं बनाई भी जाती हैं उन सास्त्रोक्त पद्दतियों का पालन करते भी इन सभी चीजों को जो पोरों में भी हुए हैं और आगे भी होंगे उसी के अनुपे करेक्रम भी अयुद्या का सिराम जन्भों में तीरचित न्यास के द्वारा प्रारंब किया गया है विपक्ष का तो कहना है कि अब चुनाव करीब है इसलिए आप लोग जल्दबाजी में कर रहे हैं अभी मंदिर का निर्मार पूरा नहीं हुआ है लेकिन दो तीन महीने बाद चुनाव है और ऐसे में शशी थरूर को मैं कोट करना चाहूंगी कॉंग्रस के नेता वो यह कह करके हम गुजरात मॉडल देश में लाएंगे विकास का फिर वो 19 में आये पुल्वामा की वजह से अब वो राम मंदिर में प्राव प्रतिष्ठा करके बनना चाहते हैं हिंदय हृदू हिंदू हृदय समराथ और उससे वो चुनाव जीतना चाहते हैं तो इसलिए आप लो कि कॉंग्रेश ने 1989 में अपने चुनाव परचार अभ्यान का सुभारंब अयोध्या से किया था और क्या ये सच नहीं है कि कॉंग्रेश एक तरफ हिंदों को बेकूब बनाती थी और दूसरी तरफ मुस्लिम वोड बैंक से भी मों नहीं छोड़ पा रही थे वोड बैंक की राजनिती इसमें विपक्स ने किया है कॉंग्रेश जैसे दलो ने किया है बारतिये जनता पार्टी ने इसमें राजनिती नहीं कि हमने तो बार-बार कहा ना कि जो देश की आस्ता थी उस देश की आस्ता का हम लोगों ने सम्मान किया हम उसके पक्सदर थे आज भी है और जो भी लोग आस्ता का सम्मान करेगा वो जन विश्वास पर खरा उतरेगा तो कह रहें कि बीजेपी संग का इवेंट हो गया है सर पाँच लोग अंदर रहेंगे गर्ब ग्रे में हिंदू पंचांग से नहीं निकाली है आपने तिथी आपने निकाला है काउंडाउन लोगसभा इलेक्शन का देखकर हिंदू परंपरा में सनातन धर्म की परंपरा में मकर संक्रांथी के बाद सूर्य नारेण के उत्रैन में आने के उपरांत सुब मोहरत आते हैं कारिकरमों के और उसी को मान करके सास्ट्रोक तो पद्दति से यह कारिकरम किया गया कॉंग्रेस को इसमें तो औसर मिला था ना लेकिन याद करिए जब सोमनाद के मंदिर की पुनरस्थापना का कारिकरम हुआ कॉंग्रेस ने तो सायुजन का विरोध किया उस समय के प्रधान मंत्री उसकारिकरम में स्वयम तो नहीं गये लेकिन तद्कालिन राष्टपती को भी उन्होंने जाने से रोकने का प्रियास किया था आप नहरू जी की बात कर रहे है और राजेंदर प्रिसाज जी की तो नहीं तो नहीं गये लेकिन उनको भी रोकने का प्रियास किया कॉंग्रेश ने लंबे समय तक देश में सासन किया आखिर देश की स्वतंतरता कैसी है मान बिंदों की पनरस्थापना का कारिकरम और फिर इसमें तो न्याय और सत्य की बात हमने हमें एक अस्थान के लिए प्रमान देने पड़े जिसमें भारत की आस्था कहती थी कि यही राम जनम भूमी है लेकिन प्रवराम ने चूंकि हमें मर्यादा का पार्ट पढ़ाया था इसलिए हमने मर्यादी ताचन करते भी वे सारे प्रमान परस्तुत करते रहे हम लोग लड़े लोवर कोट में लड़े हाई कोट में लड़े सुप्रेम कोट में लड़े और अंदता सुप्रेम कोट में पांच जजेश की एक पूर्ण पीठ ने अयोध्या के मामले को लेकर के एक सरोमसमत थैसला दिया तो यह नयाय और सत्य की इस्थापना का भी अभियान है और उसी अभियान के करम में आज अयोध्या का कारिकरम हो रहा है इसमें तो किसी को आपतीपती भी नहीं होने पर शंक्राचारी अगर कहते हैं कि हम वहाँ जाकर क्या करेंगे ताली बजाएंगे तो इसके पीछे की सोच क्या है दिखे आप लोग आप मान कर रहे हैं देखे हमने हर धर्माचारे को और हर अचारे को तीर्थ छेतर ने उन्हें आमंत्र भेजा है और मुझे लगता है कि यह आउसर स्रेय और प्रेय का नहीं है